रिगवेद का सुबोध भाश प्रथम मंडल भूमिका रिगवेद संसार में सबसे प्राचीनतम ग्रंथ माना जाता है इसमें आरियों की उच्चतम संस्कृतिका पुराणतम विवरण है इसकी प्राचीनता के बारे में अनेक मत हैं मैक्स मूलर के अनुसार रिगवेद का काल 1200 इसा पूर्व हांग के अनुसार 2400 इसा पूर्व और तिलक के अनुसार 4000 इसा पूर्व है रिगवेद के काल के बारे में मतभेद भले ही हों पर इसमें प्रतिपादित ग्यान के अद्वितियता के विशे में सभी सहमत हैं वेदों की महत्ता प्राचीन भारतीय परंपरा के अनुसार ये वेद are प्रथम रुषियों के हृदे में उत्रे थे लोग के हित के लिए पर्मात्मा ने इन वेदों का प्रकाश किया था सुएन बेद इस بात के साक्शी हैं कि वेद उसी पर्मात्मा की वारी हैं उसी सब के द्वारा भुलाए जाने वाले यजनीय परमात्मा से रिचाएं साम उत्पन हुए उसी से चंद प्रकट हुए और उसी से यजु प्रकट हुए इस मंत्र में रिचाएं रिगवेद के साम साम वेद के चंद अथर्व वेद के और यजु यजुर वेद के परिचायक हैं या रिग वेद प्रकट हुआ, जिससे यजर वेद प्रकट हुआ साम जिसके लोम के समान है और अंगिलस का अठर्व वेद जिसके मुख के समान है, वही सरवाधार परमेश्वर है. उपनिशदों में वेदों को परमात्मा के निहस्वास बताए गए हैं जिस प्रकार मनुष्य के निहस्वास अनायास आते जाते रहते हैं उसी प्रकार ये वेद भी परमात्मा से निकलते रहते हैं और उसी में विलीन भी होते हैं सायन भी इस मत का अपने रिगवाश में प्रतिपादन करते हुए लिखते हैं जिस परमात्मा के वेद निहस्वास के समान है और जिसने वेदों से सारे संसार का निर्मान किया उस विद्या के सागर परमात्मा को प्रणाम है इस प्रकार वेदों की प्राचीनता शास्त्रों ने सिद्ध की है वेदों के अंदर प्राचीन रिशियों के ग्यान का अगाध भंडार भरा पड़ा है न वेदों की द्वारा रिशियों ने संसार के सभी ग्यान का प्रकाश किया है संसार में कोई ग्यान ऐसा नहीं है जो वेदों में नौ हो इस प्रकार सारे ग्यान का आदिशोत प्रमेश्वर ही है महरशिदयानंद ने लिखा है कि सब सत्य विद्या और जो पदार्थ विद्या से जाने जाते हैं उन सब का आदिमूल प्रमेश्वर है जिस प्रकार भगवान व्यास ने अपने महा काव महा भारत के बारे में कहा था कि जो इसमें है वही अन्यत्र है और जो इसमें नहीं है वह दूसरी जगह भी नहीं है वही वेदों के बारे में भी कहा जा सकता है वेदों के बारे में वैदिक परंपरा में बड़ा महत्व है सबका आधार वेद माना गया है मनु कहते हैं वेदो खिलो धर्म मूलम संपूर वेद धर्म के मूल हैं अर्थात सभी धर्म इसी वेद के आधार पर इस्थित हैं अब प्रश्न उठता है कि धर्म क्या है इसका उत्तर भी मनुस्मृत ही देती है धर्म इत्याहु धर्मों धारयते प्रजाह धर्न करने के कारण धर्म कहा जाता है और यही धर्म प्रजाओं को धर्न करता है जो ग्यान प्रजाओं को धर्न करता है प्रजाओं की हर तरह की उन्नत करता है उनका आध्यात्मिक आधिदैविक और आधिभोतिक अर्थात हर तरह का अब्धुदय करता है वही धर्म है यह धर्म वेदों का विशय है आज भी भारत में कोई भी धार्मिक विधिक बिना वेद पाठ के प्रारंब नहीं होती इतना महत्व आज भी वेदों का है वेदों का स्वरूप भारती परंपरा के अनुसार कुछ ऐसी प्राचीन मानता ह कि प्रथम एक ही वेद था पर बाद में जाकर लोगों के पठन की सुबिधा की दिश्ट से एक को चार भागों में बांट दिया गया भागवत में कहा है एक एव पुरावेदह प्रणवह सर्ववांगमयह वेदा नारायडो नान्यह एकोग निर्वन्ड एवच प्रथम एक ह वेद यजुर वेद साम वेद और अथर्व वेद के रूप में चार ग्रंथ हो गए यहां यह शंका हो सकती है कि एक वेद और चार वेद ये दोनों विरोधी बातें क्यों हैं अथमा एक ही वेद का अध्यान स्रेयशकर है या चारों ही का मिलकर अध्यान करना ही स्रेयशकर इस प्रश्ण पर विचार करने से पूर्व हमें वेदों के उद्देश के विशय पर विचार करना पड़ेगा तभी उपरयुक्त शंका का निराकरण हो सकेगा वेदों के विशय में और उनके धे के बारे में विचार करने पर यह ज्यात होता है कि वेद यद्यप इस थूल रूप से भिन भिन प्रतीत होते हैं पर उनका अंतिम उद्देश एक ही है यजुर वेद का विशे कर्म है यजुर वेद को कर्म वेद कहते हैं इस प्रकार कर्म सतकर्म अथ्वा प्रसस्ततम कर्म यजुर वेद का विशे है उपासना साम वेद का विशे है यह रिक तत साम के अनुसार ताल और स्वर के अनुसार बैठाए गए रिगवेद के मंत्र ही साम हैं उनका उपयोग देवताओं की उपासना करने के काम में किया जाता है साम वेद के 1875 मंत्रों में केवल 75 मंत्र रिगवेद में नहीं मिलते बाकी 1800 मंत्र रिगवेद में यत्रतत्र मिलते हैं ये सभी मंत्र उपासना परक हैं साम वेद के मंत्र से सब देवताओं में व्यापक आत्मा की उपासना करके शांति प्राप्त की जा सकती है इसलिए इन मंत्रों को सामन कहते हैं साम का अर्थ है आत्मिक शांत देने वाले मंत्र इस प्रकार यजुर वेद का उद्देश मनुष्य को उत्तम कर्मों का शिक्षा देना है और साम वेद का उद्देश भगवत उपासना द्वारा मनुष्यों को आत्मिक शांत प्रदान कर रिग वेद सुक्त वेद है सुक्त का अर्थ है सुधन उक्त अर्थात सुभाशित या उत्तम वचन है उत्तम वचन जिन मंत्रों में होते हैं उन मंत्रों के समूह को सुक्त कहा जाता है उन्ही को रिक या रिचा भी कहते हैं इस प्रकार रिग वेद में उत्तम विचारों को करने वाले मंत्र हैं यजुर वेद में मनुस्य को प्रसस्थतम करमों में प्रवित्त करने वाले मंत्र हैं और साम वेद में उपासना द्वारा आत्मिक शांति देने वाले मंत्र हैं इनकी तालिका इस प्रकार बनाई जा सकती है रिग वेद उत्तम विचारों का संग्रह उपासना वेद साधानतया सद्विचार सतकर्म और सदुपासना इन तीनों को यदि वेदत्र भी कहा जाए तो तत्व दृष्टया दोश्पूर नहीं होगा अथर्व का अर्थ है गति रहित थर्वति गति कर्मा न थर्व इति अथर्वह इस प्रकार शब्द की व्युत्प प्रग्य शब्द द्वारा व्यक्त किया गया है वही अथर्व वेद में अथर्व शब्द द्वारा व्यक्त किया गया है इस प्रकार योग साधन के द्वारा प्राप्त होने वाला चित्त वृत्ति का निरोधही अथर्व है इस प्रकार पूर्वोक्त त्रई विद्या की समाप्ति इस चौथी इस्थति में आकर होती है रिग वेद विचारों की पवित्रता यजुर वेद कर्मों की पवित्रता साम वेद उपासना से शुधता अथर्व वेद समता या इस्थति प्रज्यत्व मनुस्य की उन्नत के लिए ये उत्तरोत्तर सीणियां हैं प्रथम विचार करता है तद पस्चात उन विचारों की कारियों में पेंड़त करता है तब वह अपने कर्मों का फल पाता है उपनिशद में कहा है मनुस्य जिसका मन से ध्यान करता है उसी को वाडी से बोलता है और जो कुछ वाडी से बोलता है उसी को कर्म में लाता है और जो कुछ कर्म करता है उसका फल पाता है इन चारों वेदों के विशे परस्पर अत्यंत निगणित हैं सद विचार और सद कर्म में किसी प्रकार का फर्क नहीं हो सकता उसी प्रकार रिग वेद और यजुर वेद में भी किसी प्रकार का फर्क मानना भूल है विचार, क्रिया, भक्त और एकागरता में जो परसपर संबंध है वही संबंध चार वेदों में भी है इसलिए ये चार वेद परसपर भिंद नो होकर एक ही वेद हैं अथर्व वेद का विशय योग है सर्वसाधारण के वश की बात नहीं है इसलिए अधर्व वेद कुछ विशेस इस्थत के लोगों के लिए ही है बाकी के तीन विशेयों या वेदों को सर्ब साधारन के सामने प्रस्तुत किया गया इसलिए इन तीन विशेयों का नाम त्रई विद्या पड़ गया पर इस त्रही विद्या के आधार पर जो यह सिद्ध करना चाहते हैं कि पहले तीन ही वेद थे अथर्व वेद तो पीछे से वेदों की श्रेणी में खड़ा कर दिया गया यह उनके विचार बिलकुल गलत हैं इसी प्रकार कुछ पास्चात्य विद्वानों का मत है कि वेदो में केवल भौतिक ज्यान है अध्यात्म ज्यान नहीं है अतह उसी की प्रतिक्रिया स्वरूप अध्यात्म ज्यान देने वाली उपनिश्दों की रचना हुई पर यह उनका कथन उनकी वेद विश्यक अज्यानता का ही द्योतक है रिग वेद का अस्यमावी सुक्त नासदी स सुक्त हिरेड गर्व सुक्त विश्णू सुक्त आदिसभी सुक्त अध्यात्म विद्या के स्रोत हैं आज जो पाश्चार्ट विद्वान अनेकता में एकता यूनिटी इन डाइवस्टी के सिध्धान्त का प्रचार करते हैं उसको रिगवैदिक रिशियों ने एकम रिगवेद का सुबोध भाश्य प्रस्तुत है रिगवेद का सुबोध भाश्य प्रथम मंडल रिसिह मधुच्छंदा वैश्वा मित्रह देवता अगनिही छंदह गायत्री भावार्थ सबका हित करने वाले यग्य के प्रकाशक सदा अनुकूल यग्य कर्म करने वाले वि यह अगनी प्राचीन काल से लेकर आज तक उसी प्रकार प्रशंसित होता चला आ रहा है। वही सब देवों को बुलाता है। शरीर के प्रत्तेक इंद्रीय में एक-एक देव हैं। ऐसे 33 देव इस शरीर में हैं। वह देव शरीर में तब तक रहते हैं जब तक शरीर में अगनी उष्णता के रूप में रहती है। इस अगनी या गर्मी के इस शरीर से निकल जाने पर इंद्रीय अस्थानी देव भी निकल जाते हैं। यह मृत्य की ही व्यवस्था है। अगनी ही पुष्टिकारक बल युक्त और यशस्वी अन प्रदान करता है। अगन से पोशन होता है, यश बढ़ता है और वीरता से धन प्राप्त होता है। जिस अहिंसक यग्य में इस अगन की पूजा होती है, वही देवों के अनकूल यग्य होता है। बिद्वान यग्यशील, सत्यस्वरूप तथा अन्नादिसे युक्त अग्न देवों के साथ यग्य में आता है। यह अग्नी हमेशा दान देने वाले का ही कल्यान करता है। कंजूस का नहीं यह उसका एक अटल नियम है। अपनी बुद्धियों और इस्तुतियों से हमेशा उस प्रकाशक एवंग तेजस्वी प्रभु के गुण गाने चाहिए। दिन के तथा रात्र के समय अर्थात सदा उसको प्रणाम करना चाहिए। उसका आदर करना चाहिए। उसका महत्त जानना चाहिए। और अपने ऊपर उसका अधिकार समझना चाहिए। यग्यों की र प्रिकार यह अग्मी विद्वानों का हर काम में सहायक होता है। और संकुचत भाव दूर होकर विशालता से युप्त उदारता का भाव आता है। पर ले जाते हो। अतह शद्धा से तयार किये गए इस आनंद दायक रस के पास आओ। मित्रवत सबसे प्रेम पूर्ण व्यवहार करने वाले पवित्र कार्य में अपनी शक्त लगाने वाले मित्र और शत्र को पूर्ण रूप से नस्ट करने वाले वरुन दोनों स्नेह से परिपून कर्म करते हैं। ये मित्र और वरुन सदा सत्य को ही सपर्ष करने वाले और सत्य पालक हैं। सत्य व्यवहार से ही सदा ब्रिद्ध को प्राप्ट करने वाले हैं। कभी असत्य की ओर नहीं जाते इसलिए बड़े-बड़े कार्यों को सत्य से ही परिपून करते हैं। वे दोनों मित्रा वरुन बुद्धिमान और दूर दर्शी हैं, सामर्थवान हैं, विस्तृत घर में रहते हैं, कर्म करने की शक्ठ धार्ण करते हैं अश्विदेव विशाल भुजा वाले केवल शुभ कार्य ही करने वाले और आरंभित कार्य अतिशिग्र समाप्त करने वाले हैं वे हमारे यग्य में आकर हमारा दिया पवित्र अन सेवन करें और हरशित पसंद हो जाएं अश्विदेव बहुत कार्य करते हैं बड़े बुद्धिमान हैं नेता हैं वे अपनी सुक्ष्म बुद्ध से हमारे कथन को सुनें अश्विदेव शत्रूं का बद करने में प्रवीड वीरभद्र के मार्ग से जाने वाले और कभी असप्त्य का आश्चय लेने वाले नहीं ह पास बुलाना और निचोड़ा सोमरस दूध जल आद के साथ मिश्चत करके उनको पीने के लिए देना चाहिए हे तेजस्वी इंद्र तेरे लिए ये रस अंगुलियों से निचोड़ कर और छान कर पवित्र किये गए हैं उनका आनंद ले हे इंद्र स्वैंग अपनी स्रद् होकर ज्यानी ब्रामणों द्वारा एखसाहित होकर सोमरस निकालने वाले स्टोटा जगण तेरी इस्त्ति कर रहे हैं तू उनके पास जा हे इंद्र तू शिञता से हमारी इस्तुतियों को सुन और हमारे द्वारा दियेस सोमरस का आनंद उठा ये विश्वे देंग सब तुम सब कार्य में कुशल हो, इसलिए सब कार्य शीघता पूरुवक उत्तम रीति से करते हो, अतह तुम इस इस्तोता के घर आओ, हे विश्वे देवों, तुम अहिंसनी, अनुपम कुशलता से युक्त, किसी से द्रोह न करने वाले, और सब के लिए सुख के साधन देने वा अतह तुम हमारे द्वारा प्रसनता पूरुवक दिये गए अन्न का सीवन करो, यह विद्या शारीरिक, मानसिक और बौध्धिक सब तरह की पवित्रता करने वाली है, विद्या अन्न देती है, अनेक तरह के बल भी इससे प्राप्त होते हैं, बुद्ध पूरुवक किये ज इतना देने वाली यह सरस्वती उत्तम कर्मों को धार्ण करता है, अर्थात लोगों को उत्तम कर्मों में न्युक्त करती है, ज्यान का प्रसार करने वाली यह विद्या की देवी कर्मों के महासागर को ज्यानी के सामने खुला कर देती है, अर्थात इस विद्या के कारण मन जोग गायों को बुलाते हैं उसी प्रकार उत्तम रूप प्रदान करने वाले इंद्र को अपनी सहायता के लिए सब बुलाते हैं धन्मान जब प्रसन्न होते हैं तब वे गव का दान करते हैं अतह तू भी हे इंद्र यहां हमारे यग्यों में सो मरस पीकर प्रसन्न हो हे दूसरे नहीं अतह तू हमें अपने पास से दूर मत कर अपितु तू हमारे पास आ जो इंद्र अपने भक्तों और मित्रों को धन देता है उसी अपराजित इंद्र की धन प्राप्ति के लिए प्रार्थना करने चाहिए देवों की निंदा करने वाले नास्तिक जन भले ही ईश्वर की भक्ति करने वाले आस्तिक जनों को अपने समाज से निकाल दें पर तो भी आस्तिक जनों को चाहिए कि वे सदा इंद्र के ही शरण में रहें यदि मनुष्य इंद्र की शरण में ही रहेंगे तो वे ऐसे सौभा गिशाली होंगे कि शत्र भी उनकी प्रशंसा करेंगे सोमरस यग्य को उत्तम बनाने वाला यग्यकरताओं को उत्साहित करने वाला तथा मित्रों को आनंदित करने वाला है इसे पीकर यग्यकरता उत्साहित होकर शीघता से कार्य करता है सैकणों उत्तम कर्म करने वाला इंद्र भी इस सोमरस को पीकर व्रित्रों अर्थात उत्तम काम में बिग्न उपस्थित करने वालों का विनाश करता है और संग्रामों में बल्वान वीर की रक्षा करता है धन चाहने वाले सभी लोगों को चाहिए कि वे सैकणों तरह के उत्तम कर्म करने वाले इस इंद्र को सोमरस रूपी अन्परदान करें यह इंद्र धन का रच्षक है दुखों से पार कराने वाला है यग्यकरताओं का मित्र है ऐसे इंद्र की अवश्य पार्थना करने प्रभू की सामुदाईक उपासना करो, सामुदाईक उपासना से संग शक्त बढ़ती है इसलिए सारवजनिक स्थान में इकठे होकर एक स्थान पर बैठकर उपासना करनी चाहिए यग्यस्थान में सब इकठे होकर प्रातह मध्य दिन और सायं सदनों में वैदिक आर्य बैठते थे इसलिए उनमें अई किता बहुत से शत्रूं का नाश करने वाले वीर इंद्र की इस्तुति करो उसके गुण अपने में धार्ण करो बढ़ाओ और उसके समान वीर बनो वह हमें अप्राप्त धन देने वाला है वह हमें धन तथा बुद्ध देने वाला हो वह अन्नु के साथ हमारे पास आवे युद्धों में जिसके रत में जुड़े हुए घोड़ों को शत्र पकड़ नहीं पाते ऐसे वेगवान और शक्तिसाली जिसके घोड़े हैं उस इं इंद्र के द्वारा पीने योग्य होते हैं उत्तम कर्म करने वाला यह इंद्र स्रेष्ठता प्राप्त करने के लिए उत्तम कर्म करने के लिए ही महान हुआ है इसी प्रकार महान होकर उत्तम और स्रेष्ठ कर्म ही करने चाहिए यह सोमरस अपने पीने वाले को उत्साह प्र उत्तम कर्म करने वाले इंद्र की महिमा को हमारे स्तोत्र बढ़ा में हर उत्तम कर्म करने वाले मनुष्य की सब प्रशंसा करते हैं और उससे उसकी महिमा बढ़ती है। सनरक्षन करने में अत्यंत सामर्थ शाली इंद्र ऐसे अन्न का सेवन करता है जो अनेक तरह के बल देता है अतह मनुस्यों को भी बलदायक अन्न का सेवन ही करना चाहिए हम इतने शक्तिसाली हों कि शत्र के शस्त्र भी हमारे शरीरों को कोई हान न पहुँचा सकें हम ऐसे उत नक्षत्र आकाश में चमकते हैं उस समय तेजस्वी गतिमान महान आत्मा को स्वैंग इस्थिर रहने वाले साधक उपासक अपनी आत्मा के साथ जोड देते हैं परमात्मा की उपासना करते हैं इंद्र के रथ में सुन्दर शत्र को हराने वाले तथा मनुश्यों को उत्तम रीत से ले जाने वाले घोडे जोडे जाते हैं इन्ही घोडों के कारण वह वीरता के काम करता है उसी प्रकार यह शरीरस्थ इंद्र भी अपने इंद्रिय रूपी घोडों को उत्तम बनाकर स्वैंग भी सामर्थ शाली बने उसा के पश्चात सूर्य उदै होकर उपर आता है वह प्रकाश देता है पदार्थों को सुन्दर रूप देता है वैसे ही मनुष्य भी दूसरों को ग्यान देवें और अरूप को सुरूप करें यथेस्ट अन्न मिले इस लालसा से पूजनी नामों से युक्त यशश्वी मरुत फिर बार बार गर्भवास्ट विकार करने के लिए तयार हुए ये वीर दुस्मनों के बड़े बड़े वीरों को नस्ट करके अपने अधीन करने में बड़े ही सफल होते हैं इन्ही वीरों की मदद पाकर इंडर शत्रूं के द्वारा बड़ी सतरकता पूरवक किसी गुप्त स्थान में रखी हुई गौवें या धन संपदा का पता लगाने में सफलता पाता है यद ये वीर सहायता नव पहुँचाते तो किसी अग्यात दुरगम तथा बीहड भुभाग में चिपी हुई गौश संपदा को पाना उसके लिए दूभर हो जाता इसमें क्या संशय है जो उपासक देवत तो पाना चाहते हैं वे वीरों के समुदाय की सराहना करते हैं कर सबको उचित प्रमाण में प्रदान करता है ये वीरों तुम निदर इंद्र के सहवास में सदैवर रहते हो इंद्र को छोड़कर तुम कभी छन भर भी नहीं रहते हो तुम में एवन इंद्र में समान कोटि का तेज एवन प्रभाव विद्यमान है तुम्हारा उतसाह भी घटता नहीं है यग्य की सहायता से दोश रहित तेजस्वी तथा सबके प्रिय वीरों के संगों में रहकर शत्रुका नाश करने वाले इंद्र के महान प्रभावी सामर्थ की ही महिमा गाई जाती है चुकि मरुत संगों में परियाप्त मात्रा में शूरता तथा दीरता विद्यमान है अतह वे उसके प्रभाव से समूचे विश्व को व्याप्त कर लेते हैं वीरों को चाहिए कि वे इन गुणों को स्वयंग धारन करें ऐसे वीरों का सतकार करने के लिए सभी कवियों की इन लाकर देवें गायक लोग गानों से मंत्रों से और अपनी वाणियों से इंद्र की महिमा का ही गान करते हैं इंद्र के घोड़े इतने शिक्षित हैं कि केवल कहने मात्र से ही रत में जुण जाते हैं ऐसे शिक्षित घोड़े होने चाहिए इस प्रकार इंद्र सोने के अलंकारों को पहनकर इन घोडों के रत पर बैठता है अईश्वर्यवान शत्रणाशी परमेश्वर ने सूर्य को द्यूलोक में स्थापित किया वह सूर्य सरवत्र प्रकाश पहलाता है अपनी किरणों से मेगुं को बनाकर पानी बरसाता है युद्ध में जै कमाने वाले वी युद्ध से लूट कर धनक्राप्त होते हैं लूट करना विजेता का अधिकार ही है हम बड़े छोटे और अनेक शत्रूं के साथ होने वाले युद्ध में इस वज्जधारी इंद्र को अपनी सहायता के लिए बुलाते हैं और प्रतिरुद्ध गतिवाला प्रतिकार रहित अपराजित वह इंद्र हम सब के लिए इस मेघ पटल को व्रिष्ट करके दूर करें अर्थात इतनी वर्षा हो कि सब पानी बरसाकर बादल अवश्य हो जाएं जो इस्तुत की जा रही है वह इसके महान कारे के लिए योग है ऐसा मुझे नहीं लगता क्योंकि इंद्र के प सामर्थ से मानवों में घुमता है सब किसानों, सब धनों और पांचों तरह के मनुस्यों का वह इंद्र स्वामी है वह सब का हिद करता है इसलिए उसे सब अपनी सहायता के लिए बुलाते हैं तो भी वह इंद्र हमारे पास ही आवे शत्रू के पास न जावे हे इंडर, सेवनी, विजई, शत्र का पराभव करने वाले स्रेष्ट धन को हमारे विजए के लिए हमें दे दो हमें ऐसा धन चाहिए कि जो विजए करने वाला सेवन के योग्य और शत्र का पराभव करने की स्रेष्ट शक्त देने वाला हो धन प्राप्त करने के बाद हम मुस्त युद्ध से शत्र को रोक सकेंगे तथा घोडों से भी शत्र को रोक सकेंगे हम अईश्वर्य मद में उनमत नव होकर वीर बनकर रहेंगे हे इंद्र अपने हाथों में वज्र आदि भयंकर शस्त्र ग्रहन करें साथ ही मेरी सहायता भी प्राप्त करें और इस प्रकार हम शत्रों को नस्ट करें हम इंद्र के तथा शस्त चलाने वाले कुशल वीरों के साथ सेना लेकर हम पर चड़ाई करने वाले शत्रों को हरामें जो शस्त्रों को धार्ण करता है वही यग्य और बल प्राप्त करता है और वही वीर अईश्वर्य शाली होकर बड़ा और स्रेष्ठ होता है जो नेता सेना पति आदि बाहर शत्रों से युद्ध करते हुए देश के संरक्षन में रत रहते हैं तथा जो मंत्री आदिनेता रास्ट के अंदर प्रजा की उत्तम व्यवस्था करने में लगे रहते हैं तथा जो विद्वान आदिनेता रास्ट में ग्यान प्रसार के कार्य में लगे रहते हैं, वे सभी आधरणी हैं, जैसे उंचे पहार से, जल के पृवाह बड़े वेग से नीचे की ओर बहते हैं, उसी तरह सो मरस के प्रवाह इंदर की ओर बहते हैं और इंदर को शक्तिसाली कर उसका यश फैलाते हैं पके हुए फलों से युक्त ब्रिक्ष जिस तरह लोगों को सुख देते हैं उसी प्रकार इंद्र के कभी व्यर्थ ना होने वाले सुभाशिर वाद दानशील मनुस्यों को सुख और गौव आदि अईश्वर्य प्रदान करते हैं इंद्र अपने सब अईश्वर्यों से उदार दाता की सहायता करता है उसी प्रकार अन्न की भी सहायता करता है इसलिए सभी उदार और दानी बनें इंद्र का चरित्र बहुत उत्तम और प्रशन सनीय है इसलिए सब इसको चाहते हैं और सब इसे अपने यग्य में बुलाते है जिस प्रकार इंद्र सोम पीकर उतसाहित और आनंधित होता है और अपने सामर्थ के कारण सब का प्रिय है उसी प्रकार उतसाह से कारे करने वाले सामर्थ शाली मनुश्य सब के प्रिय होते हैं सबकी रक्षा करने वाले इस इंद्र को उत्तम अन देना चाहिए जो वीर देश की रक्षा करते हैं उन्हें उत्तम अन दिया जाना चाहिए ताकि वे उत्तम वीर और बलशाली होकर देश के संदक्षन कार्य में समर्थ हों हे सुन्दर सिरस्त्रान धारण करने वाले इंद्र हर्ष बढ़ाने वाले इन इस्तोत्रों से आनंदित हो और हे सब मानवों का हित करने वाले इंद्र तू हमारे यग में आ जो मनुश्यों के हितकारी हैं उन्हें हमेशा अपने कारियों में बुलाना चाहिए यह इंद्र बहुत बलवान है इसलिए सबका यह स्वामी है इसकी सब मनुष्य प्रेम से इस्तुति करते हैं और यह भी प्रेम से की गई इस्तुतियों को स्वीकार करता है जो बलवान और स्वामी होते हैं उसकी सब इस्तुति करते हैं हे इंद्र बिलक्षन स्रेष्ट धन हमें दे, क्योंकि तेरे पास ही विपुल और प्रभावशाली धन रहता है, सदा स्रेष्ट धन ही प्राप्त करना चाहिए, धन प्राप्त करने के लिए प्रयत्न करने चाहिए, जो महान प्रयत्न करता है वह यशश्वी होता है, हमेशा प प्राप्त हो उत्तम गौ का दूध पीने और बलदायक अन्न खाने से आयुदिर्ग होती है तेजस्वी और अपार धन प्राप्त होने पर उसका दान मनुश्यों को करना चाहिए वह धन किसी अकेले के भूग के लिए नहीं होता अतह उसे सहस्रों मनुश्यों के पालन पोशन और समवर्धन में लगाना चाहिए यह इंद्र धनों का स्वामी अईश्वर्य शाली रिचाओं से वर्णी अतह अपने संरक्षन के लिए इस बलशाली की अवस्य तार्थना करनी चाहिए प्रतेक यग्य में यग्यकरता को चाहिए कि वह यग्य में आने वाले इंद्र के बल की पुजा करें अपने अंदर धारन करें यह इंद्र अनेक बुद्ध सामर्थ्यों से युक्त है अतह गायक लोग इस पूजनी इंद्र की पूजा करते हैं और जैसे बास उचा करके उसपर लगे जंडे को फ़राते हैं उसी प्रकार इस इंद्र को स्तोत्तों द्वार उचा करके सबको उसकी उच्चता दिखाते हैं जब एक परवत से दूसरे परवत पर जाने वाला कभी इंद्र की प्रचंड कर्म शक्ति को साक्षात देखता है तब उसके हरदयस्थ भाव को जानता हुआ व्रिष्ट करता इंद्र भी अपने साथियों के साथ उस कभी की सहा के लिए दोड़ता है हे सोमरस पीने वाले इंद्र बड़ी अयाल वाले बलवान और पुस्ट दोनों घोड़ों को अपने रत में जोड़ और उस पर बैठकर हमारे पास हमारे द्वारा की जाने वाले इस्तुत सुनने के लिए आ हे सब को बसाने वाले इंद्र हमारे समीप आ हमारे इस्तोत्रों की प्रशंसा कर हमारे साथ आनंद की बोल और हमारे आनंद ज्यान और कर्म की शक्त बढ़ा शत्रू का नाश करने वाले इंद्र के यश को बढ़ाने वाले इस्तोत्र अवश्य गाने चाहिए ताकि वह हमारे साथ सदा मैत्री करता हुआ प्रेम प्राप्त करने के लिए उसी इंद्र के पास जाना चाहिए क्योंकि वह शक्तिमान इंद्र ही हमें धन देने में समर्थ है हे इंद्र तेरे द्वारा दिया गया यश सरबत्र फैलने वाला और आसानी से प्राप्त होने वाला है तूं हमें संब्रध शाली बना तथा गाय तथ प्रवाहों और थात वर्षा पर भी इसी इंद्र का अधिकार है, उन जल प्रवाहों से यह सब को पुष्ट करता है, हे भक्तों की प्रार्थना सुनने वाले इंद्र, मेरी और मेरे मित्र की प्रार्थना ध्यान से सुन, और उस पर मनन पूर्वक विचार कर यह इंद्र अत्यन्त बलवान है और युद्धों में अपने मित्रों की पुकार सुनकर उनकी रक्षा करता है इसलिए लोग इस इंद्र से हजारों तरह के धन के साथ उसकी संरक्षन शक्त भी मांगते हैं हे इंद्र हमारे पास आ और आनंद से सो मरस का पान कर नवीन उत्साह पूर्ण तरणा वस्था हमें दे और मुझे सहस्रों सामर्थों से युद्त रिशी बना हे इस्तुति के योग इंद्र हमारे द्वारा सब और से की गई ये इस्तुतियां तेरी आयू की ब्रिद्ध के साथ ही साथ तेरा यश भी बढ़ाने वाली हूं साथ ही हमारा भी आनंद बढ़ाने वाली हूं सब वाणियां समुद्र जैसे विस्तृत रथियों में स्रेष्ठ रथी बलोन और अन्नों के स्वामी और सज्जनों के पालन करता इंद्र के महत्त को बढ़ाती हैं हे बलों की स्वामी इंद्र तेरी मित्रता में रहकर हम बलिस्थ तथा निर्भीक बनें कभी किसी से पराजित नो होते हुए सदा विजई बनें और नित्य तेरी भक्त करें इस इंद्र की भक्ति अर्थात इसके गुरों को अपने अंदर धार्ण करने से मनुष्य निर्भीक होता है इंद्र दान देने में बहुत कुशल है अपने इस काम के लिए वह अनंतकाल से प्रिसिद्ध है इसलिए वह दानियों का सहायक होता है और उनकी हमेशा रक्षा करता है शत्तु के किलों को तोड़ने वाला तरुण, ज्यानी, अपरमित, बलशाली, सब कर्मों को धार्ण करने वाला बहुतों द्वारा प्रशंसित, वज्जधारी इंद्र अब प्रकट हुआ है हे परवत पर रहकर युद्ध करने वाले इंद्र, तूने गवे चुराने वाले बलासुर के दुर्ग के द्वार को खोल दिया, इस युद्ध में संत्रस्त हुए देव, तेरी सुरच्छा के कारण, नर्भीक होकर तेरे पास पहुँचे हे इंद्र, तेरे दानों से उत्साहित होकर, मैं तेरे समुद्र के समान विस्तित गुणों का वड़न करता हुआ, तेरे आश्य में आ रहा हूँ हे इंद्र, जो क्रियाशील मनुष्य तेरे पास पहुँचते हैं, वे ही तेरी महिमा को जान सकते हैं कपट करने वालों के साथ कपट का रास्ता ही अपनाना चाहिए, और उन्हें हर तरह से समाप्त करना चाहिए, इस प्रकार दुर्जनों का नाश करके सज्जनों की उन्नति करने चाहिए वह इंद्र हजारों मार्ग से अपने भक्तों को धन देता है, इसलिए सभी यग्यकरता अपनी शक्त से सबके स्वामी बने हुए उस इंद्र का यश फैलाते हैं, दूत तेजस्वी बुलाने वाला अरथात अच्छा वक्ता, सब प्रकार की ज्यान वधन से युक्त, यग् प्रजा का पालन करने वाला, सबके पास हव्य अरथात, अन पहुंचाने वाला, सबको प्रिय और तेजस्वी हो, वह अग्न प्रकट होते ही भक्तों के पास पहुंचती है, और इस्तुतियों को प्राप्त करती है, तथा विद्वानों का संगठन करती है, यह अग्न जिस प्रकार देवों को जगा कर उन्हें यग्य में लाता है। उसी प्रकार दूत रास्ट की प्रजाओं में जाग्रति पहला कर उन्हें एक स्थान पर संगठित करे। और जिस प्रकार एक अगनी से दूसरी अगनी जलती है और सरवत्र प्रकाश हो जाता है उसी प्रकार सरवत्र ज्यानागनी का प्रकाश हो ज्यानी सत्य के पालक शत्र नाशक तेजस्वी अग्रणी की सब जगह प्रशंसा होती है अपने संरक्षन की इच्छा करने वाले मनु शुखी होता है शरीर में भी अगनी रूप प्राण या आत्मा की सेवा करने और उसे बल्वान बनाने से सब इंद्रियाद देव प्रसंद रहते हैं और वह मनुष्य स्वस्थ एवंग निरोगी रहकर सुखी होता है यह अगनी देव देवों को हमारे पास लाने और हमारी हव और इस्तुतियों को देवों तक पहुचाने का दूद का काम करता है नमीन इस्तोत्रों के द्वारा प्रशंसित यह अग्रणी हमें वीरों से युक्त धन और अन भरपूर दे हमें ऐसा धन दे जिसका हमारे वीर अर यह अग्न सरवत्र पवित्रता करने वाला है। अतह यह अच्छी तरह प्रदिप्त होकर यग्यकरताओं पर क्रिपा करने के लिए देवों को बुला कर लाता है और उनका सम्मान करता है। यह अग्न शरीर का धारक है। जब तक इस शरीर में अग्न की उश्णता रहती है तभी तक यह शरीर क्रियाशील रहता है। इस प्रकार इस शरीर में रहकर यह अग्न देवों अरथात इंद्रियों को रस पहुँचाता है। इस प्रकार इंद्रियां शक्त से युक्त होती ह यग्य में मधुर्पदार्थ खाने वाले और प्रिय इस अग्न की सब प्रशंसा करते हैं क्योंकि सब ज्यानी जानते हैं कि इसके बिना विश्व में कुछ भी कारे नहीं कर सकते जिससे अत्यन्त सुख होता है ऐसे रत में बैठ कर यह अग्न सब देवों को इस यग्य भूमी में लाता है और मनुश्यों का हित करता है इस शरीर में ही अम्रत का साख्छातकार होता है यहां सब देवताओं के लिए यथा क्रम आसन बिछाए गए हैं आख, कान, नाक आद इंद्रियों में आसनों पर यह देव आकर बैठते हैं और यग्य करते हैं इस यग्य में ही अम्रत का साख्छातकार होता है प्रातह समय यग्यशाला में दिब द्वार खोले जाते हैं यह दिब द्वार हैं क्योंकि मनुश्य इन ही के द्वारा यग्य जिए शाला में पविस्ट होता है, यग्य ही सबसे परम स्रेष्ट और उत्म कर्म है, इसलिए इस पवित्र यग्य के कारण ये द्वार भी पवित्र ही हैं, जिस समय उशा के साथ थोड़ी रात भी सन्युक्त होती है, उस काल को नकतोशस काल कहते हैं, इस समय से यग्य शुर उत्तम वक्ता होते हैं ये आते हैं और यग्य को यथा योग रीती से सिद्ध करते हैं त्वस्टा कारीगर को कहते हैं विश्वरूप त्वस्टा है जो मूल कारीगर है वह विश्वरूप है विश्व ही विश्वरू है अतह इस विश्वरूप कारीगर देव की उपासना अ करनी चाहिए परजन्य से और शधियां और और शधियों से अन्यूत्पन्न होता है यही अन्य देवों को दिया जाता है दान देने से उत्साह बढ़ता है इसी से यग कर्म की वproduction और मनुश्यों का हित होता है जो अपनी वस्त्य है उसे दूसरों के लिए अरपन करने का नाम स्वाहा है, इसी का नाम यग्य है, यही स्रेश्टतम कर्म है, इसमें सभी देवों का सतकार करना चाहिए, वह अग्न सब देवों के साथ सोम पीने के लिए आता है, और अपने भक्तों की प्रार्थना सुनता है, और यग्य का समरक् करता है यह अगनिस्वेंग घ्यानी होने के खारण अपने सबकर्म घ्यान पूर्वक करता है इसलिए उसे सब लोग अपनी साहयता के लिए बुलाते हैं और उसके काम की प्रशंसा करते हैं वह अगनी, इंद्र, वायू, ब्रिहस्पत, मित्र, अगनी, पूशा, भग, आदित्य और मरुतूं के समूह को बुला कर लाता है। सोमरस आनंद और उत्साह बढ़ाने वाले तथा मधुर होते हैं। यह सोमरस अगनी को दिया जाता है। इस अगनी नेता का सभी लोग आसन बिछा कर आदर करते हैं और इससे अपने सनरक्षन की इक्षा करते हैं। इस अगनी के घोडे, अर्थात किरने, घृत के कारण और तेजस्वी होते हैं। अनुकूलता से रहने वाले तथा इस अगनी को सब जगह पहुचाने वाले हैं। घोडे तेजस्वी मन की इक्षा नुसार चलने वाले हों। यह अगनी हमेशा यग्य करने वालों और सत्य पालकों की सहायता करता है। और उन्हें हर प्रकार के सांसारिक सुख प्रदान करता है। जागने के कारण तेजस्वी है। सूर्य किर्णों के द्वारा अग्न सब देवों को बुला कर लाता है। शरीर में अग्ण के रहने तक सब इंद्रियों में सब देव रहते हैं, आँख में सूर्य, मुख में अग्ण इत्याद, यह अग्णी देव इंद्र आद देवों के साथ अत्यंत तेजस्वी होकर मधुर रस पीता है, यह तेजस्वी अग्णी सदा मनुश्यों का हित करता है यग्यशील है और दूसरों के यग्य की फूनता करने वाला है यह अग्णी देव हमेशा ऐसे घोडियों वाले रत पर चड़ता है जो इसे सनमार्ग पर ले जाती है यह हमेशा अपने साथ देवों को रखता है जहां अग्न जाता है वहां उसके साथ सब देव जाते और उसके साथ रहते हैं हे इंद्रव मरुत देवों तुम सब यहां यग्य में आओ और पोत्र नामक पात्र से आनंद दायक सोमरस भरपूर पीओ और हम पर प्रसन्न हो ओ हे यजमान तुम हमेशा सपत्निक यग्य कर और आनंद से सोमरस का पान कर इस प्रकार अनेक रतनों से युक्त होकर अईश्वर्य संपन्न हो यह अग्रणी देव इस शरीर में 33 देवों को अपने साथ लाता है और मस्तिस्क हृदय और अधो भाग में स्थापित करता है वे देव इस शरीर में उपभूग प्राप्त करते और रित्मों के अनुसार कर्म करते हैं सिर चाती और पाउं तीनों स्थानों में ये 33 देव रहते हैं यह अईश्वर्यवान इंद्र सोम से संपन्न अरथात यग्य करने वाले ब्रामणों के साथ हमीशा मित्रता रखता है देवों के साथ एक बार जुड़ी हुई मित्रता हमीशा बनी रहती है कभी तूपती नह सबके मित्र और वरणीय ये देव सब नियमों का पालन करने वाले हैं तथा बल प्रदान करने वाले और कठिन यग्यों को भी पूरा करने वाले हैं वह धन देने वाला देव हर उत्तम कर्म करने वाले को अत्युत्तम धन देता है पर धनवान को भी चाहिए कि वह देवों स पीना चाहता है अतह हे याजकों इसको रित्व के अनुसार सोम का चौथा भाग दो ताकि यह प्रसन्न होकर तुम्हें धन प्रदान करें यह अश्विदेव तेजस्वी हमेशा पवित्य करने वाले और रित्व के अनुसार यग्यकर्म करने वाले हैं अतह इनका सतकार करना चाहिए यह अग्रणी ग्रिहस्थे शुब नियमों के अनुसार रहता हुआ रित्वों के अनुकूल कर्म करता रहे और शुब कर्म करने की कामना करता हुआ ज्यानियों को संगठित करें यह इंद्र सदा सुख दायक वाहनों पर भी सरवत्र भ्रमण करता है यह आनंद दा प्रातह सवन, मध्धिदिन सवन और सायं सवन ऐसे यग्य में तीन सोम सवन होते हैं। इन तीनों सवनों में हम यग्य में इंद्र को बुलाते हैं। हे इंद्र हम तुझे सोमरस तयार करके बुला रहे हैं। तू अपने उत्तम अयाल वाले घोडों के द्वारा इस रस के पास आ और इसे प्रेम से पी। ये सोम चमकने वाले, बल बढ़ाने वाले, उत्तम स्रेष्ठ, हरदयस परशी तथा आनंद बढ़ाने वाले हैं। सोम अर्थात, ब्रह्म ज्यानी भी सदा प्रसन और स्रेष्ठ होता है। यह इंद्र शत्रू का नाश करने वाला है, सैकणो शुभ कर्म उत्तम रीति से करने वाला है, यह आनंद बढ़ाने के लिए सब के पास जाता है, तथा सब को गौव आदिपश्व देकर सम्रध बना इसलिए सब उसकी प्रशंसा करते हैं, ऐसे उत्तम मनुष्य की सरवत्र प्रशंसा होती है। इंद्र और वरुन दोनों अपने तेज से प्रकाशित होने वाले और मनुष्यों की रक्षा करके उनका भर्ण पोश्ण करने वाले हैं, यह दोनों बुलाये जाने पर भक्त की रक्षा करने के लिए जाते हैं उसी प्रकार रास्ट का राजा अपनी प्रजाओं की रक्षा करके उनको शक्त से युक्त करके उनका पालन पोशन करे और अपने तेज से वह प्रकाशित हो रास्ट में उत्तम बुद्धिवाले ब्राम्हड उत्तम शक्तियों वाले छत्री औ और अन्र का दान करने वाले वैश्य ये सभी वर्ण एक विचार के हों जिससे रास्ट की उन्नती हो तथा राजा और मंत्री गन भी एक विचार वाले हो और वहां की प्रजा भी सुरक्षित और सुखी रहेगी जो इंद्र और वरुन की सच्चे मन से प्रार्थना करता है वह हर प्रकार की सिद्धियों को प्राप्त कर सकता है और उत्तम विजयी बन सकता है जो इन दोनों के अनुकूल आचरण करता है वह सुखी और उन्नतिशील होता है रास्ट की प्रजा को चाहिए कि वह उत्तम राजा और मंत्रियों के अनुकूल आचरण करके देश में एकता स्थापित करे ग्यान के स्वामी अर्थात विद्या संपन्न विद्वान यह ब्राम हरस्पति रहती है वह सदा प्रगत करता है जिस मनुष्य को ब्रह्मधस्पत ज्यानी इंद्र शक्तिसालिक शत्री और सोम धनवान इन तीनों की सहयता मिलती है उसके पास धूर्त या हिंसक नहीं पहुँच सकते और वह वीर होकर निहसंदेह बढ़ता जाता है इंद्र के प्रिय मित पूज सदस्पति उत्तम मेधा बुद्ध का स्वामी है उससे इस मेधा बुद्ध को प्राप्त करने वाला मनुष्य पाप कर्मों से बचता है और उस मनुष्य की सोम इंद्र और दक्षिना सहयता करते हैं स्रेश्ट विद्वानों की सभा का सभापति यह सदस्पति सबकी बुद्धियों को प्रेरित करता है, सनमार्ग में चलाता है, उन्नत करता है, इसकी सहायता के बिना कोई कर्म सफल नहीं हो सकता, यह अन्न का दान देने वाले की उन्नत करता है, और हिंसा रहित और कुटिलता रहित कर्मों को बढ़ाता है, तथा इस्तोताओं की प्रार्थना यह देवों तक पहुँचाता है यह दियू लोग के समान दिस्तृत और तेजस्वी है अतह सब इसी की इस्तुति करते हैं इस अग्नि के साथ मरुत रहते हैं जो सामर्थ शाली हैं कि उनके सामर्थ से बढ़कर कर्म ना कोई देव ही कर सकता है और ना कोई मनुष्य ही ऐसे इ यह मरुत स्वैंग किसी से द्रोह नहीं करते तथा सब विशाल स्थानों को जानते हैं यह बलवान होने के कारण अजे हैं बड़े उग्र और शूरवीर हैं और तेजस्वी होने के कारण सूर्य के समान हैं सभी मरुत गौरवर्ण वाले विशाल शरीर वाले और शूरवीर में अद्दिय हैं तथा शत्र का नाश करने में बड़े प्रवीन हैं ये द्यू लोक में सदा सूर्य के समान चमकते रहते हैं ये इतने शूर वीर हैं कि परवतों को भी तुक्ष समझकर कुखार ठेकते हैं और समुद्र को भी आसानी से लांग जाते हैं अर्थात इतने उत्साही हैं कि उनके रास्ते में कोई भी विग्ण टिक नहीं पाता ऐसे ही रास्त के सैनिक उत्साही चाहिए कि जो विग्णों की परवाह न करते हुए आगे बढ़ते चले जाएं ये अपने तेज और प्रभाव के कारण सरवत्र व्याप्त हैं अर्थात सरवत्र विना अर्चन के सब जगह आते जाते हैं ऐसे ये वीर मरुत अग्न की सहायता करने के लिए सदा तैयार रहते हैं इसी पकार रास्त के सैनिक पभावशाली हों और अपने राज्य में सरवत्र घूमते हुए ज्यानी की सहायता करें और प्रजाएं भी इनका यतोचित सत्कार करें ये रिभुदेव कारीगर हैं ये घोडों को शिक्षित करते हैं और ऐसे बना देते हैं कि वे इशारे के अनुसार ही चलने लगते हैं इन्होंने ऐसे घोडे इंद्र को प्रदान किये थे ऐसे रिभुओं का सब ज्यानी सत्कार करते हैं ऐसे उत्तम कारीगरों का सत्कार र सकता था इन्होंने गायों को भी दुधारू बनाया गायों को दुधारू बनाने की विद्या रिभूं को आती थी सरल सुभाव वाले और सत्यमार्ग पर चलने वाले इनके पास विद्या भी थी जिससे ये बुढ़ों को भी जवान बना देते थे ये जीवन विद्या और औ प्रवीन थे इस कारण इन्हें इंद्र और आधित्यों के साथ सोम दिया जाता था ये रिभुगन अपनी उपासकों को हर तरह के रत्न एवन धनईश्वर्य आधि प्रदान करते हैं अगनि के समान तेजस्वी इन रिभुओं ने अपनी कर्मों से देवों में स्थान कर सकता है इंद्र और अगनि दोनों देव सोम पान करने वाले हैं इस्तुति के योग हैं उपासक यग्यों में इनकी प्रशंसा करते हैं और गायत्री चंद के द्वारा उनके यश्का गान करते हैं ये इंद्र और अगनि बड़े वीर हैं शत्रूं का नाश करने वाले हैं ये मित्र के समान सदा सब का हित करने वाले हैं इसलिए सब उपासक इनको अपने पास बुलाते हैं इसी प्रकार सब के हित करने वाले का सरवत्र सत्कार होना चाहिए ये दोनों देव बड़े स्रेष्ट सभापत हैं सभापति का कार्य वे उत्तम रीत से निभाते हैं ये दोनों मांस भक्षी राक्षसों पर ऐसा शाशन करते हैं कि वे सुधर जाते हैं सदा ज्यान से प्राप्त होने योग्य स्थान में सत्य के साथ जागरत रहते हैं इसी प्रकार नेता को चाहिए कि वह भी सदा सत्य का पालन करता हुआ राक्षसों और दुस्ट सुभाव वालों को उत्तम सुभाव वाला बनाए ये दोनों अश्विनों देव प्रातह काल जागने वाले तथा उत्तम रत पर चढ़कर जू लोक में संचार करने वाले हैं इसी प्रकार रास्ट के वैद्यों को चाहिए कि वेरोज प्रातह काल उत्तम यान में बैठकर रास्ट निवासियों के स्वास्थ का निरिक्षन करें इन अस्विनों का चाबुक बहुत मीठा और शब्द करने वाला है इस मीठे वादन से वे सब रोगियों को स्वास्थ प्रदान करते हैं इस चाबुक के शब्द से अस्विनों देवों के आगमन की सूचना मिलती है इनका रत बेगवान होने से इनके लिए कोई इस्थान दूर नहीं है जहां इन्हें पहुचना होता है वहां शीघर ही ये पहुच जाते हैं सोने की समान अपनी सुनहरी किरणों से सूर्य सब रोग बीजों को दूर करके आरोग बढ़ाता है और दिरगाय प्रदान करता है वही प्राप्त करने योग इस्थान का ज्यान कराता है सूर्य जब इच्छा करता है तब पानी बरसाता है यह अपनी कृपा उन्हीं लोगों पर करता है जो इसके व्रतों का पालन करते हैं सूर्य इस शरीर में नेत्र बना हुआ है इसलिए यह सबके लिए नेत्र के समान है इसके प्रकाश में मनुष्य अच्छी तरह देख सकता है यह सूर्य अपनी संपत्य प्रकाश सभी बिच्छ वनस्पत एवं प्राडी मात्र को समान रूप से देता है इसी प्रकार मनुष्य को अपनी धन संपत्य का संग्रह नहीं करना चाहिए, अपित्व सब में समान रूप से बाट देना चाहिए, तभी वह सूर्य की तरह इस्तुति के योग्य होगा, त्वस्ता और देव पत्नियों का सोम देकर सत्कार करना चाहिए, तथा उनकी पूजा करके ऐसी बुद्धिप्राप्त करनी चाहिए, जो देवों को बुलाने वाली, भर्ण पोशन करने वाली और सुरक्षा करने वाली हो, इसी प्रकार रास्ट में कारीगर और विद्वानों की पत्नियों का भी सतकार करना चाहिए, और उनकी संगति से ऐसी उत्तम बुद्ध प्राप्त करनी चाहिए, जो स्रेष्ट और उत्तम विद्वानों को आकरशित कर सके, तथा उस मनुष्य का भर्ण पोशन करके उसकी रक्षा कर सके, इंद्रपत्नी, वर्ण पत्नी और अग्निपत्नी ये सभी अपने उपासक की रक्षा करने वाली हैं, इनके मार्ग कहीं अवरुद्ध नहीं होने चाहिए, ये सभी रास्ट की सुरक्षा करने वाली हैं, जिस यग्य में ये पत्नियां आती हैं, वहां द्यूलोक और प्रत्वी लोक उत्तम उत्तम रस सीचते हैं, और पोशन युक्त पदार्थ देते हैं, तथा ग्यानी लोग अपने कर्म और ब जो मनुष्य अपनी उत्तम बुद्ध से उत्तम उत्तम कर्म करते हैं, वे संसार के सभी सुखों को प्राप्त करते हैं, जो सब विश्व को व्यापता है, वह व्यापक देव विश्णु कहलाता है, यह व्यापक देव साथ धामों से प्रत्वी पर विक्रम करता है, प्रत् और महतत्त ये साथ धाम हैं जहां यह व्यापक प्रभु अपना विक्रम दिखाता है इसका पराक्रम यहां सतत चल ही रहा है सब नक्षत्राद तेजो लोक तथा अग्नियाद देव इसी व्यापक प्रभु की महिमा से अपना अपना कारे करने में समर्थ हुए हैं उस प्रभु लोक तमो गुन प्रधान है यहां इसके तीन पद कारे करते हैं इनमें बीच के अंतरिक्ष में जो इनका कारे है वह गुप्त है द्यू लोक प्रकाशित है भू लोक पर तो मनुष्य कारे कर ही रहे हैं अतह ये दो लोक इसपस्ट दीख रहे हैं पर बीच का अंतरिक्ष लोक का वायु अद्रश है विद्दुत भी अद्रश ही रहती है पर कभी कभी दीखती है इस तरह बीच के स्थान में होने वाला उ प्रत्यक्वस्थव में विद्यमान है। ये सब कार्य वही करता है। भूमि अंतरिक्ष और दियू लोक में जो इनके तीन पद कार्य कर रहे हैं। उनको देखो। और उसका सामर्थ जानो। इस व्यापक प्रभु के ये सब कार्य देखो। ये कार्य सब विस्व में सतत्थ चल रहे हैं इसी के व्यापक कारियों के आश्रे से मनुष्य के कार्य होते हैं उसके किये कर्मों का आश्रे करके ही मनुष्य अपने कार्य करता है जैसे उसकी अगनिसे मनुष्य अपने अन्पकाता है उसके बीज से यह खेती करता है इत्याद यह इंद्र का योग्य मित्र है व्यापक प्रभु जीवन का मित्र है इस व्यापक प्रभु का वह परम स्थान है जो आकाश में है जैसे प्रकाशित हुए सूर्य को मानों देखते हैं उसी तरह ग्यानी लोग सदा उसे देखते हैं प्रतेक वस्तु में ये उसके कारे को स्पस्टता के साथ सदा देखते हैं व्यापक प्रभु का वह स्थान है जो कर्म कुशल जगने वाले ग्यानी सदा प्रकाशित अगने के समान सरवत्र प्रकाशित रूप में देखते हैं सो मरस तीखे होते हैं अतह वैसे ही उसका पान करना अशक है इसलिए उसमें जल दूध दही आद मिलाकर पिया जाता है कुछ शहद भी मिलाते हैं और इस प्रकार इसे तैयार करके इसकी आहुत डाली जाती है इंद्र और वायू ये दोनों छत्री देव हैं ये आकाश में विमानों से संचार करने वाले हजारों आखों वाले अर्थात हजारों गुप्तचरों के द्वारा अपने तथा शत्र देश की जानकारी रखते हैं और अपनी राज विवस्था करते हैं ये स्रेष्ठ राजा राजा के गुण हैं राजा सबके हित करता और वरण किये जाने के योग्य हों ये दोनों देव ज्यानी और पवित्र कार्य करने में ही अपने बल का उपयोग करते हैं कभी भी बुरे कार्य में अपनी शक्त नहीं गमाते ये दोनों सरल मार्ग से सत्य की व्रद्ध करते हैं सत सत्य एवंग उन्नत के लिए कभी भी ये कुमार्ग का सहारा नहीं लेते, इस प्रकार ये उत्तम मार्ग से सत्य के जोत्य की रक्षा करते हैं, सत्य के मार्ग पर चलने वाला सदा जोतिर युक्त और तेजस्वी होता है, ये अपने उपासकों की हर तरह से रक्षा करते हैं, जिसकी ये सुरक्षा करते हैं उसे ये सुधारस अर्थात उत्तम अईश्वर्य या उत्तम सिध्धिप्रदान करते हैं। मरुत गण अर्थात रास्ट के सेनिक अपने राजा के साथ आनंदित हों तथा इंद्र अर्थात राजा के समान स्रेष्ठ तथा पूशा अर्थात पोशन करने वाले वैश के समान सेनिक अपनी वीरता से रास्ट के शत्रूं का वध करें ताकि कोई दूसरा दुस्ट मरुत देव बड़े शूरवीर और भूम को माता मान कर उसकी हर तरह से सुरप्छा करते हैं और जब वे किसी शुब काम को करने के लिए जाते हैं तब वे बड़े हरशित होते हैं और तब उनका शब्द बहुत बड़ा होता है ये विद्दुत से उत्पन होते हैं विद्दुत से उत्पन होने की बात से ऐसा प्रतीत होता है कि ये मरुत मेगया वर्षा की धाराएं है यह सोम उत्तम सुगंधिवाला तथा इस्थिर रहने वाला है यह द्यूलोक अर्थात आठ दस हजार फुट की उचाई पर मिलता है हिमाले के साथ से दस हजार फुट की उचाई पर मिलने वाला सोम उत्तम माना जाता है इसलिए इसको प्राप्त करना सरल नहीं है इसे बहुत ढूनना पड़ता है जैसे खोए हुए पश को ढूनना पड़ता है उसी प्रकार इसे खोजना पड़ता है यह सोम बहुत गुपत रहता है इसके विशेशग्य ही इसे पहचान पाते हैं इसलिए यह गुहा में रहता है यह तेजस्वी है इसके पत्ते और रस अंधेरे में चमकते हैं सोम तेज और सामर्थ प्रदान करने वाला है इसके साथ छोह रित्में रहती हैं अर्थात यह बारह मासों उगता है इसलिए यह सदा प्राप पे है और यह बराबर लाया जाता है जल सब प्रकार से मनुश्यों का हिद करता है जैसे माताएं और बहने हिद करती है वैसा ही जल प्राडियों का हिद करता है जल सूर्य के सम्मुख रहे अर्थात वह सूर्य किरणों के साथ संबंध रखे सूर्य किरणे उस पर पढ़ती रहें ऐसा जल हिंसा नहीं करता अर्थात अनेक दोशों को दूर करता है और प्राड़ी को सुरक्षत रखता है जिन नदियों में हमारी गोवे जलपान करती हैं वे नदियां इस्तुत के योग हैं उन नदियों के लिए हमें हवी अर्पन करना योग है जल में अम्रित है अर्थात अप अम्रित्य को दूर करने का गुण है जल में औशद के गुण धर्म है इसलिए जल प्रशंसा के योग्य है औशदियों का राजा सूम है उसका कहना है कि जल में सब औशदियां है जल में विश्च को सुख देने वाली अगनी है और सब जल में हैं जल मेरे शरीर को ओशद गुण देवे और मुझे दिरगायु बनावे मैं दीरगायु तक सूर्य को देखना चाहता हूँ अर्थात मेरी द्रिस्ट दीरगायु तक उत्तम रहे मुझे में जो दोश है द्रोह भाव है शाप देने का दुरगुण है असत्य है यह इत्सा से रोग बीज दूर होते हैं मन के दुस्ट भाव दूर होते हैं गालियां देने और असत्य बोलने की दुस्ट प्रवित्य दूर होती है जल से शरीर मिर्दोश होकर मन और वारी की भी शुद्धता होती है जल में प्रवेश करके अत्मा जल को शरीर में प्रवेश क की है इस से मेरा तेज बढ़ेगा जल्की अग्मि मुझे तेजस्विता सुप्रजा और दिरघायु प्रदान करें सब देव और इंद्र तथा सब रिशी इस कारिके के लिए मेरी सहायता करें अर्थात इन सबकी सहायता के साथ मैं तेजस्वी वरचस्वी दिरगायव और सूप्रजावान सद्धक जिग्यासा करता है कि हम अनेकों अमरदेवं में से किस देव का मनन करें कौन देव हम सबको अधित के पास देव बनने के लिए भेशता है तथा कौन हमें माता पिता के बराबर दर्शन करवाता है उत्तर सब देवों में अग्नि प्रथम अर्थात मुख्य है अतह उसी के सुन्दर नाम का मनन करना चाहिए उसके नाम का अर्थ के साथ मनन करते हुए जब करना चाहिए वह अग् तम कर्म करने के लिए बार बार माता पिता के दर्शन करवाता है अर्थात बार बार मनुष्य जन्म देता है सविता देव स्वीकार करने योग्य धनों का स्वामी है इसलिए प्रिशंस नीय निंदा के अयोग्य और शत्रूं से रहित भाग्य को वह धार्ण करता है उसकी इसलिए मनुष्य को चाहिए कि वह उन्नत के शिखर पर चढ़कर भी उत्तम कर्म ही करें धन्वान होकर अहंकारी न बनें उस आधरणी प्रभु का पराक्रम इतना महान और सरवत्र फैला हुआ है कि द्यों में उड़ने वाले सुवर्ण आदिक प्रत्वी पर बहने वाले ज लंगन नहीं कर सकते यह पवित्र बलवाला वरणी प्रभु जल के आधार भूत सूर्य को बिना किसी आधार के उपर द्यों लोक में लटकाए है इस सूर्य की शाखाएं अर्थात किरणें नीचे की ओर आती हैं पर इन किरणों का मूल सूर्य उपर ही रहता है तथा इस सूर्य के जाने के लिए इतना बड़ा विस्तित द्योलोक बनाया और अंतरिक्ष में भी वायू के संचार करने के लिए स्थान बनाया प्रत्वी पर भी सज्जनों के लिए उत्तम मार्ग बनाया और दुस्टों को वह सीधे मार्ग पर चलने के लिए बारं बार प्रेणा इस तेजस्वी वरुन के पास अनेकों औशध अर्थात उपाय हैं जिनके द्वारा वह सज्जनों की रक्षा करता है वह सज्जनों को उत्तम बुद्ध देकर दुर्गत से उनकी रक्षा करता है और पाप से उन्हें मुक्द करता है रात में चमकने वाले पर दिन में प्रश्य हो जाने वाले ये तारे अधर में लटक रहे हैं, एक दूसरे से टकराते नहीं, कभी गिरते नहीं, चंद्रमा भी अपने समय पर उधे होकर संसार को प्रकाशित करता है, तथा अपने समय पर अस्त हो जाता है, ये सब राजा वरुन के नियमों में बधे हुए चल उसके नियम अटूट हैं, कोई भी उनको तोड नहीं सकता, इतना उस वरुन का प्रताप है, सभी यग्य करने वाले इस वरुन की इस्तुति करते और उससे दिरगायू की प्रार्थना करते हैं, वह भी अपने उपासकों की इस्तुतियों का निरादर न करता हुआ, उनकी प् संग में रहता हुआ, दिन रात वरुन का हरदय से ध्यान करें, तो वह भी पापों से छूट सकता है, आध्याक्मिक, आधिभोतिक और आधिदैविक, तीनों तरह की पीडाओं के बंधन से बधा हुआ, दुर्गमार्ग गामी मनुष्य, जब प्रभु की हरदय से प्रार् करता है, इसलिए उसके क्रोध से सदा डर कर रहना चाहिए, वह वरुन जीवन शक्त को प्रदान करने वाला है, और वह उत्तमता से रहने के लिए पापों के बंधन को धीला करता है, हर मानों तीन प्रकार के पाशों से बधा हुआ है, पित रिंड, रिश रिंड और देव ये तीन रिंड मनुष्य पर हैं, या सत्व रज तम इन तीन गुणों के पाश में बधा हुआ, मनुष्य उनसे प्रभावित होता है, इनको दूर कर तीनों रिंडों से उरिंड होना या त्रगुणा तीत होना ही, तीनों पाशों से मुक्त होना है, इनसे मुक्त होने का ए प्रतिदिन अनेक प्रमाद होते रहते हैं इसलिए हमारे प्रतेख प्रमाद के लिए तुम कुरोधित होकर हमें धंड़त मत करो दया के दृष्ट हमारे उपर रखो हे प्रभो जैसे ठके घोडे पर उसका मालिक दया करके उसको विश्राम देता है उसी प्रकार मैं इस संसार में तरस्त और दुखी हुआ हूँ इसलिए तुम्हारी प्रार्थना करता हूँ कि स्वामी की तरह मुझे पर दया करो और मुझे अपनी अतुल दया से सुखी करो मेरे योग्य कर्म नव भी हो तथा पि तुम अपनी दया प्रकट करके मुझे सुखी करो मैं तुम्हारी प्रार्थना ही कर सकता हूँ जिस तरह पक्षी दिन भर इधर उधर धूम धाम करे शाम को विश्राम के लिए अपने घोसले की ओर ही जाते हैं और वहां विश्राम पाते हैं उसी तरह मेरी बुद्धियां और मेरी विचार धाराएं इस विश्र में इधर उधर घूमती रहती हैं परंत चिर शान्त की और शाश्वत सुख की इच्छा से तुम्हारे ही आश्रे में आती हैं और वहीं शान्त सुख औ और आनंद पाती हैं जो प्रभु सबकी सुरक्षिता करने का सामर्थ रखता है जो विश्व का नेता और संचालक है जो चारों और विशाल द्रिष्ट से सबको यथा तथ्यरीत से देखता है जो सबसे स्रेष्ट है वह सुखदाई प्रभु की हम सब मिलकर उपासना करेंगे कब वह हमारे सामने साक्षात दर्शन देगा हम आतुर हुए हैं उसकी भक्त करने के लिए अतर चाहते हैं कि उसके साक्षातकार का समय शीगर प्राप्त हो और हम उस प्रभु की आनंद की प्राप्त होने तक यथेक्ष उपासना करें ये मित्र और वरुन ऐसे हैं जो व्र प्रप्षियों की गत जानता है कौन सा पक्षी कहां से उड़ा है और कहां जाएगा यह सब उसको पता है समुद्र में इतस्ततह घूमने वाली नौकाएं किस गति से घूम रही हैं उनमें से कौन सी नौका अपने स्थान को ठीक तरह पहुंचेगी और कौन सी नहीं यह सब उस प्रभ को पता है वर्ष के बारह महीनों में और तीसरे वर्ष आने वाले तेरहने पुर्षोत्तम मास में क्या उत्पन होता है और उससे प्रजा की उन्नत कैसे होती है यह सब उस प्रभ को पता है चारो और संचार करने वाले महान प्राण वायु की गति कैसी होती है यह यथा योग ज्यान उस प्रभु को है वह प्रभु अपने नियमों के अनुसार सब कार्य यथा योग रीति से करता है जो करता है वह उत्तम रीति से करता है ऐसा वह सरदुस्रेष्ठ प्रभु सब प्रजाओं में बैठता है और अपना सामराज चलाता है वहां रहकर अला प्रभु सबका बंधन से छुटकारा करा देने के लिए सब मानमों को उत्तम मार्ग से चलाए और सबसे उत्तम कर्म होने के लिए उनको दीर्ग आयु भी देवे उस प्रभु के ऊपर सुवर्ण के वस्त्र का आच्छादन है मानो वह प्रभु जरी कपड़े पहनकर और उपर वैसा ही दुपट्टा ओढ़ता है इसके दूद चारो और संपूर्ण विश्व में उसी का कार्य करने के लिए घूम रहे हैं वे हम सब के चाल चलन को देख रहे हैं कोई दुस्त शत्र या द्रोही इस प्रभु को किसी तरह कष्ट नहीं दे सकता इतना इसका अधिन्षव को कियां वह जो करता है वह कभी अधूरा नहीं करता है वह यधा योग्य यधा तथ्य परिपून करता है अतह उसमें कभी तुटी नहीं होती मनुस्त के पेट में ही देखिए उसने कैसी उत्तम रचना की है कि जिसके खाए अन्न से अंदर ही अंदर से शरीर का पोशन होता रहता है ऐसा ही सब विश्व भर में हो रहा है जैसी गौवे घास की भूम के पास दोड़ती हुई जाती है वैसे ही मेरी बुद्धियां इस प्रभु के पास दोड़ रही है इस प्रभु को अरपन करने के लिए जो भी मधुरता युक्तरस मुझे मिला है वह सब मैंने उसको अरपन करने के लिए इकठा करके रखा है उसको वह स्विकार करे और पश्चात उस प्रभु से मेरा दिल खोल कर वार्ता लाप होता रहे मैंने उस विश्व रूप में दिखाई देने वाले प्रभु का साक्षात दर्शन किया है जैसे प्रथवी पर खड़ा रत दीखता है वैसे ही वह प्रभु मेरे सम्मुख खड़ा है वह अब मेरी प्रार्थना सुने हे प्रभो मेरी प्रार्थना सुनो आज ही मुझे सुखी करो अपनी सुरक्षा के लिए मैं ही तुम्हारी प्रार्थना करता हूँ अतह हे प्रभु मुझे आनंद में बनाओ हे बुद्ध प्रदाता प्रभो तुम्हारा सामराज आकास से पृत्वी तक सर्वत्र अखंड है वह हमारी प्रार्थनाओं का स्रमन करके उनको पून करे और हमें पून आनंद का भागी बनाए हे प्रभु उपर से उत्तम मध्यम और कनिस्ठ ऐसे तीन पाश धीले करो और मुझे मुक्त करो हे सबसे अत्यन्त पवित्र और सबका बल देने वाले प्रभो तुम अपने प्रकाश रूपी वस्त्रों को पहन कर प्रगट हो जाओ और हम जिस यग्य का प्रारंब कर रहे हैं उसको यथा योग रीति से संपन करो हे प्रभो तुम सदा तरुन हो बाल और वारधक्य ये अवस्त्राएं तुमारे लिए नहीं हैं तुम ही हमारे स्रेष्ट सहायक हो इसलिए आओ यहां विराजमान होकर हमारा काद गायन सुनो जैसे पिता प्रेम से अपने पुत्र की सहायता करता है भाई अपने भाई को हर प्रकार की मदद पहुचाता है और मित्र अपने मित्र का सदा हित ही करता है वैसे ही तुम हमारे पिता, बंधु और मित्र हो अतह हम सब की सहायता करो जैसे मनुष्य अपने मित्र के घर में जाकर वहां प्रेम से बैठते हैं वैसे ही तुम मित्र भाव से आकर हमारे यहां बैठो और हमारे सहायक बनो तुम सनातन यग्य करता हो मित्र भाव से किये इस हमारे आदरा तित्य से तुम आनंद प्रसंद हो और हमारा भाशन सुनो जैसे सनातन समय से देवताओं का सतकार करने की रीत चली आ रही है उसी पद्धत के अनुसार हम तुम्हारा हवी हव्यका अरपन करके पूजन कर रहे हैं तुम ही हम सबके सचे पालन करता हो तुम ही सबसे स्रेष्ट हो हमारे लिए तुम ही सबके हर्ष बढ़ाने वाले हो उत्तम तेजस्वी देवों ने अनेक प्रकार से उत्तम से उत्तम धन अईश्वरिय आद हमारे हित के लिए यहां धार्ण किया है हम भी तेजस्वी बनकर उसका अच्छी तरह मनन करें हे देव तुम अमर हो और हम मरण धर्मा हैं हम और तुम मिलकर परसपर सहायक हो और हमारे इस यग्य कर्म को सफल बनाओ और हमारा इस तोत्र सुनकर हमें सब प्रकार का अन धन आदि उत्तम प्रकार से प्रदान करो जिस से हम सुखी बने जिस तरह अयाल वाला घोडा सुन्दर देखता है वैसे ही जौला रूपी अयाल से युक्त प्रदिप्त अग्न रूपी घोडा अति सुन्दर देखता है इस यग्य वेदी पर प्रदिप्त हुए इस अग्न को हम नमसकार करते हैं यह देव बलके विविधकार करने के लिए ही प्रकट हुआ है यह सरवत्र गमन भी करता है अतह यह हमें सुख देवे यह देव हमें दीरगा आयू देता है वह सब स्थानों से अर्थात पास से और दूर से पापी मनुश्यों के कपट जाल से हमें बचावे हे अगने प्रशंसा के योग तथा गायक के रक्षा करने वाले इस तोत्रों को देवों में पहुचावो हमें उच्च मध्यम आद सब प्रकार के बल दो तथा उन बलों से हमें सब प्रकार के धन प्राप्त होने के समान प्राप्त हो जिस तरह समुद्र तरंगों के कारण उचलता है वैसे ही तुम प्रेम से उचलो और हमें सब धन दो जिस पर तुम्हारी दया है उसको अक्षे धन प्राप्त होते हैं और वह नियामक होता है उसको घेरने वाला कोई नहीं रहता इतनी उसकी विशाल शक्त होती है वह संपूर रूप से शत्र का दमन करता है वह देव सब मानवों का हित करता है वह हमें युद्धों में विजय देवे और ज्यानियों के साथ रखे हे इस्तुत से जागृत होने वाले देव प्रतेक मनुष्य के कल्यान के लिए इस यग्य में सुन्दर इस्तोत्र गाया जाता है अतह तुम इस यग्य में आओ वह अपरमित बल से युक्त देव हमें बुद्ध और बल बढ़ाने के कारियों में प्रेजित करे वह प्रजा पालन करता है दिव्ध सामर्थ से युक्त है वह हमारी प्रार्थना सुने बालक तरुन बड़े और ब्रिध जो भी पुरुष हैं वे सब इसी प्रभु के रूप हैं अतह उनको नमन करते हैं जहां तक शक्त रहेगी तब तक उन सब देवों के लिए हम यग्य करते रहेंगे इससे तुटि नव हो सोम को कूट कर रस निकालने वाले दोनों पत्थर अर्थात सिल और बट्टा जंगों के समान विशाल हैं जहा इन पत्थरों से सोम पीसा जाता है वहां इंद्र सोम रस पीने के लिए जाता है दही को मतने से मक्खन निकलता है मक्खन निकालने की भी एक कला है जिसे हर ग्रिहनी को सीखना चाहिए इस कारे के लिए मतना रस्ती से बाध कर ग्रिहनी अपने हाथों को आगे पीछे करके म किया जाता है यह चावलों को सुच्छ करने के लिए काम में लाया जाता है धान को मूसल से कूट कर उसे छाज से साफ किया जाता है उसके सामने हवा चलती है उस वायू से भूसा उड़ जाता है इस तकार के चावल यग्य के लिए उपयोगी होते हैं क्योंकि ऐसे चावलों म इसमें शब्द करते हुए मूसल और उखल नाचते और बिहार करते हैं। बिच्छ अर्थात लकडी के बने हुए ये दोनों सोमरस को निकालने के काम में भी आते हैं। उसे चाना जाता और घड़ों में भर दिया जाता है। तथा विशाल स्थान में उन पत्थरों को फैला दिया जाता है। गोचर्म का अर्थ, गोव का चमडा नौं होकर विशाल स्थान है। यह इंद्र महा सामर्थहवान, शिरस्तरान को धार्ण करने वाला सत्य के मार्ग पर चलने वाला है। यह बलों का स्वामें इंद्र अपने प्रशंसित भक्त के पास भी जाता है। और जब मनुष्य पर दुर्गतियां आती हैं तो उसके शत्र भी बढ़ जाते हैं और मित्र कम हो जाते हैं अतह जब दुर्गतियां सोती रहेंगी तो उसके शत्र भी सोते रहेंगे जिस प्रकार गधें का रेकना बहुत बुरा लगता है उसी प्रकार पापी विचारों को तो दूरवन में चला जाए और वह शत्रूओं में जाकर शत्रूओं और हिंसकों का संघार करे और हमें इंद्र बहुत अईश्वर्य देवें अनेक तरह दूध आद रसों से मिले हुए ये सोमरस जैसे पानी नीचे की ओर बहते हैं उसी प्रकार इंद्र की ओर जाते हैं और जैसे समुद्र में जल इकठा हो जाता है उसी तरह यह सब सोमरस इंद्र के पास जाकर इकठे हो जाते हैं और उसे आनंदित करते हैं जिस प्रकार कबूतर अपनी कबूतरी के साथ हमेशा रहता है उसी तरह ये सोम भी इंद्र के साथ हमेशा रहते हैं तब उससे उत्साहित होकर वह युद्ध में शत्रूं के सामने खड़ा रहता है और तब वाणियां उसकी शूर वीरता का सच्चा वैडन करती हैं हमारे पूरवज रिश्य मुनि भी इस इंद्र को अपनी सहायता के लिए बुलाते थे उसी कर्म में कुशल युद्ध करने में वीर इंद्र को हम अपनी सुरक्षा के लिए उसके स्थान से बुलाते हैं यदि वह हमारी पुकार सुनेगा तो अवस्य हमारी रक्षा करने के लिए वह आएगा ऐसा हमें पूर्ण विश्वास है सबके द्वारा वरणी उस इंद्र से सभी आशिरवाद मांगते हैं हम उस वज्धारी को पाने के लिए बहुत प्रयत्न करते हैं अतव वह हमें प्राप्त हो और वह हमारे पास आकर हमें सुन्दर सुन्दर गाई प्रदान करें इंद्र सबसे जादा आप्त अर्थात स्रेष्ट है उत्तम उत्तम कर्म करने वाला इंद्र जब अपनी सभी स्थेस्ट शक्तियों के साथ इस्तुति करने वाले के पास पहुचता है और उन्हें शक्त संपन गाएं प्रदान करता है तब सभी इस्तोता अत्यंत आनंदित होते हैं यह इंद्र हमेशा हिन हिनाते हुए तथा वायू के वेग के समान उड़ने वाले घोडों के द्वारा शत्रूं के धनों को जीतता है वह इंद्र धन के दाताओं को सोने के रथ अर्थात अत्तधिक संपत्य देता है अश्विदेवों के पास एक रथ है जो अस्विनी कुमार के लिए एक ही समय जोडा जाता है यह रथ समुद्र में भी चलता है भूम पर भी चलता है और अमर होने वाले आकाश में भी उड़ता है इस रथ पर बैठकर अस्विनी अन्न गाय और सुवर्ण के साथ सबके घरों में जाते हैं विचत्र प्रकाश के कारण अत्यंत शोभ जाती है तब बल और धन से युक्त होकर जाती है जो उशह काल में जागते हैं वे बल और धन से युक्त होते हैं पर कुछ मनुष्य इस उशा के महत्त को नहीं जानते और वे उशह काल में भी सोते रहते हैं और इस प्रकार धन और बल पाने से वंचित रह जाते हैं यह बढ़ता है यह देव अर्थाथ इंद्रियों का देव है isi से शरेीर का कारे चलता है यह मेधावी अगणी देवوں की हर प्रकार से सहायता करता है तथा सब मनुश्यों को बुद्ध देकर उनकी आयू बढ़ाने वाला है तथा दो माताओं वाला है इस की शक्त से सारा विश्व कापता है इसी के कारण यग्य संपूर होता है आकाश का गुण शब्द है उस शब्द के रहस्य को जानने वाला ज्यानी लोगों के हित के लिए हमेशा शुभ कर्म करता है जब पुत्र पैदा होता है तब वह पहले ब्रह्मचर्य आश्रम में प्रवि यग्य करने से मनुष्य दीरगायु प्राप्त करता है और सब मनुष्यों में उत्तम बनता है यह अगणी दुराचारी मनुष्य को भी अपनी सहायता देकर सुधारता है यह युद्ध में चुने हुए वीरों को लेकर बड़े से बड़े शत्र सेना को भी हरा देता है यह अग्रणी इतना वीर है उत्तम मनुष्य ब्रह्मचर्य और ग्रिहस्त इन दोनों जीवनों में सुख और अन प्राप्त कर अंत में अमरपद प्राप्त करता है कारीगरी सदा यश्प्रदान करने वाली होती है मनुष्य कारीगरी से धन प्राप्त कर सकता है जिस देश में कार प्रियान करता है। निर्माण किया ताकि उन नियमों के अनुसार चलता हुआ राजा प्रजा का पुत्रवत पालन करे इस मंत्र में समाज दिवस्था का बहुत सुंदर वर्डन हुआ है यह अगन देव अपने सामर्थ से हमारे शरीरों की रक्षा करता है शरीर में उश्णता पैदा कर शरीर की इस्थति रखता है इसलिए इसे तनुना पात भी कहते हैं नियमों में रहकर जो व्यक्त इस अगन का सामर्थ बढ़ाता है वह स्वस्थ एवं निरोग रहकर दीरगायु प्राप्त करता है यग्य करने से शरीर स्वास्थ की रक्षा होती है दूसरों की हिंसा न करने वाले दान शील को अईश्वर्य प्राप्त होता है यह अगनी देव इस्तुति करने वालों को धन प्रदान करता है अग्यानियों को विद्वान बनाकर उन्हें उन्नत करता है इसलिए सब लोग उसे पालन करता कहते हैं दान सदा प्रयत्मशील मनुष्य को ही देना चाहिए ताक ऐसे घर स्वर्ग के समान होते हैं और हमेशा देवद्वारा सुरक्षित रहते हैं परमात्मा की प्रार्थना से मनुष्य अधर्म मार्ग से हटकर धर्म मार्ग पर चलता है और तब तक उस और कुटिल मनुष्य की परमात्मा रक्षा करता है और उसे ज्यानी बनाता है प्रवतों से नदियां बहाई परवतों का बर्फ पिघलने से सिंधु गंगा आदि नदियों का बहना प्रत्रक्ष दीखता है इस प्रकार नदियों को बहाना इंद्र का पराक्रम है कारीगर त्वस्ता ने शत्र पर उत्तम प्रकार से फेंके जाने योग वज्र को बनाया उससे इंद्र ने परवत पर रहने वाले अहिनामक शत्र का वध किया तब उसके वध होने पर जल प्रवाह ऐसे बह निकले जैसे रमहाते हुए बच्छडे अपनी मा की तरफ दोड़त हैं इंद्र ने सोम पान से उत्साहित होकर अहिनामक असुर जाति के मुख्य मुख्य चुने हुए वीरों को मारा इसके अलावा और जितने शड़यंत्रकारी थे उनका भी नाश किया इसी प्रकार साउधानी से शत्रू की कपट युक्ति को जानकर उनका नाश करना वित्र के हाथ पैर काट कर उसका वद किया इसी प्रकार उसने अहि को भी मारा यहां अहि और वित्र का अर्थ वर्फ है मेग नहीं क्योंकि मेग कभी प्रत्वी पर नहीं सोता वर्फ तो पहाड़ पर भी गिरती है और भूमी पर भी वहां सूर्य किरणों से यह वर्फ पि बजने वाले वृत्र ने इंद्र को लड़ने के लिए आहवान किया उस शत्र ने अपने को इंद्र से अधिक बलवान समझ कर यह आहवान किया था पर इंद्र ने जब उस पर आघात किये तब वह शत्र आघातों को सह न सका और वह प्रत्वी पर गिर कर मर गया इंद्र का शत्र वृत्र नदियों को वर्फ के रूप में जमा कर उनके प्रवाह को रोक देता है पर जब सूर्य अपनी किर्णों से उस वर्फ को पिखला देता है तब नदियां फिर बह निकलती है हात पाउं तूटने पर भी सेना सहित बृत्र युद्ध करही रहा था पर जब इंद्र ने बृत्र के सिर पर वज्र का प्रहार किया तब वह घायल होकर एवं अस्त व्यस्त होकर भूमि पर गिर पड़ा बृत्र की इंद्र के साथ यह स्प्रधा उसी प्रकार थी जिस प्रकार किसी नपुनसक की वीर पुरुष के साथ बृत्र अपने पौरुष पर बड़ा अभिमान करता था और लोगों के सिर पर नाशता था पर अब वही उनके पाउं के नीचे गिरा हुआ था जब वह गिर गया तब भूमी पर सोने वाले इस बृत्र पर से जल प्रवाह लांग कर जाने लगे इंद्र ने जब बृत्र पर वज्र फेका और बृत्र नीचे गिर गया तब बृत्र की माता बृत्र को बचाने के लिए उसके उपर लेट गई इस प्रकार अपने पुत्र की सुरक्षा के लिए उसके उपर लेट जाने पर भी इंद्र ने नीचे से वज्र फेंक कर बृत्र को मार दिया प्रवाहों के बीच में बृत्र का शरीर छिपा पड़ा था उस पर से जल प्रवाह बहने लगे इंद्र के शत्र इस वृत्र ने चारो और घना अंधकार छा दिया था इससे भी यह प्रतीत होता है कि वृत्र का अर्थ बरफ ही है बादल नहीं जल प्रवाह रुके हुए थे जलों का द्वार बंद था अर्थाज जल प्रवाह बह नहीं पाते थे तब इंद्र ने बृत्र का बद करके वे जल प्रवाह खोल दिये नदियों का सब जल बर्फ बन गया था इसलिए प्रवाह भी बंद हो गए पर जब सूर्य किरणों ने ब साथों सिंधु नदियों का जल प्रवाहित किया साथों नदियां भरपूर बहने लगीं बर्प के पढ़ने पर बर्प से सब वनस्पतियां ढख जाती हैं पर सूर्य के कारण बर्प के पिखलने पर फिर वनस्पतियां पकट हो जाती हैं बिजलियां मेघ गर्जन बड़ी व बिजलियों का गिरना आदि आपत्यां इंद्र को न रोक सकी। इंद्र के शत्र पर हमला करने की समय ये आपत्यां होती रहीं पर इंद्र का हमला रुखा नहीं। शत्र के परास्त होने तक इंद्र ने बिगनों की परवाह न करते हुए हमला किया और अंत में विजय पाई, जब इस हमले को करते समय इंद्र के भी हिरदय में यदि भै उत्पन होने लगे, तो फिर उसका सहायक कौन होगा, अर्थात कोई नहीं, जब इंद्र जैसा बलशाल भी युद्ध करने से डरने लगे, तो फिर वृत्त से युद्ध करने में कोई समर्थ नहीं होगा, यह इंद्र सभी प्राणियों का राजा है, यह शांत भी है, पर भी जब क्रोध आता है, तो भयंकर भी बहुत हो जाता है, इसलिए सब प्राणी इससे डरते हैं, सभी प भक्तों के द्वारा बुलाने योग है, उसके बल को कोई रोक नहीं सकता, ऐसे इंद्र को जो नमस्कार करता है, उस पर यह इंद्र बहुत क्रिपा करता है, और उसे हर तरह से सम्रद्ध युक्त करता है, सब सेना और सेना पति को सभी तरह के अस्तास्त्रों से सज्जित र धनुष आदि अस्त्रों का संग्रह करके शत्र सैनिक इंद्र का नाश करने के लिए आए पर्वे स्वैंग विनस्ट हो गए शत्र सैनिक असाउधानी से लाव उठाना चाहते थे उस समय स्वैंग साउधान रहकर उनका नाश करना चाहिए शत्र के साथ युद्ध करने की ऐसी तैयारी होनी चाहिए कि हमला होने पर सब शत्र सिर नीचा करके भाग जाएं युद्ध में इस्थिर रहने वाला उग्र वीर ही और नियम से चलने वाले दुष्ट शत्रों का विनाश कर सकता है निर्दोश और बलवान वीर के साथ युद्ध करने वाले शत्रों पर युद्ध के नवीन साधनों से युक्त होकर ही हमला करना चाहिए यहां नदगवा का अर्थ नवीन गति अर्थात युद्ध विद्या में चतुरता है अपने सैनिक बड़े प्रखर हो और शत्रों के सैनिक उसके सामने शक्तिहीन नपुनसक के समान हो यह इंद्र इतना वीर है कि यह लड़कर शत्रों को अंतरिक्ष के उस पार तक खदेड़ देता है उनको जला देता है और इस प्रकार अपने भक्तों की रक्षा करता है शत्र के गुप्तचर बड़े खतरनाक होते हैं ये सब गुप्त ग्यान शत्रों को पहुँचाते रहते हैं इसलिए इन्हें चारों ओर से घेर कर पकड़ना चाहिए इसके साथ ही सैनिकों की शक्त इतनी हो कि सुवर्णों और रत्नों के आभूशन धारन करते हुए अर्थात अईश्वर्य संपन होते हुए तथा वड़े वेग से हमला करने पर भी हमारे वीरों को दबा न सके अपना कहना नव मानकर शत्रू का कहना मानने वाले मित्र से दूर ही रहना चाहिए पिछले की गई संधि को नव मानकर जो बिना कारण आक्रमन करते हैं वे शत्र हैं उनके साथ लड़ने के लिए मित्र सैनिकों को नियूक्त करना चाहिए जो शत्र द्यू और प्रत्वी तक भी नहीं पहुँच पाते वे भला किस तरह अपने कपटों से इंद्र को घेर सकते हैं अपनी शक्त इतनी अधिक हो कि शत्र कपट के प्रयोगों से भी हमारा विनाश न कर सकें जल प्रवाह अन्न को बढ़ाने के लिए अच्छी तरह चलते रहें देश में अन्न की इस्थत उत्तम हो और देश के बाहर देश के सैनिक धैर्य युक्त मन से शांत चित्त से और उत्तम शस्त्रास्त्रों से शत्रूं से मुकामला करते रहें जबरदस्ती हमारे प्रदेशों पर कबजा किये हुए शत्रूं को और उनके सुद्रिन किलों को तोड़ देना चाहिए तिक्ष्ल शस्त्रों से शत्रूं को चिन भिन करना चाहिए जहां तक वेग हो और हमारी शक्त काम कर सके वहां तक शत्रूं का सफाया कर देना चाहिए शत्रू के नाश की इच्छा करने वाला वीर अपनी बुद्ध को शत्र से अधिक उत्तम बनाए ताकि शत्र हमारी बुद्ध की थाह न पा सके और इस प्रकार उत्तम बुद्ध से शत्रू का नाश करना चाहिए अपने देश में बुराईयों को नश्ट करने वालों और दान देने वालों की रक्षा करनी चाहिए और सेना तथा घोड़े इतने वेगवान हों कि उनके चलते समय उनके खुरों से उराई गई धूल से सारी दिशाएं भर जाएं शत्र को नश्ट करने के लिए प्रथम उसके देश में असिक्षा का प्रसार करना चाहिए और अपने रास्ट में शिक्षा का प्रसार करना चाहिए इस प्रकार जब शत्र रास्ट के निवासी अशिक्षित रहेंगे और अपने देश्वासी सिक्षित होंगे तो शत्र देने योग्य धन भी उस रत में बहुत रखा रहता है सरदी से कपड़े का संबंद जैसे अटूट रहता है वैसे ही अश्विदेवों की निगरानी का संबंद हमसे रहे अश्विदेवों की सहायता मननशील लोगों को सहज ही से प्राप्त होती रहे अश्विदेवों के रत के तीन पहिये हैं उसमें बैठ कर ये सोम के स्थान पर जाते हैं क्योंकि वे सोम को चाहने वाले हैं इनके रत में पकड़ने के लिए तीन खंबे हैं ये खंबे स्थिर हैं रात में तथा दिन में तीन तीन बार ये अश्विदेव इस रत में बैठ कर भमण करते हैं, इनके रत में परयाप्त मधु रहता है, अस्विदेव हमारे कर्म में दोश अर्थात तुटी रही तो उसको चमा करते हैं, दिन में तीन तीन बार यग्य में आते और मधु देते हैं, तथा सवेरे और शाम को बल वर्धक अन दिन में तीन बार देते हैं, अस उसको तीन बार तीन प्रकार का ज्यान देकर अपनी सुरक्षा करने की रीत बतामें, आनंद देने वाले पदार्थ तीन बार दिन में ले आएं, और अन्न भी तीन बार देकर हमें पुष्ट करें, अश्विदेव हमारे लिए तीन बार धन दें, यग्य में आकर तीन बार कर कि देख भाल करें उत्तम भाग्य तीन बार दें और तीन बार अन दें इनके तीन पहियों वाले रत पर सूर्य की दुहिता चड़ वैठी है अश्वदेव हमारे शुभ कर्मों की रक्षा करें परवत भूमी और जल से चिकिस्सा करें और बाल बच्चों की सुरक्षा के आसनों पर बैठें जब वे दूर देश में हों तब भी वे रत पर चड़कर जैसे प्राण शरीर में घुस्ता है वैसे वेग से हमारे यग्य स्थान में शीग्रता से आ जाएं अर्थात जहां कहीं भी हों वहां से वे अवश्य आ जाएं अश्वदेवों का सतकार करने के लिए सात नदियों का जल भरकर रखा है जिससे ये तीन पात्र भरे पड़े हैं उनके लिए हव भी तीन पात्रों में रखी हुई है ये दोनों देव तीनों लोकों में भ्रमण करते हैं और स्वर्ग में रखे सुख की दिन रात सुरक्षा करते रहते हैं रत को पूर्तया तैयार करके तथा रत की सभी वस्तुओं की भली भात जाच पड़ताल करके ही यात्रा करनी चाहिए प्राता काल होते ही रत को सज्जा करके यग्यस्थान के पास जाना चाहिए अश्वदेव उश्वकाल के पहले ही यग्यस्थान पर जाते हैं क्योंकि सूर्य ही उस समय सबको यग्य करने के लिए प्रवित्त करता है अश्विदेव सथ्यका पालन करते हैं तैंटीस देवों के साथ वे हमारे यहां रस्पान करने के लिए आमें और हमें दिरगायु करें हमारे अंदर के दोश दूर करें देश भाव दूर करें और मित्र जैसे हमारे पास रहें अस्विदेव अपने त्रिकोणा कृतिरत पर से वीरों के साथ रहने वाला धन हमारे पास ले आवें वे हमारी प्रार्थना सुनते हैं इसलिए हम उनको बुलाते हैं युद्धृशुन जाने पर वे हमारी ही सहायता करें अग्न, मित्र, वरून, रात्री और सविता ये सभी देव कल्यान करने वाले हैं अग्न ज्यान और उष्णता द्वारा, मित्र बिजली द्वारा, पानी बरसाकर, वरून जल द्वारा और सूर्य अपनी किरणों के द्वारा सबकी सुरक्षा एवन सबका कल्यान करता है अमर और मर्त ऐसे दो पदार्थ इस विश्व में हैं इन दोनों का निवास सरबता सूर्य देव की किरणों पर है बरसात के दिनों में जब एक दो मास तक सूर्य नहीं निकलता तब सारा स्वास्थ दिगड़ जाता है इस प्रकार आरोग प्रदान करता हुआ सूर्य अपनी तेजस्वी रथ से प्रतिदिन जाता है सूर्य देव सब दुरितों का नाश तथा प्रतिबंध करता है जो रोग बीज बाहर से शरीर के अंदर या मन के अंदर घुषता है उसको दुरित कहते हैं सूर्य किरणों से इन सब का नाश होता है यह देव प्रतम उपर आकाश में चढ़ता है और फिर उतरता है इसी प्रकार यह परिभ्रमण करता है इस सविता देव का रत हमेशा गतिसील और सोने के समान तेजस्वी है यह अनेक किरणों से चमकता रहता है उस रत पर सवार होकर यह सविता देव अंदकार का नाश करके सब के अंदर बल स्थापित करता है सब तरह के बल इसी सूर्य से ही मिलते हैं इस सूर्य की किरणे अत्यधिक तेजस्वी होने के कारण सफेद दीखती हैं यही किरणे सूर्य को प्रकाशित करती हैं और सब प्रजाजन सूर्य का सेवन करते हैं आकाश का नाम द्यूलोक है क्योंकि आकाश सदा सरवदा प्रकाश युक्त रहता है इस दियू लोक के तीन विभाग हैं दो विभाग सूर्य के पास रहते हैं और एक विभाग यम के भुवन में वीरों को रहने का स्थान है अर्थात वीर मरने के बाद वहां जाकर रहते हैं जीवन की शक्त देने वाला सूर्य तीन अंतरिक्षों को प्रकाशत करता है पर वह सूर्य क्या है किसका बना हुआ है और अपनी रश्मिया कप फैलाता है यह कोई भी जानता नहीं लोग केवल यही जानते हैं कि वह जगत को प्रकाशत अवस्य करता है प्रत्वी की आठों दिशाओं को वह सूर्य प्रकाशित करता है, सातों सिंधुओं को यह प्रकाशित करता है, सोने के जैसा तेजस्वी यह सूर्य ग्रहन करने योग धनों को धारन करता हुआ उदै होता है, यह सूर्य सुनहली किरणों से युक्त होकर दोनों द्यावा और पत्वी के बीच में चलता है और रोग बीजों को दूर करता है सूर्य ही सब रोग बीजों को दूर करता है नौपचे हुए अन्न को आम कहते हैं इस आम से जो रोग होते हैं उन रोग बीजों का नाश सूर्य करता है सूर्य से पाचन शक्त बढ़ती है यह सूर्य सोने की किर प्राण दायक उत्तम मार्ग पर ले जाने वाला और सुखदायक है। यह सूर्य अंधकार रूपी राक्षस को नस्ट करता हुआ चलता है। इस सूर्य की किरनों में प्राण शक्त रहती है। उससे मनुष्य स्वास्थ प्राप्त कर सकता है। सूर्य का रथ अंतरिक्ष में चलने के कारण धूल नहीं उडाता उसके रथ का मार्ग बहुत उत्तम है इसी प्रकार सबके रथ उत्तम हूँ उन पर सोने का काम हो उत्तम घोडे हूँ और यह रथ धूल रहित मार्ग पर चले ऐसे रथों पर बैठ कर वीर राक्षसों का यह अगणी महा सामर्थ्यवान है इसकी रोज प्रार्थना करने से तेजस्विता प्राप्त होती है और उत्तम गुन मिलते हैं इसी लिए सब उसकी इस्तुति करते हैं यह अगणी लोगों का बल बढ़ाता है और शुद्ध और पवित्र मन से लोगों की रक्षा करता है ऐसे अगणी देव की पूजा लोगों को अवश्य करनी चाहिए यह अगणी महान और सत्यनिस्ठ है अतह इसे विद्वान दूत के रूप में चुनते हैं इस अगणी का तेज चारो ओर फैलता है वरणी, मित्र, स्रेष्ठ पुरुष और विद्वान पुरुष इस अगणी क को प्रज्वलित करते हैं उसमें यग्य करके हर प्रकार के धन प्राप्त करते हैं प्रजाओं के ग्रिहों का रक्षक यह अगणी देवों का दूत है तथा सब व्रतों का पालक है वह दूसरों को भी व्रत पालन की प्रेणा देता है इस भाग्य संपन्न तथा सदा तर्ण रहने वाले इस अगन की सब प्रसंद मन से पूजा करते हैं इसी के द्वारा मनुष्य दूसरे देवों की भी पूजा कर सकता है नम्र हुए उपासक ही उस स्वयंग प्रकाशक प्रभु की भक्त कर सकते हैं तथा शत्रों को परास्त करके ही मनुष्य अगन प्रकाशित कर सकत वीरों ने वित्र का बध करके जलों के लिए अंतरिक्ष को विस्तरत किया उसी प्रकार मनुष्य भी विशाल घरों में रहें और अगनिहोत्र प्रज़डित करें और उसके द्वारा यश्प्राप्त करें यह देव प्रकाश करने वाला तथा अन्य देवों की कामना करता है इस पूजनी और प्रशंसनी अगनि को देवों ने मनुष्यों के लिए स्थापित किया है तथा मेधातिति और उपस्तुत आद रिश्यों ने भी धार्ण किया है मेधातिति ने सूर्य से शक्त लेकर इस अगनि को प्रदिप्त किया फिर उसकी किरणों में चमक आ गई उस सुखी को मनुष्य रिचाओं को बोल कर प्रदिप्त करते हैं इस अग्रणी की मित्रता सब देवों के साथ है वह अपने भक्तों को सुखी और धन से युक्त करता है प्रथंग स्वयंग उच्च बनकर दूसरों को उन्नत करने का प्रयत्न करता है यह एक आदर्श है उन्न आचार होगा और दिर्ग जीवन प्राप्त होगा दिर्ग जीवन का कारण रोग बीजों का नाश है यह रोग बीज शरीर में घुसकर मान समज्जा खाकर रक्त सुखा देते हैं इसलिए इन्हें वेद में अग्न क्षाने वाला कहा है इनको जलाकर नस्ट कर देने से ही गणी राक्षस कंजूस आदि दुस्ट जनों से बचाता है हर रास्ट के नेता का कर्तव्य है कि वह अपने रास्ट में कंजूस धूर्त और हिंसकों को न रहने दे इस प्रकार अपने रास्ट में शांत रखे इसी प्रकार रास्ट के रोगों को भगा कर सब प्रजाओं को स् करते हैं और उनका माल हडप लेते हैं ऐसे मनुष्य कभी भी शाशक न बने उसी प्रकार ये रोग भी सहसा आक्रमण करते हैं अतह इन रोगों और दुस्टों को अग्निनस्ट करें इस अग्रणी ने पराक्रम करके कण्व मित्र मेध्या तिथी उपस्तुत आदियों की रक् करें और उने सोभाग्य प्रदान करें यह अग्रणी शत्रूं को नस्ट करने वाले वीर दुष्टों के दमन करने वाले महारती की रक्षा करता है और उन्हें उत्तम मार्ग से ले चलता है मनुने इस अग्रणी को मानवूं के हित के लिए सर्व प्रतम स्थापित किया यह अग्णी देव बड़ा शक्तिसाली होता है इसकी ज्वालाएं बड़ी भयंकर होती हैं अतह इसे शत्र या मित्र कोई भी रोक नहीं सकता इस अग्णी में रोग विनाशक और शधियों को डालने से वह रोग जन्तूं को विनिस्ट करता है अपनी प्रगति हो इसलिए उपासक मरुतों के स्तोत्र का पठन करें क्योंकि इन मरुतों में सांधिक बल, खिलाडी पन, पारस्परिक मित्रता, भ्रात्र प्रेम तथा रथी बनने के लिए उचित बल विद्यमान है मरुतों के रथ में जो घोडियां या हिरनियां जोडी जाती हैं वे धब्बे वाली होती हैं मरुतों के निकट भाले, कुठार, वीर भूशन या गणवेश पाये जाते हैं कहने का अभिप्राय इतना ही है कि मरुत जिस प्रकार सुसज दीख पड़ते हैं वैसे ही अन्य सभी वीर सदैव शस्त्रास्त्रों से लैस रहें शूर मरुत अपने हाथ में रखे हुए कोडे से जब आवाज निकालने लगते हैं तब उस शब्द को सुनकर रणचेत्र में लड़ने वाले वीरों में जोशीले भाव उठ खड़े होते हैं अपना बल बढ़ाना चाहिए शत्र दल को तहस नहस करने के लिए उनसे संघर्ष करने को परयाप्त बल या शक्त रहे ताकि शत्रूँ पर तूट पड़ने पर अपने को मुह की खाना न पड़े और तेज का उजियारा पहलाने वाला सामर्थ प्राप्त हो इसलिए जिसमें देवता की जानकारी व्यक्त की गई हो ऐसे स्तोत्र का पठन एवन गायन करना उचित है क्योंकि इस भात करने से हमें वह शक्त पैदा होगी जो विचार बार बार मन में दुहराए जाते हैं वे कुछ समय के उपरांत हमसे अभिन हो जाते हैं गोरस के रूप में गवों में बल तथा सामर्थ इकठा किया जाता है वीरों की कृड़ा सक्त व्रत्य में वह बल प्रकट हो जाता है जो हर एक में बढ़ाने योग्य है गोरस का परियाप्त सेवन करने से वह शक्त अपने शरीर में बढ़ सकती है और इसकी सराहना करनी और वे शत्र संग को जड़मूल से विचलित एवन कमपायमान कर देते हैं ठीक उसी तरह जैसे आधी या तूफान प्रत्वी या दियुलोक में विद्यमान पेंड सद्रिश वस्तुजात को हिलाता है अत्मा वायू के जहकोरे व्रिक्षों के उपर के हिस्से को चलायमान कर देते हैं इन वायू प्रवाहों की भात वीर मरुत शत्रूओं को अपदस्थ कर डालते हैं यहां पर प्रश्ण उठता है कि क्या ये सभी मरुत समान है अत्मा इनमें कोई प्रमुख नेता के पदपर अधिस्थित हो विराजमान है वीर मरुतों के भीषण आक्रमण के फल स्वरूप मानों के तो हाथ पाउं फूल जाते हैं और वे कहीं न कहीं आश्च्रय पाने की चेस्टा में निरत रहते हैं इसके साथ ही बड़े बड़े परवत भी आंदोलित एवं स्पंदित हो उठते हैं वीरों की शत्र दल पर चढ़ायां इसी भात प्रभावत पादक ह वीर मरुत जब शत्र दल पर धावा करते हैं और बड़े वेग से विद्ध युद्ध प्रणाली से कारे करते हैं उस समय आगे क्या होगा क्या नहीं इस चिंता से तथा डर से आसन्न मरण नरेश की भात यह समूची भूम दहल उठती है इसी भात वीर सेनिकों को शत्र दल पर आक्रमण का सुत्रपात करना चाहिए वीर मरुत भूमी के पुत्र हैं उनकी यह भूमी माता इस्थिर है और इसी अटल मात्र भूमी से यह वीर अतीव वेगशाली उत्पन्र हुए हैं जिस भात पक्षी अपनी माता से दूर निकलने के लिए छट पटाते हैं वैसे ही यह वीर अपनी मात्र भूमी से सुदूर वरती स्थानों में जाकर असीम पराक्रम दर्शाने के लिए उत्सुक हैं और चले भी जाते हैं ऐसे मौके पर इनका सारा ध्यान अपनी जन्मदात्री भूमी की ओर लगा रहता है वैसे ही शत्रूँ से जूजते समय युद्ध प नाम मरुतों का ही है गौ अर्थात वारी गौ भूमी का सूचक शब्द है मात्र भाशा मात्र भूमी तथा गौ माता के सुख के लिए अथक प्रयत्न करने वाले ये मरुत विख्यात हैं अपने शत्रूदल को तितर वितर करने के लिए उन्होंने जिस भूमी पर हलचल प् को घुटने तक के जल संचय में जाना पड़े तो कुछ कस्ट दायक नहीं प्रतीत होता है वैसे उन्होंने भूमी पर पाए जाने वाले उबर खाबर स्थलों को नियून कर दिया भूमी समतल बना डाली पानी इकठा हो जाए तो भी गौवों के लिए वह घुटने से उपर चड़ जाए ऐसी सतरकता दर्शाई गौवों के लिए मरुतों ने भूमी पर इतना अच्छा प्रवंध कर डाला उसी प्रकार शत्र पर चड़ाई करने के लिए भी यातायात की सभी सुविधायें उपस्थत कर दिंग ताकि विरोधी दल पर धावा करते समय अत्तधिक कर डालते हैं वीरों को भी यही उचित है कि वे दान न देने वाले क्रिपन शत्रों को जड़ मूल से हिलाकर पदभरस्ट कर दें मरुतों में इतना बल विद्यमान है कि उसकी वजह से शत्र के सैनिक तथा पार्वती दुर्ग या गड़ भी दहल उठते हैं वीर सदा इस बल बढ़ाने में सचेश्ट हों जिस प्रकार वीर मरुत सैनिक अभिगमन करते हैं तब वे इकठे हो साथ वीरों की पंति बनाकर सड़क पर से चलने लगते हैं इस प्रकार आगे बढ़ते समय वे जो कुछ भी बात चीत करते हैं उसे सुन लेना बाहर के व्यक्तियों को अ पारंब करें इसलिए यह सैनिकीय आग्या है मरुत यथा संभव शीघ्र यग्यभूमी में पहुच जाएं क्योंकि उधर उनके सतकार और आव भगत के लिए आयोजनाएं प्रस्तुत कर रखी हैं मरुत उस आदर सतकार को स्विकार करें और त्रिक्त हों वीर मरुतों को हर तथा प्रसंद करने के लिए हम खाने पीने की वस्तुएं दे रहे हैं जब तक हमारे जीवन की अवदि प्रचलित होगी तब तक यह हमारा निर्धार हो चुका है कि हम मरुतों के ही अनुयाई बनकर रहेंगे जिस भात पिता का आधार पाने से पुत्र निर्भय होकर रहत ठीक उसी प्रकार भला कब हमें इन वीरों का सहारा मिलेगा एक बार यद यह नरिश्चत हो जाए कि हमें उनका आश्च्रे मिलेगा तो हम अकुतोभय हो सुख पूरवक काल कमण करने लगेंगे और हमारी जीवन यात्रा निश्चत हो जाएगी वीर मरुत कहां जा रहे हैं किस दिशा में वे गवन कर रहे हैं किस अभिप्राय से वे अभियान कर रहे हैं हमारी यह तीब्र लालसा है कि वे दिव लोग से इधर पधारने की कृपा करें और इसी अवनी तल पर सदा के लिए निमास करें कारण यही है कि उनकी छत्र छाया में हमारी रक्षा में कोई तुटि न रहने पाएगी अतह वे इधर से अन्य किसी जगह न चले जाएं मरुतों की गौवें सभी स्थानों में विद्यमान हैं और वे अत्यनता अनंद वश रभाती हैं बीर मरुत सनरक्षन कारे का बीणा उठाते हैं अतह जनता की रक्षा भली भाती हुआ करती है और व स्रेष्ट वैभव एवं सुख पाने में सथलता प्राप्त करती है वीरों के लिए यह अतीव उचित कारे है कि वे जनता की यतोचित रक्षा कर उसे वैभव शाली तथा सुखी करें शूर वीर मरुत मात्र भूम मात्र भाशा तथा गो माता की सेवा करने वाले हैं और के अनुयाई अमरपन पाने में सफलता पाएंगे जैसे हिरन जोग के खेत को सेवनीय मानता है उसी तरह तुम्हारा बखान करने वाला कवी तुम्हें सदैव प्रिय लगे और वह मृत्य के दाइरे से कोसों दूर रहे वह यमलोक को पहुँचाने वाली सड़क पर संचार यानि वह अमर बने विपदा बुरी हालत एवन भाग चक्र के उलट फेर के फलस्वरूप होने वाली परिस्थते सुतरा बलवतर होती हैं और उसे हटाना तो कोई सुगम कार बिलकुल नहीं ऐसी आपदा के कारण हमारा नाश ना होने पाए परंतु सुख की प्यास या पत्त विनस्ट होए मरुवस्थल में वर्शा प्रायह नहीं होती है परंत यदि मरुत वैसा चाहे तो वैसे उसर स्थान में भी वे धुआधार वारिश कर सकते हैं अभिप्राय यही है कि वारिश होना या नहोना मरुतों वायु प्रवाहों के अधीन है यदि अनुकूल वायु प्रवाह बहने लग जाएं तो वर्शा होने में देरी न लगेगी जिस समय भारी आधी के पश्चात वर्शा का तारंभ होता है उस समय बिजली की गरजना सुनाई देती है और मेग व्रिंदों में दामिनी की दमक दिखाई देती है यहाँ पर ऐसी कलपना की है कि बिजली मानो गाय है वह जिस तरह अपने बच्चडे के लिए रभाती है और अपने वत्स को समीप रखना चाहती है उसी तरह बिजली मेग का आलिंगन करती है जिस वक्त मरुत बारिश करने की तैयारी में लगे रहते हैं तब समूचा आकाश बादलों से आच्छादित हो जाता है तीव्र आधी बिजली की दहार तथा चमकने से समूची प्रथवी मानो बिचलत हो उठती है और मनुष्य भी सहम जाते हैं तनिक भैभीत हो जाते हैं इन वीरों के बाहुँओं में बहुत भारी शक्त है और इस बाहुबल से चतुर्दिक ख्यात पाते हुए ये वीर नदियों के नयन मनोरम तटकी राह से ठकान की तनिक भी अनुभूत पाए बिना आगे बढ़ते जाएं वीरों के रथ पहिये अरे अश्व एवंग लगाम सब बलयुक्त एवंग सू संस्कृत रहें अश्व भी भली भात सिक्षित हो तथा रथ जैसी चीजें भी सु जाहना करनी चाहिए मन ही मन अक्षा संख्या गिनकर श्लोक तैयार कर रखें और वह कंठस्त या मुखस्त हो यह आवस्चक है कि ऐसे श्लोक में किसी न किसी वीर पुरुष की महनियता का वखान किया हो जैसे वर्षा का प्रारंभ होने पर वह लगातार हुआ करती है और सर अतिक भी रुके करो और अर्थ की व्यापकता या गहराई सब को बतला कर उनके चित में शांतता उत्पन्न होवे ऐसी चेस्टा करो गायत्री चंद में जो श्लोक बनाए जाएं उनका गायन विभिन स्वरों में करो तेज से अत्यधिक मात्रा में परिपूण प्रशंसा के योग्य तथा आदर सतकार के अधिकारी जो वीर हों उनको ही प्रणाम करना उनके सम्मुख ही सीस जुकाना अतीव उचत है अतह तुम ऐसा ही करो तथा तुम इस भात सतर्क एवं सचेश्ट रहो कि अपने संग में एवं समाज में ज्यान व्रिद्ध वीर्य व्रिद्ध ध धन व्रिद्ध तथा कर्म व्रिद्ध महान पुरुष परियाप्त मात्रा में रहने पाएं आधि दैवत वायु के प्रवाह जब बहुत वेग से संचार करना शुरू करते हैं तब मन में यह प्रश्ण उठे बिना नहीं रहता कि भला ये कहां और किसके समीप जाना चाहते हैं तथा उनके गंतव्य स्थान में क्या रखा होगा कौन सी बात उन्हें कार्य रूप में परिड़त करनी होगी नहीं तो उनके ऐसे वेग से बहते रहने का अन्य प्रयोजन क्या हो सकता है अधिभूत में जिस समय वीर पुरुष शत्रुदल को मटिया मेट करने के लिए उन पर धावा करना पारंभ करते हैं तब वे शूर मानो अपना सारा बल उसी कार्य पर पूर्ण रूपेंड केंद्रित करते हैं ऐसे औसर पर यह अत्यनत आवश्यक है कि वे सर्व समर्थ यह पूरी तरह निराश्यत कर लें कि किस हेतु की पूर्थ के लिए यह चढ़ाई करनी है कितनी सफलता मिलनी चाहिए किस स्थल पर पहुचना है और बीच में किसकी सहायता लेनी पड़ेगी पस्चात वह निरधारित योजना फली भूत हो जाए इस धंग से कार्यवाही प्रारंभ कर दें वीरों के लिए यह उचित है कि वे निश्चयात्मक हे तुसे प् सफलता पूर्वक निस्पन करने के लिए ही अपना आंदोलन प्रवर्तित करें दर्थ ही खटा टोप या गीदर भवकी न दें क्योंकि उतावला पन एवं और विचारिता से सदई वहानी उठानी पड़ती है वीर पुरुष अपने हथियारों एवं शस्त्रास्त्रों को बल युक्त तीक्ष्न एवं शत्रों के शस्त्रों से भी अपेक्षाकृत अधिक कार्यक्षम बना दें वे सदा के लिए सतर्क एवं सचेष्ट रहें कि वे शत्र दल से मुठभेड या भिड़ंत करते समय यथेष्ट मात्रा में प्रभावशाली ठहरें ध्यान में रखना चाहिए कि कदाप विरोधी तथा शत्र संग के हथियार अपने हथियारों से बढ़कर प्रभल तथा प्रभावशाली न होने पाएं और कपटा चरणों में न जिजकने वाले शत्रों का बल कभी न व्रधिगत हो वीर पुरुष सदैव इस्थिर एवं प्रभल शत्रों को भी विचलित करने की छमता रखते हैं वनों में से सडकों का निर्मार करते हैं और परवतों के मध्य से भी लीलैव दूसरी ओर चले जाते हैं तथा शत्र संग पर आक्रमण का सूत्रपात करते हैं वीरों का यह अनिमार करतब्य है कि वे अपने शत्रों का समूल विनाश कर कहीं भी उन्हें रहने के लिए स्थान न दें और उनका आमूल चूल विद्धन्स कर चुकने पर ही अपनी शक्त को बढ़ाते चलें बल अत्तधिक बढ़ जाने से तनिक मतवाले से बनकर वीर पुरुष शत्युदल पर आक्रमण करते समय परवतों को भी विस्थापित कर द देते हैं ऐसे बल की आवशक्ता रखने वाले कारियों की पूर्ति करना उनके लिए संभव है अतहवे सारी जनता के सहयोग की सहायता से ऐसी कार्य सिध्ध में अपना बल लगा देवें और अंत में सबकी प्रगति हो बर्थ ही उत्पात तथा बिद्धन्स कारियों में उल कर देते हैं मरुतों के रथ में जो घोडियां या हिरनियां जोडी जाती हैं उनके प्रिस्ट भाग पर धब्बे होते हैं और उनके अग्र भाग में धूरी उठाने के लिए एक लाल रंग का अश्व या हीरन रखा जाता है जब मरुतों का रथ आगे बढ़ने लगता है तब सारी प्रत्वी उसके शब्द को ध्यान पूर्वक सुन लेती है हां अन्य सभी मानो उस ध्वनी को स्रवन करते ही सहम जाते हैं उनके अंतस्थल में भीती रेखा चमक उठती है यहां पर एक ध्यान में रखने योग बात है कि मरुतों के वाहन लाल वर्ण वाले होते ह भले ही वे हर्ण या घोड़े हों मरुतों के पहनावे का रंग के सरिया बतलाया है रास्ट के बालकों का रक्षन करने का कार्य वीरों पर अवलंबित है जो आगामी पुष्ट की प्रगति के लिए अत्यधिक सावधान रहें जैसे अतीत काल में समय समय पर वीरों ने सहाय प्रदान की थी वैसे ही अभीवे करें यदि हम पर कोई आपत्य आने वाली हो तो वीर अपने बल से प्रभाव से तथा संरक्षन से उसे हटा कर पूर्टया पैरों तले रौद दें क्योंकि जनता को निर्भय करना वीरों का ही करतब्य है पूजाई तथा यग्यविज्या से युक्त एवं विभूशत वीर लोग हमें सब प्रकार से सुरक्षित रखें और हमारी मदद करें वीर मरुतों के समीप अविकल रूप से शारिरिक बल तथा अन्य सामर्थ भी हैं किसी प्रकार की तुट नहीं है वे इसी असीम सामर्थ का प्रयोग करके उस शत्र को दूर हटा दें जो रिशियों का अर्थात विद्वान तथा स्रेष्ट ग्यानियों से द्वेश्पूंड भाव रखता हो या उसी पर दूसरे शत्र को छोड़कर उसे विनस्ट कर डाले हे ग्यानी उठो रास्ट में छात्र वृत्य को जगाओ जो देवत्यों का भाव आत्र भूम के लिए आत्म समर्पन करने वाले वीर समीप आकर प्रगति करने के लिए आगे बढ़ें ये छत्री वीर बल के कार्य के लिए ही उत्पन्न हुए हैं बल से होने वाला हर कार्य ये आनंद से करते हैं मनुष्य युद्ध छन जाने पर उन वीरों को ही अपनी सहा सहायता के लिए बुलाते हैं ये छत्रीय वीर अपने पास उत्तम घोड़े रखते हैं वे पराक्रमी शूर वीर भी होते हैं वीर पुरुष सब मानवों के हित करने में तकपर रहें शत्रों को अपनी वीरता से दूर करें स्रेष्ठों का सतकार करें प्रजाओं में संगठन क करें और दीन दुखियों की सहायता करें ऐसा करने से वह अपने आगमन से पंक्तियों की शोभा बढ़ाता है इसी वीर के लिए उत्तम वीरों को उत्पन करने वाली शत्रूं का नाश करने वाली अपराजिता तथा अन्दाई मात्र भूम की हम प्रार्थना करते हैं मात्र के लिए हम सर्वस्व का यग्य करते हैं क्योंकि जो धन का दान करता है वह अक्षय यश्क कमाता है यह ज्ञान का देव ब्रह्मधस्पति ऐसे उत्तम और पवित्र मंत्र बोलता है जिसमें इंद्र वरुण मित्र अर्यमा आदिदेव अपना घर बनाकर निवास करते हैं इसल ये युद्ध के समय इन मंत्रों का उच्चार्ण किया जाता है देवत्र की प्राप्ति की इक्षा करने वाला मनुष्य ब्रह्मधस्पति अर्थात ज्यान के देव को बुलाता है क्योंकि ज्यान के बिना देवत्र की प्राप्ति असंभव है अतह जो उपासक इस ज्यान द वह इतनी बढ़े कि इस शूर वीर के साथ होने वाले बड़े अथमा छोटे संग्राम में इसको परास्त करने वाला कोई न रहे ऐसा यह वीर अपने दलों के साथ शत्रूं पर हमला करके उन्हें बिनस्ट करे शत्र का निवारण करना चाहिए शत्र के निवारण करने का इच्छे ग्यान की शक्त है वह मनुष्य कभी पराधीन नहीं होता यह ग्यान का महत्व है केवल सुरक्षा ही मुख नहीं है अपितु ग्यान पूरवक ग्यान विग्यान द्वारा होने वाली सुरक्षा ही मुख है ग्यानी जिसका पालन करते हैं ग्यानी जिसे द्वेश कर रिखते हैं वह कभी विनस्ट नहीं होता ग्यानिक छत्री वीर राजपुरुष शत्रों के नगरों और किलों को तोड़ देते हैं अपने मित्रों के विद्वेशक वैरियों का नाश करते हैं और उन्हें पापों से बचाकर दूर पहुँचा देते हैं सत्य मार्ग से जाने के लिए इस विश्व में सुगम और कंटक रहित मार्ग मिलता है एक बार सत्य के मार्ग से जाने का निश्चे करने पर आगे का मार्ग सरल हो जाता है इसे अयोग्यक और निंद्य भोजन कभी नहीं मिलता जो सन्मार्ग से जाता है भला वह विनस्ट कैसे हो सकता है अत्मा जिसे देव स्वएंग सनमार्ग पर चलने की प्रेणा देते हैं उनको बिनस्ठ करने का साहस किसी में भी नहीं है ऐसा मनुष्य कभी भी बिनस्ट नहीं होता इसके विपरीत वह हर तरह के धन प्राप्त करता है और उत्तम औरस संतान भी प्राप्त करता है रास्ट के वीर, स्रेष्ट वीर, मित्रवत व्यवहार करने वाले, स्रेष्टता के विचार करने वाले और देव अर्थात सज्जन एवन संगठन करता हों ये ज्ञानी हों सभी मानवों को चाहिए कि वे इन गुणों को धारण करें और उत्तम देव बनने का प्रयत्न करें देवत को पाने के लिए प्रयत्न करने वालों का जो विनाश करते हैं, ऐसे दुष्टों के साथ बोलना भी नहीं चाहिए स्वैंग तो ऐसे दुस्टों से व्योहार करना ही नहीं चाहिए इस पर यदिवे दुस्ट स्वैंग आकर बोलने भी लगें तो भी उनसे बात चीत करने नहीं चाहिए इस प्रकार उन्हें पूर्ण रूप से बहिस्कृत कर देना चाहिए इसी प्रकार गाली गलोज करने वाले के साथ भी नहीं बोलना चाहिए सदा उत्तम मन और शुभ संकल्पों के साथ ही ईश्वर की सेवा करनी चाहिए बुरे शब्द बोलने वाले को अपने सम्मुख आने भी नहीं देना चाहिए चारों पुरुशार्थ को करने का सामर्थ धारन करने वाले को जो नीचे दबाता है उससे डरना चाहिए क्योंकि वह कब और किसका घात करेगा इसका कुछ भी पता नहीं इसलिए ऐसों से दूर ही रहना चाहिए जो मनुष्य पुष्ट चाहता हो वह अपने मुक्त के मार्ग की तलाश करे और उस मार्ग पर चलता हुआ वह दुख के पार पहुँच जाए अपने उन्नत के मार्ग को निसकंटक करे अपने आप को पाप से बचावे और इस प्रकार प्रगत करे जो पापी, कुरूर और सेवा के अयोग मनुष्य सज्जनों पर हुकूमत करता हो उसे अपने मार्ग से हटा देना चाहिए दुस्टों की आग्या कोई न मानें बटमार, चोर, कपटी, मार्ग के बीच में छिपकर राहगीरों को लूटने वाले ऐसे व्यक्तियों को सदा के लिए विनस्ट कर देना चाहिए दुरंगे पापी को अपने पैर के नीचे दबा कर रखना चाहिए ऐसे दुरंगी चाल वाले मनुश्य समाज के लिए बड़े खतरनाक होते हैं जो एक जगह जाकर कुछ और कहते हैं और दूसरी जगह जाकर कुछ और कहते हैं वे समाज को विनाश की ओर ले चलते हैं और वे समाज को गर्त में गिरा देते हैं रास्ट का पोशक शत्रूं का दमन करने वाला हो जब रास्ट चारो ओर से शत्रूं से रहित हो तभी वह शक्त से रहकर सामर्थ शाली हो सकता है शत्रूं को दूर करने का सामर्थ सभी मनुश्यों में हो पर यह कार्य तभी हो सकता है जब रास्ट के रक्षक सतकर्म में प्रवित हों पर जब रास्ट के रक्षक ही भक्षक बन जाते हैं तब रास्ट का पतन निहसंदेह ही समझना चाहिए जिसके पास सेवन करने योग धन होता है जिसके पास सब सुख के साधन प्राप्त हों वही सच्चा सौभाग गिशाली है जिसके पास अपार संपत्ति होने पर भी जो कंजूसी करता है उससे जादा दुर्भाग गिशाली और कोई नहीं हो सकता ऐसे उत्तम धन को अच्छे कर प्रश्मों में ही अर्पित करना चाहिए। उन्नत के मार्ग में बाधा डालने वाले दुस्टों को दूर करना चाहिए। सभी प्रजाजन को समर्थ बनाना चाहिए। सभी कर्म पूर्ण करने चाहिए। सभी को संपन बनना चाहिए। तेजस्वी बनना चाहिए। अपने शस्तास्त्रों को सदा तीक्ष्न करना चाहिए। और सदा उत्साहित रहना चाहिए। जो हमारा पोशन करता है उसका उपका कभी नहीं भूलना चाहिए उसकी हमेशा प्रशंसा करनी चाहिए और उसकी धनाद से हमेशा सहायता करनी चाहिए रुद्र देव विशेस ज्यानी रोग दूर करके आनंद बढ़ाने वाला आज बढ़ाने की शक्त बढ़ाने वाला रोगों के कारणों का नाश करके रोगों को दूर करने वाला है ऐसे ही गुण रास्ट के वीरों को भी धार्ण करना चाहिए खाने पीने दवा देने आदिका प्रबंध करने वाली देव माता अधित हैं खान पान की विवस्था जो यथा योग्य और यथा समय करती हैं वही रोगों को दूर करने और शद को प्रदान करती हैं मनुष्य पशु गाएं बाल बच्चे इन सब के लिए खान पान का पत्थ आवश्चक है मित्र वरुण रुद्र तथा अन्य सब देव रोग दूर करते हैं सूर्य किरणों से औसध के रसों से जल से विद्दुत से इसी तरह सब अन्य देवों के सामर्थ से रोग दूर होते हैं मानवी जीवन को सुखमे करना इनी देवों के सामर्थ पर अवलंबित है वैद्य गाथाओं को जाने क्योंकि पूर्वकाल के लोगों के अनुभव गाथा में लिखे रहते हैं उन्हें जानना चाहिए और शदियों को परस्पर मिश्ण करने का नाम मेथ है किन आउसदियों को मिलाने से क्या लाभ होते हैं यह सब वैद्धियों को जानना चाहिए रोग को शांत करने वाले उपाय का नाम शंग है और रोग बीज तथा अनिस्थ भाव को दूर करने का नाम यू है इसी से सुख होता है मन प्रसंद होता है सूर्य वीर्य वर्धक है सुवण तेजस्विता बढ़ाने वाला है देवताओं में जो मूल सत्व है ये मनुश्यों को लाभ देने वाले हैं घोडे भेंड मेड़ा पुरुष इस्त्रियां और गाय आदि को स्वस्थ रखने से वनस्पति से उत्पन होता है बहुत अन खाने पर भी जिसका मन प्रसंद नहीं होता वह कभी सामर्थ शाली नहीं हो सकता इसलिए कहा है कि मनुश्य का मन भी उत्तम हो जिसका मन समर्थ है उसका शरीर भी समर्थ होता है सोम आदि वनस्पतियों से मिलने वाले अन में जो बा मार्ग में बाधा न डालें अर्थात वनस्पतियां हमें पर्याप्त मात्रा में प्राप्त होती रहें कंजूस भी हमारे बाधक नो हों यह सोम उत्तम बुद्ध स्रेष्ठ स्थान में रहने वाली सत्य और अम्रत से युक्त होती है इस उत्तम बुद्ध की उपासना करके जो बुध्धिशाली होता है वह मनुश्य भी स्रेश्ट स्थान में जाकर विराज़ता है यह अमर और सब कुछ जानने वाला अग्रणी देव अनेक प्रकार का तेजस्थी धन दाता को देता है और उशह काल में उठने वाले देवों को अपने साथ लाता है उशह काल में उठने से शरीरस्थ देव अर्फाद इंद्रियों की शक्त बढ़ती है यह अग्रणी देव दिद्वानों द्वारा सेवित दूत कर्म करने वाला और देवों तक हव्य पहुँचाने वाला है यह हिंसा युक्त कामों में कभी भी हिंसा नहीं लेता हिंसा रहित काम करने वालों को यह उत्तम सामर्थ और यश्युक्त धन देता है यह अग्रणी सब को बसाने वाला सर्व प्रिय उशह काल में होने वाले यग्यों की ज्वालाओं से शोभित और अईश्वर्य युक्त है ऐसे अग्नी को सब चाहते हैं अर्थात प्रतेक घर में यग्य होने चाहिए देवत्त को प्राप्त करने के लिए मैं स्रेष्ट बलशाली दानियों द्वारा सेवित अग्नी की इस्तुति करता हूँ अग्न अर्थाद ज्यानी की उपासना अर्थाद उसके पास बैठने से ही मनुष्य देवत तो प्राप्त करता है अमर सबको जीवन देने वाले हविवों को ले जाने वाले पवित तथा दूसरों की रच्छा करने वाले अग्न की में पृषंसा करता हूँ यह अग्रणी मिठी वारी बोलने वाला सबके मनोगतों को जानने वाला कणव अर्थात ग्यानियों को दिरगायु देने वाला और उत्तम गुणों से युक्त है ऐसे अग्रणी का सबको सम्मान करना चाहिए क्योंकि यह ग्यानी अग्रणी देव सब देवों को बुला कर लाता है इसलिए सभी प्रजाएं उसे प्रदिप्त करती हैं उशह काल में अग्रणी सविता उशा अश्विनी कुमार आद सब देवताओं को बुला कर लाता है इसलिए सबेरे सबेरे ग्यानी सोम तयार करके इस अगनि को प्रदिप्त करते हैं यह अगरणी यग्यों का स्वामी है यह उश्खकाल में जागने वाले और आत्म साक्षातकारी देवों को सोम यग्य में बुला कर लाता है आत्म चिंतन का सर्वोत्तम काल उशह काल या ब्रम्ह मुहूर्द है इसी समय ज्यानी जन आत्म चिंतन करते हैं मनुष्मृति में भी कहा है मनुष्य ब्रम्ह मुहूर्द में उठकर धर्म अरध कायकलेक्ष और उनके कारण तथा वेदों के तत्वों का चिंतन करें प्राचीन काल में उशा काल से पहले यग्य प्रारंभ हो जाते थे अतह उशा से पूर्व ही इस तेजस्वी अग्नी को पकट करते थे यह यग्याग्नी जिस जिस ग्राम में जलाई जाती है वहाँ वहाँ के रोग जन्तूं को नस्ट करके यह अग्नी उस ग्राम की रक्षा क इसलिए यग्य में इसे सर्व प्रथम प्रदिप्त किया जाता है। यह अग्णी यग्य का साधन होता ज्यानी और सबसे महान और अमर है। इस कर्मों में सहायक होता है। उसी प्रकार अग्णी नेता भी अपनी प्रजाओं की प्रार्थनाएं सुनें और तदनुशार उनकी सहायता करें। उत्तम दानी मरुत गन्ड हमारी प्रार्थना सुनें तथा ब्रत के पालक वरुन एवंग अश्विनी कुमार आदी देव भ विद्वान तथा दिव गुण संपन्द देव दाता को सदा सुखी रखते हैं और उसके हर कार्य में 33 देव सहायक होते हैं यह अगणी देव बुद्ध से कार्य करने वाले ज्यान प्रसार करते हुए सरवत्र घूमने वाले अंगरस्चिकिस्सा के ग्याता तथा ग्यानी पुरुष की प्रार्थना सुनता है और उसकी सहायता करता है महान कर्म करने वाले बुद्धिमान रिशियों ने रक्षा के लिए अगनिसे प्रार्थना की वह अगणी विद्वानों की प्रार्थना सुनकर उनकी हर प्रकार से सहायता करता है वह हमारी भी प्रार्थना सुने जौलाओं के बालों से युक्त इस अग्रणी का सम्मान करने के लिए सब बुलाते हैं यह अग्णी देवों को बुला कर लाने वाला प्रार्थनाओं को ध्यान से सुनने वाला धन अईश्वर्याद को देने वाला ऐसे इसको ग्यानी जन यग्यमे प्रज्वलित करते हैं दानशील मनुस्त के सुख के लिए बग्धिमान होता सोमरस तयार करके अग्णी को अन्न के पास बुलाते हैं यह अग्णी सबको जीवन देने वाला बल देने वाला तथा सोमपान के लिए प्रातह में उठने वाला दिव्विगुण युक्त ग्यानियों को यग्यमे लाने घर में आये हुए दिव्व्य अर्थात उत्तम गुणों से विभोशित मनुश्यों का मिठी बोली से सदा सतकार करना चाहिए ताकि उसके यहां विद्वान बैठकर आनंद से सोमरस का पान करें उशा आकर अंधकार को दूर करती है हे अश्विदेवों इस समय मैं आपकी स सित्ति करता हूँ मनुश्यों को अपना अज्यान दूर करना चाहिए अश्विदेव को दूर कर नाश करने वाले धन का दान करने वाले नदी को माता मानने वाले और कर्म करने की योग्यता नुसार धन देने वाले हैं मनुष्य अपने शत्र को दूर करे धन का दान करे जो जैसा कर्म करेगा वैसा धन उस कर्म की योग्यता नुसार उसको देता रहे अधिक कर्म कराकर थोड़ा धन न देवे अपने देश की नदियों की माता के समान सुरक्षा करें क्योंकि उनसे धान्य उत्पन्न होकर मानवों का पोशन होता है अश्विदेवों का रथ पक्षी के सद्रिश आकास में उड़ने लगता है तब स्वर्ग में भी उसकी प्रशंसा होती है यह रत विमान ही है आकाश में गमन करने के लिए आकाश गामी रत विमान मनुष्य बनावे यह कर्म प्रशंसा योग है जल को सुखाने वाला सबका पोशक कृत कर्मों को देखने वाला पिता सूर्य अश्विदेवों को अन्न से संतुस्त करता है मनुष्य अन उत्पन करे उससे यश करे अनुयाईयों का पोशन करे अनुयाईयों के लिए करमों का नरीचण करे और योग्यता नुसार उनको धन आदि देवे अश्विदेव मनन पूर्वक भाषन करते हैं वे सोमरस पीते हैं जो वीरत्व के उत्साह को बढ़ाता है मनुष्य भाशन करने के पूर्व मनन करे और अपना वक्तव्य निश्चत करे और उतनाही बोले बल वर्धक रसों का पान करे अश्विदेव ऐसा अन देते हैं जो हमें प्रकाश देगा अंधकार दूर करेगा और हमारा पालन भी करेगा मनुष्य अपने अज्ञाना अंधकार को दूर करें ज्ञान के प्रकाश को प्राप्त करें और उत्तम पुष्ट देने वाला अन प्राप्त करें समुद्र को पार करके आना हो तो नौका से आवें ये नौकाएं उत्तम बुद्ध से तयार की हैं भूमि पर से रत जोड़ कर आओ, मनुस्य समुद्र पार करने के लिए उत्तम से उत्तम नौकाएं तयार करे, और भूमि पर संचार करने के लिए उत्तम रत तयार करे, नदियों में जहां उतार होता है, वहां अच्छी विस्तेंड बल्लियां तयार है, भूमि पर रत भी तय नदियों के उतार के स्थान पर नौका रखने के लिए आवश्यक साधन रहें मनुस्यों के लिए रत भी यहां रहें और खान पान का भी सतत प्रबंध रहें परवत के शिकर पर से सोम लाकर तयार रखा है नदी पार होने पर यहां धन भी बहुत है हे बुध्धिमानों आप अब कहा जाएंगे परवत परसे और शधियां लाकर उनके रस्पीने के लिए तैयार करो समुद्र के पार जाकर धन भी कमाओ सोम का रस तयार करने के लिए ही यह उशा का प्रकाश हुआ है इसलिए सूर्य प्रकाशित हुआ है अग्न भी इसलिए प्रदिप्त हुआ है सोम सूर्य और अग्न मनुष्यों की सहायता करने के लिए सिद्ध हैं अर्थात मनुष्य पुरुसार्थ करके उनसे सुख प्राप् मनुष्यों के दुख दूर करने के लिए यह यग्य का मार्ग बड़ा ही सरल मार्ग है इसमें किसी तरह के कस्ट नहीं है यह स्वर्ग का ही मार्ग है अश्विदेव सोम पीकर आनंदित होते और जनता को संतुस्ट करके उनकी सुरक्षा करते हैं इसकी इस्तुत सभी करते हैं मनुष्य स्वयंग आनंद प्रसंद रहें अन्यों को संतुस्ट करें और जनता की उत्तम रक्षा करें यही प्रशंसनीय कार है अश्विदेव सबको सुख देते और अनुयाईयों के संग में रहते हैं वे सोम पान के लिए यहां आवें नेता अनुयाईयों को सुख देवें उनके साथ रहें उनसे प्रथक न रहें वनस्पतियों के मधुर रसों का पान करें उशह काल के पूर्व अस्विदेव चारो और भ्रमण करते हैं और रात्र के समय में भी यग्यों को देखते हैं नेता लोग अनुयाईयों के पूर्व ही उठकर चारो और के सब कर्मों की अच्छी तरह देख भाल करें रात्र के समय में भी निरीच्छन करें अस्विदेव सोम पान करें और निरलस रक्षाओं से सब को सुख दे दें नेता लोग आलस से छोड़ कर अनुयाईयों की रक्षा करें और उनको सुखी करें वनस्पतियों के रसों का पान करें यग्य की बिद्धी करने वाले अश्विदेव यहां आवें और हमने गत दिन तयार करके रखा हुआ यह अत्यंत मीठा सोम रस पीवें और दाता को अनेक रत्न देवें यग्य की बिद्धी करो सोम आदि बनस्पतीयों का रस पीओ और उदारदाताओं को बहुत धन दो हे अश्विदेव तुम दोनों दीखने में सुन्दर तीन छोर वाले और तीन शिखरों वाले अपने रत में बैठ कर यहां आओ इस हिंसा रहित यग्य में जो कणवों का मंत्र पाठ हो रहा है उसे सुन लो सुन्दर रत तयार करो उन रतों में बैठ कर यग्य के स्थान में जाओ और वहां के पूर्य कर्म का नरीक्षन करो नेता लोग वहां के काव्द गान को सुने यग्य मार्ग के प्रचारक शत्र का नाश करने वाले अस्विदेव मधुर सोमरस पीओ और अपने रत में बहुत धन रख कर दाता को उसक करो सरवग्य अश्विदेवों तीन कोनों वाले आसन पर बैठो और यग्य को मधुरिमा मैं करो सोमरस में चोड़कर ये कण्व तुम्हें बुलाते हैं आसन पर आकर बैठो सरबत्र मीठा वायुमंडल बनाओ अश्विदेव यग्य के प्रसारक और शुभ कर्मों के रक् की थी वैसे ही वे हमारी रक्षा करें क्योंकि हम भी अच्छे कर्म कर रहे हैं मनुष्य यग्यमार्व का प्रचार करें और सदा शुभ कर्म करते रहें तथा शुभ कर्म करने वालों की रक्षा करें अश्वदेव शत्र का नाश करते हैं उन्होंने अपने रत पर बहुत रखकर सुदास को बहुत ही द्रव्य दिया था, उसी तरह समुद्र के अथमा स्वर्ग से धन लाकर हमें दें, मनुष्य शत्र का नाश करें, अपने रत पर बहुत धन और धान रखकर अपने अनुयाईयों को बाटें, वे यह धन समुद्र के पार से परवत के शिखर पर जा अपने रत पर चड़कर सुर्योदे के समय ही हमारे पास आवें, मनुष्य सत्य का पालन करें, असत्य मार्ग से न जाएं, नेता लोग कहीं भी हों, वे अपने वाहनों पर बैठकर जहां कारे करता कारे करते हों, वहां तड़के ही पहुँच जाएं, और उस कारे का आने पर तुम दोनों आसनों पर बैठ जाओ, नेता लोग सदा जहां शुब कर्म करते चलते हों, वहां जाएं, उस कारे के करताओं की हर प्रकार की सहायता करें, शुब कर्मों में जाएं, वहां बैठें, उसका निरीचन करें, अश्विदेव असत्य का आश्य कभी नहीं करते, अपने सूर्य के समान तेजस्वी रत पर बैठ कर दाता लोगों को धन देने के लिए सदा जाते हैं, उसी रत पर बैठ कर वे मधुर सोमरस पीने के लिए हमारे पास आजाएं, कभी असत्य का आश्य न करो, अपने रत पर चढ़कर अपने अनुयाईयों को धन का प् लाते हैं, कड़मों के यग्य में ये सोमरस पीने के लिए बारम बार आते हैं, नेता अपने पास बहुत धन रखें, उससे अपने अनुयाईयों का हित करें, अनुयाईयों को सुरक्षित रखने के लिए प्रयत्न करें, उशा स्वर्ग से अउतरित होती है, जब वह अउत तरित होती है, तब वह दर्शनी होती है, वह आते समय अपने साथ अनेक तरह के धन लाती है, उसी प्रकार रास्ट की कन्याईं धनश्वर्य से संपन्न होकर दर्शनी हों और प्रकाशित हों, उसा किशी भी देश की इस्तियों के लिए आदर्श है, यह उशा घोडों और गौवों से युक्त होती है यह प्रकाशित होती हुई प्रजाओं का हित करती है उनसे हितकारक वाणी बोलती है और गरीबों की हर तरह से सहायता करती है उसी प्रकार देश की स्त्रियां भी गौवों से युक्त हों प्रजाओं का हित करें सभी से मीठी वाणी बोलें और सब की हर तरह से सहायता करें जिस प्रकार धन को प्राप्ट करने की इच्छा वाले ग्यापार से धन कमाने के लिए अपनी नाव्य समुद्र में चला कर देश विदेशियों में ग्यापार करते हैं उसी प्रकार यह उशा भी अपने रत चलाती है जो मनुश्य इस उशा के धन का दान करते हैं वे मनुश्यों में अत्यनत जित्धिमान होते हैं जो मनुश्य सवेरी-सवेरी उठकर अपना मन उत्तम करमों में लगाता है उसका मन इधर-उधर नहीं भूमता इस प्रकार उसकी बुद्ध तीक्ष्ण होकर वह बुद्धिमान होता है इसलिए उशह काल में किया हुआ अध्यैन बड़ा फलप्रद होता है उशा एक उत्तम ग्रिहनी है वह सबको बलवान बनाती है वह सबका पालन करने वाली है उसके आते ही सारे मनुष्य अपने कामों में लग जाते हैं और पक्षी भी अपने आहार की टोह में अपने घोसलों से उड़ जाते हैं मनन करने वाले योगी जन भी इसी काल में उठकर अपनी साधना करते हैं तथा जो धन की इक्षा करते हैं वे भी इसी काल में उठकर परिश्रम करते हैं यह सबको जीवन प्रदान करती हुई सरवत्र चमकती है इस काल में प्राणपद हवा बहती है जो सबको जीवन प्रदान करती है इसके प्रकाशित होने पर उड़ने वाले पक्षी भी बैठे नहीं रहते वे भी घोसले छोड़कर उड़ जाते हैं यह उशा सूर्य के उदै ह कोने के पूर्व चमकती है अर्थात प्रथम उशह काल आता है फिर सूर्य उद्य होता है अपनी सैकनों किरणों पर चड़कर यह उशा मनुस्त के पास जाती है और उन्हें भाग्यशाली बनाती है इसलिए सारा संसार इसे देखते ही इसे प्रणाम करता है यह लोगों को उन्हें अपने कामों में लगाती है इस प्रकार स्वर्ग या आकास से उतरने वाली यह उशा हिंसक्षत्रू को दूर करती है अर्थात यह वीर भी है हे स्वर्ग कनने उशे तू अपने आहलाद दायक प्रकास से युक्त होकर इस भूमी पर उतर और अंधकार को दूर कर ताकि हम सभी तेरे उपासक उत्तम सौभाग्य प्राप्त करें जब सभी कामों का संचालन करने वाली यह उशा अंधकार दूर करती है तब संसार के प्राणियों को जीवन मिलता है हे उशे मानवों के पास जो उत्तम और विलक्षन धन हो वह बलवर्धक अन आद धन हमें प्रदान कर जो इस तोत्र पाठक तेरी इस्तुति करते हैं उस इस्तुति को सुनने के लिए सत्कर्म करने वालों के पास तूँ जा इस मंत्र का बोध यह है कि उशा लोगों को यग्यशाला में पहुंचाती है क्योंकि उशा काल में याजक यग्यका कारे शुरू करते हैं घर घर में तरुन भी हवन करें हे उशे तूँ गौव वाला तथा घोडों वाला प्रशन सनी अन जो उत्तम वेर्य शरीर में प्रदेश से अन लाते हैं इन पदार्थों को खाने से उत्तम संतान का निर्माण करने वाला वीर्य शरीर में उत्पन होता है ऐसा वीर्य हमारे शरीर में बढ़े और हमारी संतान उत्तम बलशाली हो जिस उशा की किरणे सुन्दर और कल्यान करने वाली हैं वह उशा कि सुन्दर और सुखदाई धन हमें देवे हे स्रेष्ठ उशा देवी प्राचीन स्रेष्ठ रिसी अपनी सुरक्षा के लिए तुम्हारी प्रार्थना करते रहे वह तूं उत्तम तेजस्वी सिद्ध के साथ हमारे यग्यों के संबंध का उत्तम वर्डन कर हमारे शुभ कर्म की प्रशंसा कर जिससे हमें अधिक उत्तम कर्म करने की प्रिरणा मिले हे उशा आज तुने अपनी प्रकास से द्यू लोग के दोनों द्वार खोल दिये हैं अब हिंसा वहां नहीं होती ऐसे विशाल घर और गवों के साथ परियाप्त अन्न हमें प्रदान कर तरुन इस्त् करे घर के द्वार खोले हिंसक शत्रूं को दूर हटा कर अपना घर सुरक्षित रखे गवों का दोहन करे पुष्ट कारक अन्न तयार करे हे उशा विशाल और सबसे सुन्दर धन से गवों से शत्रूनासक तेजस्वी धन से और बलवर्धक अन्नों से हमें युक्त कर इतने पदार्थ हमें चाहिए हे उशा दिव लोग के तेजस्वी स्थान से हमारे पास प्रति दिन आ और हमारे घरों को प्रकाशित कर हे उशा तुँ उत्तम और सुन्दर रीत से बनाए गए रत पर बैठ और उत्तम तथा यशस्वी अन्न का दान करने वाले मनुष्य का हे उशा तुम्हारे आते ही दो पाउवाले चार पाउवाले और उड़ने वाले सभी प्राणी उठते हैं और दिव लोग के अंत तक पक्छी गण संचार करते हैं चारों और आनंद ही आनंद अनुभों में आने लगता है हे उशा तु प्रकाशित हो अंधेरा दूर कर प्रणवगोत्री लोग अत्वा ज्यानी तुम्हारी प्रशंसा गा रहे हैं अतह हमें सुखी कर और हमारा संदच्छन कर संपूर जगत को प्रकाशित करने के लिए वह सरवग्य और प्रतेक प्राणियों के कर्मों को देखने वाला सूर्य उदै होता है और उसके उदै होन अगने की तरह जगमगाती हैं जो सूर्य के आगमन की पूर्व सूचना देती हैं इन्ही किरणों से वह सूर्य सब संसार के कारियों को देखता हुआ चलता है और महावेग से जाता है तथा अपने तेज से संपूर आकाश को प्रकाशित करता है यह सूर्य देवों के और अपनी कृपा दिष्ट सभी मनुश्यों पर करता चलता है सब प्राणियों को देखता हुआ यह सूर्य रात और दिन का निर्माण करता हुआ विशाल अंतरिक्ष में अपनी प्रकाश को फैलाता हुआ जू लोक में संचार करता है इस सूर्य के रत में सात रंग के घोड़े जुड़े हुए होते हैं सात रंग की किरने ही इस सूर्य के घोड़े हैं जिन पर चढ़कर यह सूर्य विचरता है सूर्य की किरने पवित्र करने वाली हैं अर्थात जहां ये सूर्य की किरिने पढ़ती है, वहां की जगह पवित्र हो जाती है, यह सूर्य देवों में सर्व सरेष्ठ देव और अत्यنت सरेष्ठ जोती है, यह अंधकार से उपर उठकर सर्वत्र प्रकास करता है इस सूर्य का तेज बहुत हितकारी है, इसके प्रकास में रोगों को दूर करने की शक्त है इसलिए बाल सूर्य में नंगे बदन बैठने का विधान बैद्यक शास्तरों में है जो रोज सूर्य प्रकास का सेवन करता है, उसे कभी भी छे रोग और पीलिया नहीं हो सकता चुत्तम आउशद है वह रोग जिससे रोगी का शरीर हरा हरा सा हो जाता है तोते पेड़ आदि हरी बनस्पतियों में ही रहें अर्थात वे मनुश्यों को कष्ट न दें इस प्रकार मनुश्य स्वस्थ होकर अपने से द्वेश करने वाले शत्रूओं पर अधिकार करता रहे वह कभी भी अपने शत्रूओं के अधिकार में न जावें वे शत्रू रोगों के जन्तु हैं जो मौका पाकर मनुश्य को धर दबाते हैं पर जिस पर सूरी की दिष्ट रहती है अर्थात जो सूरी की किरणों का उत्तम उपयोग करता है वह कभी भी इन रोग जन्तूओं क के अधिकार में नहीं जाता यह इंद्र विशेष ज्यानी है रिचाओं का वह अध्यान करता है और रिचाओं द्वारा इसका वर्डन किया जाता है जिसके पास धन का समुद्र भरा पड़ा है वह सर्वदिश्टा है इसके गुप्तचर सब जगह घूमते रहते हैं इन्ही ग पूरुतों ने अंतरिक्ष को अपने यश में पूर्ण करने वाले सप्तु के घमंड को चूर करने वाले इक्षित पदार्थ देने वाले बल से युक्त इंद्र की सहायता की। इंद्र ने अंगिराओं के लिए गौवों का मार्ग खूल दिया। अत्र रिशी अनेक द्वार वाले किलों में बंद था। उस किले में से उसे बाहर निकाला। विमद अर्थात अहंकार रहित मनुष्य को अनेक तरह से सम्रद्ध किया। इंद्र के बहाने ये सब राजा के करतब वेदने बताएं है इसी प्रकार राजा भी गौवों का पालक रिशीयों का रक्छक और सजजनों का पालक हो इंद्र ने जलों को रोक कर रखने वाले मेघों को बरसाया तथा परवत की चोटियों पर बैठ कर जल रूपी धन को रोक कर रखने वाले आवर्ण शील मेगों को नीचे गिराया जब इंद्र ने शक्त से बृत्र को मारा इसके बाद सूर्य ने अपना प्रकाश पहलाया इस मंत्र में मेग का वर्डन है जो सारे आकाश में च्छा जाता है पर बरसता नहीं इंद्र बिजली है जो मेगों को बरसाकर आकाश साफ रखता है और सूर्य को चमकाता है जो स्वैंग अपने मुह में ही अन्नों का हवन करते थे अर्थात अन्नों का उतभोग स्वैंग करते थे ऐसे अपना ही पेट भरने वाले तथा चल कपट का मार्ग अपनाने वाले असुरू को चल कपट से ही मारा और रिजु अर्थात सरल मार्ग से चलने वालों की रक्षा की इस प्रकार राजा भी स्वार्थी तथा केवल अपना ही फायदा देखने वाले दुस्टों को चल कपट से ही मारे चली और कप्टी से उसी तरह का व्यवहार करना चाहिए और इस प्रकार उंटा नाश करके सत्य मार्ग गामी सज्जनों की रक्षा करनी चाहिए प्रजा को निचोडने अर्थात पीडा देने वाले दुस्ट को मार कर इंद्र ने बुराईयों को दूर करने वाले सज्जन पुरुशों की रक्षा की इसी प्रकार अतिथिग्व के लिए शंबरा सुर को मारा, अरबुद को तो इंद्र ने पैरों से कुचल डाला इस प्रकार यह इंद्र रास्ट से द्वेश करने वाले असुरू को मारता रहता है क्योंकि यह इसी कार्य के लिए उत्पन्न हुआ है इसी प्रकार राजा को भी चाहिए कि वह रास्ट से द्वेश करने वाले शत्रू को नस्ट करे क्योंकि प्रजाएं किसी को राजगदी पर इसलिए बिठाती हैं कि वह उनकी हर तरह से रक्षा करे इस इंद्र में सभी तरह के बल एकत्रत हैं इसका धन यग्य करने वालों को मिलता है इसका वज्र ज्यानियों की रक्षा करता है देश का राजा भी शारिरिक, मानसिक और बौधिक बलों से युक्त हो उसका शस्त्र सज्जनों की रक्षा और दुष्टों के नाश के लिए ही हो अर्थात उसका शस्त्र कभी सज्जनों को पीडित और दुष्टों की रक्षा न करे इन शस्त्रों से वह अपने शत्रों की स तुम्पूर शक्त को समाप्त कर दे हे इंद्र हे राजन तू स्रेष्ट पुरुशों को अच्छी तरह पहचान ले और जो दुस्त हैं उन्हें भी अच्छी तरह पहचान ले और ऐसे ब्रतहीन या उत्तम कर्म न करने वाले मनुश्यों को संगतिकरण दान देव पूजा उत्तम कर्म करने वालों को दुख न दे सकें उन मनुश्यों को अपने शासन में रख इस प्रकार तेरे राज्य में प्रजाओं को उत्तम कर्म करने की प्रेरणा मिले और वे प्रजाएं तेरे हर कामों की हरदें से प्रशंसा करें यह इंद्र मात्र भूम के भक्तों द्व करता है इस इंद्र के गुणों को अपने अंदर धार्ण करके मनुष्य अपने शत्रों का समूल नाश कर सकता है इंद्र के बल को उष्णा ने बढ़ाया तब उसने दोनों लोकों पर विजय प्राप्त की और वह यशस्वी हुआ इसी प्रकार जो राजा दूरदर्शी उष इसना बिद्वान ब्रामणों की सहायता से अपनी शक्त बढ़ाता है वह सभी संसार पर विजय प्राप्त करके अपने यश को चारों और फैला सकता है यह मंत्र यह बतलाता है कि छात्र शक्त को ब्रह्म शक्त से मिलकर ही सामराज्य का विस्तार करना चाहिए ब्रह्म शक्त सी शून्य शात्रशक्त उच्छिंखल हो जाती है और वह देश का नाश करती है अतक्त्रशक्त सदाब्रह्म शक्त से शाशत होनी चाहिए इन्ड जब उष्णा के साथ आनंदित होता है तब वह कुटिल से भी कुटिल लोगों पर अपना शासन करता है तब वह मेगों से पानी बहाता और शुष्ड के नगरों को नश्ट करता है जब रास्ट में छट्री और ब्रामःड दोनों संगठित होकर आनन्द से रहते हैं तब उस रास्ट में कुटिल से कुटिल शत्र भी राजा के वश्वें हो जाते और तब मेग भी उस रास्ट में पानी समयानुसार बरसाता है जिसके कारण भयंकर से भयंकर शुष्ण सूखा या अकाल भी सरवदा नस्ट हो जाता है इंद्र बल वर्धक सोम पान करने के स्थान पर पहुँचने के लिए रत पर चढ़ता है और उस स्थान पर जाकर वह अं रंदित होकर यश को पहलाता है इस इंद्र ने कक्छीवान को ब्रचया नाम की इस्त्री प्रदान की बिश्णस्व को मेना प्रदान की तथा यह इंद्र बुद्धिवालों की सदा सहायता करता है उन्हें कभी दरिद्र नहीं होने देता इन्हीं कारणों से उसकी कीर्थी हमेशा स्थाई रहती है इसी प्रकार जो राजा अपनी प्रजा की हर आवशकताओं की पूर्त करता है और बुद्हिमानों की हर तरह से सहायता करता है उसका यश चारो ओर पहलता है और वह यश भी स्थाई रहता है बलवान, स्वैंग तेजस्वी, सत्य पराक्रमी और महान इंद्र को सभी प्रणाम करते हैं क्योंकि बड़े बड़े संग्रामों में वही एक ऐसा वीर है जिसका आश्रे सब लेते हैं इस इंद्र के पास सैकणों उत्तम से उत्तम घोड़े हैं इन घोड़ों को अपने रत में जोड़कर वह यग्यों की तरफ शीघता से जाता है और इनी घोड़ों के कारण वह बड़े-बड़े संग्रामों में भी परवत के समान अचल खड़ा रहता है और पानी को रोग कर इने वाले बित्र को मार कर जल प्रवाह बहाता है यहां इंद्र के घोड़ों का वरड़न अलंकारिक है इंद्र के ये घोड़े वस्तुतह सूर्य की किरणे हैं स्वैंग इंद्र सूर्य है और किरणे उसके घोड़े हैं इन किरण रूपी घोड़ों पर सवार होकर यह सू शत्रू का कट्टर शत्रू और मित्रों को आनंद देने वाला है वह बुद्धिमान को हर तरह से बढ़ाता है ऐसे धन के दाता उस इंद्र को उत्तम बुद्ध से सब लोग बुलाते हैं इसी तरह राजा भी शत्रू का बिनाशक और मित्रों को आनंद देने वाला हो तथा अ तब इंद्र उसके साथ युद्ध करता है। उस समय इंद्र की सहायता के लिए मरुत भी उसी प्रकार वेग से जाते हैं। जिस प्रकार ढाल वाली जगह पर पानी का प्रवाह वेग से बहने लगता है। तब मरुतों की सहायता पाकर इंद्र बल आद अशुरों का नाश करत है मरुत सैनिक है अतह सैनिकों का करतब्य है कि वे युद्धों में अपने राजा की हर तरह से सहायता करें बल आद असुर ये मेग हैं जो पानी को रोके रखते हैं बरसने नहीं देते उस समय मरुत अर्थात हवाउं की सहायता से इंद्र अर्थात बिजली इन मेगों पर इन वृत्र ने हन उपर निम्न भाग में ही वज्र मारा तब वज्र से इंद्र का तेज सब जगह पहला और उसका बल भी चमक उठा पस्चात जल को रोकने वाला असुर भूम के उपर गिर गया और मर गया यह देखकर त्ष्टा ने इंद्र को बढ़ाया और उसके लिए वज्र बनाकर भी दिया तभी से सारी इस्तुतियां इंद्र के पास पहुंसती हैं अर्थात तब से सभी प्राणी इंद्र की इस्तुति करने लगे उत्तम कर्म करने वाले इस इंद्र ने मनुश्यों के हित के लिए जल को बरसाने के लिए अपनी किरणों से वृत्र को मार और अपनी भुजाओं में वज्र को धार्ण किया तब बित्र को मार कर इंद्र ने सूर्य को आकाश में चमकाया यह अलंकारिक वर्डन वर्षा का है बित्र अर्थात मेघ पानी को रोग कर अंतरिक्ष में पढ़ा रहता है पर जब इंद्र बिजली अपने वज्र अर्थात गरजने की शक्ति से मेग पर आघात करता है तब वह टुकडा टुकडा होकर प्रतिवी पर गिर जाता है अर्थात मेगों के बरस जाने पर आकास साफ हो जाता है तब सूर्य चमकने लगता है इस प्रकार पानी बरसाना आकास साफ करना और सूर्य को चमकाना यह सब काम इंद का ही है जब मनुश्यों ने देखा कि वृत्र मेग पानी को रोक कर बैठ गया है तब अव घर्षन से डर कर मनुश्यों ने साम गान करना शुरू किया अर्थात यग्य करके सामों का गान किया तब प्रजा के हित के लिए युद्ध करने वाले रक्षक और प्रजा के साथ करने से मरुत अर्थात वायु उत्पन होती है यही वायु मेग बनते हैं और इन्हीं मेगों से टकराने से इंद्र या बिजली उत्पन होती है और यह इंद्र बिजली ही अपनी शक्ति अर्थात वज्र से वृत्र को मार कर पानी बरसाता है इस प्रकार यग्य से वर्षा ह जब इंद्र ने सोम के आनंद में आकर अपने वज्ज से वृत्र को मारा तब उस वृत्र ने गिरते समय जो गरजना की उससे सारा विश्व काँप उठा वर्शाकाल का अलंकारिक वर्ण इस मंत्र में किया है जब मेघ आपस में ठकराते हैं और जब बिजली गिरती है उस सम भी अत्यंत विस्तृत हो जाएं तथा द्यू लोक भी और अधिक विस्तृत हो जाएं तो भी इस इंद्र की महिमा इसमें समा नहीं सकती और न इसकी महिमा का वर्ण ही किया जा सकता है इतना महिमा शाली इंद्र है इसी इंद्र ने अंतरिक्ष लोक के अलामा भूमिका भी निर्मार किया और इससे उसने सब प्राणियों की रख्षा की इस प्रकार वह इंद्र भूमिका संरख्षक होने से वह सब का पालक है और दियू लोक का स्वामी है और संपूर अंतरिक्ष को अपनी महिमा से भर देता है इसलिए इस इंद्र जैसा शूरवीर और महिमा शाली और कोई नहीं है जब इंद्र ने अपने शत्र नासक वज्र से वृत्र को मारा तब सब देवता खुश हो गए और मरुतों ने भी इसका बड़ा सत्कार किया और तब ही इसकी विशाल महिमा का लोगों को पता चला कि द्यूलोक आदे लोक अनंत नदियां भी इसकी महिमा का पार नव पा सकी और यहां तक की इसके साथ सदा युद्ध करने वाला वृत्र भी इसकी महिमा का पार नव पा सका इतनी इसकी विशाल महिमा है इंद्र सब रतनों को आसानी से प्राप्त करता है और दान में भी देता है अतह उसकी हमेशा उत्तम इस्तुति करनी चाहिए क्योंकि जो उत्तम दान देता है उसकी कभी बुराई या निंदा नहीं करनी चाहिए वह हमेशा उत्तम इस्तुति के ही योग्य होता है इस विश्व में चारो और फैला हुआ धन इंद्र का ही है वह उन सब पर प्रभुत रखता है साथ ही वह दान देने वालों का नेता है अर्थात दान देने वालों में सर्वस्रेष्ट है पर वह अपना यह धन उनहीं को देत है जो अपने शत्रों को नस्ट करते हैं यह इंद्र मित्रों के लिए मित्र है पर शत्रों के लिए बहुत भैंकर है यह अपने भक्तों के संकल्पों को कभी नस्ट नहीं करता सोम उत्साह को देने वाला है इससे उत्साहित होकर इंद्र उत्तम मन से युक्त होता है और सज इस प्रकार शत्रों को नश्ट करते हैं इस प्रकार स्चत रहित होकर वे तेज़स्वी बलों से अनेक तरह के पशुओं से और उत्तम बुद्ध से युक्त होकर आनन्ड से जीवन व्यतीत करते हैं। जिए सोम उत्तम बुद्ध का द्योतक है जो उत्तम बुद्ध से युक्त होते हैं वे हमेशा आनंद में रहते हैं राजा इतना धीर और वीर हो कि अनेक शत्रूँं से लोहा लेते समय भी युद्ध में इस्थिर रहे और इस प्रकार शत्रूँं को मारे उसके इस पवित्र क उसे सैनिक तथा अन्य विद्वान भी उत्साहित करें क्योंकि राजा को सदा शत्रूं से युद्ध करना पड़ता है इसलिए वह और उसका रास्ट्र सदा वज्ज जैसे हथियारों से सुशजित रहे यह इंद्र सज्जनों का पालक एवंग दुष्टों का संहारक है अतित के अनेक नगरों को तोड़ा और हजारों सैनिकों से केवल रथ के चक्र से युद्ध किया अर्थाद इंद्र इतना बीर है कि वह किसी की सहायता की अपेक्छा नहीं रखता इसी तरह राजा को भी वीर होना चाहिए राजा को चाहिए कि वह हमेशा उत्तम यश्वालों की स सज्जनों की रक्षा करता है पर यद वेही बुरे करम करने लग जाए तो उन्हें दंड भी देता है राजा भी सज्जनों का पालन करे पर यद वेक कुमार्ग पर चलने लगें तो उनको दंडित करें इंद्र के मित्र हर तरह से अश्वर्य संपन्न होकर आनंद से रहते और उत्तम संतानों के साथ सुखी जीवन वितीत करते हैं इसी प्रकार राजा के मित्र भी उत्तम और सुखी जीवन गुजारें उसके मित्र कभी भी दुखी नौ हों क्योंकि मित्रों का बल राजा के लिए बड़ा आवश्यक होता है हे इंद्र तू इतना शक्तिसाली है कि तेरी शक्ति का पार कोई भी नहीं पा सकता तूने ही अपनी वीरता से नदियों और जलों को बहाया तेरी इस शक्ति को देखकर सारे लोग इंद्र से डरते हैं हम तेरी इस्तुति करते हैं अतह हें इंद्र हमें तु दुख में मत डाल यह इंद्र अपनी शक्त से बलवान है अर्थात इसे बलवान और शक्तिमान होने के लिए किसी दूसरे की सहायता की आउशक्ता नहीं होती, यह अपनी शक्ति से सारे लोकों का निर्मान करता है इसलिए सब लोग इसकी इस्तुति करते हैं वह भी अपने इस्तोताओं के प्राणों के रक्षा करता है शत्रूं को मारना उसका स्वभाव हो गया है इसलिए वह मन और बल से शत्रों के नाश का ही विचार करता रहता है इसी तरह राजा को भी चाहिए कि वह देश द्रोहियों पर कड़ी नजर रखे और हमेशा उनके नाश करने का विचार किया करे यह इन्र बड़ा निर्भीक है यह अकेला ही असरों की सारी सेनाओं को मार भगाता है वह इतना वीर है कि सेनाओं के बीच में इस्थित शुष्ण को भी उसने मारा अर्थात वह सेनाओं को देख कर भी नहीं घवडाया शत्रों को मारना यह उसका सनातल करतब्य है वह प्राचीन काल से ऐसे कामों को करता आया है इसलिए उस पर कोई दूसरा शासन नहीं कर सकता यह इंद्र अनेक उत्तम कर्म करता है इसलिए इसे शतक्रत कहा जाता है धन की प्राप्ति कराने वाले संग्राम के शुरू हो जाने पर यह उत्तम नेता अपने यश को पहलाने वाले प्रयत्न करने वाले गतिशील अर्थाथ आलस से रहित मनुष्य की रक्षा करता है और शत्रूँ के अनेक नगरों का नाश करता है जो मनुष्य इस इंद्र के शासन में रहता है अर्थात इसके अनुकूल काम करता है वही मनुष्य तेजस्वी सज्जनों का पालक और संदध शाली होता है जो इस इंद्र की मनह पूर्वक इस्तुति करता है उसके लिए वह इंद्र पानी बरसाता है और हर तरह से उसे बल अद्दितिय है इन बलों में इसके समान और कोई नहीं है अतह इस अद्दितिय इंद्र की जो स्टुत करता है वह मनुश्य इस इंद्र की कृपा और अपने प्रयत्नों से सम्ध्य प्राप्त करता है संब्रद्ध प्राप्त करने का एक उपाय प्रयत्न करता है प्रयत्नों से मनुष्य हर तरह की दुहसाध से दुहसाध संपत्य भी प्राप्त कर सकता है यह इंद्र सोम पीकर उत्साहित होता है और उस समय वह अनेक कठिन से कठिन भी काम आसानी से कर देता है उदाहडार्थ जब गाढ़ अंधकार अनेक परतों वाले मेगों में पानी रोक कर बैठ गया तब इंद्र ने उत्साहित होकर उन मेगों से पानी बरसाया जब काले बादल आते हैं तब सरवत्र भयंकर अंधेरा चा जाता है उस समय बिजली चमकती है और उसके कारण अंधेरा हटकर सरवत्र प्रकाश चा जाता है है इंद्र तू हमें बहमूल तेज और यश्परदान कर शत्रों को हराने वाला महान बल भी परदान कर हमें धनवान बना कर हमारा पालन कर विद्वानों की रक्षा कर तथा संथानों का पालन अच्छी तरह करने के लिए हमें उत्तम धन اور अन दे राजा का यह कर्थव्य है कि वह रास्ट में अन्न और धन की व्यवस्था इतनी उत्तम रखे कि रास्ट की सारी प्रजाएं सुखी और आनंदित रहें इस इंद्र की महिमा द्यू लोक से भी जादा विस्तृत है प्रत्वी भी उसकी महिमा का पार नहीं पा सकती वह इंद्र शत्रू के लिए भयंकर अतिन्त बलवान तथा शत्रू को पीड़ित करने वाला है वह अपने शस्तास्त्रों को सदातीक्ष रखता है इसी प्रकार रास्ट के सैनिकों इवंग राजाओं के शस्ता स्दातीक्ष और सुसजित रहने चाहिए ताकि हमलावरों का किसी भी समय मुकाबला किया जा सके वह इंद्र अपने बल के कारण प्राचीन काल से प्रशंसित है इसलिए वह बड़े से बड़े बलशाली पुरुशों पर भी शासन करता है वह अपने स्वार्थ के लिए प्रयत्म नहीं करता उसके कर्म सर्वजनों के लिए हितकारी होते हैं इसलिए वह सबसे स्रेष्ट समझा जाता है इंद्र जब शत्रों से युद्ध करके मनुश्यों की रक्षा करता हुआ उनका हित करता है मनुश्यों में अपना बल प्रकट करता है और सब मनुश्यों की कामनाओं को पूर्ण करता है तभी लोग उस पर शद्धा रखते हैं इसी प्रकार जो राजा रास्ट की रक्षा करेगा प्रजा की सम्रद्ध का ख्याल करेगा और उनका हिद्ध करेगा और इस प्रकार बलशाली सिद्ध होगा तभी प्रजाएं उस पर शद्धा करेंगी उस उत्तम कर्ब करने वाले इंद्र ने अपने बल से शत्रों के सारे नगरों को नस्ट किया और वृत्र ने आवरण के द्वारा जिन सारी सूरियाद जोतियों को ढख दिया था उस आवर्ण को हटा कर उन सब जोतियों को प्रकट किया और मनुश्यों के हिद के लिए जल प्रवाहों को बहाया इसी प्रकार राजा भी रास्ट में नहर बंबों आदि के द्वारा जल के प्रवाह की उत्तम व्यवस्था करे और प्रकाश की भी योजना उत्तम हो इस इंद्र के सारती गोड़ों पर अच्छा नियंत्र रखते हैं इसलिए इंद्र कभी भी युद्धों में पराजित नहीं होता इसी कारण वह भयंकर से भयंकर शत्रूं को भी दबा देता है इसी प्रकार वह राजा के घोड़े तैयार और हिस्ट पुस्त रहें उसको अपने शासन में रखने वाले सारती भी सुसिक्षित और अपने कार्य में कुशल हो इस प्रकार वह राजा अपने शत्रूं पर अधिकार करने वाला वीर हो इस इंद्र के पास कभी नक छीन होने वाले धन रहते हैं वह अपने शरीर में अप्रतिम बल धार्ण करता है यह इंद्र हमेशा कर्म करता रहता है कभी भी निस्क्रिय या आलसी होकर नहीं बैठता इसी प्रकार राजा भी हमेशा अत्युत्तम धन और अईश्वर्य से युक्त होकर बलशाली हो तथा वह हमेशा रास्ट की उन्नत के लिए प्रयत्नशील रहे कभी भी निस्क्रिय या आलसी होकर न बैठे यह इंद्र हमेशा सोम से घिरा रहता है और उत्तम रत पर बैठकर यह चारो ओर भूमता है जिस प्रकार धन चाहने वाले व्यापार करने की इक्षा से परदेश जाते हुए समुद्र को पार करते हैं अत्मा जिस प्रकार नदियां चारो ओर से पहाड को घेरे रहती हैं उसी प्रकार सब इस्तुतियां इस इंद्र के पास जाकर उसे घेरती हैं यह अईश्वर्यवान देव शत्रू को मारते समय लोहे का कवच धारन करके उत्साह में शत्रू का विनाश करता है तब उसका तेज उसी प्रकार चमकता है जिस प्रकार सूर्य के प्रकाश में परवतों की चोटियां चमकती हैं यह शक्तिसाली इंद्र अपनी शक्ति से बादलों द्वारा पहलाए गए अंधकार का नाश करता है और अपने उत्तम बल से युक्त होता है तब यह उशा से सम्युक्त हुए सूर्य के समान चमकता है और शत्रों पर आक्रमण करते समय इसकी सेना के कारण बहुत धूली उड़ती है इस इंद्र ने सोमरस पीने के बाद उसके उत्साह में आवर्ण करने वाले बृत्र को मार कर उसके द्वारा रोक रखे गए जल को पृत्वी पर सब जगह बहाया इस अईश्वर्यवान देव की समपत्य उसी प्रकार है जिस प्रकार बहता हुआ पानी अतह जिस प्रकार प् इकठा कर भी दिया जाए तो वह सड़ने लगता है उसी प्रकार इकठा किया हुआ धन भी सड़ने लगता है अरथात निरुपयोगी हो जाता है अतह धन का सदुपयोग मनुश्यों के हितकारी कर्मों में अवश्य होना चाहिए इस इंद्र के शत्र को मारने वाला सुन्द और शक्तिसाली वज्ज्र सामर्थ और तेज लोगों के हित करने में प्रयतनशील रहते हैं इस इंद्र की इस शक्ति को देखकर सारी प्रजा इस इंद्र की इस्तुति करती है इस प्रकार वह इंद्र हर तरह से लोगों का हित करता है इसलिए इसकी सब और से इस्तुति होत तब उस भक्त का कोई भी कुछ अहित नहीं कर सकता क्योंकि यह बहुत सामर्तिशाली है इसलिए इसके यश को कोई भी नस्ट नहीं कर सकता या कलंक नहीं लगा सकता इतने उत्तम-चरित्र वाला राजा हो यह सत्य है कि इंद्रही सब तरह के बलों को धाड़न करता है वह वी आने वाले भक्त की हर तरह से सहायता करता है और उसे किसी भी प्रकार का दुख नहीं होने देता इस प्रकार राजा भी अपने शर्णागतों की हर तरह से रक्षा करने वाला हो यह अगनी बल से उत्पन होता है यह बल के पुत्र होने से कभी भी दुखी नहीं होता यही अग पिछ में जाकर यह सब को प्रकाशित करता है और सभी देवताओं की यह सेवा करता है जो बलवान है उसको किसी तरह के कस्ट नहीं हो सकते जो निर्बल है वह सदा दुखी होता है इसलिए सुख प्राप्त करने की इच्छा वाले को बलवान होना चाहिए अगने अपने खाने योग्य पदार्थों को खाता हुआ बढ़ता है और अपनी सुरक्षा करता है उसी प्रकार जो अपने स्वास्थ के अनुकूल पदार्थों को खाता है वही अपनी सुरक्षा और अपनी व्रिध्ध कर सकता है इस प्रकार से बढ़ा हुआ मनुश्य बहुत बलशाली होकर उच्छ स्थान पर जाकर विराजमान होता है। कर्म में कुशल, उद्यमी, अमर, शत्युका पराभव करने वाला दैवी संपत्य से युक्त यह नेता अगनी अपनी उन्नत के लिए हमेशा प्रयतनशील और बतिशील रहता है। मनुष्यों में सदा उत्तम धन देता है। इसी तरह मनुष्य को भी अपनी उन्नत के लिए हमेशा प्रयतनशील रहना चाहिए। कभी अयोग्य वस्त को स्विकार नहीं करना चाहिए। यह अगनी वायू से प्रेरित होकर हमेशा बढ़ता है। तेजस्वी ज्वालाओं से य आगे बढ़ता जाए और मारगों पर अपने चिन छोड़ता जाए। ज्वाला रूपी जब्रों वाला यह अगनी वनों का पराभव करता है। अंतरिक्ष में भ्रमण करता है। जब वन में आग लगती है तब इसकी ज्वालाएं आकाश में खूब उची जाती है। इसके शत्र उसके यश को देखकर घवडाएं। हे अगने तुझे मानवों में भ्रिग रिशियों ने दिव्यत्व के रक्षण के लिए उत्तम रीति से स्थापित किया था। तथा स्रेष्ठ सामान में अतिति के समान और मित्र के समान पूझ मानने लगे थे। साथ होता और रि भी धन प्राप्त करते हैं। हे बल से उत्पन्न होने वाले अगने इस्तुति करने वालों को तेजस्विता से युक्त सुख दे। हे अन्न उत्पन्न करने वाले अगने इस्तुति करने वालों को लोहे के किले के समान पापों से दूर रख उनको सुरक्षत रख हे रहते हैं उनको तुर्ट्म अनन्द दे तथा उनकी पाप से रच्षा कर APIs सभी पराणियों का केंद्र है उसी के सभारे सब प्लाणि जीवित रहते हैं जिस प्रकार अधार पर खड़े रहते हैं उसी प्रकार सभी प्राणी इसी के सहारे रहते हैं इसलिए यह विश्व का लेता है यह सारे विश्व का ना भी है यह स्रेश्ट सज्जनों को प्रकाश का मार्ग दिखाता है जो कुछ भी परवतों और शधियों जलों और मानवों में है अर्थात जो कुछ इस वि प्रकार सूर्य की किरणे सूर्य में समाई रहती हैं। उसी प्रकार सभी विश्व इस अग्न में समाया हुआ है। इसलिए इसका विशाल यश्व ड्यू और प्रतवी में भी नहीं समा सकता। मानवी प्रजा जनों का यह राजा है, रास्ट का शासन प्रजाओं द्वारा ही हो, इसी का नाम सराज है, समाज का शासन समाज द्वारा समाज की उन्नत के लिए ही हो, समाज में सभी देव हों, सभी दैवी संपत्ति से युप्त हों, ये देव युद्धा दिप्राप्त धन जनों का उपयोग उत्तम कारियों में करें नागरिक जन शत्रुका बद करने वाले राजा की ही सेवा करते हैं सब जनों का हित करने वाला अगणी दश्युका बद करता है दश्यों को दंड देकर आरियों की सुरक्षा करनी चाहिए अन्दान करने वालों में यही पूजनी द अगनका विशेश वडन है वाइश्वा नर सर्वमानो संघ अगन का ही एक रूप है यह अगन यष देनेवाला धन देनेवाला और धन की तरह प्रशनसनी है यह भरण पोशन करने वाला मित्र होता है सभी तरह के प्राणी इस अग्णि के शासन में रहते हैं यह हमेशा निरलस होकर अपना कार्य सबसे पूर्व कर डालता है इसलिए यह अग्णि पजाओं में प्रशंसित होता है सब प्राणियों के शरीर में उष्णता रूप अग्णि के रहने तक ही उनके शरीर अपना कार्य करने में समर्थ होते हैं शरीर की उष्णता दूर हुई तो शरीर मरता है कार्य करने में असमर्थ होता है यह वीर अग्णी संग्राम में अपने शोर्य दिखाकर अपना बल प्रकट करता है अतह हम भी ऐसे उत्तमोत्तम कर्म करें कि हमारी कीर्थ भी इस अग्रणी तक पहुँचे यह अग्रणी पवित्र करने वाला तथा धनवान होने के कारण मनुश्यों में सबसे आगे स्थापित किया जाता है इसी प्रकार सब मनुश्यों को चाहिए कि वे भी सब तरह के उत्तम धनों के स्वामी होकर सबसे आगे रहें पवित्र हुए इस धन के स्वामी अग्रणी की हम अपनी बुद्धियों से प्रशंसा करते हैं यह अग्रणी हमें प्रतिदिन प्राप्त हो यह इंद्र बड़ाही सामर्थ हवान शीघता से काम करने में प्रमीड, आनंद पूण, हर्श युक्त, नित्य उत्साही, अन्यों को आनंद देने वाला राज शासन करने में समर्थ, सभी विद्याओं में निपूण और जिसकी संपत्ति कोई चुरा नहीं सकता ऐसा सामर्थ शाली है, इन सभी गुणों से राजा को युक्त होना चाहिए यह इंद्र पुरातन प्रथा एवं उत्तम पद्धतियों को सुरक्षित रखता है वह सबका अधिपति है, उसके लिए की गई इस्तुतियां हरदय मन और विचारों को शुद्ध करने वाली है प्राचीनत्व की रक्षा राजा को अवश्य करनी चाहिए क्योंकि प्राचीन प्रथाओं में रास्ट की संस्कृति और सभ्यता नहित रहती है यह इंद्र बहुत प्रशंसनी दाता है, ज्यानी विद्वान है, सबसे स्रेष्ट है ऐसे उत्तम देव की उत्तम मन से हमेशा ऐसी इस्तुति करनी चाहिए कि उसका उत्साह बढ़े और वह शत्रों का नाश करने में समर्थ हो राजाओं को हमेशा अपने पास ऐसे कवी रखने चाहिए कि जो हमेशा अपनी कविताओं से उसका उत्साह और जोश बढ़ाते रहें वह इंद्र अन्नवान है, प्रशंसनी है और बुद्ध देने वाला तथा ग्यान देने वाला है जैसे कारीगर रथ को बनाता है, उसी प्रकार मैं अपनी स्तुतियों से इंद्र को उससाहित करता हूँ जिस प्रकार रथ में जुड़े हुए उत्तम घोडे, शत्रों से लड़ने वाले शूर वीर को युद्ध में उत्तमता से ले जाते हैं उसी प्रकार इस्तुतियों से इस इंद्र को प्रेरित करना चाहिए ताकि यह शत्रों का वध कर सके यह इंद्र कितने ही असंख वलों को धार्ण करता है इसलिए यह सब पर शासन करता है यह जिस वज्ज से वृत्रा सुर्ग के मर्म स्थान पर आगात करता है उस वज्ज को तुस्टा ने इस इंद्र के लिए विशेश रूप से तैयार किया था इसी प्रकार रास्ट के शत्रों को मारने के लिए लोग तिक्ष शत्रास्त तैयार करें और रास्ट का संदच्छन करें यह इंद्र सब जगत का निर्मान करने वाला है सबका पालन करने वाला है यह सर्वव्यापक है यह वलशाली इंद्र शत्रों के अन्नों को नस्ट करके उनका विनाश करता है और वज्ज के द्वारा शत्रों के नेता बृत्र को मारता है राजा भी नए नए सामराज्यों का निर्मान करने वाला हो उन सामराज्यों की प्रजाओं का उत्तम रीति से पालन करे अहिनामक असुर को मारने पर प्रसंद होकर सभी देवपत्मियों ने इंद्र की इस्तुति की उसके कारण उसका यश इतना बढ़ा कि उसका यश द्यूलोक और प्रत्वी लोक में भी नहीं समा सका इसी तरह अध्यात्म में जब जीवात्मा काम प्रोध आदि असुरों को मार देता है उन्हें विनस्ट कर देता है तो सारी देवपत्नियां अर्थात इंद्रियों की शक्तियां आत्मा के वश में हो जाती हैं और तब उस महापुरुष का विस्तत यश सरवत्र पहलता है इसी तरह हर राजा या सेना पति को चाहिए कि वह युद्ध के लिए हमेशा तयार रहे शत्रों से साउधान रहे जो ऐसा हमेशा साउधान रहता है वही देश की अच्छी तरह रच्छा कर सकता है उत्तम ज्यानी इंद्र ने शोशन करने वाले वित्र को वज्ज से काट डाला और गायों को मुक्त किया तथा वित्र के हाथ में पड़ी हुई अपनी भूम को भी छुडाया और इस प्रकार उस इंद्र का यश पहला इसी प्रकार रास्ट में प्रजाओं का शोशन करने वाले जो अधिकारी या अन्यव्यापारी आदि हों उन्हें विनस्ट करें रास्ट में गाएं स्वक्छंदता पूर्वक विहार करें उन्हें बंधन में न रखा जाए शत्रूँ द्वारा जबरदस्ति कबजे में की यही भूमि को राजा मुक्त करें अर्थात रास्ट अखंड रहे इस इंद्र के बल के कारण ही नदियां बहती हैं इसी इंद्र ने वज्ज से नदियों को सीमित किया है इसी प्रकार राजा भी बाध आद बाध कर नदियों को सीमित करें अर्थात नदियां उश्रिंखल ह कर बाढ़ाद के रूप में रास्ट की प्रजाओं को कस्ट न दें यह इंद्र स्वेंग शत्रों का विनाशक है इसलिए शत्रों के नाश करने वाले वीर की ही यह सहायता करता है अंतरिक्ष की विजली जिस प्रकार सभी पदार्थों को काटती है अर्थात जिस पर यह विज रास्ट के राजा की शक्त हो जिस शत्रों पर राजा के शस्तास्त गिरें वह शत्र सर्वता नस्ट हो जाए यह इंद्र बड़ा फूरतीला और उत्साहवान है वह अपने ही गुणों के कारण सर्वत्र प्रशंसनीय है अर्थात दूसरों के गुणों और बलों के आधार पर वह काम नहीं करता वह अपने ही बलों का आश्रे लेकर हिंसक शत्रों का विनाश करता है इसी तरह हर रास्ट का स्वामी स्वावलंबी हो दूसरों की सहायता के बिना भी वह अपने बल के सहारे रास्ट के शत्रों का विनाश करे इस प्रकार वह अपने गुणों के सभी परवत इस्थिर हैं और सबको उत्पन्य करने वाले ड्यू लोक और पृत्वी लोक भी डरते हैं इस सुन्दर रूप वाले इंद्र की उपासना करने वाले तथा इसकी इस्तुति का धार्ण करने वाले जन्शक्तिसाली होते हैं यह इंद्र अकेला ही सब तरह के अईश्वर्यों पर शासन करता है इसलिए यह जिस प्रकार की इस्तुति की इच्छा करता है उसी तरह की इस्तुति वह प्राप्त करता है सब तरह के अईश्वर्य से संपन्द मनुष्य हर तरह की सुख और सुविधा प्राप्त कर सकता है अ तथात प्रयत्म करने से ही ज्यान मिल सकता है। वाणियों से प्रशन सनीय तथा प्रसिद्ध अग्रणी अथमा नेता इंद्र के लिए की जाने वाली इस्तुतियों पर उपासक को मनन करना चाहिए। यहां वेदों के अर्थ के बारे में कहा है। वेद का मंत्र बोलने के साथ उसके अर्थ ज्यान पर विचार करना चाहिए। यह इंद्र महा ज्यानी है और समय से औप्रभावित होने के कारण गुरू का भी गुरू है। इसी ज्ञानी इंद्र की कृपा से हमारे पूर्वजों ने ज्ञान प्राप्त किया और पदों के तथा अंगरसों के जानने वाले रिशी बने वह इंद्र महा ज्ञानी होने के साथ साथ महा बलशाली भी है अतह जो बल और ज्ञान की दृष्ट से अत्यंत स्रेश्ट होता है वह महान होता है सभी देवताओं के स्वामी इंद्र ने मेगूं पर प्रहार करके पानी बरसाया तब सब मनुष्य और गाय आदि पशु बरसात होते देखकर बहुत हर्शित हुए और तब इंद्र और उसके सहायकों के लिए लोग यग्य करने लगे और उस यग्य से बचे हुए अन्न से कुत्ते आदि जानवरों का पालन होने लगा इंद्र का वज्र एक बार फेके जाने पर बड़े वेग से जाता है और इसकी चमक इतनी है कि इसकी किरणों से सभी दिशाएं चमकती हैं इसकी सभी प्रशंसा करते हैं ऐसे वज्र से वह मेगूं और असुरों को नस्ट करता है अंगिरा रिशियों से प्रशंसित होते हुए इस इंद्र ने उशा और सूर्य की सहायता से अपनी किरणों को विस्तरत करके अंधकार को दूर किया अंधकार के दूर होते ही भूम के प्रदेश दिखाई देने लगे उशा और सूर्य के उगते ही अंधकार नस्ट हो जाता है यह इंद्र जो अपने कर्मों से मीठे पानी के स्रोतों को बहाता है वह उसका कर्म अत्यंत प्रशंसनीय और सबसे सुन्दर है सर्व प्रथम केवल एक ही लोक था आगे जाकर इंद्र ने उस एक लोक के दो बिभाग कर दिये और वे ही दोनों भाग द्यूलोक और प्रथवी लोक के नाम से प्रसिध हुए इस प्रकार दो भाग करके इंद्र उन दोनों लोकों के बीच में इस्थित हो गया और वहीं से वह दोनों लोकों को धार्ण करने लगा प्रथवी और द्यूलोक के बीच में इस्थित अंतरिक्ष लोक में रहने वाली बिजली अपने सामर्थ से इन दोनों लोकों को धार्ण करती है इस विश्व में दो इस्त्रियां ऐसी हैं जो निरंतर चलती रहती हैं इनका मार्ग प्रथवी से लेकर द्यूलोग तक है इनकी गत्य को कोई रोक नहीं सकता इनमें एक इस्त्री काले कपड़े पहन कर घूमती है और दूसरी उजले और चमचमाते कपड़े पहन कर घूमती है दोनो एक साथ नहीं रहती पहली के रहने पर दूसरी नहीं रहती और दूसरी के रहने पर पहली नहीं रहती इस प्रकार ये दोनों परसपर विरोधी हैं इनमें पहली का नाम रात्री है और दूसरी का नाम उशा है यह इंद्र की ही महिमा है कि और परिपक्व गायों से भी पक्के दूद को प्राप्त किया जा सकता है और गायें काली लाल सफेद अर्थात चाहे जिस रंग की हों दूद सफेद ही होता है ऐसे ऐसे उत्तम कर्म करने वाला बल का पुत्र इंद्र सभी का मित्र है यद्यप्य हाथ के अंगुलियां बड़ी छोटी होती हैं पर कर्म करने के समय एक होकर कर्म करती हैं तथा सगी बहिनों की तरह एक होकर इंद्र की सेवा करती हैं उसी प्रकार रास्ट की प्रजाएं बड़ी छोटी होने पर भी रास्ट के हितकारी कारियों में एक मन वाली होकर प्रयत्न करें और एक मन से राजा का हित्न करें जिस प्रकार पति की कामना करने वाली इस्त्री अपने पति के पास जाती है और उसे प्रसंद करती है उसी प्रकार यग्य तथा धन की कामना करने वाले ज्यानी जन इस इंद्र के पास जाकर उसे अपने स्तोत्रों से प्रसंद करते हैं यह इंद्र तेजस्वी, परिश्वी, वीर तथा दानशील है अतह इसके पास रहने वाला धन कभी छीन या नस्ट नहीं होता इसी प्रकार जो मनुष्य तेजस्वी होकर परिश्व से धन कमाएगा और उसका सदुपयोग दान में करेगा उसका धन कभी भी नस्ट नहीं होता दान करने से धन की व्रिध्धी होती है यह इंद्र सनातन काल से विद्यमान है अनादि और अनंत है यह ना कभी उत्पन हुआ ना कभी मरेगा यह सदा कर्म करने में प्रवित रहता है और कर्म करके ही धन प्राप्त करता है कर्म में अम्रित नहित है अतह कर्म करते रहने से जीवन की बृद्ध होती है और निश्क्र से जीवन चीड होता है साथ ही उस परमात्मा की पूजा भी आवश्यक है इस प्रकार जो मनुष्य कर्म करता हुआ परमात्मा की उपासना करता है वह चरंजीवी होता है इंद्र के कर्म आदर्श रूप हैं इसने कापते हुए ड्यू और पृत्वी लोक को धार्ण किया और द्रणता से खड़े हुए परवतों को कंपाया अर्थात इस इंद्र के सामने जो विनीत होकर शुद्ध हरदय से आया उसकी इसने रक्षा की पर जो अभिमान से इंद्र के सामने सिर उचा करके खड़ा रहा उसका इस इंद्र ने नाश किया इसी प्रकार राजा विनीत औ और पवित्र हिर्देंवाले सज्जनों की रक्षा करें और उद्धत और अभिमानी दुष्टों एवंग शत्रूं का नाश करें जब जब यह इंद्र युद्ध करने के लिए रतों में घोड़ों को जोड़ता है और शत्रूं के नगरों को तोड़ना चाहता है तब इस्तो लिए राज़ा सत्यमार्ग पर चलने वाला सत्य का पालक हो शत्रूं का विनाशक हो अपने राष्ट में रहने वाले रिभू अरथात बढ़ई राज, आधिकारी गरों का रक्षक हो, उत्तम नेता हो, समय पढ़ने पर कस्ट आदियों को सहने की छमता वाला हो, तथा घमासान युद्ध के शुरू होने पर शत्रूं का नाश करते हुए आगे बढ़ने वाला हो, तथा रास्ट में बुराईयों को दूर करने वाले सज्जनों का रक्षक एवन प्रजा का शोशन करने वाले दुस्टों का संहारक हो राजा शोर्य के काम करने वाला शूर वीर सभी सदिक्छाओं को पूरा करने वाला बिना कठिंता के शत्रों को जीतने वाला वज्जर के समान तीक्ष शस्तास्त्रों को धार्ण करने वाला शत्रों को हराकर तथा रास्ट में उपद्रव करके प्रजा को पीडित करने वाले चोर डाकू आदी दश्यों को नस्ट करने वाला तथा सज्जनों का मित्र हो, जब कोई शत्र मनुष्य क्रोधित होकर इंदर का मोकाबला करने के लिए सामने आता है, तो उस समय इंदर दिन से दिन शत्र को भी आसानी से मार देता है, वह शत्रूँ को इसी प्रकार मारता है, जिस प्रकार घं से लोहे को पीटा जाता है इस प्रकार शत्र रहित होकर वह सरवत्र जाता है अरथात उस समय उसके मार्ग में कोई रुकावट नहीं डाल सकता धन प्राप्द कराने वाले तथा सुख देने वाले संग्राम में योध्धा इसी इंद्र को बुलाते हैं और ऐसे संग्रामों में जिनमें योध्धाओं के बल की परीक्षा होती है लोग इंद्र के संरक्षन की ही कामना करते हैं इस इंद्र ने युध्ध करते हुए शत्रों के अनेक नगर तोड़े तथा बुराईयों को दूर करने वाले स्रेश्ट पुरिशों की रक्षा की तथा असुरों के धन को चीन कर उत्तम पुरिशों में बांट दिया इसी प्रकार राजा भी रास्ट में उपद्रव करने वा इंद्र की जिसके ऊपर क्रिपा होती है उसकी आत्मशक्ति उसी प्रकार बढ़ती है जिस प्रकार जल से अन बढ़ता है अंधकार में भी न रुकने वाले अर्थात सदा ही उन्नत करने वाले रिशियों ने इंद्र के लिए इस तोत्रों को बनाया और गाया इस प्रकार इ रचने चाहिए और सारवजनिक सभाओं में उनका गायन करना चाहिए उच्छ महान विश्व के हितार्थ अपने प्राणों को भी न जिजकते हुए बलिदान करने वाले निश्पाप सभी जगह पवित्रता पहलाने वाले तेजस्वी सोम पान करने वाले बलिस्थ और प्रच जूस तथा स्वारती मानमों को अपने समीप न रहने देने वाले किसी भी रुकावट के सामने शीष न जुकाते हुए प्रतिपल आगे ही बढ़ने वाले परवत की तरह अपनी जगह पर अटल खड़े हुए शत्र दल को विचलित करने वाले ये वीर जनता की संपूर सहा के लिए हमेशा सिद्ध रहते हैं प्रत्वी या स्वर्ग में पाए जाने वाली सुद्रीन चीजों को भी ये अपने बल से हिला देते हैं तो फिर शत्र इनके सामने थर्थर का आपने लगे तो कौन आश्चर्य की बात है वीर मरुत गहनों से अपने शरीर सुशोभित करत हैं वक्षस्थलों पर सोने की हार पहनते हैं कंधों पर चमकीले आयुद धारन करते हैं ऐसी दशा में उन्हें देखने पर ऐसा प्रतीत होने लगता है कि मानों वे स्वर्ग से ही अपनी अतुलनीय शक्तियों के साथ इस भूमंडल में उतरे हूं रास्ट के शासन की वाग मूल से उखाड देने वाले अपनी शक्तियों से चारो और बड़े वेग से दुश्मनों पर धावा करने वाले तथा उन्हें नीचे धकेलने वाले ये वीर वायु प्रवाह विद्दुत एवं वर्षा का शिजन करते हैं ये ही मेग को दुह कर भूमी पर वर्षा रूपी दूद का सिंचन करते हैं उदार भी तथा प्रभावशाली ये वीर मरुत यग्यों में घृत दुग्ध तथा जल की यथेष्ट सम्रद्ध करते हैं और घोडों को सिखाते समय जिस धंग से उन्हें चलाते हैं वैसे ही अन्ड के उत्पादन में सहायता पहुँचाने वाल मेघ वरिंद को निश्चत राह से चलाते हैं उस मेघ समूह रूपी ब्रिहदाकार जलकुंड से पानी के प्रवाह अविरल रूप से प्रवर्तित करते हैं ये वीर मरुत बड़े भारी कुशल तेजस्वी परवत की भात अपने सामर्थ के सहारे अपनी जगह स्थिर रहने वाले परशत्रूओं पर बड़े वेग से हमला करने वाले हैं और मतवाले गजराज की भात वनों को कुचलने के च्छमता रखते हैं लाल घोडियों के जुन्ड में से वे केवल बल्युक्त घोडियों को ही अपने रत में जोडने के लिए चुनते हैं ये ज्यानी वीर सिं दल की धजियां उड़ाकर ये सज्जनों का समाधान करते हैं इनमें असीम बल विद्यमान है इसलिए इनका उत्साह कभी घटा ही नहीं भात भात के अनूठे हथियार साथ में रखकर पीडित प्रजा का दुख हरन करने के लिए ये वीर एकत्रत होकर अत्याचारी शत्रू पर चड़ाई करते हैं वीर मरुत जब गणवेश वर्दी पहनते हैं तो बड़े प्रेक्षणी जान पड़ते हैं इनमें बीरता फूट फूट कर भरी होती है और जंता की सेवा करने का मानों इन्होंने ब्रत सालिया होता है पर्याप्त रूप से बलवान हैं अतह इनकी उ शोभित रथों पर जा बैठते हैं तो दामिनी की दमक की भात तेजस्पी दिखाई देते हैं विविद धन समीप रखने वाले एक ही घर या निवास स्थान में रहने वाले विभिन शक्तियों से युक्त शत्र सेना पर अस्थ फेकने वाले जो भारी गहने पहनते हैं ऐसा वीर नेता कंधों पर बाण तथा तरकस धारण करते हैं गोदुख्ध सेवन से पुस्ट पाकर अच्छे कारी करते हुए शत्रूं पर हमले करने के लिए आगे बढ़ने वाले इस्थिर शत्रूं को भी विचलित करने वाले आभा पूर्ण हतियारों से सज्ज तथा जिन्हें कोई घेर नहीं सकता ऐसे ये वीर परवतों को भी नगैड तथा तुक्ष मानते हैं महा समर के छिड़ जाने पर चतुराई से अपना करतव्य निभाने वाले पवित्र आचर्ण रखने वाले वनस्थलों में संचार करने वाले अधिक सोच विचार पूर्वक हल्चलों का स चिगता से चड़ाई करने वाले बलिस्थ पराक्रमी एवं सोंग पीने वाले मर्दों के निकट जाओ ये वीर जिसकी रक्षा करते हैं वह दूसरों से भी अपेक्षाक्रत उच्च एवं स्रेष्ट ठहरता है और अपने पैदल तथा घुरसवारों के दल में विद्यमान की सहायता से यतेष्ट धन धान्य बटोरता हुआ रिस्ट पुष्ट होकर भाति-भाति के यग्य करता रहता है उत्साह के कारे करने वाले लडाईयों में सदैव विजयी बनने वाले शक्त तथा बल से लबा लब भरे हुए धन बढ़ाने वाले सराहनी समूची जंता के हि साब्दि तक जीवित रहकर पुस्ट प्राप्त करें हमें उस धन की आवशक्ता है जो चिरकाल तक टिक सके जिससे वीरता बढ़े शक्त दल का निहपात करना सुगम हो कीर्ति फैल सके और सैकडों इवन सहस्त्रों प्रकार का हो या जिसकी गिंती में सत्षंख्या का तथा सहस्त्र संख्या का उप्योग हो गुहा में रहने वाले भक्तों के नमस्कार को स्विकार करने वाले चोर जैसे सरवत्र गुप्त या छिपकर रहने वाले इश्वर को ढूनने के लिए धीर वीर भक्त पदों का अनुसंधान करके उस इश्वर को प्राप्त करते हैं और उस स्वर्ग के समान रमडिय बन गई तब सत्य के गर्व या मध्य में रहने वाले तथा प्रशंसा के योग इस अग्नि को लोग बढ़ाते हैं यह अग्नि सदा सत्य के द्वारा ही प्राप्त है पुष्ट जैसे रमडिय होती है उसी प्रकार यह अग्नि पोशक है और रमडिय भी है यह भूम के समान विस्त्रत है और परवत के समान यह सब को भोजन देता है जल के समान यह कल्याड कारी जीवन दाता और हित करता है जैसे उत्तम घोड़ा अपने सवार से प्रेरित होने पर वेग से दोड़ता है और बीच में रुखता नहीं उसी प्रकार यह प्रभु को काटते तथा अन्य विघनों को पार करते हुए आगे बढ़ता है उसी प्रकार यह अगनी भी अपने भक्तों के पास पहुशता है उस समय इसको कोई रोक नहीं सकता अगनी से जलों की उत्पत्य होने के कारण यह अगनी नदियों का संबंधी है जैसे भाई वहिनों का हित करता है वैसे ही अगनी सबका भर्ण पोशन करता है यह अगनी बिजली के रूप में मेगों में इस्थित होकर पानी बरसाता है और उसके द्वारा अन उत्पन होकर सबका पोशन करता है इस प्रकार मानों अगनी ही सबका पोशन करता है वायु से प्रेरित होकर अगनी जब वनों पर हमला करता है तब वह अगन भूम के बालों तथा व्रिच्छों को काटता है और जिस प्रकार एक राजा शत्रों को नस्ट भस्ट करता है उसी प्रकार यह अगन वनों को अर्थात लकडियों को खा जाता है यहां राजा का या खत्रीय का करतव्य बताया है कि जैसे अगन लकडी को जला कर भस्म कर देता है उसी तरह खत्रीय वीर राजा अपने शत्रों का नाश करे हमीशा कर्म करने वाला बढ़ाने वाला सत्त की व्रिद्ध के लिए प्रकट हुआ चंचल यह अगन यग्य कर्मों म तेजस्वी है रमणिय उपभोग के योग्य पदार्थों को देने वाला शत्रों का विजेता मनुष्यों में पूज सदा प्रसंद रहने वाला यह अगनी नेता अपनी प्रजाओं की भलाई के लिए अपना जीवन भी दे देता है यह अगनी अत्यंत तेजस्वी कर्मशे सुखकारी प्रकाशमान तथा महारती है युद्ध में भी अत्यंत तेज एवं दिणता के साथ पराक्रम दिखाता है इसलिए यह मनुष्यों में प्रशंसनी होता है यह अगनी सेना के समान बलशाली तथा शस्त के समान भयंकर है संसार में उत्पन हुए या उत्पन होने सभी पदार्थों का यह अगन नियामक है सभी पदार्थों के अंदर उश्नता रहती है और इसी कारण उनकी सता भी रहती है शाम को अपने घर की तरफ आने वाली गायों की तरह हम भी इस अगनी की ओर जाते हैं यह अगनी जब अपनी ज्वालाओं को प्रकट करता है तब इसकी जौलाएं आकाश में भैलती हैं कल्यारकारी, पूज्य, सभी का मित्र यह अग्रणी उसको अपना सहकारी चुनता है जो प्रजा की सहायता करता है इसलिए यह अग्नी सदा कल्यार के कामों में तकपर रहता है जब लोग मंतरों से इसकी प्रशंसा करते हैं तब यह अग्रणी अपना बल प्रकट करता है और फिर अपने बल से देवों में शक्त बढ़ाता है यह अग्न ही अपने सत्त के बल से पृत्वी अंतरिक्ष और द्यव इन तीनों लोकों को धार्ण करता है यह अत्यंत गुप्त रहता है पर हम सबका रख्षक है अगन रूप से प्रथवी पर विद्दुत रूप से अंतरिक्ष में और सूर्याद के रूप में दियूलोक में अगनी ही रहता है और सरवत्र अगनी के कार्य करता है जो गुप्त स्थान में छिपे हुए इस अगनी को जानकर इसकी प्रशंसा उपासना वह इस्तुत करता है वही धन प्राप्त करता है सबसे प्रथम अगनी की पूजा करने चाहिए इतना महत्व इस अगनी का है जो सरवत्र उपस्थत है यह अगनी सब स्थावर और जंगम को जीवन देता हुआ द्यू लोक की ओर बढ़ता है इसलिए यह देवों में सरवाधिक महत्व शाली है मनुष्य पशुप पक्षी वनस्पति आदिकों में अगनी के कारण ही जीवन तत्व है जब यह अगनी प्रज्वलित होती है तब इसकी सब उपासना करते हैं इस अगनी की उपासना करके ही यश और देवत्त प्राप्त किया जा सकता है यह अगनी सत्य का पालक एवं रक्षक है उसी की प्रिरणा से सब कर्म करते हैं जो इससे नम्रता से ज्ञान प्राप्त करता है वही धन भी प्राप्त करता है वह अगनी धनों का स्वामी है उसी अगनी की प्रिरणा से मनुष्य ने संतानोत पत्ति का कर्म यह मनुष्य अपने शासन में रहकर धर्म करने वालों को धन प्रदान करता है। यह कर्म में वह आकर शोभायमान होता है। पुत्र के समान सुखदायक अगनि प्रसंद होकर मनुष्यों को दुख से पार कराता है। और बुलाए जाने पर सभी उत्तम गुणों को अपने साथ लेकर आता है। यह अग्रणी उन मनुष्यों की सहायता करता है जो इसके अनुशासन में रहता है। वह ऐसे मनुष्यों की सहायता लेकर शत्रूओं को खदेड देता है। यह अग्रणी देव तेजस्वी और प्रकाश युक्त होने के कारण सभी के द्वारा ग्यात है। इसकी जौलाएं बहुत उची उठती हुई आकाश में फैल जाती है। भरपूर धन को देने वाला यह अग्रणी स्रेष्ट होने के कारण बुद्ध से जाना जा सकता है। वह सरवत्र व्याप्त होने के कारण सब कुछ जानता है। फल देता है। यह अग्नी सभी पदार्थों को प्रशंसित बनाता है। इसी कारण यह सरवत्र पूजा जाता है। और यह भक्तों को धन प्रदान करता है। वह अग्नी सतकार के योग्य, शूरवीर, भयंकर और अत्यंत तेजस्वी है। यह अग्नी यग्य में जलाई जाती है। तब मनुष्य हवी आदि देकर इसे प्रसन करते हैं। अंगरस को जानने वालों ने परवत पर बने किलों को नस्ट किया और आकाश के मार्ग को बनाया, जिससे मनुष्य ने धन प्राप्त किया। पहले तेजस्वी बनना चाहिए, फिर उत्तम गुणों से युक्त होकर अ इस अग्णी देव के सर्वव्यापक होने से कोई भी इससे चिपकर कुछ कर नहीं सकता। यह अग्णी प्रतेक को यथा योग्य दंड देता है। घरों में प्रतिदिन यग्य करने से आग बढ़ती है और धन प्राप्त होता है। वह अग्णी सब तरह के अन्नों का भंड इस अग्णी के प्रभाव के कारण सूर्य अकेले ही अपने विश्तरत मार्ग पर चलता है और धनों पर अधिकार करता है। मित्र और वरुन गायों की रक्षा करते हैं। यह अग्णी सरवग्य है अतह इस अग्णी को प्रजलित करने से तेज बढ़ता है और बढ़ापा जल्दी नहीं आता। यह अग्णी स्रेष्ट धनों का स्वामी है और इस तोताओं की धन से सहायता करता है। अग्णी के रहस्य को पाना साधारन काम नहीं है पर उसकी खोज में यदि परिश्यम किया जाए तो बुद्धिमान उसके रहस्य को जान सकते हैं। अग्णी में घृताद की आहुती डालने से हवा शुद्ध होती है। उससे शरीर शुद्ध होकर मनुष्यों का स्वास्थ उत्तम रहता है। उन याजकों ने अग्णी के रहस्य को जानकर उसके स्थान को प्राप्त कर लिया। जो मनुष्य बिनम्रता से इस अग्णी की पूजा करते ह वे अग्णी से रक्षित वो पवित्र होकर उसका दर्शन करते हैं। यग्य की 21 विधियों को जानकर मनुष्यों का हित किया जा सकता है। रास्ट में पशुक, पक्षी, व्रिक्ष, वनस्पति, आदि सभी की सुरक्षा होनी चाहिए। अग्णी को प्रथम प्रजाओं का आचार-विचार जानना चाहिए। फिर उनके सुख का प्रबंध-कर ना चाहिए। तथा आलस्य-रहित होना चाहिए। मनुष्य नदी के किनारे ध्यान करके सत्य को जानकर सभी संपत्य-प्राप्ट कर सकता है। गाय का दूध मनुष्यों के लिए एक उत्तम भोजन है। उत्तम कर्मों के अनुस्थान से ही अमरत्त प्राप्त किया जा सकता है धारण कोर्शन के लिए ही यह प्रिथवी इतनी विस्तृत है इसी प्रिथवी पर यग्य किये जाते हैं सूर्य चंद्र के साथ ही देवों ने इस अग्नि का भी निर्मान किया उसके बाद इसकी किरने फूटी और चारो और फैल गई उससे इस अग्नि को लोगों ने जाना यह अग्नि अन देने वाला उत्तम मार्ग से ले चलने वाला सुखदायक और घर की शोभा बढ़ाने वाल सत्यमार्ग पर चलने वाला उन्नत शील अग्नि दूसरों को भी सत्यमार्ग पर चलाकर उनकी पापों से रच्छा करता है और उन्नत बनाता है यह आत्मा की तरह सबका आश्रे स्थान है यह अग्नि सर्वता पवित्र है इसलिए यह प्रत्वी को धार्ण करता है और सबसे प्रशंसित होता है, हे अगने, लोग तुझे यग्य स्थान में प्रदिप्त करके तेरी पूजा करते हैं, तुझ में बहुत से अन्न की हवी भी दी जाती है, अतह तुम हमें पूर्ण दीर्ग आयु देकर धन दे, हे अगने, धन संपन्य यजमान अन प्राप्त करें, तथा ग्यानी दाता देगायु प्राप्त करें, यश के लिए हम देवों की पूजा करते हुए शत्रूं को हराकर उनके धन पर अधिकार करें, यग्य की सेवा की इच्छा करने वाली, दूध से भरे थनों वाली, तेज युक्त गाएं, यग्य के लिए दूध देती हैं, साथ सा अधियां भी परवतों से प्रवाहित होती हैं, उत्तम बुद्धि को चाहने वालों ने यग्य प्रारंभ किया, और यश क्राप्त किया, उनके यग्य उशाह काल और रात्र में भी चलते थे, इस अग्य के बताए मार्ग पर चलकर ही, लोग धनवान होते हैं, अग्य के प् तुझसे सुरच्छित होकर हम अपने घोडों, मनुश्यों और वीरों से शत्रता का नाश करें ताकि हमारे कुत्र अपने संपत्ति के स्वामी होकर अनेक वर्षों तक उनका उपभोग करते रहें इस अग्रणी के इस्तोत्र द्वारा प्रसंद करके पुष्टिकारक अन्न और अपार धन की प्राप्ति होती है हे अग्ने तुझसा रहित कार्य में ही जा और समीप अथमा दूर से मनुश्यों की प्रार्थनाओं को सुन यह अग्नी आपत्ति के समय उधार चित वाले के घर की रच्छा करता है संग्राम में शट्रूों को मार कर उनके धन को जीत कर लाने वाले इस अग्नी का लोग जैघोश करते हैं जिन लोगों के सतकर्म में यह अगनी सहायक होता है उनके कर्मों का योग्य भाग विद्वानों को मिलता है और उनके सधी सतकारिय उत्तम और प्रशंसा के योग्य होते हैं विद्वानों का यह कहना है कि सत्कर्म करने वाला ही उत्तम हवी से देवों की भक्त और सुन्दर यग्य से युक्त होता है यग्य अग्नी यग्य में इस्तुति और हवी को ग्रहन करने के लिए देवों को बुला कर लाता है यह अगनी जब भी दोत्य कर्म करने जाता है तो सारा काम बड़ी ही गुप्तता से करता है कि उसके रत की आवाज भी नहीं सुनाई देती यह अगनी दाताओं को बलवान बनाकर अच्छी इस्थति में पहुँचाता है देवों के लिए जो हविका अरपन करते हैं उनको यह अगनी सर्वस्रेष्ठ बनाता है यग्यना करने वाले तेज रहित हो जाते हैं जो उत्तम अग्रणी हो वही जनता में मुख्य रूप से सत हितकार के योग्य है उसी की सब प्रसंसा करें यह अग्रणी अंग प्रत्यंगों में जीवन रस की संब्रद्ध करने वाला तथा बुद्धिमानों में सर्वस्रेष्ठ है ऐसे अग्रणी की प्रसंसा अवस्च करनी चाहिए इस अग्रणी का भाई और मित्र आद कौन है इसके सहारे रहता है इन सब बातों का पता लगाना चाहिए यह अग्रणी सबका हितकारी मित्र है यह अपने अनुयाईयों पर स्नेह करता है अतह इसके मित्र भी इसकी भरपूर प्रसंसा करते हैं मित्र और वरणी स्त्रेष्ट जनों का सतकार करना चाहिए उत्तम गुणों से युक्त विद्वानों की सेवा करनी चाहिए इस प्रकार प्रथम अपने घर में संगठन का कारे करके रास्ट के संगठन का कारे करना चाहिए हे अग्रणी देव तु किस प्रकार हम पर प्रसंद होगा वह उपाय बता हमारा नेता हमेशा आगे रहकर सबका यथा योग्य संचालन करने वाला हो तथा कभी किसी से न दबे या आलस से न करे यह अग्न रक्षक है सभी हिंसक वृत्तिवालों को यह नस्ट कर देता है यह इंद्र को बुला कर लाता है अतह यह सतकार के योग्य है यह अग्न सबके द्वारा बुलाया जाता है आते हुए अपने साथ अन्य देवों को भी बुला कर लाता है यह मनुश्यों को उत्पन कर उन्हें धन और ग्यान से युक्त करता है ग्यानियों के साथ मिलकर हमेशा उत्तम कर्म ही करने चाहिए तथा अपनी बुद्ध से देवों की पूजा करनी चाहिए यह अगनि मानो शरीर में दिव्य देवों इंद्रियों को लाकर बसाता है और इस शरीर में अगनि शत्सामवत्सरिक यग्य शुरू करता है ऐसे इस स्रेष्ठ अगनि की पूजा का मार्ग क्या है यह जानना चाहिए यह अग्रणी छल, हिंसा, आदिसे रहित कामों को पूर करता है यह सरवग्य है अतह मनुश्यों के मन की बातों को भी जानता हुआ उनकी सहायता करता है अतह यह सत्कार के योग्य है वह करमशील अगनि इस संसार का उत्पादक एवन संहरक है वह सब प्राडियों का सहायक है इसलिए सब प्रजाएं उसकी इस्तुति करती है यह अगनी उद्तम नेता तथा शत्रों का विनाशक है अतह यह हमारी सुरक्षा करके हमें उद्तम बुद्ध दे ताके हम सतकर्म करते हुए इसकी इस्तुति कर सकें वह उत्तम अर्थात सन्यमी इंद्रियों वाले ज्यानियों में बैठकर आनंद प्राप्त करता है अर्थात सन्यमी लोगों के शरीरों में अग्न चिरकाल तक आनंद से रहता है इस सरवग्य और सर्वद्रिष्टा अग्नि का सतकार सब को करना चाहिए धन की इक्छा करने वालों को चाहिए कि वे अग्न देव की पूजा करें अंगरस अर्थात शरीर के अंगों में प्रवाहित होने वाले रसकी बिद्या के ग्याता इस अग्नि का महत्र जानकर इसकी सेवा करते हैं यह अगणी इतना बलवान है कि इससे डरकर शत्रकापते हैं यह वृत्र अर्थात रोगों का भी नाशक है रगवन्ष में उत्पन्न लोगों ने जिस प्रकार उसकी इस्तुति की उसी प्रकार सब मनुष्य उसकी इस्तुति करें यह अगणी उशाओं के लिए अंतरिक्ष को विस्तुत करता है उशाएं इसको नहीं जानती इस अगणी की शक्त से ताडित होकर मेघ गर्जता है उसमें बिजलियों के उत्पन्न होने के कारण धुआधार व्रिस्ट होती है इसमें व्रिस्ट विज्ञान का वर्डन है मेघ अपने जल से संसार को पुष्ट करते हैं और सरलता से अपने जलों को देते हैं अर्यमा, मित्र, सूर्य, और वरुण, समुद्र, तथा मरुदगण, वाय, इससे मेघ को फिर भर देते हैं यह अग्रणी स्वैंग अन्न का स्वामी होकर दूसरों को भी अन्न प्रदान करता है विशेश तेजस्वी और धनों का स्वामी यह अग्रणी अपने धनों को बाटता है इसलिए यह प्रशंसा के योग्य है उशह काल तथा दिन के समय अग्रणी को जलाने अर्थात हवन करने से शरीर को छीन करने वाले सारे राक्षस जल जाते हैं यह अग्रणी अपने उपासकों की हर तरह से रख्षा करता है यह अग्रणी शत्रूँ के नाश के लिए अपने भक्तों को धन देता है इस अग्रणी के द्वारा दिये गए धन से आय दिर्ग होती है शरीर पुष्ट होता है उत्तम इंद्रियों वाला जितें द्रिय मनुष्य ही इस अग्न की उपासना कर सकता है और कल्यार प्राप्त कर सकता है जो अग्रणी के उपासकों पर हमला करके उन्हें अपना दास बनाना चाहता है वह नाश को प्राप्त होता है यह अग्रणी सर्वव्यापक होने से अपनी हजार आखों से सब के कर्मों को देखता है और जो राक्षिसी कर्म करते हैं उन्हें नश्ट कर देता है अपने इसी कर्म के कारण वह सरवत्र प्रशंसित होता है ज्यानियों ने इंद्र के बल को बढ़ाया और इंद्र ने देश की स्वतंतरता को खतरे में डालने वाले शत्रू को नश्ट किया और स्वराज्य को और च्छत्रीय भी देश द्रोहियों को विनस्ट करके या उन्हें अपने अधिकार में रखकर अपने देश की स्वतंतरता को अक्छून बनाने की कोशिश करें रास्ट में सोम अर्थात सब तरह के धान्य का संग्रह भरपूर रहे रास्ट में सरवत्र शेन यग्य हो शेन शेन उत्तम हो फिर बल से युक्त होकर रास्ड को घेरने वाले शच्ट को नस्ट किया जाए हे वीर आगे बढ़ हमला कर चारो और से शत्र को घेर कर युद्ध कर तेरे वज्यको निस्परभ करने की सकति किसी भी शत्र में नहीं है तेरे शस्त्र का नियमन कोई भी नहीं क कर सकता, तेरी सामर्थ का उप्योग मानवों के हित करने में ही हो, तू कभी उन पर अत्याचार मत कर, हे वीर, अपने देश की और अपनी स्वतंतरता के महत्यों को समझ, और उसकी हर तरह से रखचा कर, तेरे देश को दास बनाने की इक्षा करने वाले, जो भी शत्र इस और अपने प्रजा के प्राणों की तू हर तरह से रक्षा कर। और अपने अनुयाईयों के लिए प्रयाप्त अन देने के उपाय सोचता है। इस प्रकार सदा अपनी प्रजा के हित करने के लिए मार्ग ढूडता रहता है। इसी प्रकार देश का राजा भी सदा देश का हित साधक हो। यह इंद्र इतना भेंकर शत्र नाशक है कि जो इससे डर कर किसी जगह जाकर चिप भी जाए तो भी यह उसे ढूड कर मारता है। इसी प्रकार जो शत्र माया या छल कपट से इंद्र पर अपना अधिकार जमाना चाहता है। उस छली शत्र को इंद्र भी छल से ही मारता है। इस प्रकार यह इंद्र जैसे के साथ तैसे का व्यवहार करता है। यह शत्र नाश के समय जो अपना पराक्रम दिखाता है वह अ यह इंद्र शत्र के नबे नगरों पर हमला करके उन्हें अपने अधिकार में रखता है। यह सब बातें वह इसलिए कर पाता है क्योंकि उसकी भुजाओं में बल है। अतहरास्ट के हर व्यक्ति को अपनी शक्त बढ़ानी चाहिए। हे मनुश्यों तुम सहस्त्रों की संख् में मिलकर प्रभु की प्रार्थना करो। यदि सहस्त्रों नहीं तो सैकणों की संख्या में अवश्य समलित हो। और यदि वह भी असंभव हो तो बीस की संख्या में तो अवश्य ही समलित हो। इसमें मनुश्यों को संगठन का उपदेश दिया है। संगठन से मनुश्यों का सामर्थ बहुत बड़ा है इंद्र के समान ही राजा अपनी शक्ति से शक्तिमान बने वह देश में ही शस्त्रास्त्रों का उत्पादन करे किसी दूसरे देश से शस्त्र न मांगे इसी प्रकार अपनी ही शक्ति से शक्तिसाली देश चिरस्थाई रह सकता है यह इंद्र तरह से रक्षा करता है कि कोई भी शत्र उसकी स्वतंतरता को नस्ट नहीं कर सकता। यदि कोई शत्र उसके स्वराज्य को नस्ट करने का प्रयत्न करता है तो यह इंद्र इतना क्रोधित होकर उसका नाश करता है कि उसके क्रोध को देखकर प्रत्वी और त्यूलोग भैसे कापने लगते हैं। इस प्रकार राजा अपने शत्रों का नाश करें। इंद्र 100 धारों वाले बज्ज्र को शत्र पर फेक कर मारता है। इसी इंद्र के कारण वह इतना निर्भीक है कि वृत्र अपनी गरजना से और अपने वेग से भी इंद्र को भैबीत ना कर सका। इसी प्रकार शत्र के किसी भी प्रयत्न से वीरों को भय प्राप्त नो होए अपने सब वीर निर्भय हों जिस समय अपने स्वातंत्र का रक्षन करते हुए इंद्र ने दास बनाने की इच्छा वाले शत्र पर अपने वज्ज से प्रहार किया तब उस इंद्र का वास्तविक प्रकट हुआ और सब लोकों में उसका यश फैल गया हे परवत के किलों में रहने वाले इंडर तू अपने स्वराज का संड़क्षन करते हुए जब बृत्र को मारता है और उसे मारते समय तू जो गर्जना करता है उस गर्जना को सुनकर स्थावर और जंगम सभी काप उठत की स्थापित की इसी तरह हर मनुष्य को चाहिए कि वह शत्र को परास्त करने के लिए बल वेर्य और करत्रत शक्ति अपने में संगठित करे क्योंकि इन्हीं से शत्र का पराभव होता है चंचल मन से रहित अर्थात और चंचल वृत्तिवाला सबका पालन करता मननशील मनुष्य ही सरवत्र उत्तम बुद्ध को फैला सकता है यह उत्तम बुद्ध जिस कार्य में लगाई जाती है वह कार्य सदा सफल होता है इसलिए इंद्र इस बुद्ध का उप इंद्र की प्रार्थना करते हैं वह इंद्र हमारी रच्छा करें इंद्र की इस्तुतिके मंत्रों को पढ़ने से मनुष्य अपना बल बढ़ाने और शत्र के नाश का उपाय जान सकता है और विजयी होने का तरीका भी जान सकता है हे वीर तु सदा सेना से युक्त है वह वीर सेना के साथ रहता है वह छोटे को बढ़ा करता है अर्थात गिरे हो को उपर उठाता है वह गरीबों को दान देकर उन्हें स्त्री संपन्न करता है इसी तरह राजा भी गिरे हो को उचा उठाए और उन्हें संपत्तिवान बनाए जब युद्ध छिड जाते हैं तब शत्रूं का मुकाबला करने के लिए निडर वीर को भरपूर धन देना चाहिए ताकि वह वीर प्रसन्न हो और उस धन के उपभोग के लिए युद्ध के साधनों का भरपूर संग्रह कर सके उस वीर के रत में उत्तम उत्तम घोडे जोडे जाएं वह वीर भी स्रेष्ट बुद्ध वाला हो और किसका वद किया जाए और किसे धन से युक्त किया जाए इसका विचार अच्छी तरह करें ऐसा नौ हो कि मित्र तो मारा जाए और शत्र धन्वान हो जाए मनुष्य पुरुशार्थ करके भयंकर वीर हो सकता है अत्मा पुरुशार्थ करने वाला वीर होता है इसके अलावा जो उत्तम उत्तम अन खाता है वह भी उत्तम वीर होता है ऐसा वीर शिरस्त्रान धारण करके शस्त्रास्त्र लेकर शत्रूं का वद करता है यह इंद्र इ के समान कोई उत्पन हुआ न है और न आगे होगा ही यह अद्धती और अकेला शाश्वत काल से विश्व को चला रहा है स्वामी दाता को मानमों के योग भोजन देता है स्वामी अपने सेवकों के लिए जीवन वेतन देता है जो ऐसा देता है वही सच्चा और स्रेष्ठ अतह जिसके पास बहुत धन हो उसे चाहिए कि वह उस धन को स्रेष्ठ मनुष्य को दे सरल भाव से कर्म करने वाला गायों के जुंडों का दान देवे सैकणों प्रकार का बहुत धन दोनों हाथों में लेकर लोगों को देवे ताकि सज्जन मनुष्य उस धन का उपभोग क बल को बढ़ाने के लिए और धन के वृद्ध के लिए अपने साथियों के साथ आनंद प्रसंग के समयों में सहभागी होते रहें इसी प्रकार संगठित होकर हम एक दूसरे के रक्षक हों स्वामी कंजूस मनुष्यों के सुरक्षत रखे धन को जानता है अर्थात उसे प् वारी वाला कर हम सदा एक दूसरे के साथ मधूरता का व्यवहार करें इस प्रकार हम एक दूसरे को मित्र बनाकर संगठित होकर रहें मीठी वारी बोलने से सभी मित्रता का व्यवहार करते हैं बुद्धिमान जन जिसका अन खाते हैं उसकी प्रशंसा करते हैं पर दुर्ज में अन्य एवंग अन्य धन धान्य को भरकर अपने भक्तों के पास जा और उन्हें अन्य देकर उनकी प्रशंसा प्राप्त कर। उसका उलोकन कर उसके बाद अपने घर में जाकर अपनी प्रिय पत्नी के पास जाकर उससे मीठी मीठी बातें कर और अपने घर में आनंद से रह। उत्तम शुद्ध जलों के पास लोग प्रेम से जाते हैं उसी तरह तेजस्वी और दिव्य लोग यग्य के पास जाते हैं वे यग्य स्थान को जाते हैं देवों की भक्त करने वाले हमेशा श्रेष्ठ और उत्तम होकर प्रथम रहते हैं और वे सदा उपदेश सुनकर उनका आचरण करते हैं जो सदा अन्नाद से इस वीर इंद्र की सेवा करता है वह युद्ध करने के लिए उपयुक्त नौ होने पर भी अर्थात निर्बल होने पर भी इंद्र की सुरक्षा से सुरक्षित रहकर पुस्ट होता जाता है इस प्रकार यग्य के द्वारा उसे मंगलकार शक्त मिलती है अंगिरा रिशियों ने अगनि प्रदिप्त करके उत्तम यग्य करते हुए उसमें अन्न की प्रथम आहुतियां दी इसके फलस्वरूप इंद्र ने उन्हें प्रसन्न होकर पढ़ी आदि असुरों से उनकी गाएं एवं धन छीन कर अंगिराओं को प्रदान किया अथरवा रिशी ने यग्य के द्वारा सबसे प्रथम धर्म का यग्य मार्ग फैलाया अंगिरा ने अगनि प्रदिप्त करके उसमें अन्न की आहुतियां देकर यग्य करने की विद्या प्रथम सिद्ध की और अथरवा ने इस यग्य का चारों और खूप प्रचार कि तदनंतर कवी पुत्र उशना ने यग्य में गौवों के घृत आदिका हवन करना गोदुध का सोम में मिलाना आदिपधतियों का प्रचार किया यग्य करने वालों के घर में दर्भ काट कर उनके आसन बनाकर बिछाये जाते हैं सूर्योदे के पश्चार वेद मंतरों का घोश किया जाता है वहाँ प्रशन सनीय कारीगर कुशलता से यग्य कर्म करता है रिशी मंतरों का गान करते हैं और सोम कूटने के पत्थरों का शब्द होता है इस इंद्र को इसके घोड़े यग्य स्थान पर ले जाते हैं और आकाश को व्याप्त करती हैं उसी प्रकार इसके शरीर के प्रत्तेक ओयों में सोम का उत्साह भर जाता है। और उसके लिए इस तोत्र पढ़ो उस बलशाली इंद्र को नमस्कार करो क्योंकि यह इंद्र बड़ा महारती है। इसके बल की समानता करने वाला दूसरा कोई नहीं है और न कोई घुरसवा रही है। यह इंद्र अकीला ही शत्रूं का मुकाबला करता है पर सब शत्र मिलकर भी इस एक इंद्र की शक्त का मुकाबला नहीं कर सकते। ऐसा बलशाली इंद्र शत्रूं के धन को चीन कर वह धन दानशील लोगों में बाट देता है। यह इंद्र दान न देने वालों का बड़ा कट्टर शत्र है और वह उन्हें बहुत शीग समाप्त कर देता है। तथ प्रजाओं में उदार मनोवृत्त का उदै हो इस बात का ध्यान राजा हमेशा रखे। यह इंद्र देวों में सरवोपर है। इसलिए यग्य करने वाले देवों के मद्ध में सदा इसी की पूझा करते हैं। पूझित होकर यह इंद्र भी यग्य करने वालों को सदा बल स इंद्र के राज्य में सोमाद वनस्पतियों की अक्तधिक विपुलता है इसलिए इन वनस्पतियों को खाकर गाये हिस्ट पुष्ट होती हैं इंद्र इन गायों से अक्तधिक सुशोभित होता है इसी प्रकार रास्ट में गायों के लिए वनस्पतियों की कमी न रहे रास्ट गाएं इंद्र का प्रेम पूर्ण स्परश पाकर बहुत पुलकित हो जाती हैं और उसे प्रेम से अपना दूद देती हैं इस प्रकार वे गाएं रास्ट के शत्रों से मुकाबला करने के लिए और उन पर घातक वज्ज को चलाने के लिए इंद्र को तैयार करती हैं अपने स्वामी का प्रेमपूर स्परश पाकर गाय प्रसंद मन से ज़्यादा दूद देती है प्रसंद मन से दिये गए दूद को पीने वाला अवश्य बलवान होता है इसमें कोई संदेह नहीं गाय राज्य को बसाने वाली होती है गायों के दूध द्वारा रास्टर की प्रजाएं बलवान होती है और वे स्वराज या स्वातंत्र का संरक्षन करती है अतह स्वराज के संरक्षन का मूल कारण गाये हैं इनका दूध बुद्ध को बढ़ाने वाला है गो दूध पीने से बुद्ध तीक्षन होती है इस प्रकार गाएं प्रेम से अपना दूध देकर इंद्र को बलशाली बनाती है और इंद्र भी अपने पराक्रम से इन गायों की रक्षा करता है इस इंद्र ने मनुष्य को धार्ण करने वाली शक्ति से असंख शत्रूओं को मारा और अनेक परवों के मध्य में रहने वाली शीग्रगामी बुद्ध को प्राप्त किया तब बाहुशक्ति और बौधिक शक्ति से युक्त होकर वह इंद्र इतना बलशाली हो गया कि उसका प्रतिकार करने में कोई समर्थ नहीं हुआ, इसी तरह बुद्धिबल और बाहुबल में प्रमीर राजा अत्यधिक शक्तिशाली हो जाता है, सदा गति करने वाले चंद्रमा में रहने वाला प्रकाश बड़ा आनंद दाई होता है, इसी प्रकार जो मनुष्य हमीशा प्रकति करता रहता है, वह तेजस्वी और प्रकाश मान होता है, सदा सत्यमार्ग पर चलने वाले कार्य में तक पर तेजस्वी, अत्यन्त क्रोधी, तीक्षन बानों से शत्रों पर प्रहार करने वाले, पर भक्तों को सुख देने वाले, प्रकतिशील वीरों को इंद्र के सिवाय औ इंद्र जब युद्ध में अपनी कुशलता दिखाता है और अपने शस्त्रों को चलाता है तब कौन भाग रहा है और कौन कट रहा है कौन डर रहा है कुछ भी नहीं जान पड़ता उस समय तो केवल इंद्र ही चारों ओर दिखाई पड़ता है और उस समय सब लोग हाथी प्रसंदता की ही कामना करते हैं इतना शक्षिसाली इंद्र है लोग हवी और घी से इसी अगणी इंद्र की पूजा करते हैं रित्व और सुरुचा से भी इसी इंद्र को हवी देते हैं इस प्रकार जो यज्यादी करते हैं उन्ही को देव धन देते हैं और वही तेजस्वी इंद्र को जानता है। पुरुगामी वीर बाहर निकलते समय महिलाओं की तरह अपने आप को समारते हैं और खूब बंधन के प्रयान करते हैं। सचमुच ये वीर युद्ध में विजई बनकर स्वर्ग में अपना घर तयार कर देते हैं। वे परमात्मा की उपासना करते हैं और अपनी शक्त को बढ़ाते हैं तथा मात्र भूमी के कल्यान के लिए धन वैभो की व्रद्ध करते हैं। वे अपनी जगह रहकर तथा उचित कार्य करके बड़पन प्रात करते हैं। गौ इवं भूमी को माता मानने वाले वीर आभूशनों तथा हतियारों से नीजी शरीरों को खूप सजाते हैं। और चूकी वे शत्र दलों का संगहार करते हैं अतयव उन्हें पौस्टिक अनप्रयाप्त रूप से मिलता है। स्रेष्ट यग्य करने वाले मन के समान वेगवान तथा बलिस्ठ हों। संगहमे जीवन बिताने वाले वीर सस्तास्त्रों से सुसज्य बन रत पर चढ़ जाते हैं। और सुद्रिन शत्रों को भी जड़ मूल से उखाड कर फेंक देते हैं। मरुत मेगों को गतशील बना देते हैं। इसलिए वर्षा का प्रारंभ हो जल समूह से समूची पृथवी आरद रहो उठती है। फुर्तीले घोडे तुम्हे इधर लाएं। तुम जैसे शीग्रगामी अपने बाह बल से तेजस्पी बनकर इधर आओ। क्योंकि तुम्हारे लिए बड़ा विस्तित स्थान यहां पर तैयार कर रखा है। इधर पधार कर तथा आसनों पर बैठ कर मिठास से पूर अन्न या सोम रस का सेवन कर हर्शत बनो। वीर अपनी शक्त से बड़े होते हैं अपनी करत्रत शक्त से स्वर्ग तक चढ़ जाते हैं और अपने बल से विशाल जगह पर प्रभुत प्रस्थापित करते हैं ऐसे वीर हमारे यग्यमें शीग्रही पधारें। ये वीर सच्चे शूरों की भात लड़ते हैं यो धाओं के समान शत्र सेना पर आक्रमण कर बैठते हैं कीरति पाने के लिए लड़ने वाले वीर पुरिशों की भात ये रणभूम में भारी पराक्रम करते हैं जैसे राजा लोग तेजस्प्री दीख पड़ते हैं ठीक वै विद्यमान थे और जिस पर शोभा के लिए सुनहली पच्ची कारी की थी इंद्र ने उस स्रेष्ठ आयुद को पाकर मानो जाति में बारंबार होने वाले लड़ाईयों में शूरता की अभिवेंजना करने के लिए उसका प्रयोग किया जल स्रोत पर प्रभुत्र स्थापि मरतों ने नहर बना कर दूसरी ओर पहुँचा दिया और नहर की खुदाई करते समय राह में जो पहाड रुकावट के रूप में पाहे गए थे उन्हें काट कर पानी के बहाव के लिए मार्ग बना दिया इतना कारे कर चुकने पर सोम रस को पीकर बड़े आनंद से उन्हों ने साम गायन किया इन वीरों ने टेड़ी मेड़ी राह से नहर खुदवा कर जील का पानी अन्य जगह पहुँचा दिया और रिशी के आश्रम में पीने के जल का विबुल संचे कर दिया जिसके फलस वरूप गोतम की पानी की आवशकता पूण हो गई इस भात ये तेजह पुंज वीर दलवल समेद तथा शक्त सामर्थ से परिपूण हो इधर पधारते हैं और अपने भक्तों तथा अनुयाईयों की लालसाओं को त्रिप्त करते हैं त्रिविद धारक शक्तियों से जो कुछ भी सुख पाए जा सकते हैं उन्हें वे वीर स्रेष्ट कार्यों को शीगरता से निभाने वाले के लिए उपियोगार्थ देते हैं हमारी लालसा है कि हमें भी वे सुख मिलें तथा उच्च कोट के वीरों से रक्षित धन हमें प्राप्त हो अभिप्राय इतना ही है कि धन तो अवश्यमेव कमाना चाहिए और उसकी समुच्चत रक्षा के लिए आवश्यक वीरता पाने के लिए भी प्रयत्नशील रहना चाहिए तेजस्थवी वीर लोग जिस मानों के घर में सो म को ग्रहन करते हैं वह अवश्यमेव सुरक्षित रहेगा ऐसा मानने में कोई आपत नहीं यग्यों के अर्थात कर्मों के द्वारा तथा ग्यानी लोग की सुमतियों याने अच्छे संकल्पों के द्वारा जो प्रार्थना होती है सो तुम सुनो यद वीर ग्यानी के अनुकूल बने तो उस ग्यानी पुरुष को बहुत सी गौवें पाने में कोई कठनाई नहीं होती जिन दिनों में यग प्रचलित रखे जाते हैं तब सोमरस का सेवन तथा साम गान का स्रवन जारी रहता है जो वीर पुरुष समूची मानो जाति को तथा विद्वन मंडली को अन की प्राप्ति हो इस हेत शत्रदल का पराभव करने की चेश्टा करके सफलता पाता है उसी वीर के यश्का गान लोग करते हैं और उस गुण गरिमा गान को सुनकर स्रोताओं में इस फूर्ति का संचार हो जाता है कृषकों तथा सभी मानो जाति की रक्षा करने के लिए जो आवश्क गुण या शक्तियां हैं उनसे युक्त बनकर हम पहले से ही दान देते आएं हैं या किसानों तथा अन्य लोगों की संरक्षण च्छम शक्तियों के द्वारा सुरक्षित बन हम प्रथमतधानी बन चुके हैं वीर पुरुष जिसके अन्य का सेवन करते हैं वह मनुष्य सच्मुच भागिशाली बनता है ये वीर सच्चाई के भक्त हैं अतह बलवान हैं जो जल्दी चलने के कारण पसीने से तर होते हैं या लगातार काम करने से ठके मादे होते हैं उनकी सेवा करने वालों की इक्षाएं ये वीर पूर्ण कर देते हैं ये वीर सच्चे बलवान हैं इनका वह बल प्रकट हो और उसके फलस्वरूप सदैव कस्ट पहुंचाने वाले दुस्तों का नाश हो मेरा बिनस्ट करके तथा कभी द्रिप्त न होने वाले स्वार्थी शत्रूँ को हटा कर सभी जगह प्रकाश का दिस्तार करना चाहिए शत्रूँ को हत्बल करने वाले बल से पूर्ण अच्छे वक्ता सदैव अपना मस्तक उचा करके चलने वाले एक ही विचार से आचन करने वाले, सोम का सेवन करने वाले, सेवनी तथा प्रमुखनेता बन जाने की च्छमता रखने वाले वीर, वस्त्रा लंकारों से सजाए जाने पर सूरी किरनवत सुहाते हैं, जिस वक्त तुम किसी भी राह से आकर हमारे निकट आने वाले लोगों में एकता प्रस्थापित करते हो, संगठन करते हो, तब तुम्हारे रथों में रखे हुए धन भंडार हमें संपत्त से निहाल कर देते हैं, हम पर मानों धन की सतत द्रिश्ट सी करते हैं, तुम लोग भी भक्त एवन उपासक को सवक्ष जल, एवन निर्दोश जल पर्याप्त मा वारे डर के समूची प्रतिवी धर्थर काप उठती है, ऐसे औसर पर खिलाडी, चपल, तेजस्वी शस्त्रास्त धार्ण करने वाले तथा शत्र को विकंपित करने वाले वीरों की महनियता पकट हो जाती है, यह वीरों का संग, युवा, स्वयंग प्रेरक, वलिस्थ, सत् व्लिस्थ, उरिंद होने की चे्ष्टा करने वाला प्रशंसनीय तथा सामर्थ्यवान है, इस कारण से इस संसार पर प्रभुत। प्रस्थापित करने की क्छमता पूर रूपेंड रखता है, हमारी इक्छा है कि इस भातिका यह समुदाय हमारे करमों तथा संकल्पों、、, मे अगर विश्व में विजई बनने की एवंग जगत पर स्वामित प्रस्थापित करने की लालसा हो तो उपर्युक्त गुणों की योर ध्यान देना अतीव आवश्चक है। वीर सराहनी कीर्थ पाते हैं उन नामों से उनकी कर्तित शक्त प्रकट हुआ करते हैं। वीर पुरुष अच्छा अन प्राप्त करें और ऐसी आयोजना ढूंड निकालें कि वह सबको यधावत मिले। वीर पुरुष समूची जनता का स्रेष्ट कल्यार करने के लिए अपने रथों को हत्यारों तथा अन विशेस आयुधों से भली भात इसज्ज करके सभी स्थान में संचार करें। समर में विजई बनने के लिए और जनता का सुख बढ़ाने के लिए भी वीर पुरुष अपने समीप सदैव शस्त्र रखें। अपनी विचार प्रणाली को भी हमेशा परिमार्जित तथा परिश्कित करें। मन में दिव विचारों का संग्रह बनाकर परवतिय एवं पार्थीव धन बैभो का उप्योग समूची जनता का सुख बढ़ाने के लिए करें। निवास स्थलों में यथेष्ट जल मिले तो बहुत सारी सुविधाएं प्राप्त हुआ करती हैं। इसमें क्या संशय इस कारण से इन वीरों ने गौतम के आश्रम के लिए जल की सुविधा कर डाली। पश्शाद उस स्थान में मानवी बुद्ध ज्यान के कारण पवित्र हो इस खयाल से प्रभावित होकर ब्रम्यग्य सद्रिश कर्मों की पूर्त कराई। वीरों को चाहिए कि वे अपने तीक्षन शस्त साथ लेकर शत्र दल पर बिभिन प्रकार से हमला करें और उन्हें तितर बितर कर डालें। इस तरह शत्रों को जड़मूल से विनस्ट करना चाहिए। ऐसे वीरों का समचित बखान करने के लिए कव वीर गाथाओं का स्रिजन करें और चतुरदिक इन वीर गीतों का तथा काव्यों का गायन शुरू हो। वीर पुरुष जब युद्ध भूम में असीम शूर्ता प्रकट करते हैं तब अनेक काव्यों का स्रिजन बड़ी आसानी से हो जाता है। और ध्यान में रखने योग बात है कि सभी कव उन काव्यों की रचना में स्वेंग इस फूर्त से भाग लेते हैं। इसलिए उन काव्यों के गायन एवन परिशीलन से जनता में बड़ी आसानी से जोशीली भाव पैदा हो जाते हैं। कर्म ऐसे हो जो निहसंदेह कल्यार करने वाले हो उच्चतर अवस्था को पहुंचाने वाले हो पर ये कर्म किसी के दवाव में आकर न किये जाएं। पितुस्वैंग इस फूर्थ से किये जाएं। इन उत्तम कर्मों के द्वारा मनुष्य अपनी उन्नति का मार्ग प्रशस्त करें। प्रगति के मार्ग में किसी तरह की रुकावट उत्पन्द न हो। प्रति समय सुरक्षा रहे। इसके अलावा दिव ज्यानी जन उन्नति के कार्य में सहायक हूं। सत्य और सरल मार्ग से जाने वाले सज्जनों की सुबुद्ध की सहायता मनुष्य को सदा मिलती रहे। सरल सुभाव वाले कभी भी प्रतिकूल न हो। मनुष्य भी ऐसा कर्म करें कि देव गण स्वैंग भी उसकी सहायता करने के लिए उत्सुक र प्राचीन काल से चले आने वाले वेद मंत्रों की पद्धत के अनुसार मनुष्य देवों की सहायता मांगें और देव भी प्रसन्न होकर मनुष्यों की सहायता करें। इस थावर जंगम जगत का वही एक इश्वर है वही सबका पालन पोशन करता है। और प्रतिहत गति से युक्त रथ वाला तार्क्ष ब्रिहश्पति तथा मात्र भूम की सतत सेवा करने वाले सुभ कर्म करने वाले अगनिके समान तेजस्वी मननशील मरुद गण भी हमारी रक्षा करें। मनुष्य अपने कानों में अच्छे विचार सुनें, आखों से अच्छे द्रिश्य ही देखें, ओयव और शरीर सुद्रिन रखें। और उनके द्वारा अपनी संपूर आयु तक देवों और विद्वानों के लिए हितकारी कार्यही करें, वह कभी कुखर्म ना करें। मनुष्य की आयु सौ वर्ष तक वेदों में प्रतिपादित है, पर इसमें बालपन और कुमारपन के सोरह वर्ष समलित नहीं हैं। ये सौ वर्ष पुरुशार्थ करने के हैं, हम अनेक प्रशस्ततम कर्म करते हुए सौ वर्ष जीने की इच्छा करें। इन वर्षों में हमारे शरीर का बुढ़ापा भी शामिल है, इसमें हमारे पुत्र भी पिता बनते हैं। अर्थात पौत्र प्रपौत्र होने तक हम स्वस्थ एवन जीवित रहें बीच में ही हमारी आयुसमात नहो द्यू, अंतरिक्ष, माता पिता, सूर्य चंद्राद देव, ब्रामभड, छत्री, वैश, शूद्र, निशाद आदि जो भूत काल में हो चुका, जो हो रहा है और जो होगा वह सब अदिति अर्थात एक अखंडित सत्य है यह एक तत्व दर्शन तथा सरवत्र समभाव देखने से शान्त मिलती है और परम कल्यान होता है मित्र, वरुण, अर्यमा, आदि देव हमें सरल नीत के मार्ग पर ले चलें तेढ़े मार्ग से हमें कभी न ले जामें देव अपनी शक्तियों से व्रतों को सुरक्षित रखते हैं कभी भी नियमों को नहीं तोड़ते इसलिए नियमों की रक्षा करने के कारण ही वे शक्तिशाली हैं जो सुनीति के नियमों का पालन करेंगे उनकी भी शक्त बढ़ेगी और वे स्रेष्ठ बनेंगे दुस्त शत्रूं को दूर करके राज व्यवस्था को ठीक रखना चाहिए ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए कि कोई भी दुस्ट कुकरमों को न कर सके स्वैंग अमर बनकर दूसरों को भी अमर बनाने का मार्ग बताना चाहिए स्वैंग ज्यानी बनकर दूसरों को भी ज्यानी बनाना चाहिए शक्तिमान बनकर निर्बलों की सुरक्षा करनी चाहिए वंदन के योग देव हमारी सुबिधा का मार्ग हमें बतावें हम देवों के द्वारा बनाए गए मार्ग से चलकर उन्नत हों हमारी बुद्ध में गौवों को अग्रिस्थान प्राप्त हो मानवी जीवन में गौवों का स्थान मुख्य हो गौवों को मानवी जीवन में अग्र स्थान देने से मानवों का कल्यान होगा हमारे लिए हवाएं मधुरता पूर्ण रस बहा कर लावें नदियों का पानी हमारे लिए मीठा तथा सारी वनस्पतियां भी हमारे लिए मधुरता प्रदान करें दिन, रात्री, उशा, प्रत्वी, अंतरिक्ष, आकाश, वनस्पति, सूर्य, गाएं ये सभी हमें मधुरता प्रदान करें मित्र वरुण अर्यमा ब्रिहस्पति इंद्र विष्णु आधि सभी देवगण हमें सब और से कल्यार और सुख प्रदान करें इसलिए रित का मार्ग मनुस्य अपने आचर्ण में लामें रित का अर्थ सत्य सरल यग्य अटल नियम आधि है सभी मानवी जीवन को सुखमे बनाने की शक्त इस रित में है सुमरस मस्तिस्क को उतेजित करने वाला है इसलिए उस रस को बुध का ज्यान बढ़ाने वाला कहा है यग्य कर्म में सहायक होने से सनमार्ग से चलाता है सोम याग की पद्धत धैर्यवानों पथा बुद्धिमानों को रमडिय अईश्वर्य प्रदान करती है यह सोम उत्तर रीति से यग्य सिद्ध करने वाला उत्तम चातुर्य बढ़ाने वाला बल बढ़ाने वाला और तेज बढ़ाने वाला है यह सोम पवित्र है और सरवत्र पवित्रता करने वाला है हितकारी और चातुर्य का बल अत्मा करत्रत शक्त बढ़ाने वाला है यह सोम जहां उत्पन होता है वह स्थान बहुत उचा और बड़ा भव्य होता है यह सोम हिमाले के शिखर पर जल स्थानों में तथा प्रत्वी पर रहता है हिम शिखर पर मिलने वाला उत्तम और अन्यत्र मिलने वाला मध्यम होता है इसे जो पीता है वह बहुत आनंद प्रसन होता है सोम राजा अर्थात और शधियों का राजा है उसका रस पीता इंद्र व्रत्र का बद करता है सोम से होने वाला यग्य उत्तम यग्य है यह सोम रस दीर्ग जीवन देने वाला है इससे अपम्रित्य दूर किया जा सकता है अपनी इसी योगता के कारण यह सोम बहुत प्रशंसित होता है यह सोम सक्त नियमों और सन्यमाद व्रतों में चलने वाले तर्व को तो दिर्ग जीवन और बल प्रदान करता ही है पर व्रद्धों को भी दिर्ग जीवन और बल प्रदान करे जिसे यह सोम मिलता है वह खीन नहीं होता यग्य होने के कारण पाप से भी मनुष्य को यह बचात यह सोम सुखदाई और संरच्छन करने वाला तथा रोगाद आपतियों से बचाने वाला है हे सोम तू यग्य को और हमारे इस्तोत्र को स्विकार कर और हमें उत्तम रीति से बढ़ा हे सोम तू रोग दूर करने वाला पुस्त बढ़ाने वाला उत्तम मित्र के समान सहायक है इसलिए हम तेरी इस्तुति करते हैं तू हमारे पास आ और हमें बढ़ा जिस प्रकार गाएं जो के खेत में प्रविष्ट होकर आनंदित होती हैं अथमा जिस प्रकार मनुष्य घर में प्रविष्ट होकर आनंदित होता है उसी तरह यह सोम रस मनुष्य के हरदे को आनंद से भर देता है हे सोब तू हमें पापों से बचा हम कभी बुरे शब्द अपने मुह से न निका दें इस प्रकार हमारा मित्र बनकर सब प्रकार से हमारी रख्छा कर किुएंकि हम यह जा इस प्रकार यह सोम स्वैंग बढ़कर दूसरों के बलों को भी बढ़ाता है। इस प्रकार यह मनुष्य को रोगादिकों से पार कराता है। गोडे देता है। युद्ध में भी उनकी हर तरह से रक्षा करता है। और ऐसे उत्तम वीर पुत्र प्रदान करता है कि जो अपने पिता का यश बढ़ाता है। यह सोम युद्ध में पराजित न होने वाला, सेनाओं में बल बढ़ाने वाला, पानी बरसाने वाला, संकट के समय सुरक्षा करने वाला, अश्वर्यों में प्रकट होने वाला, और अत्यंत उत्तम कीर्थी वाला है। इसी सोम के कारण सब औशधियां एवंग लोक, रसयुक्त एवंग बलयुक्त होते हैं। इसी ने अंतरिक्ष का विस्तार किया और प्रकाश फैला कर अंधकार को दूर किया। हे सोम, तू प्रसंद मनवाला होकर हमें धन दे, हम पर कभी भी औप्रसंद नहों हो, तू अत्यधिक बलशाली है, इसलिए तेरा कोई प्रतिबंध नहीं कर सकता। शारीरिक और मानसिक दोनों तरह के सामर्थियों का तू ही स्वामी है, इसलिए तू बड़ा प्रभावशाली है। जिस प्रकार धजाएं आकाश में फैराती हैं उसी प्रकार उशा की किरणें आकाश में फैल रही हैं इसी के कारण सर्व प्रथम पूर्व दिशा में लाली फैलती है जिस प्रकार शूर वीर युद्ध के समय अपने शस्त्रास्थ तीक्ष्ण करते हैं उसी तरह यह उशा सूर्य की किरणों को तीक्ष्ण करती है और पूर्व दिशा को तेजस्पिनी बनाती है जिस प्रकार उशा काल होते ही गाएं चरने के लिए खोल दी जाती है उसी प्रकार उशा आकर सूर्य की किरणों को प्रकट करती है लाल रंग की किरणें उपर आकाश में प्रकट हो रही है उनके कारण आकाश सुशोभित हुआ दीख रहा है उशा के आते ही कृशक बैल को जोतने लगते हैं इस मंत्र में आया हुआ गाह पद बैल का वाचक है गाय का नहीं उशा के उदे होते ही लोग अपने कर्म में लग जाते हैं उशा कर्म करने में कुशल है इसलिए कर्म करने में कुशल इस्तियों के समान यह उशा स्वैंग भी कर्म करती है और दूसरों को भी प्रेरित करती है बड़े बड़े आयोजन करके लोगों को सम्मानित करती है उत्तम कर्म करने वालों को तथा उत्तम दान कर्म करता को भरपूर अन देती है दान करने में कभी भी कंजूसी नहीं करती इसी प्रकार इस्त्री में भी योगता हो कि वह स्वयंग भी उत्तम-उत्तम कर्म करे तथा दूसरों को भी प्रेरित करे कर्म करने वालों को धन देने में कंजूसी न करे यह उशा एक नर्तकी के समान बार-बार अपने कपड़े बदलती है जैसे एक नर्थ की अपना भेश बदलकर अधिकाधिक सुन्दर दीखती है उसी तरह यह उशा प्रतिछन अपने रंग बदलकर अधिकाधिक सुन्दर प्रतीत होती है इस प्रकार सुन्दर बनकर वह सब भोनों को प्रकाशित करती है और अंधकार को दूर करती है इसी तरह इस्त्रियां भी सुन्दर बनकर चारो ओर अपना तेज पहलाएं सौभाग्यवती इस्त्रियां कभी भी मलिन न रहें इस उशा की तेजस्वी जोत दीखने लगी है उसका प्रकाश चारो ओर पहलने लगा है और काले विशाल अंधकार को दूर करने लगा है यह तरोणी उशा अपने घर में प्रकाश करती है अंधकार दूर करती है अपना रूप सुन्दर बना कर दिखाती है और सब को अईश्वर्य की प्राप्ति का मार्ग दिखाती है इसी तरह ग्रिह स्वामिनी सर्व प्रधम उठकर घर में प्रकाश करे और घर को साथ सुथरा करके दर्शनी बनाए इस उशा की सहायता से लोग अंधकार से प्रकाश में आते हैं इसके आते ही सब उठकर अपने कामों में लग जाते हैं इस प्रकार मानो उशाही लोगों को कर्म करने के लिए प्रेड़ना देती है इसी तरह तरुणी इस्त्री घर के लोगों को जागरित कर उन्हें कर्मों में प्रेड़ित करे अथुमा जिस तरह एक धनी से अईश्वर्य प्राप्त करने के लिए उसके मत के अनुसार लोग कारे करते हैं उसी तरह तेजस्वी तरुण सुन्दर इस्त्री अपने पति के मन को प्रसंद करने के लिए उशा की समान सदा खिलती और प्रसंद रहे जिस तरह यह ऊशा तेजस्विनी और सत्करमों की प्रेरिका होने से रिषियों द्वारा प्रशंसित होती है उसी तरह ग्रिहनी भी अपने शील स्वभाव के कारण दिद्वानों से प्रशंसित होए घर सदा हस्ता सा नजर आवे वह हमेशा उत्तम संतानों एवन पश्वों से भरपूर हो हे उशे हमें यशस्वी पुत्र पौत्रों वाला सेवक बर्ग से युक्त एवन घोडों से युक्त धन प्राप्त हो हीनता दीनता और दरिद्रता हमारे पास कभी न भटके उत्तम कर्म जिससे किये जा सकते हैं जिससे यश मिलता है जिससे परियाप्त अन मिल सकता है ऐसा विशाल धन हमारे लिए प्रकाशित कर यह प्रकाश्मान उशा सब भौनों को देखती हुई पश्श्व की ओर अपनी नजर लगाए रहती है सब जीवों को अपने अपने कारे करने के लिए यह उशा जगाती है उसी तरह घर की ग्रिहणी अपने घर के लोगों को जगाए इस प्रकार अपने करतव ततपरता से करने वाली इस्तरी सबसे प्रशंसित होती है इस उशा के उदय होने के साथ ही मनुष्य की आयू के एक एक दिन घरते जाते हैं इसलिए उशा को मनुष्य की आयू छीड करने वाली कहा है जिस प्रकार पासे फेकने वाले जुआरी के धन को जुवा छीड कर देता है उसी प्रकार उशा मनुष्यों की आयू को छीड करती ह आकाश सभी छोरों को अपने प्रकास से प्रकाशित करने वाली उशा अब जाग उठी है वह जागते ही अपनी रात्र रूपी वाहन को शीघर ही दूर कर देती है इस प्रकार अपने आने के साथ ही प्रतिदिन मनुष्य के आयू के दिन रात को ख्षीन करती है जिस प्रकार बाढ़ के आने पर चारो और पानी ही पानी हो जाता है अत्मा जिस प्रकार सुबह होते ही पशु चारो और विचरने लगते हैं उसी तरह उशा के आते ही उसका प्रकाश चारो और फैल जाता है यह उशा दिव्यकर्मों का नाश कभी नहीं करती इसी प्रकार इस्त्रिया उत्तम कर्मू का नाश कभी न करें, इसके विपरीत उत्तम कर्मू को वे बढ़ावा देती रहें हे वैभव युक्त उशा, जिससे पुत्र पोत्रों का तारण कर सकें, इसलिए उत्तम वैभव हमें भरपूर दे उशा गौवों और घोड़ों से युक्त है बैभवशाली और उत्तम भाशन वाली है हमारा हित करने के लिए वह धन के साथ प्रकाशित हो हे उशे आज लाल रंग के घोड़े को अपने रत में जोड़ो और हमें सब प्रकार के उत्तम भाग्य प्रदान करो अश्विदेव शत्र का नाश करते और दोनों मिलकर एक मन से कारे करते हैं वे गौवें और सुवर्णाद धन हमें दें अपने रत में बैठकर हमारे घर पर आएं उसी तरह मनुष्य अपने शत्र को दूर करें सब मिलकर एक विचार से अपना करतब्य करें गौवें और धन अनुयाईयों को बाट दें रत में बैठकर अनुयाईयों के घर जाकर उनकी परिस्थतिका मिरिक्षन करें अस्विदेव द्यू लोग से उत्तम वड़नी प्रकाश को मनुष्यों के लिए यहां लाते हैं वे हमें बल बरधक अन पहुंचावें नेता अपने अनुयाईयों को प्रकाश मार्ग बतावें बल बरधक अन देकर अपने अनुयाईयों को हरिस्थ पुस्थ और बलिस्थ करें अश्विदेव शत्र को दूर करते प्रकाश देते आरोग देते और अपने सुवर्ण के रत प उनको निरोग रखें और सुखी रखें प्रातह काल ही उठकर अनुयाई लोग ऐसे नेता का स्वागत करें। पुत्र भी प्रदान करो इंद्र सोम पीता है अगन सब देवों को पिलाता है उससे सब देव बलवान बनते हैं। विद्दुत और वायू साथ साथ रहते हैं। हवी अरपन करता है और जिसकी हवी को ये दोनों सुईकार करते हैं। उसके जीवन व्रत सुरक्षित रहते हैं और वह पापों से बचा रहता है। तब वह अनंद सुख प्रात करता है। ये दोनों देव सरवग्य हैं। इसलिए हर एक के मनों भावों को जानते हैं। अतह जो इनकी शुद्ध मन से प्रातना करता है उसे ये दोनों भरपूर धन देते हैं। हे अग्निसोमों तुम दोनों हमारे पास मिलकर आओ। तथा हमारे ही दी हुई हविस्विकार करो। तथा प्रसन्न होकर हमारे पशूं को पुष्ट करो। हमारे मनुष्यों को बलशाली बनाओ। और हमारे कर्मों को यशश्वी करो। जो पूजनी और उत्तम ज्यानी हैं उनका सतकार करना चाहिए और उनकी संगति में रहना चाहिए क्योंकि उससे मनुष्य की बुद्ध उत्तम होती है और वह कभी दुखी नहीं होता जिसकी यह अग्रणी ज्यान से सहायता करता है वही सिद्ध को पाता है हिंसिद नहीं होता हुआ बढ़ता है और उत्तम सामर्थेवान होता है अतह उसकी मित्रता प्राप्त करनी चाहिए यह अग्रणी सब देवताओं को हवी पहुँचाने वाला और सभी अमर देवों को बुलाकर लाने वाला है अतह हम इसे अच्छी तरह प्रज्वलित करें और इसके संरक्षन में रहते हुए हम कभी भी दुखी नहीं होगी तथा वह कभी भी दुखी नहीं होगा इस अग्रणी की किरणे सभी प्राणियों की दिन रात रक्षा करती हैं किरणों के कारण अग्र उशा से भी अधिक तेजस्वी दीखता है ऐसे तेजस्वी अग्रणी के संरक्षन में रहने वाला कभी भी दुखी नहीं होता यह अग्रणी शासन करने में कुशल, शुद्ध करने वाला, शासन करने वाला, जन्म से ही नेता और रित्व परिवर्तन के कारण होने वाले रोगों का नाश करके पुष्ट करने वाला है अतह हम उसके मित्रता में कभी भी दुखी नहीं हो, यह सब तकार से दर्शनी और आदर्श नेता है, यह विजली के समान तेजस्वी है, तथा आगे होने वाली बात को भी यह अपने ज्ञान से पहले जान लेता है यग्यकरता का रथ सबसे आगे हो, उसका मान सबसे अधिक होना चाहिए, हमारा भी तेज ऐसा हो कि हमारे बचनों से ही शत्रूं का पराभव हो जाए, तथा हम इस अग्न की सेवा करते हुए सदा सुखी रहें स्वार्थी हिंसक और भक्षकों का शस्त्रों से नाश कर देना चाहिए, इस कार्य में यह अग्न कुशल है, वह शत्रूं को नस्ट करके उपासकों के लिए मार्ग स्रेष्ट करता है, इसलिए ऐसे अग्न का भक्त कभी दुखी नहीं होता यह अग्नी अपने तेजस्वी घोड़ों को अपने रत में जोड़कर बड़ी गंभीर गरजना के साथ वनों में संचार करता है, यह अग्नी इतना तेजस्वी है कि इससे सारे प्राड़ी डरते हैं, यह स्वैंग अपने लिए मार्ग बनाता है, ऐसा यह स्वावलंभी है यह अगनी सभी स्रेष्ट दिद्वानों को धार्ण करता है इस अगनी के साथ ही मरुतों का कोध बड़ा भयानक होता है अतह मनुष्यों को ऐसा यत्न करना चाहिए कि उनका मन सदा पसंद रहे यह अगनी उत्तम गुणवालों पर सनेह करता है और उनका हर प्रकार से हित करता है अतह हम भी उसके आश्रे में रहकर उसके मित्र बने और कभी दुखी न हों यह अगणी तेजस्वी होकर अपने उपासकों का हित करता है और उन्हें अईश्वर्य प्रदान करता है ऐसे अगणी के उपासक होकर हम कभी भी दुखी न हों हिंसा रहित कर्मों में सदा तकपर रहने वाला मनुष्य पाप रहित और स्रेष्ठ बल से युक्त होता है अतह हम भी उस अग्न के उपासक होकर प्रजाएं युक्त धन को प्राप्त करें यह अग्णी अईश्वर्य प्राप्त के मार्ग को जानता है वह आयू भी बढ़ाता है उस बढ़ाई गई हमारी आयू की सभी देवता रक्षा करें सरवता विरुद्ध रूपों वाली दिन और रात रूपी दो इस्त्रिया प्राड़ियों को प्रकाश देने और विश्राम देने रूप अपने नियत कर्म करने के लिए हमेशा भ्रमण करती रहती है इन में से एक इस्त्री दिन गौर वर्ण और दूसरी रात्री क्रिश्ण वर्ण है ये दोनों प्राडियों के कार्य को सिद्ध करने वाली हैं दिन का कार्य प्रकाश देना है और रात्री का कार्य विश्राम देना है इन में से एक इस्त्री दूसरे के बच्चों का पालन इसी तरह दिन के गर्भ से अगनी का जन्म होता है पर उसका पोशन रात्र करती है हर सूर्य का नाम है क्योंकि वह रसों का हरन करता है दिन का पुत्र अगनी अत्यंत तेजस्वी है इसी प्रकार सभी इस्त्रियां परस पर प्यार से रहें वे ग्रिहस्थ धर्म का पालन करती ह तोई भी जन्ता की सेवा करें। आलस से छोड़कर दस इस्त्रियां, अत्मा दस अंगुलियां, अरणियों में से इस अग्न को उत्पन करती हैं। उत्पन्न करने के बाद सबका भर्ण पोशन करने वाले तीक्षन शक्ति वाले अत्मा तीक्षन प्रकाश वाले यशश्वी लोग जनता में तेजश्वी अग्नि को चारो ओर से घुमाते हैं। दोनों अरणियों से अग्नि के सिध्ध हो जाने पर उसे अनेक यग्य स्थानों में या इस थंडिलों में ले जाकर उसे इस्थापित करते हैं। यह एकत्वाद का सिध्धान्त इस अग्नि के वर्डन से बताया है। और सूर्य से द्यूलोक तेजश्वी होता है। पुत्र ऐसा स्रेष्थ और सामर्थ शाली बने कि जिससे उसकी माता का नाम पसिद्ध हो। विद्धुत जल प्रवाहों से युक्त मेघ से मिलकर संचार करती है। जल प्रवाहों से युक्त मेघों के अंदर विद्धुत रूप से प्रविस्ट होकर यह अग्नि बढ़ता है। नदियों के किनारों पर होने वाले यग्यों में यह अग्नि प्रदित होकर बढ़ता है। तेड़ी चाल से चलने वाले शत्रू के समीप भी अपने यश से उच बनकर यह ज्यानी बढ़ता रहता है। कुटिल गति से नीचे की और जाने वाले नदियों के पास यग्यस्थान में रहने वाला यह अगनि अपने यश से उच गति से बढ़ता है जलों की गति नीचे की और और अगनि की गति उपर की और होती है इसी प्रकार दुस्टों की गति भी नीचे की और और सज्जनों की गति उपर की ओर होती है, अगन के प्रकट होने पर प्रत्वी और द्यूलोग दोनों भैभीत होते हैं, दिन और रात गूपी दोनों इस्त्रियां लोगों का कल्यार करने वाली होने के कारण सबके लिए माननी हैं, इसी तरह इस्त्रियां सबका कल्यार करने वाली हों, जिस प प्रकार माताएँ अपने बच्चों से प्रेम पून्ड ब्यवहार करें। अगनी अपनी केणों को चारों और फेगता है। और भयंकर सामर्थ्ह वाला हो जाता है। पस्चात यह अगनी दोनों द्यावा पृतवी को अलंकृत करता है। अगनी प्रदिपत होता है और उससे यज्याद सिध्ध होने के कारण वह सबके लिए भूशन बनता है। इस तरह पवित्र व्यक्तियों का संगठन ही सची समिती होती है क्योंकि ऐसी समिती ही दिव्य भावों का सब जगह विस्तार करती है। हे अगने बल्वान होने पर शत्रूं को हराने का तेरा सामर्थ सब तरह पहल जाता है। सब जनता में तेरा बल भर जाता है। तेरे सामर्थ से सब रास्ट बल्वान हो जाते हैं। तु स्वैंग तेजस्वी बनकर सब यसस्वी तथा नदबने वाली रक्षा शक्तियों से हमारी सुरक्षा कर। रेतीले निर्जन स्थान में भी पुरुशार्थी वीर उत्तम मार्ग बना सकते हैं। तथा जल प्रवाह और जल की नहरें या स्रोत निर्माण कर सकता है। बल्वान बनकर मनुष्य जल के प्रवाहों से निर्जल भूमि को भी जल से भर सकता है। और प्राणियों के पेट के लिए हर तरह के अन भरपूर प्रमाण में पैदा कर सकता है। हे पवित्र करने वाले अगने तू समिधाओं से प्रदिप्त होकर हमारे यश के लिए प्रकाशित हो और तेरे इस पूर्ण कार्य में मित्र वरुन आदि देवता भी सहायक हो। यह अगन बल के साथ प्रकट होता है, अर्थात बल के कार्य करने के लिए प्रकट होता है, इसी कारण यह सब तरह से प्रशंसा प्राप्त करता है, वह जल बरसा कर सबका मित्र के समान हित करता है, इसलिए विद्वान इस अगन का पोशन करते हैं, अगन इस तोत्र से संतुष मननशील प्रजा को उत्पन्य करता है तथा अपने तेजस्वी प्रकास से सूर्य के रूप में द्यू लोक को व्याप्त करता है और विद्दुत के रूप में मेगों में रहने वाले जलों को व्याप्त करता है ऐसे धन दाता अगनिका देवगन पालन करते हैं प्रजा प्रगत करने वाली हो अपनी उन्नत के लिए सदा उन्नत शील रहे प्रजा जनों में जो पहला यग्य को संपन करने वाला प्रगत शील सब का पोशन करता और दाता हो उसी की प्रशंसा करनी चाहिए जो प्रजा का पोशन करता हो आत्म ज्यानी हो बाल बच्चों के सुधार का मार्ग जानता हो प्रजाओं का संदक्षन करता हो वही स्रेष्ट है सू प्रजा निर्माड करना प्रतेक विवाहित इस्त्री पुरिश का करतब्य है रात्रि और उशा ये दोनों इस्त्रिया अत्तिंत तेजस्वी हैं दोनों विरुद्ध वर्ण वाली एवन विरुद्ध स्वभाव वाली होने पर भी मिल जुलकर रहती हैं और अग्नी का पालन करती हैं रात्रि पार्थिव अग्नि का पोशन करती है और अंतरिक्ष स्थानी विद्दुत अग्नि द्यू और पृत्वी दोनों लोकों के बीच में प्रकाशित होता है इसी तरह सभी इस्त्रियां मिल जुलकर रहें और बच्चों का पालन पोशन करें इसी अग्नि के समान मनुष्य भी धन का आधार अर्थात अपने पास धन को रखने वाला धनों को मिलकर प्राप्त करने वाला प्रगतिशील मानों के लिए मनन करने योग साधनों को और मोक्ष अथमा बंधन निव्रत्य के लिए प्यत्नशील रहे वह अग्न संपत्य का घर उत्पन्न हुए और आगे भी उत्पन्न होने वाले का निवास करता सबका आश्य और भूत काल में उत्पन्न हुए और भविश्य में उत्पन्न होने वाले समस्त विश्व का संड़ चक है वीरों के पास जो धन रहता है वह वीरता देने वाला धन हमें मिले जिससे निर्बलता का निर्माड हो ऐसा धन हमें नहीं चाहिए वह अग्न भी हमें वीरता उत्पन्य करने वाला धन ही देवे यह अग्न समिधाओं से बढ़ता हुआ हमें धन देने वाला होकर हमें य यू आदिसधी देवता अनुमोधन करें पाप न करना पाप की वासना दूर करना और शुभ कर्म करना ही उन्नतिका सत्यमार्ग है अशुद्ध मार्ग से जाना बुरे कर्म करना ही पाप है अतह मनुष्य कभी भी बुरे कर्म न करें इस प्रकार पाप दुखी होता हुआ हमस से दूर हो जावे मनुस्त में तीन सुभेक्षाएं इस्थिर रूप से रहें उत्तम देश में रहना उत्तम मार्ग से जाना और उत्तम धन प्राप्त करना ये तीन इक्षाएं मनुष्य के मन में रहें इनके साथ यग्य करने की इक्षा भी चाहिए क्योंकि यग्य मनुष्य की उन्नत करने वाला है हमारे सभी विद्वान ज्यानी एवं सुविचारी हूँ हमारे संबंधियों में एक भी ऐसा नौ हो कि जो निर्बुध और अनारी हो जो बलवान होता है उसका तेज चारो ओर फैलता है यह अगणि अत्यंत बलवान है इसलिए इसके तेज का विस्तार बहुत जादा होता है इसलिए उन्नत चाहने वालों को चाहिए की वे बल प्राप्त करें और उसे बढ़ावें यह सहस्तव पद दूसरी पर आक्रमण के लिए उपयोग किये जाने वाला बल का वाचक नहीं है प्रत्युत शत्र के हमले पर स्वह स्थान पर इस्थित रहने का वाचक है अगणी को विस्वतो मुख होना चाहिए अर्थात उसकी नजर चारो और रहनी चाहिए शत्रों पर अपनी नजर रखकर उन्हें अपने अधीन करना चाहिए इश्वर जैसे सब और मुख वाला होने के कारण सबका योग निरिक्षन करता है उसी तरह विजई वीर चारों और दूतों द्वारा शत्र के चारों और निरिक्षन करे और विजए संपादन करे जिस तरह लोग नौका द्वारा समुद्र के पार जाते हैं उसी तरह अपने बल की नौका बना कर वीर शत्र रूपी समुद्र को पार करें अंतह करण के शत्र पाप भाव हैं समाज के शत्र सामाजिक देश भाव हैं और रास्ट के शत्र रास्ट में देश भाव फैलाने वाले शत्र हैं इन सब को दूर करना चाहिए सब मानवों के हित करने के कार्य में जो दत्चित रहता है उस नेता का शुभाशिरवाद हमें प्राप्त हो जो नेता के आदेशा नुसार अपना नियत करतब्य करते जाते हैं और अपने नेता की योजना सफल करते हैं तो उस सफलता को देखकर नेता उस अनुयाई पर प्रस मानवों को सब प्रकार का सुख़ देने वाला सब प्रकार से स्वोभायमान होता है, मानवों का सुख बढ़ाने वाला ही सच्चा राजा होता है, और वही शक्तिमान और प्रभावशाली होता है। आक्नी का सदा हित करने वाला नेता सच्मुच्छ अग्न है वह मेता अग्नी की समान जंता में नौच japanese की आग उतपन्य करता है जिस प्रकार के संसर्ग में आया हुआ पदार्थ अगनिवत ही हो जाता है उसी प्रकार इस नेता के संपर्क में आ कर हर मनुश्य उत्साही हो जाता है अथमां जिस तरह रोग दूर करने के कारण सब और शधियों की प्रशंसा होती है उसी तरह यह नेता सभी रास्ट्री रोगों की चकित्सा करता है और रास्ट को रोग oh यह अविश उत्पन्य करता है ऐसा नेता दिन रात शत्रों से हमारी रक्षा करें जनता के नेता का जो यह सामर्थ है वह सदा सत्य रहे कभी कम नहों सत्यमार्ग काही यह अवलंबन करें कभी असत्यमार्ग पर नह जाए वह हमें पर्याप्त धन दें और हमारी सभी योजना प्रभु की क्रिपा से सफल होती रहे इससे कभी तुटिन हो यह अगनी सर्व्यापक होने से सरवग्य है अर्थात यह लोगों के मन की बातों को भी अच्छी तरह जानता है अतह यह मन से भी शत्र के समान आचर्ण करने वाले लोगों को नस्ट कर डालता है और जिस प्रका बंकार भक्तगन इस अगनी की सहायता से बड़े-बड़े दुखों को भी पार कर जाते हैं और पाप रहित हो जाते हैं इंद्र बहुत बड़ा धनी है वह धन के घर में रहता है उसमें ही सब अईश्वर्य रहते हैं वह द्यू और पृत्वी लोकों का राजा और व्रत्र के बंधन से जल को छुडाने वाला है यह इंदर सदा वीर मरुतों को अपने साथ रखता है इसलिए लोग इसे युद्धों में सहायतार्थ बुलाते हैं इंदर से अधिक कोई भी नहीं चल सकता उसको देखते ही शत्रू के प्राण सूखने लगते हैं वह बड़ा वलिस्थ और उत्तम रक्षक है इसी तरह जिस वीर के रंचेत्र में आते ही शत्रू का रक्त सूखने लगे वही विजई होता है इंदर अपने जाने आने का मार्ग शत्रू के अधीन नहीं होने देता उसी तरह राजा युद्ध के समय यातायात का मार्ग शत्र के हाथ में पढ़ने से बचाए और उसके मार्ग पर अधिकार करके शत्र को भोजन और युद्ध सामग्री पहुचाना रोक दे तब यह दूशियों पर विजय प्राप्त कर सकता है इंद्र रिशियों का पुझ देव बड़ा मित्र स्रेष्ठ बलिस्ठ इस्तुतिके योग्य और चलने में पर निचे गिराते हैं जिससे अन्ड बढ़ता है और उस अन्ड से मनुष्यों की रक्षा होती है यह इंद्र युद्ध करता है और उसमें विजय प्राप्त कर आनंदित होता है और सज्जनों का पालन करता है तथा सूर्य को पुनह प्रकाशित कर अपनी सुष्ठ की रक् यह इंद्र इतना बलशाली है कि स्रेष्ट से स्रेष्ट वीर भी युद्ध में अपनी सहायता के लिए इंद्र को बुलाते हैं इस इंद्र ने घोर अंधकार में भी प्रकाश को प्राप्त किया अर्थात रात्र के बाद सूर्य को उत्पन्य करके सरवत्र प्रकाश किया शत्र को वश्मे करना इंद्र के बाएं हाथ का खेल है वह पुरिशार्थी के कर्म दाएं हाथ में रखता और उनका यथा योग्य पतिफल देता है प्रजाएं इंद्र के रथ और सेना को देख कर उसके आने का अनुमान करती है क्योंकि वह रथ पर बैठ कर लोगों को धन द देने जाता है और बल से अपने शत्रों को हटाता है इंद्र अपने सैनिकों के पुत्र पौत्रों तक का ध्यान रखता है चाहे वे सैनिक उसके वन्षके हों या अन्य शस्तधारी शत्र नाशक भयंकर वीर ग्यानी अनेक प्रकार की नीतियां काम में लाने वाला बलवान पंच जनों का हित करने वाला है वह हमारी रक्षा करे इंद्र के पास बहुत धन है और दान भी उसी का विशेश गुण है वह सबका हित करता है वह उत्तम भाशन करता है इंद्र अपनी शक्त से दोनों लोकों को पालता और प्रजा का कष्ट दूर करता है ऐसा इंद्र मरुत वीरों के साथ हमारी रच्छा करे और हमें सब दुखों से पार करे इंद्र में अनंत शक्त है वह अपनी शक्त से प्रत्वी और द्यू लोग से इतना आगे बढ़ गया है कि मनुष्य क्या उसका अन्त तेजस्वी देव भी नहीं पा सकते जब इंद्र के चित्र विचित्र घोडे उसके रथ को गर्दन पर सम्हाले द्यू से प्रत्वी की और उतरते हैं तब लोग दूर से ही देख कर प्रसंद होते हैं सरल मार्ग से चलने वाले घोडों वाले आकास तक जिनका यश पहुँचा हुआ है जो हमेशा देवों के साथ रहते हैं जो युद्धों में शत्रू को कपाते हैं जो उत्तम अईश्वर्यवान हैं जो अपनी वाडी से आनंद बरसाते हैं ऐसे स्रेष्ठ जन इंद्र की इस्तुति करते हैं इंद्र ने जब युद्ध में विजय प्राप्त की और शत्रू को जड़ मूल से नस्ट कर दिया तब उसे अपना राज्य मिला सूर्य प्रकाश मिला और जल प्रवाहित हुए इंद्र हमसे रुस्ट नौ हो इस अपना रखने के लिए उसमें अंधेरा करता है इस अंधेरे के कारण उस नगरी पर इंद्र का हमला नहीं हो सकता आज कल भी युद्ध काल में नागरीकों को अंधेरे में रखा जाता है जिससे उनकी रख्षा होती है इंद्र हर तरह की नीती में कुशल है इसलिए वह असुरों को तो मारता ही है पर उनका वन्ष आगे न चल सके उनका वन्ष निर्मूल हो जाए इसलिए वह असुरों की गरभवती इस्त्रियों का भी नाश करता है ऐसे इंद्र को अपनी सुरक्षा के लिए सब लोग बुलाते हैं इंद्र ने पहले वृत्र के कंधों को काट डाला फिर धर्म और नीमों का पालन न करने वाले विप्र को भी इंद्र ने मारा इसके अलावा जनता का शोशन करने वाले शंबर और शोशन इन दोनों असुरों का भी नाश किया इस प्रकार सभी असुरों का इंद्र ने नाश किया इसी बलशाली देव इंद्र भगवान के भैसे द्यूलोक, प्रत्वी लोक, वरुण, सूर्य और नदिया अपने अपने नियम में रहते हैं और अपना अपना काम करते हैं सभी देव अपने नियम में रहते हैं कोई भी अपने नियम का उलंगन नहीं करता इसी तरह सभी मनुष्य अपने अपने नियमों में रहें और अपना कार्य करते जाएं इंद्र गौवों का पालन करता है गौवों को अपने वश में रखता है गोडों का पालन भी उत्तम रीति से करता है गोडों को उत्तम शिक्षा देकर सुसिक्षत करता है इंद्र यग्य न करने वालों का वध करता है यग्य प्रजा को संगठित करने का बड़ा उपयोगी कार्य है जो इसे नहीं करता उसे मारना ही चाहिए यग्यद्वारा प्रजा को संगठित करना एक पवित्र कार्य है इसी लिए इंद्र इसका प्रचार करता है इसी तरह राजा अपनी गौवों अर्थात इंद्रियों को वश में रखे अर्थात सन्यमी बने और प्रजा को संगठित करने वाले उत्तम कारियों को प्रोथ साहित करें इंद्र भगवान चलने वाले और प्राणधारी संपूर विश्व का अधिपति हैं सब विश्व इसके अधीन है इंद्र शत्रू को नीचे गिराकर परास्त करता है इंद्र ब्राम्हणों के लिए गौवें देता है ब्राम्हणों के घर अनेक विद्यार्थी पढ़ते हैं ब्राम्हण का घर पाठशाला होता है वहां बिना मूल्य पढ़ाई होती है इसलिए विद्यार्थियों के परवरिश के लिए इंद्र ब्राम्हणों को गवें परदान करता है यह इंद्र शूरों द्वारा और भीरूं द्वारा सहायतार्थ बुलाया जाता है यही सब अपना मित्र बनाना चाहते हैं ऐसे मरुटुं से युक्त उन्द्र को हम भी अपनी सहायता के लिए बुलाते हैं इंद्र सदा मरुटुं की सहायता करता है और इस प्रकार अपने यश کو फैलाता है तब इसके यश को देख कर मनुश्यों के हदे से निकली हुई इस्तुति उस इंद्र के यश्का गान करती है ऐसे मरुतों की सहायता से युक्त इंद्र की हम मित्रता चाहते हैं इस इंद्र को निश्चत रूप से सिध्ध मिलती है और इसका पराभव कभी नहीं होता यह सब को समान दृष्ट से देखता है अतर जिस प्रकार बड़े बड़े स्त्रीमंत लोगों के यहां बुलाने पर जाता है उसी प्रकार यह बुलाने पर छोटे लोगों के यहां भी जाता है और वहां जाकर बड़े प्रेम से सोमरस का पान करता है यह इंद्र उत्तम बलवान और दक्षता अर्थात कुशलता के साथ काम करने वा इसलिए यह विजय पाता है यह ज्ञान का वाहक है सब जगह ज्ञान को फैलाता है यह सदा अपने अनुयाईयों की साथ रहता है इसी प्रकार राजा भी अपने रास्ट में सब जगह शिक्षा का प्रसार करे और सदा साउधानी से खुशलता पूर्वक कर्म करते हुए बहुत सुन्दर दीखता है इंद्र के रत में जुड़े हुए घोड़े हमारे पास इंद्र को ले आएं क्योंकि हम इंद्र को बहुत चाहते हैं यह इंद्र पाप दुरभाग्य और दुरगत का नाश करने वाला है इंद्र संरक्षन करने वाला है यह इंद्र के गुण है और ये ही एक वीर के गुण होने चाहिए वीर की इन गुणों से शोभा बढ़ती है इस मंत्र की महिमा बहुत बड़ी है यह इंद्र शत्र को हराकर उतकर्ष और प्रकर्ष को प्राप्त होता है देव गण भी धनों को प्राप्त करने के लिए और प्राप्त किये धन को बढ़ाने के लिए इस इंद्र को आनंदित करते हैं साथ नदियां इस इंद्र के यश को धारण करती हैं इसके सुन्दर तेज को तीनों लोक धारण करते हैं इसी इंद्र के तेज से प्रकाशित होकर सूर्य और चंद्रमा प्राणी मात्र को ग्यान एवन प्रकाश देने के लिए नियम पूर्वक गति करते हैं इनकी गति इतनी नियमित होती है कि अत्यंत वेग से चलने पर भी वे कभी आपस में टकराते नहीं इसी तरह सभी मनुश्यों को चाहिए कि वे नियम में रहकर सुख पूर्वक गति करते रहें इस प्रशंसित इंद्र का रत जैशील है अर्थात यह जिस संग्राम में जाता है वहाँ यह विजय प्राप्त करता ही है कभी पराभूत नहीं होता इसी कारण और भी सबसैनिक इस रत को प्रेज़ित करते हैं उसी रत को हे इंद्र हमारी ओर प्रेज़ित कर और अपनी कृपा हम पर करके हमें सुख दे हम घेरने वाले शत्रों को जीतें अर्थात कोई शत्रों हमें घेर कर परास्त न करें हम इंद्र की सहायता से हर संग्राम में विजय प्राप्त करें और अपने धन की रक्षा करें और इस प्रकार अपने शत्रों की शक्तिका नाश करें तथा अपने प्राप्त किये हुए धन का हम शत्र रहित होकर सुख पूर्वक उपभोग करें हे धनों को धारण करने वाले इंद्र तुझे बुलाने वाले तथा तेरी इस्तुति करने वाले मनुष्य अनेक हैं अतह तुझ किन कि प्रार्थना सुनेगा और धन देगा इसलिए तुझ अपने शांत और जैशील मन से विचार कर और अच्छी तरह सोच विचार कर हमारे रत पर आकर बैठ और हमें धन दे इस इंद्र की भुजाएं गायों को जीतने वाली हैं वह इंद्र स्वैंग भी अपरमित बलवाला और स्रेष्ठ है प्रतेक कर्म में वह अनेक तरह के सुरक्षा के साधन रखता है और सदैव कर्म करने के कारण ही वह स्रेष्ठ है जो सदैव उत्तम कर्म करता है वह स्रेष इसी अपनी अतुल शक्त के कारण वह किसी दूसरे को अपने बराबर भी मानने को तैयार नहीं मनुश्यों में इस इंद्र का यश्ष सैकडों और हजारों रूपों से भी अधिक है अर्थात अनेक तरह से इसका यश्ष मनुश्यों में बढ़ रहा है इसके अतरिक्त भी प्रमित बल वाले इंद्र का बल बढ़ाती है तब यह शत्रों के किलों को तोड़कर व्रत्रों को मारता है इंद्र के बल का प्रमार तीन गुना अधिक है अर्थात वह अपने बल से तीन गुने अधिक बल वाले शत्रों का बड़ी वीरता से सामना करता है इसी अपने बल के सहारे वह इंद्र तीनों लोकों का संचादन करता है यह जन्म से ही शत्र रहित है जब से यह जन्मा तभी से इसने सारे शत्रों का विनाश करना शुरू किया इसलिए इसका कोई शत्र नहीं बचा यह इंद्र देवों में सबसे स्थ्रेष्ट और मुख्य है वह युद्ध इतना वीर और निडर यह इंड्र है इसी तरह राजा युद्वों में सबसे आगे रहे और अपने रत को प्रेरित करता रहे इस प्रकार करने से उसकी सेना भी उत्साहित होकर शत्र को हराने में समर्थ होगी यह इंद्र अनेक युद्धों को करता है और उनमें प्राप्त हुए धन को अपने भक्तों में बाट देता है यह कभी भी अपने पास धन जोड कर नहीं रखता यह कभी कंजूसी नहीं करता यह जो कुछ भी संग्रह करता है वह स्वैंग के उपभोग के लिए नहीं अपितु दूसरों की उन्नति एवं हित के लिए धनादिका संग्रह करता है इसी प्रकार राजा युद्धादि में प्राप्त धन का कुछ अंश राज्यकोश में रखकर बाकी धन सैनिकों में बाट दे यह इंद्र बहुत उदारचित वाला है इसलिए सब लोग इसे चाहते हैं यह इंद्र जिसके पक्ष में होता है वह पक्ष हमेशा विजैशील होत भी इससे कुछिलता पूर्ण व्यवहार न करें कुछिलता पूर्ण व्यवहार से यह इंद्र निश्चे से क्रोधित होता है अतह हम इसे कभी भी क्रोधित न करें इस प्रकार यदि इंद्र हमारे पक्ष में होगा तो निश्चे से मित्र वरुन सिंधु आदि अन्य प्रण्ट ये दोनों मिलते एक ही स्थान पर हैं जिस प्रकार संग्राम में दो विरुद्ध दिशाओं से आती हुई दो पता काएं एक निश्चत स्थान पर आकर मिल जाती हैं उसी प्रकार द्यू लोग से आता हुआ और प्रत्वी पर से जाता हुआ इंद्र का बल अंतरिक लिच में जाकर मिल जाते हैं तब इस महान बलका दूरदर्शी वीर गण शत्र को मारने के कार्य में उप्योग करते हैं उस शूर वीर इंद्र ने अपनी शक्त से प्रत्वी का धार्ण पोशन किया और उसे संवर्ध ध्यूक्त करके उसका विस्तार भी किया प्रत्वी का विस्तार करने से पहले पह इंद्र अही रोहिड व्यंस आदि असुरों को जो नदी आदि पानी के मार्ग रोक कर इंद्र की प्रजाओं को कष्ट देते हैं अपने वज्द से मार देता है इसी प्रकार जो अपने राज्य का विस्तार करना चाहे उसे चाहिए कि वह सर्व प्रथम बाहरी और अंदर के शत्रूं का नाश करें तभी उसका राज्य सम्रिद्धिशाली और विस्त्रत हो सकता है इंद्र के पास रहने वाले हथियारों में कुछ हथियार ऐसे भी हैं जो बिजली से चलते हैं अर्थात बिजली के समान तिक्ष्णवार करते हैं ऐसे आ नेक नगरों को तोड़ता है और इस प्रकार अनारियों के बल का नाश करते हुए आरियों के बल और शक्त को बढ़ाता है रास्ट में आरियों का बल बढ़े और अनारियों की शक्त घटे यह इंद्र बल का पुत्र है शत्रूं का विनाशक है सज्जनों का रक्षक है इस के यश को यह अंधर अनंत्खाल से धारण करता आ रहा है मैं इसका यह यश कभी भी नश्ट नहीं होता अपने इस यश की रक्षा वह अंधल हर तरह से खरता है इसी और str ऐस आज तक चला आ इस इंद्र ने अपने स्वेंग अर्जत पराक्रम से गाएं प्राप्त किये तथा अन्य भी अनेक तरह के अईश्वर्य प्राप्त किये हे लोगों इसके इन पराक्रमों की ओर देखो और इस इंद्र के पराक्रम पर शद्धा रखो अपने उपास्य पर हमेशा शद्धा रखनी चाहिए तथा जिस प्रकार उसने अपने पराक्रम से यश का संपादन किया है उसी प्रकार स्वैंग भी प्रयत्न करके पराक्रम का स बीखने वाले और यग्या आदि उत्तम कर्मों में कभी भी धन का उप्योग न करने वाले असुरों का शत्र है इसलिए वह ऐसे असुरों से धन च्छीनकर उस धन को ग्यानियों में बाट देता है इस प्रकार वह अपने राज्य में हमेशा ग्यानियों को बढ़ावा देता है इसलिए सब लोग इसका सम्मान करते हैं इसी प्रकार राजा को चाहिए कि वह अपने राज्य में ग्यानियों को अच्छी प्रकार उन्नत करे तथा सब जगह समाजवाद की उन्नति हो पूजी वाद न बढ़ने पाए जब इंद्र ने सोते हुए अहिनामक असुर पर वज़ प्रहार कर उसे जगाया अर्थात उसका पराभव किया तब सब देव और उसका पालन करने वाली उनकी सब शक्तियां बहुत प्रसंद हुई और सब ने इंद्र की स्तुति की मित्र, वरुण, अदिति, सिंधु, पृत आदि देवों ने जिस प्रकार शुष्ण आदि असरों को मारते और शंबरा सुर के नगरों को तोड़ते समय इंद्र की सहायता कर उसका उत्साह बढ़ाया था, उसी प्रकार हमें भी शत्र के पराभव के लिए बढ़ावे और उत्साहित करें, जिस समय यग्य का समय होता है और जगह जगह यग्य शुरू होते हैं, उस समय इंद्र अपने रत से उतर कर यग्य में आकर बैठता है, तब मनुष्य इंद्र के पास आकर रक्षा करने की प्रार्थना करते हैं, इसके उत्तर में इंद्र उन मनुष्यों को उत्तम मार्ग में पेजित करता है, इसका आशय यह है कि जब मनुष्य उत्तम मार्ग से चलता है देवगण स्वैंग ही उसकी हर तरह से रक्षा करते हैं। फिर आत्म रक्षा के लिए उनकी प्रार्थना करने की जरूरत नहीं रहती। उसके कर्मों से आकर्षित होकर इंद्र आद्य देव उसकी रक्षा के लिए आते हैं और वे देवगण उस मनुष्य के शत्रुओं को उत्साह हीन कर देते हैं। पसुर या शत्रुगन दूसरे के धनों का अपहर्ण करते हैं। तथा दूसरों के राज्य में जाने वाली नदियों को बाध आद बाध कर रूक लेते हैं। इस प्रकार जाग से भरे हुए पानी का अपहन करते हैं और तब शत्र की स्त्रियां उस पानी में खुश होकर नहाती हैं पर जब शत्र का यह मद बहुत अधिक हो जाता है तब सारे शत्रुगन का विनाश होता है और उनकी स्त्रियां भी उन्ही नदियों में डूब जाती है हे इंद्र जैसे एक गाय अपने मार्ग को जानती हुई अपने निवास स्थान पर पहुँच जाती है उसी प्रकार हमने दस्युके घर को सीधा जाने वाला मार्ग जान लिया अतह अब तू असुरों के स्थान पर जाकर उन्हें नस्ट कर और उन असुरों के कारण बार बार होने वाले कस्टों से हमारी रक्षा कर जिस प्रकार एक इस्त्री विसनी मनमाने रूप से धन लुटाता है उसी प्रकार तू हमें कभी भी अपने से दूर मत कर अपितु हमें सदा अपनी ही रक्षा में रख हे इंद्र तू हमें सूर्य प्रकाश एवंग जल से सन्युक्त कर हम इन दोनों पदार्थों से कभी दूर न रहें हम सभी के द्वारा प्रशंसित पाप रहित मार्ग में हमेशा चलें हमारे वरतन से प्रशंद होकर तू हमारी तदा हमारी प्रजाओं की रक्षा कर हमें तेरे बल में पूरी शद्धा है हमने अपना सर्वस्व तुझे समर्पित कर दिया है अता हमारी पूरी तरह से रक्षा कर हे इंद्र हमें तेरे बल पर पूरी पूरी शद्धा है हमें पूरा बिश्वास है कि तू हमारी हर तरह से रक्षा करेगा इसलिए मैं तेरा सम्मान करता हूँ तू हमें महान अईश्वर्य प्राप्त करने के लिए प्रेडित कर हमें कभी भी ऐसे स्थान में मत रख जो धन से शून्य हो हम सदा धन संपन रहें और धन संपन होकर भूखे प्यासे लोगों की सेवा करें हे इंद्र तु सोम पीने का बड़ा अभिलाशी है इसलिए हम तेरे लिए सोम तयार करते हैं तुम सोम पीकर हम पर प्रसन हो तथा हमारी प्रजा गर्भ एवं घुटने से चलने वाली संतानों की रक्षा कर साथ ही हमारा भी संरक्षन कर अंतरिक्ष में चंद्रमा और द्यूलोक में सूर्य विचन करते हैं पर वीच में चमकने वाली बिजलियों का स्थान कोई नहीं जानता यद्यप सूर्य और चंद्र दोनों गदिमान हैं तथा पिनका स्थान ज्यानी जानते हैं पर विद्दुत कहां से चमकेगी यह कोई नहीं जानता यह सदा गुप्त रहती और एकदम अचानक चमक उठती है इस विश्व में सरवत्र अग्न व्याप्त है पर यह सूर्य चंद्रमा अग्न के रूपों में प्रकट है और विद्दुत के रूप में गुप्त है मैं इसी तेज की उपासना करता हूं आकाश और प्रत्वी प्रभु मेरी इस प्रार्थना के आशे को जाने इक्छा ही मानों में एक मुख्य प्रेरक शक्त है यदि मानों में किसी चीज को पाने की इक्छा बन्वती हो तो वह उसे प्राप्त कर ही लेता है इक्छा शक्त से ही उन्नत होने की संभावना है प्रबल इक्छा होने से पर बल वर्धक वीर्य को प्रेजित करते हैं तब पत्मी पुत्र को उत्पन्य करती है यह ग्रहस्थाश्रम का कार्य पत्पत्मी की प्रबल इक्षा शक्त के कारण ही होता है इसलिए मन में सदा शुभ इक्षा ही धारण करनी चाहिए हमारा तेज स्वर्ग से नीचे न गिरे अर्थात हमारा तेज सदा उचा रहे उच्च मार्ग से जाकर उच्च स्थान पर ही विराजे हम उन्नत हों कदाप आउनत न हों तथा सुख उत्पन्न करने के साधन जहां न हों वहां हम कदाप न रहें अपने पास सब तरह के सुख के साधन जमा करके हम आनंद प्रसंद जो कुछ पूछना हो समीपस्त ग्ञानी पुरुष से ही पूछना चाहिए क्योंकि शंका समाधान ग्ञानी ही उत्तम शक्त से कर सकता है, सभी प्रशनों का उत्तर उत्तम रीति से दे सकता है। प्राचीन लोगों की सरलता सच्चाय सादगी हमारे व्यवहार में भी आनी चाहिए ये सद्धुन ही हमारे मारग दर्शक न तुम्हारा सत्यमारग और असत्यमारग कौन सा है यह विचारणी यह है जो लोग तीनों स्थानों में रहते हैं वे द्यू लोग के पवित्र प्रक लुश स्थान में रहेंगे प्रतेक मनुष्य को ऐसा ही व्यवहार करना चाहिए कि उसकी योगःता उच्च हो मनुष्य ने घूत काल में जो भीकुछ किया हो उस पर विचार अवश्य करना चाहिए अर्थात भूत काल इंजो भी किया उससे जनता का हित हुआ या अहित इसका विचार मनुष्य अवश्य करें इस प्रकार पूर्व के आचरण के परिणाम पर विचार करके ही आगे के आचरण करने चाहिए दुष्ट बुद्धिवालों का अतिक्रमन करके हम सदबुद्धिवालों की संगत में रहें हम दुष्टों का दमन करते हुए आगे बढ़ें दुष्ट मानों सब समाज को कष्ट देते हैं अतह उनका दमन करना चाहिए वे समाज में उपद्रव ना कर सकें ऐसी स्थिति में उन्हें रहना चाहिए सत्य का समर्थ आधार वरिष्ठ द्रस्टा का निरिक्षन और उत्तम आर्य मन वालों के मार्ग से गमन ये तीन साधन हैं जिनते दुस्टों को दूर करके सज्जनों का मार्ग निरुपद्रवी हो अपना पक्ष सत्य के आश्य पर इस्थित हो कार्य करताओं पर भद्र और स्रेष्ट पुरुष का निरिक्षन हो मनुष्च सदा आर्य मार्ग से चलें इन तीन साधनों से मनुष्य की उन्नत हो सकती है मनुष्य भले ही कितना ही बड़ा विद्वान हो तथा प्यासे हिरन को जैसे भेड़िया कस्ट देता है उसी प्रकार मानसिक गठाएं उसे कस्ट देती ही है विद्वत्ता प्राब्द करने पर भी उसका मन शांत नहीं होता भोग त्रिश्णा उसे सताती है क्रोध उसे अशांत करता है इस्तुति प्रार्थना उपासना और भजन करने वालों को भी मानसिक शांत नहीं मिलती उसे भी मनों विथाएं उसी तरह खाती हैं जिस तरह काजी लगे हुए वस्त को चूहा खा जाता है जिस तरह धागे पर काजी लगाने से उसे चूहे काट डालते हैं उसी प्रकार मनुष्य पर प्रवल भोगेक्षा का लेप लगने से उसे काम क्रोधाद चूहे काटने लगते हैं अथ्मा जैसे अनेक सौतें एक पति को कष्ट देती हैं उसी प्रकार अनेकों मनों ब्यथाएं मनुष्य को तंग करती हैं जहां तक सूरी की किरने फैलती हैं वहां तक मनुष्य का कुटुम्ब हो और सारा विश्व मनुष्य का कुटुम्ब हो आप्त पुरुशों की यही इच्छा होती है कि सरवत्र बंधुभाव की स्थापना हो इसी भावना का वह सरवत्र उपदेश भी करता है सभी मनुष्य संपूर बंधुभाव स्थापित करने का प्रयत्न करें विस्व में सब जगह प्रेम का प्रसार करें दियुलोक में पाँच बैल हैं शरीर में सिर दियुलोक है इसमें आख, नाख, कान, मुख और रसना ये पाँच बहुत शक्तिसाली इंद्रियां हैं इन्ही को पंच ब्रिशब, पंच प्राण, पंच अग्न, आदि कहा जाता है देवताओं की उपासना प्रारंभ होते ही ये पाँचों एकदम विश्यों से निवर्त होते हैं मन के साथ साथ ये इंद्रियां भी उपासना में तलीन हो जाती हैं उत्तम पंच वाले पक्षी द्यूलोक में इस्थत हैं वे पक्षी वेग से तैरने वाले प्रवाहों के मार्ग में आने वाले भेडिये को दूर कर देते हैं यहां ये पक्षी सूर्य किरने हैं और भेडिया अंधकार है ये सूर्य किरन अंधकार को दूर करके प्रकाश का मार्ग खोल देते हैं अज्ञान रूप अंधकार को दूर करके प्रकाश के मार्ग को प्राप्त करना दुख से मुक्त होने का साधन है नवीन इस्तोत्र बार बार पढ़कर मनन करने योग्य एवन हितकारक है जिस तरह नदियों में जल बहता है और जैसे सूर्य प्रकाश फैलता है उसी प्रकार विद्यारूपी जल शक्त और प्रकाश देकर सबका हित करता है दैवी संपत्ति वाले विभू के साथ जो बंद भाव होता है वही प्रशंसनी होता है अर्थात दुस्टों के साथ अपना संबंध रखना उचित नहीं है मनुष्य को चाहिए कि वह अत्यंत ज्यानी बनकर देवों का विद्वानों का अपने घर में सम्मान करे अत्यंत ज्य ज्यानी बुद्धिमान अग्नि जैसा तेज़ष्टी पुरुष्ट दिव्य विभूं का अंपानादि द्वारा सत्कार करता है वरिस्ट ज्यानी ही उत्तम काव्य बनाता है बिना घ्यान के मार्गदर्शन असंभव है अतह जो मार्गदर्शन कर सकता है उसी को प्राप्त करना चाहिए उसके मार्ग दर्शन से उन्नति को प्राप्त करना चाहिए वह ग्यानी अपने हरदय से सद बुद्ध को प्रकट करके जनता का मार्ग दर्शन करता है नई रीती से सत्य का मार्ग बताता है इसलिए सज्जनों की संगत में ही रहना चाहिए यह जो सूर्य का प्र काश मार्ग को सिर्फ ज्यानी ही देख सकते हैं सर्व साधान मनुष्य इसे देख नहीं सकते इस मार्ग की बहुत इस्तुतिगाई गई है मनुष्यों को इसी सूर्य मार्ग से जाना चाहिए इस मार्ग से जाकर वह सभी तरह के बंधनों से मुक्त हो जाता है कूप में पड़ किया दुख के अंदर पढ़ा हुआ मनुश्य दुख से मुक्त होने के लिए ज्यानियों की प्रार्थणा करता है तब ज्यानी उसके आर्थनाद को सुनकर उसके पास जाते हैं और उसका उद्धार करते हैं लाल रंग का उदै होता हुआ सूर्य सब लोगों का निरीक्षन करता चलता है उदै होने के साथ ही वह सब को अपने अपने कामों में प्रेरिद करता है साथ ही यह भी देखता है कि मनुश्य अपने ठीक ठीक मार्ग पर चल रहे हैं या नहीं तब वह अधोगत की और जाने वालों का उद्धार करता है उन्हें उन्नत करता है और दुख से मुक्त करता है इस सूक्त के मनन से हम सब वीर बनकर युद्ध में सब शत्रू को परास्त करें और विजई बनें मित्र वरुण आद सब देव हमारे प्रस्ताव का अनुमोधन करें और हमारी सहायता करें हम अपनी सुरक्षा के लिए इंद्र आद देवों की प्रार्थना करते हैं ये सब हमारे यग्य में आवें और असुरों के नाश करने के कार्य में हमारी सहायता करें तथा जिस प्रकार कठिन रास्तों से रथ को सम्हाल कर चलाते हैं उसी प्रकार हमें संकटों से पार कराएं हम बलिस्थ वीर की इस्तुति करते हैं तथा सदा वीरों को अपने पास रखने वाले पूशा की भी हम प्रार्थना करते हैं वे सब देवता देवकन्या और अन्यदेवियां मिलकर हमारी रक्षा करें संकटों के गर्त में गिरे हुए कुछ ने सुरक्षा के लिए शक्तिशाली इंद्र की प्रार्थना की तब इंद्र ने आकर उसकी सहायता की बिहस्पत भी मानव का सच्चा हित करने वाला है तथा सच्चा सुख देने वाला है वह हमारी सहायता करें देवी और अखंडनी देवी हमारी रक्षा करें तथा अन्य देव भी दुरलक्ष न करते हुए हमारी सहायता करें इसके साथ ही वरुण, अदित, आदि देव भी हमारी इस तरह से सहायता करें यग्य से सुबुध्ध प्राप्त होती है यग्य अर्थात सज्जनों के साथ संगति करने से बुध्ध पवित्र एवंग शुद्ध होती है सुबुध्ध से उत्तम सुख मिलता है वह संकटों से बचाती है और उत्तम यश देती है अंगिरसों के साम गानों से आकिष्ट होकर देव सुरक्षा के साधनों के साथ इंद्र अपनी शक्तियों सहित मरुत अपने वीरों के साथ और अदित अपने आदित्यों के साथ आकर हमें सुख देवें तथा वरुण, अग्मि, सिंधु, पृत्वी आदिदेव भी हमारी हर तरह से सहायता करें हे वीर और ग्यानी तुम दोनों का रत बहुत सुन्दर है उस पर बैठने वाला सब लोकों का निरीक्षन करता है उसी रत पर बैठ कर तुम दोनों इधर आओ इसी प्रकार वीर और ग्यानी अपने रास्ट के सब देशों और प्रांतों का निरीक्षन करें देश में ग्यान प्रसार और उसकी सुरक्षा पर ध्यान दें यह विश्व इतना विश्वत और गंभीर है कि इसका अंतपाना असंभव है वीर गण इस विश्व की गंभीरता पर विचार करें और जहां तक हो सके सबका कल्यान करें वीरों को चाहिए कि वे घेरने वाले शत्रूं का नाश करें और अपना नाम जनता के कल्यान के कारियों में यशश्वी करें प्रदिप्त अग्नि में हवन करें यह आत्म समर्पन का पाठ है जिस तरह अग्नि में हवी अर्पित की जाती है उसी प्रकार वीर जनता के कल्यान के कामों में अपना जीवन समर्पित करें ये वीर यधा शक्त पराक्रम करें क्योंकि पराक्रम करना ही वीरों का स्वभाव है ये वीर अपने शरीर सुद्रिन और बलिस्ट बनावें ऐसे बलवान वीरों की मित्रता स्थाई और कल्यान करने वाली होती है वीर के मन में शद्धा हो और वह शद्धा भक्त से देवों की उपासना करें अशद्धा से दी गई हवी गर्थ होती है इसलिए सदा सद्धा से ही अगनिप्रजलित करें और शद्धा पूर्वक ही उसमें हवी देवें ये वीर अपने देश में ग्यान का प्रसार करके और उत्धम राज्य प्रबंध करके आनंदित होते हैं प्रजाओं के आनंद में ही इनका आनंद है रास्ट के वीर अहिंसक, हिंसक शत्रूं को विनस्ट करने वाले, देश द्रोहियों को दूर करने वाले, प्राणों के बल से युक्त और नगरों में रहने वाले नागरिक इन पांच प्रकार के लोगों की रक्षा करते हैं और उनकी उन्नत के लिए यत्न करते हैं अथमावे वीर पांच वरणों के मानवों का हित करने वाले हैं प्रत्वी के निम्न, मध्य और उचे प्रदेश में ये वीर जाते हैं और वहां के जनों का उद्धार करते हैं ये सभी प्रदेशों में रहने वाले मानवों की सेवा करते हैं आकाश, परवत, प्रिथवी, और जलस्थान आदि में ये वीर जाते हैं आकाश में संचार विमानों से होता है इन सब स्थानों में ये वीर जाते हैं और सब स्थानों की सुरक्षा करते हैं सूर्य के उदै होने पर सब वीर मिलकर सूर्य प्रकास में खाते पीते और आनंद मनाते हैं वीरों का यह स्वभाव ही होता है कि जो भी आनंद वे मनाते हैं सब मिलकर मनाते हैं संगठन करने का यह एक उत्तम मार्ग है यह जो भी काम करते हैं मिलकर करते हैं ये सभी वीर मिलकर शत्रूं पर चढ़ाई करते हैं, मिलकर धन जीतते हैं, तथा आपस में बाटते हैं, सभी स्वैंग सेवक इस प्रकार जनता की सेवा करते हुए अपना जीवन यशश्वी बनाते हैं धन की इच्छा करता हुआ मनुश्य ग्यानी और सजातियों की सहायता की अपेच्छा करें, यह सब वीरों की सुरक्षा में रहते हुए ही हो सकता है, यदि धन प्राप्त करने की इच्छा हो, तो प्रतम ग्यानियों की संगति से ग्यान प्राप्त करना चाहिए, और सजातियो बुद्ध निर्माड करनी चाहिए बुद्ध ऐसी चाहिए कि जिससे व्यक्ति और संग का बल बढ़ता रहे। जामाता और सालों से भी अधिक धन ये वीर देते हैं। जामाता जिस प्रकार अपनी पत्नी के लिए अथुआ साला जिस प्रकार अपनी बहन के लिए आनंददाई पदार्थ बहुत जादा देता है उससे भी अधिक धन ये वीर देते हैं ऐसे दानियों का सरवत्रसत्कार होना चाहिए हे वीरों किरणों का विक्षेद न करो प्रकाश को मत हटाओ संतत का विक्षेद न करो परंपरा को छिन भिन न करो पितरों की जो शक्तियां हैं वे शक्तियां संतानों में उतरें वे बीच में विच्छिन न हों पितरों की अपेक्षा संतानों में अधिक शक्तियां हों वन् से ही कर्म करें जिन से जंता का कल्याण ही हो धनका दान करते समय तथा शत्रपर आक्रमण करने के समय वीरों का बेग बढ़ें दान और शत्र नाश ये दोनों कार्य अत्यंत उतसार से करें इंद्र और अग्न ये दोनों देव युद्धों के समय जनता का हित करने के लिए उत्साह से भरपूर रहते हैं युद्ध के औसर पर ये वीर कभी भी पीछे नहीं हटते ऐसे जनहित करने वाले वीरों का महत द्यूलोक नदियां परवत पथा अन्य भूनों से भी अधिक है क्योंकि इनसे मिलने वाली सहायता की अपेक्षा वीरों की सहायता अधिक महत पूर है धन भरपूर देना चाहिए अनपढ़ों को ग्यान देना चाहिए शक्तियों को बढ़ा कर सबकी सुरक्षा करनी चाहिए ग्यान धन और शक्त इन तीन से ही सुरक्षा होती है इन वीरों के शत्रों को दूर करके सबकी सुरक्षा करते हैं। जिससे जनता का हित होता है। ऐसा यग्यकर्म, देव पूजा, रास्ट में प्रजाओं का संगठन और निर्बलों को दान देकर सबल बनाने का काम मनुष्य बार बार करें। सहायता करने वाले हों और दान वीर हों। इस प्रकार स्वैंग, उन्नत और स्रेष्ट होकर दूसरों को भी प्रिरणा देने वाले हों। ये रिभुगन कुशल हैं, ये प्रथम मनुष्य हैं पर जब इन्होंने सबको प्रिरणा देने वाले सविता की प्रार्थना की तो ये अमर हो गए। इसी प्रकार मनुष्य भी अपने प्रयतनों और कुशलता से अमर देव बन सकता है। जब वह देव बन जाए। ये रिभु मरत्य अर्थात मरनशील होते हुए भी उपासना और अपनी कर्म कुशलता की द्वारा अमरत्य को प्राप्त हुए। और अमरत्य को प्राप्त करके सूर्य के समान तेजस्वी होकर एक ही वर्ष के अंदर सबके द्वारा पूजे जाने लगे। इसी तरह मनुश्य मरन धर्म होने पर भी भगवान की उपासना से अमरत्य प्राप्त कर सकता है। और सूर्य के समान तेजस्वी होकर थोड़े ही समय में सबका पूज्य हो सकता है। रिभू ने कुशलता से पात्र को खेत के समान नाप कर उत्तम बनाया। रिभू जो भी काम करते हैं उत्तम रीति से करते हैं। इसलिए वे देवों में भी यश के भागी होते हैं। प्रथम तो देव ही बनना मुश्किल है। उपर से देवों में भी यशस्वी होना तो औ और भी मुश्किल पर जो मनुष्य रिभू के समान कुशल होगा वह अवश्य देवों में भी यशस्वी होगा इस मंत्र में खेत को मापनी की उपमा दी है वैदिक राज पद्धत में भी खेतों की लंबाई चोणाई का परिणाम नापा जाता था फिर नापकर उस पर कर पिता प्रजापत के साथ रहते हैं तथा अपने बल से बलशाली होकर द्यूलोक और अंतरिक्ष पर आरोहन करते हैं जो मनुष्य अपने कारियों को शीखता एवन कुशलता से करता है तथा अपने बल से बलशाली होता है वह सभी के द्वारा प्रशंसित और पूज्य होता बल से युक्त होने के कारण रिभु सदा नवीन तरु जैसे दीखते हैं इसलिए ये सदा इंद्र अर्थात अईश्वर्य संपन्न होते हैं अईश्वर्य संपन्न होने के साथ ही ये धन और बल का दान करके लोगों की सहायता करते हैं उन रिभु की सहायता पाकर हम यग्यका प्रजाओं के संगठन का कार्य अत्यंत आवश्यक है अतह इस पवित्र कार्य में जो बिग्न डालते हैं उनका पराभव आवश्यक करना चाहिए रिभू ने ऐसी गव को जिस पर केवल चर्म ही रह गया था और मांस पूरी तरह से नस्ट हो चुका था फिर से सुन्दर ओयो वाली और हिस्ट पुस्ट बनाया दुधारू बनाया पस्चात बचड़े के साथ उसे सन्युक्त किया अपने प्रयत्नों से अत्यंत व्रिद्ध म माता पिता को भी तरण बनाया रिभुकारी गरी में तो कुशल हैं ही पर चिक्तसा में भी पूरी तरह कुशल हैं हे रिभू के साथ रहने वाले इंद्र बल पूर्वक जिसमें पराक्रम किया जाता है ऐसे युद्ध में अपने सामर्थ से घुस जाओ और उसमें धनों को जीत कर हमें दो तुम्हारे साथ ही मित्र वरून आदि देव गन भी हमें धन प्रदान करें अपने विज्ञान और कुशल कर्म से सुंदर रथ अच्छी तरह आच्छादित करके बनाया विस्वमना पद विज्ञान का सूचक है अपस पद कुशल कर्म का द्योतक है विज् ने पितरों को तरुण बनाया रिभू का तेजस्वी जीवन यग्यकार्य में ही वतीत होता है देव पूजा संगठन और दाम रूप शुब कर्मों में ही मनुष्य का सारा जीवन वतीत हो सतकर्म करने और बल बढ़ाने के लिए ही मनुष्य का जीवन हो मनुष्यों के संग बढ़ाने वाला और सू संतानोत पादक होता था जिसका सेवन करने से नर्बल भी बलवान और नहसंतान भी संतान वाले हो जाते थे ये रिभू की कुशलता के कार्य थे हमारे विजय देने वाले वैभो का सदा सम्मान होता रहे युद्धों में सदा चाहे कोई हमारा पराया हो उन सब का हम पराभव करें और इस प्रकार हम नित्य विजय प्राप्त करें रिभु गण भी हमें शत्र को हराने के कार्य में निपुण घोड़े आदि धन देवें इस्तुति करने वाले रिभु मनुष्य होते हुए भी वे अमरत्व देवत्य को प्राप्त हुए और एक ही वर्ष में उनकी स्तुतियां भी होने लगी इस तरह मनुष्य देवत्य प्राप्त करते थे देव जात तिब्बत में रहती थी और मानो जात आर्या वर्त में रहती थी आवशक्ता नुशार वीर तथा कुशल मानवों को देवरास्ट में रहने का अधिकार मिलता था इसी तरह रिभु और मरुत मानो होते हुए भी देवरास्ट में रहने के अधिकारी बने इसी प्रकार सभी मनुष्य प्रयत्न करके देव बन सकते हैं देव बनकर शत्रू को हराने वाला बल प्राप्त कर सकते हैं ऐसे प्रयत्नशील मनुष्य के मित्र वरुण आदि द में रहने वाले अगनिकी इस्तुति सबसे प्रथम करता हूं अश्विदेवों कुशल शूर पुरुष को युद्ध में अपना भाग प्राप्त कर लेने के लिए जिन रक्षक शक्तियों के साथ उसे तुम लोग प्रेजित करते हो उन संरक्षक शक्तियों के साथ हमारे पास आओ और हमारे सुरक्षा करो अपना सतकर्म सफल बनाने की इच्छा से मनुष्य देवता की प्रार्थना करें अपना न्याय भाग प्राप्त करने के लिए आवश्यक हुए युद्ध में जाने के लिए कुशलता से युद्ध करने वाले शूर पुरुष को नेता लोग प वे सीधे अश्वदेवों के रथ के पास उसी प्रकार आते हैं और उनसे दान प्रात करते हैं जिस तरह बिद्ध्वान से सम्मत मांगने के लिए उनके पास लोग जाते हैं जिन संदक्षक शक्तियों से अश्वदेव उनकी बुद्धियों और कर्मों की रक्षा करते हैं उन शक्तियों से वे हमारे पास आवें और हमारी रच्छा करें अनुयाई लोग अपने नेता के पास जाएं उनकी सलाह लें और उनसे आवश्यक सहायता मागें नेता लोग उनकी हर प्रकार से सहायता करें नेता अनुयाईयों की बुद्ध विक्सित करें और उनके शुभ कर प्रमू की रक्षा करके उनकी ब्रद्ध करें। प्रजा जनों का सेवन बल्वान बने प्रजा जनों का राज शासन चलाने के लिए प्रजा में ही रहें। प्रजा में भी विशेश गतिमान होकर सरबोपर विराजता है तथा त्रिमंतु कक्षिवान रिश्य जिनकी साधनों से बड़ा विद्वान बना। उन संरक्षन की शक्तियों से सज्जित बनकर हे अश्विदेवों तुम दोनों यहां हमारे पास आओ। और उन से हमें लाभ पहुँचाओ। जिस तरह अग्नी और वायु परस्पर सहायक होते हैं और परस्पर के बल से परस्पर की उन्नति करते हैं। इसी तरह द्विजन्मा ब्रामभड और प्षत्री परस्पर की सहायता करके समूची जनता की उन्नति करें। जिस तरह त्रीमंत विद्वान हुआ उसी तरह व्यक्ति, समाज, जनता, इन तीनों की उन्नति का मनन करने वाले सभी युवक विद्वान बने। नेता लोग सब प्रकार की संरक्षक शक्तियां अपने अनुयाईयों की सहायतार्थ उपयोग में लाएं और उससे जनता की उन्नति करें। अस्विदेवों ने जल में डूबने वाले और बधे हुए रेव और वंदन को जल से उपर उठाया और प्रकाश में घूमने योग्य बनाया। इसी तरह उपासक कणव को सुरक्षित किया। यह सब जिन साधनों से किया उन साधनों के साथ हुए देव हमारे पास आवें और उन शक्तियों से हमारी सहायता करें। कोई अनुयाई जल में डूबता हो, किसी शत्र ने उसे बंधन में डाला हो, अथुआ डर बताया हो, तो उनको सुरक्षा के साधनों से ततकाल सहायता पहुचानी चाहिए और अनुयाईयों को निर्भय बनाना चाहिए। गढ़े में पड़े और बहुत पीड़िध हुए अंतक को अश्विदेवों ने गढ़े से बाहर निकाला, अथक परिश्रम करके भुज्य को सुरक्षित करने के कारण प्रसन्न किया, और करकंध तथा वईय को संतुष्ट किया, यह जिन साधनों से किया, उन साधनों के द अन्य प्रकार के दुख दिये, तो नेता त्वरा से अनुयाईयों की सहायता करें, और उनके कस्ट दूर करें, अत्र रिशी को स्वराज का आंदोलन करने के कारण असुरों ने कारावास में रखा था, और वहां अग्नी जला दी थी, अत्र को उस गर्मी के कारण बड़े क क्लेश हो रहे थे, अत्र को आराम देने के लिए अश्व देवों ने उस अग्नी को शांत किया, धन बाटने वाले सुचिंत को घर दिया, पिश्ट्रगू और पुरकुच्स को सुरक्षत रखा, यह जिन साधरों से किया, उनके साथ वे हमारे पास पधारें और हमारी सहाय जनता के हिद के लिए हल्चल करने के कारण जो कारावास में पड़े होते हैं, उनको आराम पहुचाने के लिए नेता का प्रयत्न होना चाहिए, ग्यानियों को ग्यान वृद्धि के कारे के लिए उनको धन और घर देना चाहिए, तथा गोपालकों को सुरक्षत रखना चा भेंडिये ने चिनिया को मुख में पकड़ा था उसके दातों से वह घायल हुई थी उसको उसके मुख से छुड़वाया और चिनिया को आरोग्य युक्त किया यह सब जिन शक्तियों से किया उन शक्तियों से तुम दोनों हमारे पास आओ और हमारी सहायता करो चकिस्था शास्त्र की इतनी उन्नत करनी चाहिए कि जिससे अंधों की दृष्ट अच्छी हो सके दृष्ट ठीक की जाए लंगडे लूलों के पाउं अच्छे कर उन्हें चलने फिरने योग बनाया जाए और घायल को ठीक आरोग संपन बनाया जाए यह चकिस्था जैसी मानमों की वैसी ही पशुपक्षियों की भी होए अश्वदेव जराहीन हैं नित्त तरुन हैं इन्होंने मीठे जल वाली नदियों को जल से भरपूर करके बहाया वसिस्थ कुच्स रुतर्य और नर्य को शत्रूँ से सुरक्षित रखा जिन शक्तियों से यह किया उन शक्तियों के साथ वे हमारे पास आकर हमारी सहायता करें जरावस्था को दूर करना चाहिए ब्रद्धा वस्था में भी तारुन्य का उत्साह रहना चाहिए नदियों को बंध आदि द्वारा ठीक तरह बहाने का प्रबंध करना चाहिए जिससे उनका खेती ज्ञान प्रसार के कारियों में कोई बिग्न न हो सके अश्विदेव नदियों से नहर आद निकाल देने की विद्या अच्छी तरह जानते थे ऐसा इस मंत्र से प्रतीत होता है अश्विदेवों ने युद्ध में जाकर लड़ने वाली विश्पला की सहयता की और अश्वप उमें लड़ने वाले वीर नारियों और पुरुषों की सब्रकार से सहयता करें अपने अनुयाईयों को संकटों से बचावें अश्विदेव उत्तम दान देते हैं इन्हों ने उश्विक पुत्र देरगस्तरवा को मधुके भंडार दान में दिये और उपासक कक्षीवान को शत्र से बचाया यह जिन शक्तियों से इन्होंने किया उन शक्तियों के साथ यह हमारे पास आएं और हमारी सहायता करें नेता उदार और दाता होने चाहिए तथा अपने अनुयाईयों को मध जैसा पौस्टिक अन दे और अन्य प्रकार से अपने अनुयाईयों को सुरक रास्ट करके जैप्राप्त की और त्रिशोक को दुधारू गौवें दी जिन शक्तियों से यह हुआ उन शक्तियों से वे हमारे पास आएं और हमारी सहायता करें रास्टर में नेता लोग जल के प्रवाहों को इकठा करके भरपूर जल के साथ नहरों को बहावें घोड़े आ अपने अनुयाईयों को प्रदान करें अश्टर देव सूर्य के चारों और प्रदक्षिना करते हैं इन दोनों देवों ने मंधाता को छेत्रपत्य के करतब्यों को निभाने में बड़ी सहायता की तथा विप्रभरतवाज की रक्षा भी की यह जिन शक्तियों से किया था उन शक्तियों को साथ लेकर वे हमारे पास आएं और हमारी सहायता करें नेता लोग देश पालन करने के विशय में जो जो आवश्यक करतब्य होते हैं उनके निभाने में सब प्रकार की सहायता कारेकरताओं को दें ग्यानियों की रक्षा करें और उनके ग्यान प्रसार का का चलाते रहें सबको भरपूर सूर्य प्रकाश में विचरने का आउसर दें क्योंकि सूर्य ही जीवन का आदिस्रोत है उसके प्रकाश से जीवन शक्त मिलती है अश्व देवों ने शंबर का बद करने के लिए किये गए युद्ध में अतिथिव, कशोयुज और दिवोदास की रक्षा की और तरसदश्य की भी शत्रो के किले तोड़ने के काम में सहायता की थी यह काम जन शक्तियों से किया था उन शक्तियों से वे हमारे पास आएं और हमारी सहायता करें नेता लोग अपने वीरों की उचित सहायता युद्ध के समय में अवश्य करें युद्ध के समय में चीज की निउन्ता सैनिकों को न रहे विजय के लिए इस तरह के प्रवंद क करने की अत्यंत आवशक्ता है अश्व देवों ने बहुत सोमरस पीने वाले प्रशंसित वंब्र नामक रिशी की रक्षा की कलिको उत्तम धर्मपत्नी देकर उसकी रक्षा की प्रत्वी के घोडे दूर होने पर भी उनकी रक्षा की वे अपनी सब शक्तियों से हमारे पास आ जाहिए तो उसके व्याह का प्रवंध करें घोडे बिछड जाने पर उसको वे पुन्ह मिले ऐसा प्रवंध करें अर्थाथ अपनी शक्तियों से अनुयाईयों को असुरक्षित न रहने दें। जिन शक्तियों से अश्विदेवों ने शयू, अत्र, मनु और स्यूम, रश्न की सहायता की। उन शक्तियों के साथ वे हमारे पास आवें। और हमारी सहायता करें। नेता लोग साधूं का परित्राण करें। और दुर्जनों का नाश करें। और सज्जनों क की रक्षा करें अश्विदेवों की शक्तियों की सहायता से पठरवा नरेश अपना सामर्थ बढ़ाने के कारण युद्ध में बढ़ा तेजस्वी सिद्ध हुआ इसी तरह शर्यात की भी अश्विदेवों ने महा युद्ध में रक्षा की उन शक्तियों के साथ वे हमारे प गिरसों ने की उससे प्रसंद होकर अश्विदेवों ने उनको संतुस्त किया जब गौवों को ढूढने के लिए गुहा में जाने का आउसर आया उस समय अश्विदेव आगे बढ़े शूर मन को युद्ध में परियाप्त अन्य सामग्री पहुचाई यह सब जिन शक्तियों से किया उन शक्तियों से वे हमारे पास आजाएं और हमारी सहायता करें नेता लोग अपने अनुयाईयों को आवश्यक सामग्री देकर संतुस्त करें शूर वीरता के कार्य में सबसे आगे बढ़ें इस तरह अपने अनुयाईयों की सुरक्षा के उत्तम प्रबंध रखें अश्विदेवों ने जिन शक्तियों से विमद की धर्म पत्नी को उसके घर पहुँचाया, लाल रंग की घोडियों को अच्छी तरह सिखाया और सुदास को बहुत धन दिया, उन शक्तियों से वे यहां हमारे पास आएं और हमारी सहायता करें, नेता लोग अपने अनुयाई की पत्नियों को शत्र से सुरक्षित रखें, घोडियों को शिक्षित करें, और दान में धन दें, और सब तकार से जनता को प्रसंद रखें, अश्विदेवों ने अपनी शक्तियों से दाता को सुख दिया, भुज्य और अध्रगू की रच्छा की, और रितस्तुब को दाताओं को सुख दें, जिनको आवश्चक है उनको पौस्टिक और आरोगिवर्धक धन दें, और अन्य अनुयाईयों की उत्तम रच्छा करें, अश्विदेवों ने युद्ध में प्रिशान की रच्छा की, दोडने वाले घोडों को बचाया, और मध मक्षिकाओं को करें, घोडों को उत्तम शिक्छत करें, जिससे वे बड़ी दोड में भी बचे रहें, मध को भी प्रदान करें, क्योंकि मध उपस्टिकारक अन्न है, गौवों की सुरक्छा करने के लिए होने वाले युद्धों में लड़ने वाले वीरों को अस्विदेव सुरक्छत वे हमारे पास आएं, और हमारी सहायता करें, नेता लोग गौवों को सुरक्छत रखें, गौवों पर हमला करने वाले शत्रों के साथ लड़ें, ऐसे युद्धों में लड़ने वाले वीरों के सुरक्छत रखने का प्रबंध करें, खेत की उपज का बटवारा करने की समय अनुयाईयों में जगडा नो होने दें तथा अपने वीरों के घोडों और रथों को सुरक्षत रखें अस्विदेव सैकणों कर्म करने वाले हैं उन्होंने अरजुनी के पुत्र कुच्स की तथा तुर्विती, दभीत, धसंत और पुरुशंत की सुरक्षा की जिन शक्तियों से यह किया उन शक्तियों के साथ वे हमारे पास आएं और हमारी रख्षा करें नेता लोग सैकणों कर्म करने में कुशल बनें अपने अनुयाईयों को वे अपनी आयोजनाओं से बचाएं हे शत्र के नाश करता शक्तिमान अश्विदेवों हमारी यही एक इक्षा है वह्यह की हमारे भाशन शुभ कर्मों को बढ़ाने वाले हो अंधेरी रात्र में आपको रक्षा करने के लिए बुलाते हैं तुम दोनों हमारे पास आओ इस अन्न के दान करने के कार्य में हमारी सहता करो इससे हमारी व्रध्य होती रहे मनुष्य शत्र का नाश करें सामर्थ्यवान बनें ऐसे भाशन करें कि जिनसे सत्कर्मों की सम्रध्य हो अंधकार के समय सब अनुयाईयों को प्रयाप्त अन दिया जाए, उनकी बृद्ध होती रहे, ऐसा प्रबंध सरवदा करना योग्य है, दिन रात हमें अटूट अईश्वर्य मिलता रहे, और उससे हमारी रक्षा होती रहे, सब देव इस हमारी इच्छा की सफलता होने में सह सहायक बने, मनुष्य दिन रात ऐसे शुभ कर्म करें कि जिन से उसको अपरमित अईश्वर्य मिले और उससे उसकी सुरक्षा हो, सब उसकी सहायता करें, हे मनुष्यों, जोतियों में भी स्रेष्ट जोती रूप, यह तेज उशा के रूप में आकाश में छा रहा है, यह त सुर्य की माता है, यह रात उशा के आने के समय उसके लिए अपना स्थान खाली कर देती है, अर्थात रात से ही उशा और सुर्य दोनों उत्पन होते हैं, ऐसी यह तेजस्वी उशा अपने साथ दिव्य जोति ला रही है, मनुष्यों इस उशा का दिव्य और आनंद दायक तेज देखो यह तेज सबको जगा रहा है तेजस्वी बालक सूर्य को अपनी गोद में लेकर यह उशा पकट हो रही है इसको आता देखकर रात्र उसके लिए जगह खाली कर रही है उशा एक आदर्श माता है इसका पुत्र सूर्य है जो बहुत तेजस्वी है जिसका पालम पोशन उशा बड़े प्रेम से करती है ऐसी आदर्श माता का सम्मान समाज में होना ही चाहिए रात्र और उशा ये दोनों बहने अमर धर्म वाली और एक ही बंद वाली हैं इनका भाई दिन है ये तीनों भाई बहन क्रम सह एक दूशरे के पीछे चलते हैं यह क्रम कभी बंद नहीं होता ये सदा चलते रहते हैं कभी विश्राम नहीं लेते इसी तरह रास्ट के इस्त्रियों को भी सदा प्रयत्न शील रहना चाहिए वे हमेशा समाज के हित के काम करती रहें रात्र और उशा के संचार करने का मार्ग अनंत है अतह इनका परिभ्रमण कभी समात नहीं ह इश्वर के नियमा नुसार ये दोनों एक दूसरे के पीछे अपना संचार करती रहती हैं। और रास्ट में सद इस्तरियां हिल मिलकर रहें और समाज हिद के कारे करें। तेजस्विनी अपने तेज से लोगों को सनमार्ग में प्रेडित करने वाली उशा जाग उठी है। अपने घर के द्वार खोल रही है। यह उशा जगत को प्रकाश देती है। और प्रकट होकर लोगों इवन प्राडियों को जगाती है। इसी तरह आदर्स इस्तरी सर्व प्रथम उठकर घर के दर्वाजों को खोले। घर को प्रकाशित करें तथा अन्यों को जागरत कर उन्हें अपने अपने कामों में प्रयुक्त करें। लोग सोते न रहें, उठें और अपने कारे करें। प्रयत्म करके भोग प्राप्त करें। अंधेरे में न पड़े रहें। प्रकाश में आकर अपना अभुदय सिद्ध करें। शत्र के साथ युद्ध करने के लिए, यश प्राप्त करने के लिए, अन प्राप्त करने के ल तथा विविद प्रकार से जीवन साधन को देखने के लिए यह उशा प्रकाश्ती है और सब भुवनों को जगाती है शौर्य कीर्ति धन तथा भोग प्राप्त करने के लिए मनुश्य उशा काल में उठें यह स्वर्ग करन्या उशा अंधकार दूर करती है सुब्रवस्त्र पहन कर यह तरुणी इस्तरी उशा प्रत्वी पर के समस्त धनों की स्वामिनी है इस उशा के अधीन सब धन है वह सरवत्र प्रकाशित होकर अंधकार दूर करती है इसी प्रकार रास्ट की सभी तरुणिया शुब्रवस्त्र पहन कर सदा आनंद मग्न रहें और सरवत्र आनंद भेलाएं, आज की उशा से भी पहले अनेकों उशाएं आकर चली गई, जिस मार्ग से पूर्व की उशाएं आई थी, उसी मार्ग से आज की उशा भी आई है, आगे आने वाली उशाओं में आज की उशा प्रधम है, यह आकर मरे हों के समान सुए होए हे उशे तुने उदे होने के साथ ही अगनी को प्रजलित किया सूर्य का प्रकाश पहलाया और यश करने वालों को सोने की अवस्था से जगाया अर्थात उशा के उदे होते ही यग्य करने वाले उठकर यग्य करने लगे और यग्य के लिए उन्होंने अगनी प्रजलित की य यह सब कारिमानों उशा ही करती है उशा का यह काम कल्यान करने वाला है क्योंकि उशा के उदे होने पर याजक यग्य करेंगे और उससे विश्व का कल्यान होगा जो पहले आ चुकी या आ रही हैं और आगे आने वाली हैं वे सब उशाएं कब तक आती रहेंगी आने वाली हर उशा पूर्व उशा का स्मर्ण कराती है और स्वैंग भी प्रकाशती है या बढ़न बीच में दिन होने का बढ़न है उत्तरी ध्रो में एक उशा के पस्चात ही दूसरी उशा आती है तीस उशा काल के पस्चात दिन दिखता है जो मनुष्य पूर्व काल में प्रकाशत होने वाली उशा को देखते थे वे चले गए हम आज इस उशा को देख रहे हैं तो हम भी चले जाएंगे जो भविश में आने वाली उशा को देखेंगे वे भी चले जाएंगे अर्थात यहां कोई स्थाई रहने वाला नहीं है केवल उशा ही एक जैसी बार-बार आती है शत्र को दूर करने वाली, सत्य का पालन करने वाली, सत्य के प्रचार के लिए प्रसिद्ध सुख बढ़ाने वाली, मीठी वारी बोलने वाली, मंगल कामना वाली, देवों की प्रीत के लिए यग्य करने वाली, स्रेश्ट उशा आज प्रकाशित हो रही है, प्रकाश होने के कारण शत इसतुतथा दाकू भाग जाते हैं प्रकाश होने से सत्य दीखता है अंधेरे में चल और असत्य का व्हार चलता है सूर्य प्रकास से सब कहल्यान होता है दिन में ही यग्य होते हैं यह सब उशा से ही होता इस कारण उशा स्रिष्ट है उशा पूर्व समय में प्रकास्ती रही इस समय प्रकाश रही है और भविश्य में भी प्रकास देती रहेगी ऐसी यह उशा तीनों काल में प्रकाशने के कारण अजर अमर है यह अपनी धारक शक्त से प्रकाशित होती रहे आकाश में यह उशा चारो ओर से प्रकाश रही है, इस दिव उशा ने काले अंधकार को दूर किया है, लाल घोडों को अपने रत में जोड़े हैं, उस रत से उशा आती है और सबको जगाती है, पोशन करने वाले तथा स्वीकार करने योग धनों को यह उशा लाती है, यह उशा सबको प्रकाश देती है और सुन्दर देज पहला रही है यहां आज की उशा गत उशाओं में अंतिम है और आने वाली उशाओं में पहली है यह उत्तमता से चमकती है हे मनुश्यों उठो जागो प्राण के सामने यह जीवन प्रकाश आ गया है अंधेरा दूर हो गया है सूर्य के प्रकाश के लिए मार्ग खुल गया है यहां हम अपनी आयू को बढ़ाते हुए प्रकति करें हे शोभा वाली उशे आज तू प्रकाशित हो और हमें पुत्र पौत्रादि से युक्त दिरगायु दे हमारी संताने उत्तम हो और हमें दिरगायु प्राप्त हो दाता मानमों को गवें घोडे और वीर पुत्र देने वाली उशाएं प्रकाशित हो रही हैं तब सभी याजक इस्तुति करते हैं उन इस्तुतियों से प्रसंद होकर उशा सोमयग्य करने वालों के पास जाती है और उन्हें हर तरह के धन प्रदान करती है देवों की माता अधिती के मुख के समान तेजस्फिनी तथा यग्य के धज जैसी यह विशाल उशा चमक रही है हमारे ग्यान की चारो और प्रशंसा हो इसी तरह यह उशा प्रकास्ती रहे अर्थात हम चिरकाल तक जीवित रहकर उशा को देखते रहें हे उशे हमें उन्नत के मार्ग से ले चलो जो धन उशा के पास है वे यग्य करने वालों को ही प्राप्त होता है जो अयग्यशील हैं उन्हें नहीं मिलता न उशा ही उनका कल्यान करती है अर्थात उशा काल में उठकर यग्य करने वालों का यह उशा कल्यान करती है यह उशा बिलक्षन और कल्यान कारी धन हमारे पास लावे तथा उस धन को मित्त्राद देव बढ़ावे रुद्र वैद्यों का नाम है ग्राम नगर आद्य में रहने वाले मनुश्यों तथा इतर प्राणियों को आरोग संपन रखकर हिस्ट पुस्ट सुद्रण और उत्साही रखना राज्य के आरोग विभाग का करतब्य है जो इस प्रकार नागरिक आरोग की दिवस्था उत्तम प्रकार से करता है अत्वा नागरिक आरोग ठीक करने के प्रवंधों का उपदेश नगर वासियों को देता है उसी की प्रशंसा करनी चाहिए वैद्य अनुभवी और धैर्शाली हों और शदियों द्वारा बीमारी को दूर फेकने वाला हो, वीरों को आश्रे देने वाला हो, अर्थात हर नागरिक को वीर एवंग हिस्ट पुस्ट बनाने वाला हो, नागरिकों में स्वास्थ, निरोगिता और मानसिक शान्ति हो, और वे बाहर से आने वाली आपतियों को रोकने में समर्थ हो, मनुष्य को अपने स्वास्थ की रक्षा करनी चाहिए और आगे रोगों का उपद्रों नो होने पाए इसका भी प्रबंध करना चाहिए शांति और रोग प्रतिरोधक शक्त हर एक को प्राप्त करनी चाहिए जो स्वैंग अपनी रक्षा करता है और विचार पूरवक अपना व्यवहार करता है वह मनुस्य अपना स्वास्थ ठीक रख सकता है वैद्यों को भी चाहिए कि वे सब को स्वास्थ नीति का उपदेश करें और मनुश्यों को भी चाहिए कि वे स्वास्थ नीति के अनुसार अपना आचार व्यवहार करें उदार वैद्य की सम्मत के अनुसार सब लोग आचरण करें क्योंक क्योंकि मनुष्यों का कल्याड, इंद्रियों, विद्वानों तथा जलवायू की प्रिसन्नता पर ही है इस प्रकार उत्तम रूप से स्वास्थ प्राप्त करके मनुष्य शत्रों का विनाशक हो और वैद्यों की हर तरह से सहायता करे आरोग के लिए क्रोध वेश आदि विकारों को दूर करना चाहिए क्रोध आदि दुस्त मनों विकार आरोग का सर्वता घात करते हैं क्रोध के कारण शीग्रही मनुष्य ब्रिद्ध हो जाता है अतह इन मनों विकारों को दूर करना आवश्यक है अनादर अपमान नरबलता आदि सब बुरे भाव हैं अतह इन बुरे भावों को त्याग कर सुमत को मन में स्थापित करने से आरोग प्राप्त होता है वैद सतकर्म करने वाला फुरतीला और ग्यानी हो हर मनुष्य उत्तम भोजन करे और सुवर के समान सुधीर अंगों वाला हो वैद सुन्दर और सुसुभावी हो क्योंकि ऐसे वैद के दर्शन से ही रोगी पर उत्तम प्रभाव पड़ता है वैद भी अपने हाथों में रोग निवारक और शधियां लेकर आये मन को शांत रखना बाहर से आने वाले विशों को रोकना और शरीर में समाय हुए विशों को बाहर निकालना इन तीन प्रकारों से प्राणी मात्र का स्वास्थ ठीक रखना वैद का करतब्य है वैद मरणशील मनुशों का पिता है वह मनुशों का संरक्षन और पालन करता है वैद रोगियों को मनुशों के योग अन दे मनुश फल भोजी शाकाहारी तथा धान भोजी प्राड़ी है अतह उसको ऐसा ही पत्थ देना चाहिए जो उसके लिए योग हो और इस प्रकार के योग अन द्वारा बाल बच्चों और बड़े मनुशों को भी आरोग प्राप्त कराकर सुखी करना चाहिए मनुश को मृत्यू से दूर रखने का कार्य वैद का है वैद के भूल, दोश, आलस्य, क्रोध और अज्यान से रोगी मर जाते हैं इसलिए वैद को हमेशा साउध रहना चाहिए वैद्य अपनी असाउधानी से किसी को क्रिश न करे और न किसी का घात करे वैद्यों की थोड़ी सी भूल से रोगी का मृत्य मुख में चला जाना संभव है अतह वैद्यों को सदा साउधान रहना चाहिए वैद्य कभी मन के दोशों के कारण दूसरों का जिस तरह गौवों को बुरे मार्ग से बचाता है उसी प्रकार योग्य वैद्य सब जनता को बीमारियों से योग्य उपदेश द्वारा बचावें वैद्य की सम्मत ही सच्चा कल्याण करने वाली है और वैद्यों की सम्मत के अनुसार चलकर ही मनुष्य रोगों से बच सकते हैं अतह वैद्यों को चाहिए कि वे सबको आरोग के मार्ग का उपदेश करें और लोगों को भी चाहिए कि वे वैद्यों के उपदेश के अनुसार अपना व्यवहार करें शारीरिक, मानसिक, बौध्धिक, आत्मिक, आरोग्य आयुष्य के संबंध में मनुस्य मात्र की उ करने चाहिए उशा की पश्चात सूर्य का उद्य होता है वह सूर्य देवों की आख है मानो देवगन इस आख की द्वारा ही जगत का सारा व्यवहार देखते हैं इसके उद्य होते ही सब प्राणियों की आखों को प्रकाश का मार्ग दीखने लगता है सूर्य सब चराचर प्रथम उशा आती है उसके बाद सूर्य उद्य होता है इसलिए कवी ने रूपक दिया है कि मानों एक तरुण तरुणी के पीछे भाग रहा है सूर्य प्रकास से ही सबका कल्याण होता है और उत्तम उत्तम कल्याण कारी यग्य सिद्ध होते हैं जो मनुष्य दूसरे मनुष्यों का कल्याण करते हैं उनका कल्याण सूर्य करता है अहितकारियों का कभी हित नहीं होता सूर्य की किरने रोग बीजू का नाश करके मानमों को आरोग देती हैं इसलिए कल्यार कारी हैं जल का हरण करके अंतरिक्ष में बादलों का निर्मान करती और व्रिस्ट भी करती हैं वे ही सब शुभ कर्मों की प्रिरणा देती हैं सूर्य प्रकाश में मनुस्य सब अच्छे कर्म करते हैं पर यह सूर्य किसी के लिए ठहरता नहीं है समय पर अपनी किरणे समेट लेता है और चला जाता है सूर्य के अस्त हो जाने पर लोगों को अपने कर्म बंद करने पड़ते हैं इसलिए वे सूर्योदय तक विश्राम करते हैं यह अपनी किरणों को भूलोग से समेट लेता है तब रात्री अपने काले वस्त्र को सब विश्व पर ढख देती है तब सरवत्र अंधकार चा जाता द्यू लोग पर आकर सूर्य सरवत्र प्रकाश करता है अतह अस्त होकर सरवत्र अंधकार पहलाता है प्रकाश में दिन और अंधकार मई रात ये दोनों रूप एक ही सूर्य के हैं सूर्य से होने वाले ये काल खंड हैं यह सूर्य मानवों का संड़क्षक है वह संकटों आपत चास्तिंग और उजों से मानवों की सुरक्षा करता है इसलिए वह सब का उपास्य है सूर्य involve को प्रकाश का मार्ग दिखाता है उसी तरह विद्वान सब को सच्ची उन्नतिका मार्ग दिखावें मानों के सम्मुख सूर्य का आदर्श वेद ने रखा है सावित्री की उपासना का यही दत्व है दोनों अश्वदेव अपनी सेना के साथ शत्र पर हमला करने वाले रत में बिठाकर नौ युवक विमत की पत्नी को उसके घर की सुरक्षा करेंगे उनकी प्रशंसा करना योग है सत्यका पालन करने वाले दोनों अश्वदेव अतिवेग से आकाश में उड़ने वाले अतिशीघ्र गति से जाने वाले और विद्दुत आद देवताओं की गति से दोड़ने वाले यानों से अतिशीघ्र गति से जाते इनके यानों में जुते हुए रासब ने यम को आनंद देने वाले भयंकर युद्ध में सहस्रों की संख्या में शत्र सैनिकों को जीत लिया था जल, अग्न, वाय, विद्धुत, आदि देवताओं की शक्त से आकाश यान तथा अन्यान यान अतिशीगर गति से चलाना योग भयानक युद्ध में वीर ऐसा पराक्रम करें कि जिससे शत्र के सैनिक सहस्रों की संख्या में मर जाएं, जैसे मरने वाला मनुष्य धन की आशा छोड़ देता है, उसी तरह अपने पुत्र की आशा छोड़ कर तुग्र नरेश ने अपने भुज्यु नामक पुत्र को शत् भुद्शक्ति वाली आकाश में संचार करने वाली और जल को तोड़कर जल में भी आने वाली नौकाओं से उठाकर उसको पिता के पास पहुचाया, राजा अपने सागर के परे रहने वाले शत्र का पराभव करने के लिए अपने वीरों को विशेश तयारी के साथ भेजे उन वीरों को सुरक्षा के लिए ऐसे यान रखे कि जो भूम पर जल में अत्वा आकाश में भी उत्तम गत्य से चल सकें। तीन अहो रात्र न ठहरते हुए चलने वाले पक्षी जैसे आकाश में उड़ने वाले सो पहियों और छे वाहक यंत्रों से चलाए जाने वाले आकाश यान बनाना योग है। उनोंने सो बल्लियों से चलाई जाने वाली नौका पर बिठला कर भुज्ज को उसके घर पहुचाया। वह सचमुच बड़ा ही वीरता का कार्य है। उच्च कुल में उत्पन कक्षीवान को उनके द्वारा की तुम्हारी इस्तुत समाप्त होते ही तुम दोनों नेताओं ने नगर के संरक्षन करने में समर्थ बुद्ध और शक्त को प्रदान किया। इसी तरह बलिस्ठ घोडे के खुर के समान आकार वाले विशेश बड़े वरतन से शुद्ध जल के सो घड़े तुम दोनों ने भर कर रखे। अनुयाईयों के साथ बंद करके रखा था और चारों और आग लगा दी थी जिससे उनको बड़े कस्ट हो रहे थे। अश्वी देवों ने जल से उस अगनी को शांत किया और कारागारों को तोड़कर अनुयाईयों के साथ अत्र को मुक्त किया। तथा उस क्रिश बने रिशी को पुस्ट कारक और बलवर्धक अन देकर हिस्ट पुस्ट कर दिया। नेताओं को उचित है कि वे प्रजाहित के लिए हल्चल करने वाले कारेकरताओं को कारावास आदिकस्ट होने के समय अनेक उपायों द्वारा उनको आराम देने का यत्न करें और कारेकरताओं के अनुयाईयों की भी हर तरह सहायता करें। सत्यका पालन करने वाले अश्वदेव एक स्थान से कुएं का जल बहुत दूर तक नहर के द्वारा ले गए। इसके लिए उन्होंने कुएं का जल ठंधा बनाया और तेड़े मार्ग से उससे जल प्रवाह बहा दिये और उस जल को गौतम के आश्रम में पहुँचाया नहर आज द्वारा लाकर उत्तम रमडी आश्रम स्थान बनाना चाहिए इस कारे के लिए नहर टेड़े या वक्र मार्ग से लाना आवश्यक हो तो भी वैसा लाना चाहिए इसमें ना केवल आश्रम वासियों को पीने के लिए पानी ही मिले बलकि खेती फलों के व्रिक्ष तथा उद्यान भी अच्छी तरह बन सकें शत्र नाशक और सत्यपालक अश्विदेवों ने अतिव्रिद्ध अतईव सब संबंधियों के द्वारा परित्यक्त चमन रिशी के शरीर से कवच उतार देने के समान बुढ़ापे की चमडी या जुर्री उतार कर उसे तर्ण ब उपर उठाया यह अश्विदेवों का कार्य बहुत ही प्रशंसा करने योग है अथर्वकुल में उत्पन्य दधी चिरिशी ने घोड़े का सिर धारन करके तुम दोनों को मधुद्या पढ़ाई इस विशय में जो तुमने कार्य किया वह सचमुच भयानक ही कार्य था जिस वी आप, तेज, वायु, आदित्य, दिशा, चंद्रमा, विद्धुत, मेघ, आकाश, धर्म, सत्य, आत्मा, जीव, इनमें जो तेजस्विदा है वही अम्रत पुरुष है और वही सब कुछ है ऐसा कहा है एक ही आत्म तक्त्व का ज्यान मधु विद्या नाम से दधीची रिशी ने यह विद्या अश्विदेवों को पढ़ाई इस विद्या के जानने से वैदिक तत्योग्यान विदित हो सकता है इस विद्या का साक्षातकार दधीची रिशी ने स्वेंग किया और उस रिशी ने अश्विदेवों को यह विद्या सिखाई प्रार्थना इन्होंने राजा की आज्यां जैसी मानी और उस बंध्या इस्त्री को उत्तम पुत्र होने योग गर्भधारण समर्थ बनाया और उससे उसको उत्तम पुत्र हुआ नेता अश्विदेव ने भेडिये के मुख से चिणिया को निकाल कर बचाया और बहतों को भोजन देने वाले उन देवों ने प्रार्थना करने वाले एक अंधे कवी को उत्तम देखने के लिए दिश्ट दी जिस तरह पक्षी का पर गिर जाता है उस तरह खेल राजा की संब करने के लिए उसे चलने फिरने योग्य बना दिया रिजास्र ने अपने पिता की सो भेड़ों को भेडिये के खाने के लिए सौंप दिया इस अपराध के कारण उसके पिता ने उसे अंधा बनाया वैद्य अस्विदेवों ने उसे कभी न बिगढ़ने वाली आंख लगा और दिश्टिवान कर दिया। सूर्य की पुत्री घुरदोड से अंतिम मर्यादा को पहुचने की समान अस्विदेवों के रत तक पहुची और रत पर चड़कर बैठ गई। सब देवों ने इसका अनमोधन किया। तब सूर्य की पुत्री से अस्विदेव बड़े दीखने लगे। प्रजापति सूर्य ने राजा सोम को अपनी पुत्री देने का संकल्प किया। सब देवों ने कहा कि जो घुरदोड में पहला होगा उसे पुत्री को प्रदान करना। अस्विदेव पहले आये। अतह उनके रत पर सूर्य की कन्या चड़कर बैठ गई। सब देवों ने इसका अभिनंदन किया और अस्विदेव उस कन्या को प्राप्त करने से शोभायमान हुए। इस कथा का सूचक यह मंत्र है यह अलंकारिक कथा है। सूर्य की पुत्री उशा का यह रूपक है। अश्वितारकाएं पहले उखती हैं पश्चात उशा आती है अश्वि उशा का इस तरह संबंध होता है। अश्विदेव सत्य के पालक और तरुणों के समान कारे करने वाले हैं। सेना से घेरा गया था। उस समय अश्विदेवों ने रात्र के समय उस राजा को उस घेरे में से चुप चाप उठाया। और गुप्त परंत सुगम मार्ग से उसको दूर के स्थान पर पहुचाया। सेंग अपने शत्र के घेरे को तोड़ देने वाले रत पर चड़कर शत्र का घेरा तोड़कर वेग से परवतों के भी पार चले गए। शत्र के द्वारा घेरे जाने के पश्चाप युक्ति विशेश करके शत्र का घेरा तोड़कर अथमा रात्र के समय पूर रीति से गुप्तता पूरवक चुप चाप शत्र के घेरे से बाहर निकल पढ़ना योग है। बलवान अश्व देवों ने वश नामक नरेश को सहस्रों प्रकार के धन प्राप्त हों इसलिए एक ही दिन में सुरक्षत भी किया तथा पिश्व शवा नरेश के दुस्ट शत्रों को भी इंद्र की सहायता पाकर पूर्ण रूप से नस्ट किया। नरेशों को शत्रों के साथ युद्ध करने की उत्तम तैयारी करनी चाहिए और आवशक्ता होने पर मित्र राजाओं से सहायता भी प्राप्त करनी चाहिए। प्रसूत नो होने वाली गवों को प्रसूत होने योग बनाया और दुधारू भी बना दिया। गहरे कुए से पानी उपर निकालने के लिए विशेस आयोजना करनी पड़ी। पुरुषों को परिपुष्ट करने के लिए गव का यथेष्ट दूद पीने के लिए देना चाहिए। और गवों को दुधारू बनाना चाहिए। गव के वन्ष का सुधार करना चाहिए। तथा जो गव गर्वधार्ण नहीं करती उसको गर्वधार्ण च्छम बनाना चाहिए। हे सत्यपालक अश्विदेवों सरल मार्ग से आने वाले कृष्ण पुत्र विश्वक का विश्वाप पुनामक पुत्र गुम हो गया था। उस पुत्र को ढूण कर तुमने अपनी शक्तियों से प्राप्त किया और उसके पिता के पास पहुँचाया। रास्ट में या नगर में रक्षक प्रवंध ऐसा उत्तम करना चाहिए कि किसी का पुत्र या कोई संबंधिक हो जाए तो वहां के विभाग के प्रवंध करता को खबर देने से वे उसकी खोज करके प्राप्त करें और उसको सुरक्षत घर पहुँचा दें। लापता हुआ पशुभी इस तरह प्राप्त हुए। रेभ नामक रिशी को दुस्त असुरों ने पशार रज्जु से बाध कर जल में फेंक दिया था। दस रात्र और नौ दिन दतीत होने पर अस्विदेवों को इसका पता लगा। तब उन्होंने ततकाल ही उस भीगे तरस्त हुए और पीडित बने रिशी को ऊपर निकाल दिया और आरोग के संपन्न बना दिया। हे अश्विदेवों आपके लिए कर्मों का मैंने इस तरह वड़न किया है। इससे मैं उत्तम गायों और शूर पुत्रों से युक्त तथा इस रास्ट का अधिपत भी बनना चाहता हूँ। त अति दीर्ग आयू तक जीवित रहना चाहता हूँ। शूर वीर और कर्म कुशल पुरुशों के स्रेश्ठ कर्मों का इतिहास सुनते हुए गौव आदिधनों और शूर पुत्रों को प्राप्त करके रास्ट का शासक बनकर दीर्ग आयू प्राप्त करनी चाहिए। हे सब्त के पालक अश्वदेवों मैं पुरातन समय से तुम्हारी सेवा करने वाला तुम्हारा भक्त यहां सोमरस तुम्हें देने के लिए तैयार करके ले आया हूँ। मैंने जो इस्तुत की वह तुमने सुनी है। इस आसन पर तुम्हें देने के लिए यह सोम पात्र भर कर रखा है अतह तुम दोनों अपने रथों और अन्नों के साथ मेरे स्थान पर आओ और मेरी सहायता करो अश्विदेवों का रथ मन से भी वेगवान है उसमें उत्तम शिक्षित घोड़े जुड़े रहते हैं वह रथ उन्हें प्रजाजनों के पास ले जाता है और उसमें ब वाले हैं उन्होंने पंच जनों के हिद के लिए प्रेत्न करने वाले अत्र रिशी को कस्त दायक कारा गरिह से उनके अन्वियाईयों के समयथ छुड़ा दिया था और शक्त्र की सबचालबाजीयों को पहले से ही जान कर उनको दूर किया था नेटा लोग बलवान हों और शत्र का नाश करते रहें पंचि जनों का हिद करने वाले रास्ट सेवकों को कारावासाद इकस्टों से छुडाते रहें अर्थात उसकस्ट के समय उनको यतोचित सहाइता देते रहें शत्र के कपटों को और चालबाजियों को पहचान लें और उनकी युक्ति से अस्फल बना दें दुस्त असरों ने रेवरिश को बाध कर जल प्रवाह में फेंक दिया था इस कारण वह अत्यंत दुरुबल बन गया था उसको और शधाद उपचारों से आपने हरिस्ट पुस्ट बलिस्ट बना दिया था ये जो आपके पूर्व समय के कार्य हैं वे कभी भूले नहीं जाते शत्र विनाशक अस्विदेव कुए में पड़े वंदन को उसका कल्यान करने के लिए उपर लाए जिस तरह अंधेरे में पड़े हुए उदय के पूर्व सूर्य को उपर लाते हैं भूमि पर सोय पुरुष को उपर उठाते हैं अत्मा सुंदर सुवर्ण के आभूशन को जिस तरह उपर धार्ण करते हैं इसी तरह वंदन को गड़े से बाहर निकाला अंगिरस गोत्र में उत्पन पज्ज कुल के कक्षिवान रिशी के लिए वह तुम्हारा कर्म बड़ा ही प्रसंसा करने योग्य होता है कि जो तुम दोनों अश्विदेवों ने अपने बलिस्ठ घोडों के खुर के आकार के समान बड़े आकार के पात्थ से मधुके सो सब लोगों को पीने के लिए भरकर रखे थे कृष्ण पुत्र विश्वक का पुत्र विश्नाप गुम हो गया था उसकी खोज अश्विदेवों ने की और उस पुत्र को पिता के पास पहुंचाया तथा पिता के घर रोगी और व्रद्ध होने वाली घोशा को रोग मुक् और निश्वद पुत्र वधिर या उसको स्रमण करने की शक्त दी ये कार्य बड़े प्रशंसा करने योग्य हैं अश्विदेव नाना प्रकार के रूप धारण करके ब्रमण करते हैं इन्होंने पेदु को ऐसा घोड़ा दिया जो कभी युद्ध से पीछे नहीं हटता शत जबरें उचित रीट से प्राप्त करनी चाहिए घोड़े को उत्तम शिक्षा देनी चाहिए घोड़ा युद्ध से डर के मारे पीछे नहटे शत्र का वध अपनी लातों से करता जाए युद्ध में विजय प्राप्त करके धनों को लूट ले आवे बल्वान हो शिख गाम अश्विदेव दान देने वाले हैं उनके इन दानों का यह बड़ा इस्तोत्र बन गया है वे दिवलोक में तथा भूलोक में भी रहते हैं आंगिरस कुल में उत्पन एज्ज लोग अश्विदेवों की उपासना करते हैं अतह जब वे आपको बुलावें तब अन्नों के स अश्विदेव सब का पोशन करते और सत्य पर इस्तिर रहते हैं मान ने पुत्र प्राप्ति के लिए उनकी प्रार्थना की उस ज्यानी को पुत्र उत्पन होने का बल दिया अगस्ति के प्रार्थना करने पर विश्वपला का तूटा पाउँ ठीक किया नेता अपने अनु अश्विदेव द्यू को न गिराने वाले हैं उन्होंने शुक्र की इस्तुति कहां रहकर सुनी और पस्चात्वे कहां गए कुमे में पड़े रेव को दस्में दिन उपर उठाया और पस्चात्वे कहां गए अश्विदेवों ने अतिव्रद्ध चवन रशी को फिर दूर करके पुनह तरुण बनाने के प्रयोग सिद्ध स्थति में रहें इस्त्रियां स्वयंग्वर में अपने पति को चुन लिया करें अश्विदेव तो तुग्र नरेश के द्वारा पूर्व समय में किये शुभ कर्मों से सम्मान देने योग थे ही परनतु अब तो उन भिक सम्मान के योग्य बन गए, तुग्र नरेश के पुत्र भुज्य को समुद्र पार के रेतीले प्रदेश में रहने वाले शत्र पर हमला करने के लिए भेजा था, वह वहाँ बिना कस्ट पहुँच गया, परंतु वहाँ पहुचने पर उसका बेणा तूट गया, उसने अ घेडिये के मुख से बटेर को छुडाया, वे अपने विजई रत पर बैठ कर परवत के शिखर को लांग कर परे पहुचे और उसको घेडने वाले शत्र के सैनिकों को विश्दिक दबानों से मारा, राजा प्रबंध द्वारा केवल मानमों की ही नहीं अपितुपश उपक ले तो विश से तो अवश्य ही मर जाए, रिजास्व ने विग्र को सौ भेड़े खाने के लिए दी, इसलिए कुर्द होकर पिता ने उसको अंधा बना दिया, अस्विदेवों ने उसकी दोनों आखें ठीक की और उनमें अच्छी द्रिष्ट रख दी, जब रिजास्व अ अंधा हुआ तब वह व्रिकी प्रार्थना करने लगी कि हे बलिस्ट अस्विदेवों जिस तरह तर्ण कामुक जार किसी इस्त्री को अपना सब धन देता है, उस तरह इसने 101 भेने मुझे खाने के लिए दी, जिससे यह अब अंधा होकर पड़ा है, अस्विदेव बड़े उपचारों से निरोग होती है, मनुष्य बुद्धिमान और बलवान बने, अपना उत्तम संरक्षन करके अपना सुख बढ़ावें, लंगडे लूले को ठीक करने और इस्त्रीयों के रोगों से उनकी मुक्तता करने की विद्या में वैद्य अपनी अधिक से अधिक छमता प्राप्त करें, अश्विदेवों ने गरवधारन करने में असमर्थ दुरबल दूधन पीने वाली गोउको शयु को पुस्ट करने के लिए दुधारू बना दिया, पुरुमित्र की कुमारिका को बिमत के लिए पत्नी रूप से दिल्वा दिया, दुरबल गोउको पुस् जिर्दोस इस्त्री पुरुषों का ही समागम होएं, अस्विदेव जो आदिधान को हल से बोते हैं, मनुश्यों के लिए अग्ररस देते हैं, शत्रुका तीक नश्त्र से वध करते हैं, और आरियों के लिए विस्त्रत प्रकाश दिखाते हैं, नेता लोग भूमी पर श्त्र के प्रयोग करें, और आरियों को उन्नतिका मार्ग बताने के लिए विस्त्रत प्रकाश बताने, अश्विदेवों ने अथर्व कुल में उत्पन्न दधीच रिशी को घोड़े का सिर लगा दिया, तब उसने उनको यग्यमार्ग के प्रचार के उद्देश से उत्तम कर्म करने की शक्ति प्रदान करो, हमें उत्तम संतान और स्रेष्ट प्रकार का धन मिलता रहे, मनुष्य को उत्तम रीति से निभाने की शक्ति, उत्तम संतति तथा स्रेष्ट धन संपदा प्राप्त करने चाहिए, अश्विदेव उत्तम दान देने वाले और उत्तम नेता है उन्होंने गर्भवती नौ होने वाली इस्तरी को गर्भधारण च्छम बनाया पश्चाथ उसके उत्तम पुत्र हुआ और उस पुत्र के हाथ में सुवर्णा अलंकार धारण करने योग्य संपदा भी दी श्याव तीन स्थान पर जक्मी होकर पड़ा या उसको ठीक किया और उसे द्रगायु भी बना दिया वैद्यक शास्त की इतनी उन्नत होनी चाहिए कि जिससे बंध्या इस्तरी को गर्भधारण करने में समर्थ नपुनसक को बाजी करन द्वारा पुर्शत्व शक्ति से युक्त और उनको सूसंतान प्राप्त करने तथा किसी के घायल होने और ओयों के तूटने पर उनको ठीक करने में उत्तम सिद्ध प्राप्त हो अश्विदेव बल्वान है इस सूक्त में बढ़न किये सब उनके पराक्रम के कर्म प्राचीन काल से सब मानों बढ़न करते आएं हैं हमने यह स्तोत्र उनकी प्रसंदता के लिए किया है इस से हम उत्तम वीर बने हमें उत्तम वीर संताने हो और हम युद्ध में यशश्वी और सभाओं में उत्तम प्रभावी बक्ता बने बल्वान अश्विदेवों का रत बैठने के लिए सुखकारक अपनी बनावट के कारण सुद्रण मन से और वायु से भी वेगवान पक्छी के समान आकाश में उड़ने वाला तीन स्थानों में बधा हुआ वह हमारे समीप आ जाए अर्थात उस रत में बैठ कर वे हमारे पास आएं कारीगर ऐसे यान बनावें कि जो अंदर बैठने के लिए सुख दें सो द्रणांग हों अर्थात न तूटने वाले हों अतिवेग से च सकते हों ऐसे यानों में बैठ कर लोग भ्रमण करें हे अश्विदेवों अपने तीन पहियों वाले तीन आसनों वाले त्रिकोणा कृति उत्तम गति वाले रत पर चड़कर हमारे पास आओ और हमारी गवों को दुधारू बनाने की तथा हमारे घोडों को सुसिक्षा से श जोजनाओं को बताओ तथा हम वीर संतान से युक्त हों ऐसा भी मार्ग हमें बताओ विद्वान नेता अपने अनुयाईयों के घर पर जाएं उनकी गवों को विशेस दुधारू बनाने के तथा घोडों को उत्तम शिक्षित करके उत्तम गति से चलने में समर्थ बनाने के उपाय बताओं तथा घर के बाल बच्चों को उत्तम वीर बनाने की सुसिक्षा दें राज प्रबंध द्वारा ही यह सब होना चाहिए शत्र का नाश करने वाले अश्विदेव अपने सुंदर रत में बैठ कर यग्य के स्थान पर जाते हैं और वहां सोमरस निकालने के सम नाश करने के लिए ही ब्रहमण करते हैं नेता शत्रूँ का नाश करें शुभ कर्मों के स्थानों में जाएं और उन कर्मों के करने वालों को सहायता दें अनुयाईयों के दारिद्र, दुख, कस्ट, रोग तथा नियूनता को दूर करने का उचित प्रबंध करें देव धर्म के नेता हैं उन पर प्रीत करने वाली सूर्य की तरोणी कन्या उनके रत पर चढ़कर बैठी है इस रत को जो घोड़े जोते हैं वे शरीर के आकार के पक्षी जैसे आकाश में उड़ने वाले हैं वे उस रत को इस यग्य के समीप ले आवें अस्विदेव बलिस् उन्होंने अपने अदभुत सामर्थ से वंदन को तथा रेभ को कुवे से निकाला तुग्र के पुत्र भुज्ज को समुद्र में से उठा कर घर पहुचाया था और ब्रद्ध चवन को पुनह तर्ण बनाया था अस्विदेवों ने कारा ग्रिह के तलघर में रखे अत्र प्रिशी को सुख देने के लिए जल से आग को शांत किया और उसको पुस्टिकारक तथा शक्तिवर्धक अन्न दिया इसी तरह अंधेरे में रखे कण्व की आँखों को मार्ग बताने के लिए उन्होंने प्रकाश दिखाया इस कारण अश्विदेवों की सब प्रकार से प पर लोहे की टांग लगा दी अश्विदेवों ने पेदु के लिए एक सफेद घोड़ा दिया था जो शत्र का वध करता था इंद्र ने उसको सिखाया था बड़ा सुद्रण अंगवाला था देखने में उग्र था शत्र का पराभव करता था युद्ध में बड़ा उपय अपने रत में उत्तम धन रखकर हमारे पास आएं और हमारी सहायता तथा सुरक्षा करें यह सत्त के पालन करता अश्विदेवों तुम दोनों एक विचार से अपने शेन पक्षी को अधिक वेग से दोडाते हुए मेरे पास आओ बहुत देर तक टिकने वाली उशा का उद कर्मों से निर्मान हुए वेगवान, पवित्र, चपल घोडों से युक्त, अनेक भजा वाले, सुख देने वाले, धन को धार्ण करने वाले, शीख गामी रत को अपने यग्य के प्रति में बुलाता हुँ वे यहां आएं और हमें दिरगा युदें, प्रभात होते ही हमारी बुद्ध अश्विदेवों की प्रशंसा करने लगी है, सब दिशाओं के लोग इसमें शामिल हुए हैं, अब मैं घ्रतादी पदार्थ स्वादु बनाकर यग्य के लिए तैयार रखता हूँ यग्य से होने वाली सब प्रकार की संरक्षन शक्तियां चारों और अपना प्रभाव दिखा रही हैं, अश्विदेवों के रथ पर सूर्य की पुत्री चढ़कर बैठी है, प्रभात समय में सब लोग तैयार रहें, चारों और के लोग भी आकर शामिल हूँ, घ्रतादी प करने के लिए आवश्यक हुए युद्ध में जब अनेक जैश्ववीर परसपरस्पधा करते हुए एकठे होते हैं और लड़ने लगते हैं, तब अश्विदेवों का रथ शनई है शनई है नीचे आता हुआ दीखता है, इस रथ में वे विद्वान याजकों को देने के ल चीवित के विशे में संदेह की अवस्था में पहुँचे तुग्रपुत्र भुज्य को बिठला कर उसके माता पिता को अतिदूरवरती घर पहुँचा दिया, इसी तरह दिवोदास राजा को जो सहायता दी वह सारी उनके बड़े ही महनीय कारियों में गिनने योग है, अ पहुचने के स्थान पर सब देवों से पहले वे पहुचे, इसलिए सूर्य की पुत्री ने स्वयंबर में उनको पति रूप से स्वीकार किया, अश्विदेवों ने रेभ को संकट से बचाया, अत्र के कारावास की गर्मी को हिमवरिस्ट से शांत किया, शयु के लिए उसक गौ को दुधारू बना दिया और वंदन को दिरगायु किया, शत्र का नाश करने वाले अश्विदेवों ने जिस तरह बढ़ही पुराना रथ दुरुस्त कर नया बना देता है, उसी तरह अत्यंत जीन्द वंदन को तर्ण बनाया, इस्तुत इसे प्रसन्न होकर उस विप दूर नरेश ने अपने पुत्र भुज्य को समुद्र में नौकाओं में बिठाकर दूर देश में भेज दिया था, वहां उसको कस्ट होने लगे, तब उसने प्रार्धना की, उसे सुनकर दोनों अश्विदेव वहां गए और उसको बचाया, ऐसी तुमारी संरक्षन की आ आनंद में उशिक का पुत्र कक्षीवान मधुर स्वर से तुम्हें अपनी सुरक्षा के लिए बुलाता है, दधी चिरिशी का मन तुमने अपनी सेवा से अपनी और आकरशत किया था, पश्चात तुमने उनको घोडे का सिर लगाया और उसके बाद उन्होंने तुम्हें म पराभव करने वाला चपल श्वेत घोडा पेदुनरेश को दिया था, इन अश्विनों को किस तरह की इस्तुति प्रसंद करती है, इन्हें संतुस्ट करने में कौन सफल होता है, और जो कोई भी विध्य नहीं जानता है, ऐसा अज्ञानी मनुष्य इन अश्विनों की किस तरह उपासना करें, यह सब जानने का प्रयत्न करना चाहिए, अज्ञानी अथमा और प्रबुद्ध ये दोनों अश्विदेवों से अपनी उन्नति का मार्ग पूछ लिया करें, क्योंकि वे मनुष्य के लिए कुछ नहीं करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है, अर्थात मनु प्रता की इच्छा करने वाला, मैं अन्न को प्रदान करता हुआ, उनकी पूजा करता हूँ, मनुष्य विद्वानों की सहायता लेवें, वे उनको योग्य मार्ग का उपदेश करें, उसके बदले मनुष्य उन विद्वानों का बड़ा आदर करें, इस तरह दोनों सहायता करके उन्नति को प्राप्त करें, हे शत्र का नाश करने वाले अश्विदेवों, मेरी प्रार्थना तुमसे ही है, किसी अन्य से नहीं, तुम ही इस मेरे तैयार किये स्वोमरस को स्विकार करो, और मुझे बड़े कार्य करने में समर्थ बनाओ, रास्ट में शिक्षा का ऐसा प्रबंध करना चाहिए, कि जिस से बड़े बड़े कार्य करने वाले महापुरुष निर्मार हो, घोशा रिशी का पुत्र, भिगु रिशी और पज्यकुल में उत्पन अंगिरा रिशी, जिस तरह की इस्तुति करते रहे, उस तरह की वर्ण शैली मेरी वाड़ी मे हो, हे शुभकारी अश्वदेवों प्रकति करने की इक्षा करने वाले रिशी ने यह गायत्र चंद का सामगान किया था, वह आपने सुन लिया है, तुमने उसको द्रिश्ट दी, इसी तरह मैं भी तुम्हारा गुणगान करता हूँ, मुझे भी शक्तिसंपन्न करो, हे दोनों किसी को बड़ा दान देते भी हो, और किसी से धन हटा भी लेते हो, ऐसे आप दोनों हमारे रक्षक बनों, और पापी तथा क्रोधी से हमें बचाओ, योग्य मनुष्यों को दान देना चाहिए, और दुस्टों को दंड भी देना चाहिए, लोगों की सुरक्षा करन अतह वे हमारे घरों से दूर न जाएं, सदा हमारे घर में ही रहें, हम तुम्हारे साथ अनुयाई होकर रहने की इच्छा करते हैं, अतह जिस तरह मित्र की सहायता करते हैं, उसी तरह हमें बलवर्धक धन और गौवों से प्राप्त होने वाला दूध परियाप्त परिणाम मे मिलता रहे, ऐसा प्रबंध करो, रास्ट में प्रजाओं को उत्तम धन और बलवर्धक और पोशक अन अर्थात गाय का दूध मिलता रहे, ऐसा प्रबंध करना चाहिए, अश्वदेवों से घोडों के बिना चलने वाला रत मुझे मिला है, इससे बहुत सा यश मिलने की मु पढ़ाने वाला हो, गरीबों को भोजन न देने वाले धनिकों को देखकर, तथा सुस्ती में पढ़े रहने वालों को देखकर, मुझे बड़ा खेद होता है, क्योंकि ये निहसंदेह शीख्र नाश को प्राप्त होने वाले हैं, सुस्ती से नाश होता है, अतह मनुष्य उ सुनता है यह कुछ पता नहीं चलता पर जब सुन लेता है तब उनके यग्य में शीघता से जाता है और उनके कर्मों को पून करवाता है तथा उन्हें हर तरह के अईश्वर्य देता है सूर्य दू लोक में रहकर उसे इस्थिर करता है और सरवत्र अन्न उत्पन्न करने के ल पुत्री पर यहां प्रथम पुत्री उशा प्रकाशित होती है तत्पश्चात पिता सूर्य यह सूर्य चंद्रमा की इस्त्री रात्र को किरणों की माता बनाता है चंद्रमा और रात्री दोनों सहचर होने के कारण दोनों पति-पत्नी है रात्र के बाद सूर्य किरणे प्रक इस्ट पुरुष उत्तम कर्म करने लग जाते हैं इस प्रकार मानो सूर्य ही उन्हें उत्तम कर्म करने के लिए प्रिरणा देता है उशाओं को प्रकाशित करने वाले सूर्य के उद्य होते ही लोग उसकी इस्तुतियां करने लग जाते हैं उद्य होने के बाद सूर्य अपनी किरणों को तेज करता है और समस्त प्राड़ी मात्र के हित के लिए द्यू लोग को प्रकाशित करता है प्राता काल में लोगों के द्वारा की जाने वाली इस्तुतियों के बाद यह सूर्य रात्र में छिपी हुई प्रकाश में किरणों को प्रकट करता है और तब यग्य इच्छा करता है पर जो द्रोह करते हैं उनके लिए औुनत के द्वार खोल देता है। तब मनुष्य अग्नि में उत्तम दुधारू गाय के पवित्र घृत दूध आदिका हवन करते हैं तब वह सूर्य की किरणों के सहारे दिवलोक में जाता है तब उन्हीं किरणों के द्वारा प्रत्वी पर का पानी उपर आकाश में लाया जाता है जहां वे बादल बनते हैं ये बादल द्यावा प्रत्वी के बीच में फैले और पानी से भरपूर रहते हैं ये पानी बरसा कर अन्न उत्पन करते हैं अतह इन पानियों में उत्पादन शक्त भी भरपूर रहते हैं इनसे उत्पन अन्नों को प्राप्त कर प्राणी मात्र अईश्वर्यवान होते हैं जिस प्रकार सूर्य प्रकाशित होता है उसी तरह यह इंद्र भी उशाओं के समीप प्रकाशित होता है इस इंद्र के प्रकाशित होते ही सभी यग्यशील इसके लिए सोम प्रदान करते हैं उस सोम से सिंचित हुआ वह इंद्र आनंदित होता है इस सूर्य की किरणों से जब पानी बरसता है तब वनस्पतियां उत्पन्न होती हैं उन्हें खाकर गाएं रिष्ट पुष्ट होती हैं तब उनकी संततियों का विस्तार होता है फिर उनके दुगध घृताद का उपयोग हिंसा रहित यग्य में होता है अतह सब गाएं यग्य पर लाई जाती हैं वर्शा के अभाव में जो अन रहित पशु रहित और प्रयत्न रहित हो गए थे पानी के बरसने पर वे पुनह अन और पशु की प्राप्ति के लिए प्रतिदिन कर्म करने लग जाते हैं इस प्रकार मानो सूर्य ही जल बरसाकर उन्हें काम में न्युक्त क करते हैं तब सूरी की किरणे इस प्रत्वी पर आकर अगनी के साथ मिलती हैं और उस सोम हवी का भक्षण करती हैं हवी सूख्ष्म होकर सूरी किरणों द्वारा द्यूलोक में जाती है और उन किरणों की सहायता से वह सूख्ष्म हवी बादलों में जाकर पानी में मिल जाती ह फिर सूरी किरने जब बादलों को पेरित करती हैं तब वही हवी बरशा के द्वारा इस पृत्वी पर आती है और चारों और पानी हो जाता है बुराईयों को दूर करके उत्तमता को भेलाने वाले सजन की रक्षा के लिए इंद्र प्रजाओं का शोशन करने वाले दुस्तों का नाश करता है वह अपने लोहे के अस्त्रों से आकुरमन कारियों का नाश करता है इसी तरह राजा रास्त्र में बुराईयों को दूर करने वाले सज्जनों की रक्षा करे और प्रजा का शोशन करने वाले दुस्टों का नाश करे तथा वह हमेशा अपने पास सुद्रण शस्त्रास्त्रों को रखे बादलों को फाड़ कर जल को बरसाने वाली किरणे जब अंधकार पर प्रहार करती है तब वह अंधकार नस्ट हो जाता है और सूर्य उद्य हो जाता है अर्थात किरणों की द्वारा अंधकार के नस्ट होने पर सूर्य प्रकट होता है वर्षा के नौ होने पर उसका प्रभा दियू लोग पर पड़ता है अकाल या अवर्षन प्राडी मात्र का शोशन करता है सूर्य पानी बरसा कर शोशन करने वाले इस अवर्षन रूपी असुर को नस्ट करता है अवर्षन के कारण संतप्त दियू लोग और पृत्वी ने जब सूर्य को चमकते देखा तो बहुत प्रकाशित हुए तब सूर्य ने पानी को रोक कर सोने वाले बादलों को अपनी तीक्ष किरणों से शिथिल किया और उन्हें जल में सुला दिया अर्थात बादल जब सब पानी रोक कर बैठ गया तब सूर्य किरणों से तप्त होकर बादल पानी बनकर बरस पड़ा ग्रि प्रकाश्मान सूर्य की तरह यह इंद्र भी मनुश्यों का हिद करने वाली और रसों का हरण करने वाली केड़ों से प्रकाशित होता है। इंद्र के रत का चक्र हमेशा चलता रहता है। यह यग्य न करने वालों का कटर शत्र है। अतहवह ऐसे अयग्य शीलों को बहुत दूर कर देता है। अर्थात अपने पास नहीं रखता। हे वजधार्ण करने वाले इंद्र कठिनाई से नस्ट करने योग्य इस दुरगत एवं पाप से हमें बचा। तथा यश, बल और सत्य युक्त व्यवहार के लिए हमें हर तरह का अईश्वर्य दे। तुझसे अईश्वर्य प्राप्त करके हम सदा सत्य युक्त व्यवहार ही करें। कभी किसी से छल कपट ना करें। हम इंद्र के विशय में सदा अच्छे विचार ही रखें, उसके विशय में कभी भी हमारे बुरे विचार नो हो, हमारी उत्तम बुद्ध हमें न छोड़ें, उत्तम बुद्ध से युक्त होकर हम अन और धनों को प्राप्त करें, गाएं आदि अईश्वर्य प्राप्त करके ह हम एक साथ रहकर आनंदित हों संगठित समाज में रहने से मनुष्य की सुरक्षा होती है और सब के साथ रहने से आनंद आता है शत्रूओं को रुलाने के कारण देव का नाम रुद्र है यह वीर मरुतों के साथ रहता हुआ असुरू का नाश करता है मरुत वे देव हैं जो म परने तक शत्रूं से लड़ते हैं, रुद्र राजा है और मरुत सैनिक हैं, राजा स्वैंग भी शूर हो तभी उसके सैनिक भी शूरवीर हो सकते हैं, राजा और उसके सैनिक मिलकर असुरों और दुस्टों का नाश करें, इस प्रकार शत्रूं का नाश करके राजा प्रजा सदा किया करती है उसी प्रकार उन्नत के अनेक मारगों को जानने वाली उशा और रात्री हमें उन्नत करें उशा और रात्री में उशा सदा सोने के कलाबतू वाले कपड़े धारण करती है और सूर्य की शोभा से युक्त रहती है उशा की सुनहली किरने ही उसके कपड़े हैं और उसके बाद उदै होने वाला सूर्य उशा को अपनी शोभा प्रदान करता है इसी तरह पत्नी अपने पत्य की सदा सहायता करे तथा स्वैंग भी उत्तम वस्त्र पहन कर शोभा से युक्त बनी रहे और पति के साथ सन्युक्त होकर पति की शोभा से सुशोभित हो अंधकार का नाश करने और दिन लाने वाला सरवत्र संचारी सूर्य हमें सब सुख प्रदान करें वायु जल बरसा कर हमें आनंद देवे इंद्र और मेघ हमें उन्नत करें तथा सभी देवगण हमें हर तरह से सुखी रखें मनुष्यों को अपने जीवन सुख में बनाने के लिए देवों की सहायता अवश्य प्राप्त करनी चाहिए अनेक पकार की कामना करने वाले मनुष्य को चाहिए कि वह अपनी एक्छाओं को प्राप्त करने के लिए सब देवों के शरण में जाए और उनकी प्रार्थना करे अस्विनव सब जगह जाकर लोगों का पालन करने वाले हैं अगनि कर्मों का प्रेरक है जू लोक और प्रत्वी जल बरसाते हैं इस प्रकार सभी देव मनुश्यों की सहायता करते और उसे यश एवंग अन्नादि अईश्वर्य प्रदान करते हैं देवों की सद्धा पूर्वक इस्तुति करने से हर प्रकार का दुख दूर होता है ये देव धन देने वाले और पोशन करने वाले हैं इनके पास धन का बहुत बड़ा संग्रह है पर इनका धन संग्रह दान करने के लिए ही है इसी तरह मनुष्य धन संग्रह अवश्य करें पर उनका धन संग्रह अपनी स्वार्थ के लिए न होकर निर्धनों को दान करने के लिए हो धन की उत्तम उप्योगिता दान में ही है मित्र के समान हिदकारी और वरणीय देव हमारी प्रार्थना सुने तथा यग्य ग्रिह में चारो और से होने वाली इस्तुति भी सुने जल के देवता सिंधु का दान सरवत्र सूप्रसिद्ध है वह जल बरसाकर जल दान द्वारा लोगों पर जो उपकार करता है वह सरवत्र प्रसिद्ध है वह हमारी प्रार्थना सुने और खेतों को यथा समय जल से सीच कर हमारे खेतों को उपजाओ बनावे भयानक संग्रामों में केवल वही विजय प्राप्त कर सकता है जो वीर हो और देवों का भक्त हो वही जय प्राप्त कर अनेक अईश्वर्य प्राप्त कर सक तथा देव भी उन्हीं की सहायता करते हैं जो सुत रथ और प्रियरत हो अर्थात जिसका रथ प्रसिद्ध हो और जो अपने रथ को प्यार करते हो अर्थात जो बहुत संग्राम शील और वीर हो उसी की देवगण भी सहायता करते हैं और उसी को बलशाली तथा पुस्ट बना जो बलवान वीर अपने अनुयाईयों की रक्षा करता है उसके बल की सरवत्र सब लोग प्रशंसा करते हैं बल का उप्योग कमजोरों की और अनुयाईयों की सुरच्छा के लिए ही हो तभी उसका बल सरवत्र प्रशंसित होता है सभी मनुष्य संगठित होकर अपना बल बढ़ावें संगठन में रहने से मनुष्यों पर कोई भी शत्र सहसा आक्रमण नहीं कर सकता यदि कोई करता भी है तो संगठन शक्त के द्वारा उसका मुकाबला किया जा सकता है अतह सभी मनुष्य संगठित होकर अपनी शक्त बढ़ाएं ये देव सबका हित करते हैं फिर भी जो इनसे निसकार्ण द्वेश करता है तेड़े मार्ग से चलता है और यग्य नहीं करता वह अनेक मानसिक रोगों से ग्रस्त होता है इरिशा, द्वेश, क्रोध आदि मानसिक चिंताओं से वह सदा पीडित रहता है वह अपने से बढ़ों से इरिशा करता है और समान अस्तरवालों से द्वेश करता है और अपने निम्नतर के लोगों पर क्रोध करता है पर जो भगवान का भजन करते हैं और हमेशा सत्यमार्ग पर चलते हैं वे हमेशा आनंद और प्रसन्नता में रहता हुआ मानसित चिंताओं और रोगों से परे रहता है। जो देवों की भक्त करता है वह अस्वादियों से युक्त होकर भयंकर शत्रूं का भी विनाशक होता है। वह याचकों की उदारता पूर्वक सहायता करता है तथा सभी संग्रामों में शत्रूं का नाश करता हुआ आगे बढ़ता जाता है। देवों का भक्त कभी भी दरपूंक और पीछे हटने वाला नहीं होता क्योंकि देव सदा उसकी सहायता करते हैं। इसलिए बड़े से बड़े और भयंकर से भयंकर शत्र भी उसके सामने नहीं ठहर सकते। वीरों को देवें तथा यग्य करने वालों की प्रार्थना सुनकर उनकी रक्षा करने के लिए जाएं। देव जिसके यहां रमते हैं और आनंदित होते हैं उसे ये देव बलवान और अईश्वर्यवान बनाते हैं। इन्ही देवों में सब तरह के तेज़स्वी अईश्वर्य रहते हैं। ये देव प्रत्युपकारी हैं। इनका जो हित करता है उनका भी हित ये देव अवश्य करते हैं। मनुष्य अपने सामने जो भी अन पाए उसे प्रशंसा करते हुए खाए। मनुष्य कभी भी अन की निंदा न करे। क्योंकि अन मुख्य देव है और वही जीवन का आधार है। अतह सदा प्रसंचित से प्रशंसा करता हुआ अन का भक्षन करे। जो घोडों और लगामों पर अच्छी तरह नियंतर करना जानते हैं। ऐसे शत्रूं की हिंसा करने वाले नेताओं का कोई क्या अहित कर सकता है। अर्थात जो शत्रूं की हिंसा करते हैं। उनकी सभी वीर सहायता करते हैं। कभी भी उनका अहित नहीं करते। सभी देव हमें उत्तम रूपवान और सभी अलंकारों से युक्त संतानों को देवें तथा ये देव हमारे द्वारा बोली जाने वाली इस्तुतियों और घ्रताद हवियों को स्वीकार करें विजैशील तथा शत्रों को मच्छरों के समान मारने वाला वीर तथा अन्नका स्वामी राजा एवंग उनके पुत्र प्रजाओं को कष्ट न दें यदि कभी ये राजा एवंग उनकी संताने प्रजाओं पर अत्याचार करने लगें तो मित्रवत प्रजाओं का हित करने वा तथा लोगों द्वारा वरणीय राजा का सुन्दर और सुखकारक रत इन अत्याचारी राजाओं को कुचलता जाए तथा सूर्य के समान प्रकाशित हो यह प्रजातंत्र है वैदिक कालीन प्रजातंत्रीय शासन में अत्याचारी राजा को पदच्युत करके उसकी जगह उत गया है और उस पर अमर देव आकर बैठ गये हैं यह स्रेष्ठ उशा मानवों के सुखदाई निवास के लिए ज्यान पूर्वक यत्न करती है उसमें अपने आपको अंधकार से उपर उठाया है यही मनुश्यों का करतब्य है वे अज्याना अंधकार से अपने आपको उपर उठकर संपत्य को प्राप्त करें और दूसरों का निवास सुख पूर्वक हो ऐसा प्रयत्न करें यह उशा सब प्राणियों से पूर्व उठती है यह बहुत दान करने वाली उशा अन बल तथा धन को जीत लेती है सबसे पूर्व उठकर अपने कार्य में लगने से अन प् सबसे प्रथम स्थान में विराजमान होती है और उच्छ स्थान से सबको देखती है हे कुलीन उशा देवी मनुष्यों का तारण करती हुई तू मनुष्यों के लिए जिस समय अन्न का भाग देती है उस समय देव सूर्य के सामने हमें निस्पाप बताने मनुष्यों का ता का योग्जिभाग देना चाहिए आवश्यक भोग साधनों के अभाव में मनुष्य सुख से नहीं रह सकेंगे इस प्रकार धन का बटवारा ही मनुष्यों को सुखी और निसपाप बना सकता है आवश्यक भोग के नव मिलने पर मनुष्य पाप में प्रवित्त होता है हविर भाग लेने ऊशा प्रतिदिन आती है, कीर्थ को धारण करती है, इस्तुति सुन्ती है और घर घर पहुच्छती है घर घर में प्रकाश करती है धनों में सेष्ट धन प्राप्त करती है इस्तरी भी प्रतिदिन हवन करे, यश कमावे, घर में प्रकाश करे, हे उत्तम भाशन करने वाली उशा, तु भग की और वरुन की बहिन है, तु सब देवों में पहली है, तु इस्तुति प्रारम्ब कर, बाद में जो पापी है, उसे दक्षता पूर्वक चलने वाले रत से उसे पकड़ें, इस्त्री उत्तम और मीठे भाशन करें, सौभाग्यशाली हो, दिव्य भाव वालों में पहली हो, इश्वर की भक्त करें, जो पापी हो, उसे पकड़ कर दंड दिया जाए, मनुष्य सदा सत्यवारी ही बोलें, अगनि प्रदिप्त करें, हवन करें, तब उन के लिए तेजस्वी उशा अंधकार में छिपे हुए धन प्रकट करेंगी, उशा काल स्वास्थ दायक है, अतह इस समय उठकर हवन करना चाहिए, बिरुद्ध रूप रंगवाली रात्री और उशा क्रम से संचार करती है, एक चली जाती है, तब दूसरी आती है, इन दोनो में से एक अंधकार से सब को ढख देती है, और दूसरी अपने तेज से सब को प्रकाशित करती है, जैसी उशा आज आई है, वैसी ही कल भी आएगी, यह अनिंद उशा वरुण के दीर्गिस्थान की सेवा करती है, एक एक उशा तीस योजनों की परिक्रमा करती है, यह उश में से उतपन्न होई है, चूकि रात के बाद ऊशा आती है, अतह मानों ऊशा रात्र में से उतपन्न होती है, यह उशा नियमा नुसार चलती है, सत्य वरत का यह उशा उलंगन नहीं करती, और प्रतिदिन निश्चत समय पर आती है, हे दिव्य उशा तू अपने शरीर को और सजा धजाकर सुन्दर कन्या के समान अपने पूजनी पतिदेव के पास जाती है। अपने सरीर के ओयों को बताने के लिए प्रकट करती है। अंधेरे को दूर करती है। यह कल्यान करने वाली उशा दूर जाती सी दिखाई देती है। पर फिर से उसी स्थान पर आ जाती है। सूर्य किरणों को देने वाली हमारे कल्यान कारी यग्य का संपादन करने वाली यह उशा प्रकाशित होती रहे और वह हमें धन प्रदान करे। अग्न के प्रजलित होने पर उशा आती है और अंधकार को दूर करती है। सूर्य अधिक तेजस्वी होता है। यह सविता देव हमें धन प्राप्त करने और वीपाद और चतुसपादों को जाने के लिए मार्ग बताए। अर्थात उशा के आने के बाद हमारे मनुश्यों, गौवों और भोडों को आने जाने का मार्ग खुला हो जाए। बर्प के पढ़ने से मार्ग बंद हो जाता है। और उशा काल में सूर्योदय के होने पर बर्प पिघल जाती है। और आने जाने के लिए मार्ग साफ हो ज यह उशा प्रतिदिन आकर मनुश्यों की आयु कम करती है अर्थार प्रतिदिन इसके उद्य के साथ ही मनुश्य की आयु के एक एक दिन घटते जाती हैं इसलिए उसा को यहां मानवी आयु की इन्सा करने वाली बदाया है यह उशा गत उशाओं में अंतिम और आने वाली उशाओं में प्रतम है यह स्वरगीय कन्या उशा प्रकाश का रंगीन वस्त पहनती है और प्रतिदिन पूर्व दिशा से उपर आती हुई दिखाई देती है यह हमेशा सत्त्यमार्ग से जाती है जैसे विदुशी इस्त्री उत्तम मार्ग से जाती है उसी तरह दिशाओं में किसी तरह से बाधा न पहुँचाती हुई यह उशा आ रही है जिस प्रकार यह उशा सत्यमार्ग से जाती हुई प्रकाशित होती है उसी तरह इस्त्रियां भी सत्यमार्ग पर चलती हुई तेज से युक्त हों सत्यमार्ग से चलने पर तेज की प्राप्त होती है शुद्ध और स्वक्ष की हुई छाती जैसी सुन्दर यह उशा दीखती है अत्मा जैसे एक सुन्दर गायक अपने अलापों के सभी ओयों को स्पस्ट करता है उसी तरह यह उशा अपने सुन्दर ओयों को प्रकट कर रही है जैसे एक सुंदरी तरूनी अपना सौंदर्य प्रकट कर रही है उसी तरह यह उशा अपनी प्रभा दिखा रही है जिस प्रकार घर में रहने वाली इस्त्री सोते हुए घरवालों को जगाती है उसी तरह उशा सबको जगाती है व्यापक अंतरिक्ष लोग के पूर्व दिशा के भाग में किरणों को उत्पन करने वाली उशा ने अपना धोज भैराया है द्यावा प्रतिवी रूपी दोनों माता पिताओं के पास रहकर यह उशा स्रेष्ट प्रकाश को अंतरिक्ष में भरपूर भर देती है अंतरिक्ष का सब स्थान उशा के प्रकाश से भर जाता है विस्तृत होने वाली उशा स्वकिय या परकिय का भेद नहीं करती सभी पर अपना प्रकाश समान रूप से डालती है और सब के सामने अपनी सुन्दरता प्रकट करती है सब पर अपना प्रकाश डालती है और उसे सुन्दर बनाती है जो उसके सामने आता है उसे सुन्दर बनाती है निर्दोष शरीर से प्रकाशित होने वाली उशा छोटे या बड़े अर्थात किसी का भी त्याग नहीं करती संपूर्ण विश्व बिना किसी भेद भाव के प्रकाशित होता है भात्रहीन इस्त्री जिस प्रकार निराश्चित होने पर वापस अपने माता पिता के पास चली जाती है अत्मा जिस प्रकार कोई विधवा धन प्राप्त करने के लिए नयायाले चढ़कर जाती है उसी तरह सुन्दर वस्त पहन कर पती की इच्छा करने वाली यह उशा हस्ती हुई अपनी सुन्दरता को प्रकट करती है दिन के होते ही यह उशा समाप्त हो जाती है अतह यह कभी दिन रूपी अपने भाई के साथ नहीं रहती इसलिए दिन रूपी भाई के नौ होने से यह उशा अपने पिता ड्यू लोग के पास चली जाती है छोटी बहिन अपनी बड़ी बहिन के आने पर अपनी जगह खाली कर देती है यहां रात्र छोटी बहिन और उशा बड़ी बहिन है उशा के आते ही रात्र जगह खाली कर देती है इस उशा को देखते ही रात्र दूर चली जाती है सूर्य की किरणों से प्रकाशने वाली यह उशा अच्छी तरह चलने वाली किरण समुहों के समान सुरूपता को समान तया व्यक्त करती है जो उशाएं इससे पूर्व जा चुकी हैं उनमें से अंतिम उशा के पीछे से एक-एक नई उशा करम से आती हैं इसलिए पूर्व की तरह ये आने वाले नए दिन अर्थात नई उशाएं हमारे लिए परयात धन ले आएं और उस धन के साथ ये उशाएं प्रकाशती रहें हे धन वाली उशे दाताओं को जगाओ न जागने वाले सोते रहने वाले कंजूस बनिये सोते रहें उन्हें लाव न मिले क्योंकि वे दान नहीं करते हे धन वाली उशा जो धन का दान करते हैं जो अपने धन का यग्य करते हैं उनके लिए धन के साथ प्रकाश दो हे शुब्रभाशन करने वाली उशा प्राड़ियों की आयुकम करने वाली तूं इस तोत्र पाठ करने वाले के लिए धन के साथ प्रकाश दे यह तरूरी स्त्री उशा पूर्वदिशा से प्रकाशित हो रही है इसने लाल रंग के घोडे अपने रत में जोडे हुए हैं घर में यग्य की अगनी प्रज्वलित होगी। उशा के प्रताश के प्रकट होते ही पक्षी अपने घोसलों से बाहर उड़ने लगते हैं। जिनके पास अन्न है वे भी यग्य करने लगते हैं। यह सब कारे उशा के उदय के पश्चात ही होता है। हे उशा अपने घर में रहकर यग्य और दान करने वाले मनुष्य के लिए तुम बहुत सा धन लाकर दे। हे प्रशंसनी उशाओं मेरे इस इस्तोत्र से तुम्हारी इस्तुत हो रही है क्योंकि तुम इस्तुत के योग्य हो। हे उशाओं तुम हमारी उन्नत करने की इच्छ से हमारी उन्ठ करो, तुम्हारे संरक्ष्ण से सुरक्षित होकर हम सैकडों और हजारों तरह के धन और अन्न प्राप्त करें। प्राता कालीन सूर्य अपनी किरणों में अनेक स्वास्थिप्रद पोशन तत्व रूपी तत्व लाकर मनुश्यों को प्रदान करता है पर जो विद्वान इस बात को जानते हैं वे ही सुर्योदय से पूर्व उठकर सूर्य प्रकाश में नहित पोशन तत्वों को प्राप्त रहते हैं जो इन पोशन तत्तों से लाव उठाता है उसकी आयू बढ़ती है वीर्य बढ़ता है और वह पुस्ट होकर समस्त अईश्वर्य प्राप्त करता है जो दानी मनुष्य सवेरे उठकर याचकों को धन दान करता है उसे उत्तम गौवें धन और घोड़े आदि मिलते ह और इंद्र भी इसे उत्तम अन प्रदान करता है जो धन का दान करता है उसकी सब देव सहायता करते हैं पर जो इकठा करके रखता है उसका धन नस्ट हो जाता है जो सबेरे उठकर देव के पास जाता है उसे हर तरह का धन और उत्तम कर्म करने वाली संतान प्राप्त होती है तथा देव के उत्तम आशिरवाद से वह बढ़ता है दानशील पुर्ष धन भी प्राप्त करता है और उत्तम संताने भी प्राप्त करता है और ईश्वर की कृपा से वह हर तरह से बढ़ता है यग्य करना एक स्रिष्टतम कर्म है जो यग्य सदा करते हैं उनके लिए सभी नदियां सुख देती हैं जो धन का दान करके सब को पूर्ण करते हैं और सब को संपन्न बनाकर प्रसंद करते हैं उनके लिए गाएं घी की धाराएं प्रदान करती हैं जो दान करता है वह हर प्रकार से अईश्वर्य संपन्न होता है अईश्वर्य एवं सुख को प्राप्त करने का यग्य और दान उत्तम साधन है जो अपने आश्चतों या याचकों को धन धान देकर तिर्प्त करता है वह हर तरह से सुख प्राप्त करता है वह देव के समान होकर उनमें जाकर विराजता है जल प्रवाह उस दानी के लिए तेजस्वी जल देते हैं और यह प्रत्वी भी उसके लिए सदा धाने से भरी रहती है उसे चारों और से हर तरह के अईश्वर्य प्राप्त होते हैं, जो लोगों को धन का दान करते हैं, अपने आश्चितों को धन धान इसे संब्रिद्ध करते हैं, उन्हें भी सब तरह के अईश्वर्य मिलते हैं, द्यू लोक में भी सूर्य उन्हीं के लिए हर तरह के प्रदान करता है वे दीर घकाल तक जीवित रहते हुए उस अमरत्व की उपासना करते हैं तथा अपनी आयू बढ़ाते हैं धन के दान से लोग प्रसंद होकर दानी के प्रति अपनी शुभ कामनाएं रखते हैं इससे उस दानी की आयू बढ़ती हैं जो अपने धन से देवो को हवी देकर और मनुष्यों को दान देकर त्रिप्त करते हैं वे कभी दुखी और पापी नहीं होते जो विद्वान सदा उत्तम ब्रतों का आचरण करते हैं वे शीघ्र ब्रिद्ध नहीं होते यम नियमादी ब्रतों के आचरण करने से मनुष्य शीघ्र ब्रिद्ध नहीं ह वह स्तदा ही मानसिक चिंताओं और शोक से पेडित रहता है। राजा ऐसा वीर और पराक्रमी हो की कोई भी शत्र उसकी हिंसा न कर सके। ऐसा शूर राजा अपने यश्च को बढ़ाने के लिए यग्यों को करे। यग्यों को करने से यश्च फैलता है। यग्यों का विस्तार नदियों के किनारे पर किया जाए और उन यग्यों में बुद्धि पूर्वक ज्यान से भरे इस्तोत्रों का गायन किया जाए जो तेजस्वी पुरुष लोगों के प्राणों की रक्षा करता है देवों की प्रार्थना करता है और लोगों को भरपूर दान देता है उसका यश कभी नस्ट नहीं होता और वह स्तरवत्र फैल जाता है। सोने के अलंकारों से सजे हुए तथा घास आ दिखाकर हिस्ट पुस्ट हों। ऐसे उत्तम घोडों को वश में रखकर उन्हें उत्तम रीति से शिक्षित किया जाए। आनंद देने वाले दस साधनों का स्वामी आत्मा दशरत है। सभी रूपी अस्वों को वश में कर सकते हैं। सब बंधूं के समान परस्पर प्रेम भाव से रहें। सभी मनुष्य हिस्ट पुस्ट होकर रथादियों के स्वामी हों। अरथाद सभी धनवान बनें तथा यश्प्राप्त करने की इच्छा करें। यह शरीर जीवन से युक्त रत है। उसको धारण करने वाले पज्ज्र प्राण हैं। यह सभी प्राण इस शरीर में एकत्र होने से परस्पर भाई हैं। और परस्पर एक दूसरे से बधे हुए हैं। आत्मा जैसे स्रेष्ट तक्ट को धारण करने के कारण यह प्राण अरिधायस हैं। इस देह में गतिप्रदान करने वाले तक्ट गौव हैं। साथ प्राण और आठमी वाक तथा आत्मा, मन, बुद्ध इन तीन प्रमुख तत्वों को सदा सनमार्ग में प्रेरित करना चाहिए। राजा की नीति प्रेत्न करने वालों को उन्नत करने वाली तथा उत्तम गुणों से युक्त हो ऐसी नीति रास्ट को धारण करने में समर्थ होती है। ऐसी नीति सज्जनों का संरक्षन करती है और दुष्टों को चाबुक के समान दंड देने में भी समर्थ होती है। ऐसी नीती पर चलने से रास्ट की प्रजाओं को सभी तरह के भोग्य पदार्थ प्राप्त हो सकते हैं पुरुष जहां तक हो वहां तक ग्रिह कारियों में अपनी पत्नी की सलाह अवश्य ले अपनी पत्नी के विशय में पति छुद्र विचार न रखे यह अगनी अपनी ज्वालाओं से घी का भक्षन करके और अधिक तेजस्वी होता है अगनी देवों को बुला कर लाने वाला, उपासकों को धन देने वाला, अरणी से बल पूर्वक मतने पर उत्पन होने वाला है ऐसे अगनी का उसी प्रकार सम्मान करना चाहिए, जिस प्रकार वेदग्य ब्राम्भर का किया जाता है ज्यू लोक में चारो और गमन करता हुआ, सूर्य सब को स्वास्थ प्रदान करता है उसी प्रकार अगनी भी अपनी किरणों से सब को स्वास्थ प्रदान करता है यह अत्यंत पूज्य और अंगरस की विद्या जानने वालों में सर्वस्रेष्ट है इसलिए सब इसकी ग्यान युक्त इस्तुतियों से उपासना करते हैं प्रजाओं का अगणी नेता ऐसा है कि जिसके सामने आकर दिन्ह से दिन्ह तथा इस्थिर रहने वाले शत्र भी विचलित हो जाएं और उसी तरह सूख जाएं जिस तरह अगनी के सन्योग से पानी सूख जाता है वह शत्रों को पराजित करके उन पर शासन करने वाला हो जो युद्ध से पीठ दिखा कर न भागे अपितु हाथ में धनुश लेकर आगे बढ़ता चला जाए ऐसा तेजस्वी वीर पुरुष ही लकडियों को काटने वाले फरसे के समान द्रोह करने वाले शत्रों को काटने वाला होता है यह अग्रणी बहुत बलशाली है इसलिए इसकी निर्बल और बलवान सभी प्रार्थना करते हैं अपने उपासकों को सब अईश्वर्य प्रदान करता है तथा शत्रों को नश्ट कर देता है यह अग्रणी प्रकाश की अपेक्छा अंधकार में और अधिक देजस्वी होता है यह अपने सहायकों की रक्षा और शत्रों को दूर करता है यह पुझ्यनिय अग्री सभी स्थलों में वायु के समान गर्जना करता है कल्यार की प्राप्ति के लिए सभी देव इसी के बता वक्त समर्पित की गई हवियों को ही स्विकार किया यह अग्रणी सब के साथ समान विवहार करने वाला पुझ्य सत्यपालक और घरों की रक्षा करने वाला है सारे देव हवी भक्षण के लिए इसके पास आकर इकठे होते हैं देवों के हवी भक्षण के लिए अग्ने मु जरूरत नहीं पड़ती यह हमेशा कुछ साह से भरपूर रहता है इसलिए सब इसकी सेवा करते हैं यह अग्रणी अत्यंत बलवान तेजस्वी तथा पशुओं को देने वाला है इसलिए सभी स्थानों में उसकी इस्तुति सर्व प्रथम की जाती है यह अग्रणी पास से भी की देदिप्यमान दीखता है अतह सतकार के योग्य है यह अग्नी हमें उतकृष्ट धन दे और हम उस धन का उत्तम उपभोग कर दीरगायु प्राप्त करें अपने कर्मों को पूरा करने के लिए यह अग्नी उत्तम होता है यह अन्यों के भी कर्मों को पूर्ण करता है यह अपने उपासकों के लिए हर तरह के पदार्थ इवंग धन देता है सत्त के मार्ग पर चलने से और नम्रता पूर्वक दिवहार करने से ही यह अगणी प्रसंद रहता है यह सदा सामर्थ युक्त रहता है कभी छीन नहीं होता यह सरवत्र प्रकाशित होता हुआ बल्वान अगणी सभी जगह अपना निमास स्थान बनाता है यह अगणी घरगर में प्रजवलित होता है इसके जलने से यग्यका ग्यान होता है यह बुद्धिमान तथा उत्तम कर्म करने वाला है हम बुद्धि पूरवक्त और आदर से अग्नि को आहुतियां देते हैं अतहवह हमें हर तरह के संकटों से बचावे यह अपने हाथ में सदा धन को धारण किये रहता है पर यह धन यथा भिलाशी उत्तम कर्म करने वालों को ही देता है दुस्टों और दुराचारियों को नहीं यह अग्रणी संगठन के कारियों में सहायता देकर सुख बढ़ाता है यह राजा की तरह प्रजा का पालन करता है तथा यग्यों में बिग्न करने वाले धूर्तों से बचाता है वह अग्रणी बुद्धिदाता प्रिर्णा देने वाला सब का प्रिय है उसी से सब मनुष्य प्रिर्णा प्राप्त करते हैं उसी रमडिय अग्निकी सब इस्तुति करते हैं जो साधक और परिपक्व बुद्धिवाला होते हुए भी इंद्र पर शद्धा रखता है उस साधक की यह इंद्र सहायता करता है और उसे आगे बढ़ाता है तथा अभिष्ट पदार्थ की प्राप्त के लिए इंद्र उसे आगे बढ़ाता है यह इंद्र बड़ा सामर्थ अतह भर्ण पोशन के साधन अन्न के लिए किये जाने वाले युद्धों में यह इंद्र वीर मरुतों के साथ मिलकर शत्रनास का कार्य बड़ी ही कुशलता से करता है इसलिए समर्थ लोग भी इस इंद्र का आश्रे उसी प्रकार लेते हैं जिस प्रकार वीरगन युद्ध मे बलवान भोड़े का आश्रे लेते हैं यह इंद्र मेगों को जल से पूर करता है कश्ट देने वाले असुर को मारता है यह इंद्र शत्रूं के लिए रुद्र के समान भयंकर रूप वाला भक्त के लिए मित्र के समान हित करने वाला उत्तम सुख देने वाला तथा सब के द यह अकेला ही अनेक शत्रूं को मार सकता है पर सब शत्र मिलकर भी इसे नहीं मार सकते। प्रज्डलित समिधाओं के समान तेजस्वी यह इंदर अपने शक्चिसाली सनरक्षन के साधनों से शत्र के अभिमान को ठंधा कर देता है और अपने भक्तों को आगे लेचलता है। बहुत से शत्रूं को मारने पर भी यह इंदर निश्पाप ही बना रहता है। शत्रूँ से मार खाना पाप है पर उन्हें मारना पाप नहीं है जो मनुष्य अपने प्रयत्नों से प्रगति करता है वह इंद्र की तरह इस्तुति के योग्य और प्रशंसित निय होता है वह दुस्टों का नाशक होने के कारण भी सबके द्वारा प्रशंसित होता है वह नि शत्रू को सीघ्र ही सुखा देवें, वाडी सदा उत्साह बढ़ाने वाली हो, सभी ऐसी उत्तम वाडी बोलें, जिससे सुनने वाले और बोलने वाले दोनों का उत्साह बढ़ें, धन शक्त बढ़ाने वाला हो, सदा सुविचारों से युक्त रहे, इंद्र से रक्षित मनु पर लोगों पर अत्याचार न करे उत्तम मार्ग से चलने वाला व्यक्ति हमेशा उपद्रवों से रहित होकर आगे ही बढ़ता जाता है यह इंद्र सर्वव्यापक होने से पास भी है और दूर भी है इसलिए वह सब जगह से अपने भक्तों की रक्षा करता है इंद्र हिंसक दुष्ट जन पर ही क्रोध करता और उसे ही मारता है सज्जन को नहीं वह अपने भक्तों के यश्की रक्षा करता और मित्र के समान उसका हित करता है यह इंद्र अपनी प्रशंसा करने वालों की पाप से रक्षा करता है और दुष्ट गुद्धियों से युक् इंद्र को प्रकट किया है और इसी कारण इंद्र राक्षसों के हंता के नाम से प्रसिद्ध हुआ है इसी प्रकार राजा राक्षसों का नाश और ज्यानियों की रक्षा करे प्रजा भी इन गुणों से युक्त व्यक्ति को ही राजा बनावे जैसे पुत्र पिता को बुलात आते हैं वैसे यज्मान, इंद्र देव को बुलाते हैं। बुलाए जाने पर यहुआ दूर देश से भी अपने भक्त के घर जाकर उसे बहुत धन देता है यह इंद्र स्रेश्थ कर्मों को करने वाला है इसके घोड़े भी इसे उत्तम कर्मों की तरफ ही प्रेरित करते हैं यह अपने घोड़ों के द्वारा यग्य में जाकर सौम पीता है इसी प्रकार राजा बड़ा स्रेष्ट कर्म करे तथा यग्य में जाकर सोम अरथात ब्रह्म ज्यानियों से ब्रह्म ज्यान का उपदेश ले जिस प्रकार ढूरने वाले गायों के बाड़े को ढूर निकालते हैं तथा बहुत बड़े पहार के अंदर भी छिपाकर रखे हुए पक्षियों के बच्चों को ढूर निकालते हैं उसी प्रकार सूर्य ने अंतरहित बादलों में छिपे हुए पानी के संग्रह को खोज निकाला और उसे बरसा कर इंदर ने मानों मनुष्य के लिए अन्न के द्वारही खोल दिये पानी बरसने से अन्न बहुत उत्पन्न होता है यह स्पस्ट ही है इंद इंद्र नदियों के जल प्रवाह को मुक्द करता और चलाता है तब वे प्रजा के पास पहुचती हैं वे जल प्रवाह काम दुहा गाय के समान प्रजाओं की हर कामनाओं को पूर्ण करती हैं इसी तरह राजा अपने देश में नहरों द्वारा प्रजाओं के पास पानी प जैसे विद्वान लोग रत को उत्तम कार्य के योग्य बनाते हैं, वैसे स्तोता लोग इंद्र के योग्य स्तोत्र कहते हैं, जैसे सारती बल्वान घोड़े को और अधिक बल्वान और विजय के योग्य बनाते हैं, वैसे स्तोता धन पाने के लिए इंद्र में अधिक उत्सा इंद्र युद्ध में उत्साह से जाता है और तेजस्वी धनों का दान करने वाले तथा अतितिका सतकार करने वालों के जय के लिए शंबर आदिका नाश करता है तथा उनेक तरह के अईश्वर्य प्रदान करता है इंद्र सब युद्धों में केवल स्रेष्ट मनुश्य की ही रच्छा करता है तथा ऐसे मनंशील स्रेष्ट मनुश्यों को तंग करने वाले दुस्ट पुरुशों को दंड देकर अपने शासन में रखता है पर जब हिंसक बहुत जादा उपद्रव करने लग जाते हैं तब यह इंद्र उन्हें उसी प्रकार भस्म कर देता है जिस प्रकार अगनी पदार्थों को भस्म कर देती है राजा भी सदा स्रेष्ट मनुश्यों की ही सहायता करें तथा इसका धान रखें कि उपद्रवी हिंसक ऐसे मननशील ग्यानियों को कभी तंग न करें यदि तंग करे तो उन्हें दंड देकर नियंत्रण में रखे या फिर विनस्ट कर दे यह शूर वीर तथा अन्य वीरों को प्रिरणा देने वाला इंद्र शस्त्र हाथ में लेकर शत्रू के पास जाता है तब वह शत्रू को चुप करा देता है उसके भैसे शत्रू दल में सन्नाटा चा जाता है तब वह इंद्र अपने चाहने वाले भक्तों की रख्षा करता है और रिशी और मनुश्यों में सुख का बिभाग करता है बल के कर्म करने वाला यह इंद्र इस्तुत से प्रसन्न होकर सुखदाई पदार्थ देता है और दिन जैसे सूर्य का प्रकाश बढ़ाते हैं वैसे स्तोत्र इंद्र की शक्ति बढ़ाते हैं द्यव और प्रत्वी युद्ध में इंद्र की सहायता करते हैं और देव इसे अपना नेता चुनकर उसे अन्न पहुंचाते हैं सभी समाज उत्साह वाले देव इस इंद्र को आगे स्थापित करते हैं अर्थात इंद्र युद्धों में सबसे आगे रहता है इसलिए इस इंद्र की शक्तिका कोई मुकाबला नहीं कर सकता इंद्र सबका समान पूज है इस तोता लोग बल से कारियों में उसे ही लगाते हैं सुख की अभिलाशा करने वाले उस इंद्र की उपासना करते हैं पत्नी और पत्ति मिलकर इंद्र के लिए यग्यर चाते हैं वे दोनों जन स्वर्व जाने और गौव आदि पर शुप्राप्त करने की अभिलाशा से इंद्र को हर तरह से प्रसन करते हैं असुर जल और प्रत्वी को घेर कर अपने अधीन रखते हैं इंद्र उनका घेरा तोड़कर प्रत्वी और जल को मुक्त करता है यह इंद्र का बड़ा पराक्रम है यह यग्य ना करने वाले को दंड देता है जो इंद्र को चाहता और उससे मित्रता जोडता है वह उसकी रक्षा करता और उसके लिए आनंद से लड़ता है वह हमेशा अपने मित्रों के अनकूल ही कारे करता है और उन्हें पर्याप्त धन देता है जब यग्य में इस्तोत्र द्वारा इंद्र को पुकारते हैं तब वह आकर इस्तुति और हवी प्राप्त करता है और शत्रूँ को मारने के लिए नवीन इस्तोताओं की पुकार भी सुनता है यह शत्रूं को मारने के कार्य में हमेशा सजग रहता है कभी भी वह शत्रुदलन के काम में असाउधान नहीं रहता इसी तरह राजा भी शत्रुदलन के कार्य में सदा साउधान रहे इंद्र दुरबुद्ध और दुस्ट विचार वालों को प्रजा के बीच नहीं रहने देता वह अपने भक्तों से दुश्मन कासा व्योहार करने वालों को मारता है तथा उहें मार्ग से दूर करता है इस्तोता इंद्र के सहाय से शत्र को पहले आक्रमन में ही जीत लेना चाहते हैं और थोड़े दिनों में अपनी अभीष्ट सिद्ध करना चाहते हैं इंद्र प्रतेक व्योहार में बाधक शत्र को मारता और अपना दान यजमानों की ओर प्रेरित करता है उसके दान सदा कल्यान करने वाले होते हैं केवल इंद्र ही उस सत्य के स्थान को जानता है और वही विद्वानों के सामने उस सत्य स्थान का वर्डन करता है तब ग्यानी जन उस स्थान को देखते हैं उसका साक्षातकार करते हैं अतह इंदर को उस सत्यस्तान का प्राप्त कराने वाला कहा है। ब्रती हीनओ को ब्रती लोगों के अधेन रखता है। उनके करोध को भी दूर करता है। इंदर के पराक्रम से ही उसके भगतों में बल आ जाता है। वे इंद्र से रक्षित उसी की आग्या में रहना चाहते हैं। इंद्र के देखने मात्त से लोगों में बल का संचार होने लगता है। और वे हिंसकों को विनस्ट करने लग जाते हैं। उत्तम कर्म करने वाले जन इंद्र को ही अपना आश्रे स्थान बनाना चाहते हैं इंद्र वज्र से शत्रू को मारता है वह इस कार्य में परवत को साथ ही बनाता है वज्र में कई परव होने के कारण उसे परवत कहा जाता है यह इंद्र का शस्त है इंद्र और उसका वज्र ये दोनों मिलकर शत्रू का नाश करते हैं इंद्र के सभी विरोधी मारे जाते हैं जब शत्र अधिक मारे जाते हैं तब उनके मृत देहों से युद्ध छेत श्मशान दिखाई पड़ता है इंद्र के पाउं बहुत बड़े हैं अर्थात इंद्र में आक्रमण करने की शक्त बहुत है अतहव इंद्र अपनी शक्त से शत्रू को चूर चूर कर देता है युद्ध में मृत्कों का ढेर लग जाता है और वह स्थान भयानक और बहुत बुरा दिखाई देता है इंद्र ऐसे श्मशान समान भयानक स्थानों में शत्रूओं को बड़ी संख्या में मारता है इंद्र ने इस युद्ध में देड़ सौ असुरों को मारा उसका यह कार्य प्रशंसा के योग है इंद्र शत्रूं को किस प्रकार घेरा जाए इस विध्या में बहुत प्रमीड है इसलिए वह शत्रूं को आसानी से मार देता है इंद्र के शत्र भ्यंकर और रंग विरंग शस्तास्त्रवाले होते हैं उनको वह मारता है जब राक्षस और दुस्ट बहुत बढ़ जाते हैं और वे सरवत्र अत्याचार करने लगते हैं तब उनके अत्याचारों को देखकर प्रत्वी कापने लगती है और उसी तरह दूलोक भी कापने लगता है तब इंद्र इन अत्याचारियों पर आक्रमण करता है और अपने श हस्तंओं धन तक दे सकता है वही उसका सच्चा भक्त है और ससे ही इस्थिर धन प्राप्त होता है जो इंद्र को हव देता है उसे ही इंद्र धन प्रदानaşWow Bellarm Life, विद्द्वानों की कि चार सुख इस मंत्र में बताएं हैं रिस्ट पुस्ट होकर स्वस्थ रहना इंद्रियों से उत्तम व्यवहार करना पत्नी की अनुकूलता ऐश्वर्य साली होकर दान में तक्पर होना कर्मशील और पुरुशार्थी मनुस्य रक्षा के लिए तथा बल प्राप्त करने के ल प्राप्त नशील और संगठित होकर बुद्धि पूर्वक वायू का स्तवन करें वायू देव सदत पुरुशार्थ और शक्ति का प्रतीक है वह सदा गति करता रहता है इसलिए वह शक्तिमान है वायू अपने रथ में उत्तम घोडों को जोडता है और गति करता हुआ यू लोक और उषा को प्रकाशित करता है वायू के समान मनुष्य सदा प्रयतनशील होकर दूसरों को भी जाग्रत करें तथा उन्हें प्रयतनशील बनाए यह वायू सदा कर्म करता है इसलिए उशाएं इसके लिए वस्त्र बुनती हैं अर्थात अपनी किरणों द्वारा इस वायू में जीवन शक्त स्थापित करती है उशह काल की वायू जीवन शक्त से भरपूर होती है इस समय गाएं जो दूद दुहती हैं वह मानों अम्रत ही होता है इन्ही हवाओं के कारण नदियों में पानी उपर आकाश में जाता है और बरसकर फिर नदियों में आता है अर्थात वरिष्ट का कारण भी यह वायू ही है बल्वान शुद्ध पवित्र भावना वाले तथा शीगता से कारे करने वाले जन्व इस वायू के इस्तुति करते हैं जो भैभीत और निर्बल हैं वे भी इस वायू की शर्ण में जाते हैं क्योंकि वे जानते हैं कि यह वायू दुस्टों से धार्मिकों का संरचन करता है यह वायू अत्यंत स्रेश्ट होने के कारण सोम रसों को पीने के लिए प्रतम अधिकारी है समस्त गौवें इसके लिए अपने दूद को देती हैं पापों से रहित तथा यगशील मनुष्य की हवी को ही वायू स्विकार करता है हे वायू तुम्हारे लिए यह यग्य चल रहा है इसलिए अपने रत पर बैठ कर तुम आओ और यहां आकर तुम सोम रस पीओ सोमरस पत्थरों से कूट कर शुद्ध करके तयार किया जाता है यह रस निर्मल दिप्तिवाला और अनेक तेजों को धार्ण करता है वायू इस सोमरस का भाग सबसे प्रथम गहन करता है हे वायो तुम हमारे यहां सोमरस को पीने के लिए अनेक घोडों से आओ यह रित्व के अनुसार सोमरस तयार किया गया है ये सोमरस सूर्य के संपर्क में आने के कारण सूर्य के समान तेजश्वी हो गया है इसलिए यह वेर्यवान है इंद्र और वायू दोनों हमारी रक्षा करने के लिए आवें और हमारे पास आकर हमारे द्वारा तैयार किये गए सोमरस को पीवें और प्रसन्न होकर आनंद दाय अईश्वर्य हमें प्रतान करें इन इंद्र और वायू की बुद्धियां यग्यों को प्रेरिद करें ताकि हम इन दोनों के लिए सोमरस तयार करें उन सोमरसों को ये दोनों देव हमारे पास आकर पीवें ये तेज़स्वी सोमरस कूट पीस कर निकाले जाते हैं और चानकर उत्तम बरतनों में भरे जाते हैं इन रसों को छानने की छलनी भेंड के बालों की बनी हुई होती है इन बालों में छनकर यह रस शुद्ध हो जाता है जो मनुष्य सोते रहते हैं उनके पास यह वायू नहीं जाता अर्थात जो सोते हैं वे वायू से लाभ नहीं उठा सकते इंद्र और वायू दोनों हमेशा ऐसी जगह ही जाते हैं जहां सोम कूटने के पत्थरों की आवाज हो रही हो जहां वेद मंत्र बोले जा रहे हूं और यग्य चल रहा हो जो सबेरे उठकर यग्य करते हैं वे ही वायू से जीवन शक्त प्राप्त करते हैं इस सोम को जैशील लोग ही पाने में सफल होते हैं यह सोम परवतों में बहुत उचे स्थलों पर प्राप्त होता है अतह इतनी उचाई पर सर्वसाधारन जन नहीं जा सकते अत्यधिक शाहसी और उद्योग शील ही प्राप्त कर सकते हैं इस सोम रस में गाय का दूध मिराया जाता है तब देवों को दिया जाता है वायू के घोडे बहुत तेज और शक्तिसाली हैं कहीं भी इनकी गति रुकती नहीं मरुभूम में भी ये उतने ही वेग से भागते हैं जिस प्रकार सूरी की किरणों को कोई नियंतरत नहीं कर सकता उसी तरह वायू की गति भी कोई रोक नहीं सकता वायू सदा बहता रहता है इसी तरह वीरों की गति ऐसी हो कि जिसे कोई रोक न सके मित्र और वरुन ये दोनों देव अत्यंत तेजस्वी और प्रतेक यग्य में उपासना करने के योग हैं सभी शद्धा और भक्त पूरवक्त इन दोनों की इस्तुति करते हैं इसलिए इनकी देवत्व और शक्त इतनी बढ़ जाती है कि उसे कोई भी शत्र कहीं से भी कम नहीं कर पाता अत्यंत तेजी से गमन करने वाली उशा लोगों को यग्य करने के लिए प्रिरणा देते हुए प्रकट होती हुई दिखाई देते है सूर्य का मार्ग भी किरणों से युक्त हो गया है अर्थात उशा के उदे होते ही सूर्य का मार्ग भी प्रकाशित हो जाता है सूर्य के उदे होते ही लोगों को दीखने लगता है तब सभी यग्य करते हैं और ये सभी देव आहुति रूपी प्रसंसनी या अन्यधार्ण करते हैं मित्र के समान हिद करने वाले तथा वरणी श्रेष्ठ देव इस प्रत्वी को धार्ण करते हैं यह प्रत्वी अत्यंत तेज से युक्त है इसलिए वह अहिंसनी है यह दोनों देव प्रतिदिन आकर मनुश्यों को जगाकर उन्हें उत्तम कर्मों में प्रेरित करते हैं सोम सबसे ज़्यादा अईश्वर्यवान और तेजस्वी है सव उमा अर्थात ब्रह्म ज्यान से जो युक्त होता है वह महा तेजस्वी और अईश्वर्य से युक्त होता है वही सब के साथ मित्रवत व्यवहार करने के कारण वरणी होता है अर्थात सभी प्रजाएं उसको चाहती है वही ब्रह्म ज्यानी सभी प्रजाओं को उत्तम मार्ग में प्रेजित करता है और उत्तम सुख देता है जो मनुष्य किसी से शत्रता नहीं करता, किसी से द्वेश नहीं करता, ऐसे उत्तम मनुष्य की स्रेष्ठ पुरुष सब और से रक्षा करता है, इसी तरह जो दान द्वारा निर्बलों की सेवा करता है, सदा सत्यमार्ग पर चलता है, और उत्तम व्रतों का पालन करता है, उस सभी देव अत्यंत सुख और आनंद प्राप्त करने वाले हैं। उन सभी देवों की कृपा से सभी मनुष्य दिरगाविवाले होकर प्रजाओं से युक्त हों और सभी तरह से सुरक्षित हों। हम सब देवों के द्वारा दिये गए सुख को प्राप्त करें। तथा अपने यश और बलों से युक्त होकर देवों के द्वारा सुरक्षित हों। सोमरस अत्यंत तेजस्वी होने के कारण इसके पीने वाले को भी तेज प्रदान करते हैं। मित्र और वरुन इन दोनों देव का यश दियूलोक को छूता है। अर्थात ये दोनों ही अत्यंत यश शश्वी हैं। तेजस्वी सोम दही में मिलाकर पीए जाते हैं। उशह काल में सूर्य किरणों के प्रकट होने के साथ ही सोमरसों का निचोड़ना शुरू हो जाता है। ऐसे समय इन सोमरसों को पीने से बुद्ध दीब्र होती है और ग्यान की प्राप्ति सरलता से हो सकती है। यह सोम पत्थरों से कूटा जाता है। फिर उसका रस पिया जाता है। यह रस गाय के दूध के समान ही बलदायक है। यग्यकरने के समय यह रस निचोडा जाता है और उस समय सब देवगण आकर इसका पान करते हैं सब के पोशन करने वाले देव की महिमा बहुत बड़ी है पोशन करने वाले की शक्त बहुत बड़ी होती है इसलिए इस देव की शक्त को कोई दबा नहीं सकता अथमा इसके स्तोत्र को भी कोई बिगाड नहीं सकता यह देव यग्यकरताओं के मनों को आपस में संगठित करता है इसलिए वे सब एक मन वाले होकर यग्यकरते हैं जिस प्रकार मनुष्य वेगवान घोडों की प्रशंसा करके उसका उत्साह बढ़ाते हैं अथमा जैसे संग्राम में वीर की प्रशंसा करके उसका उत्साह बढ़ाया जाता है उसी प्रकार सभी पोशन करने वालों का उत्साह बढ़ाना चाहिए इस पोशक देव के साथ मित्रता करनी चाहिए क्योंकि यह देव अपने उपासकों को युद्ध से भी उसी तरह तारता है जिस तरह एक उूट रेगिस्तान से ऐसे उत्तम वक्ता की वारी बड़ी ओजस्वनी होती है बुद्धिमान और वीर पुरुष अपने पुरुशार्थ और पोशक देव की मित्ता से भोगों को प्राप्त करते और भोगते हैं अर्थात भोगों को प्राप्त करने के लिए वे किसी मनुष्य की दया के पात्र नहीं बनते वे हमेशा अपनी उत्तम बुद्ध के अनुकूल ही रहकर धन चाहते हैं कभी दुरबुद्ध या कुमार्ग से धन प्राप्त करने का प्रयत्न नहीं करते तब ऐसे मनुश्यों पर पोशक देव कभी कृध नहीं होता अपित उनकी सहायता करके उन्हें संपन और संब्रध बनाता है हे पोशक देव तू हम पर कृध न हो तथा हमें दान दे हम भी तेरी उत्तम इस्तोत्रों से इस्तुति करते हैं हम तेरा अपमान नहीं करते और तेरी मित्रता को दूर नहीं करते शरीर में अगनी को अच्छी तरह धारण करने से शारिरिक बल बढ़ता है बल के बढ़ने से मनुष्य यग्य में उत्तम उत्तम कर्म करता है और तब उसकी प्रार्थना देवों तक सीधी पहुशती है अरथात उत्तम कर्म करने वाले की प्रार्थना देवगन बड़े ध्यान से सुनते हैं ये मित्र के समान सनेह करने वाले तथा स्रेष्ठ देव सत्यमार्ग का संदक्षन करते हैं और असत्य का नाश करते हैं इसलिए इनकी सहायता से सत्य के अनुयाई असत्य भाशन करने वालों पर शासन करते हैं ज्यानी जन अपनी बुद्ध, मन और ज्यान की द्वारा इन देवों के तेजगा साख्षातकार करते हैं दोनों अश्विदेव सरवग्य हैं, सभी संपत्यां इनमें नहित हैं सुन्दर और सुबह के रत पर चड़कर वे सरवत्र जाते हैं इसलिए सब इनकी इस्तुत करते हैं अश्विनव अंतरिक्ष मार्ग से सबका नरीच्छन करते चलते हैं इनके रत के घोड़े बड़े ही वेगवान और रास्ते को शीगता से काटते हुए चलते हैं ये सभी लोकों पर शासन करते चलते हैं ये अश्विनव अपने पुरुशार्थ से ही धन प्राप्त करते हैं तथा पुरुशार्थी को ही धन देते भी हैं अतह जो इनकी तरह पुरुशार्थ करेगा वही इनसे धन प्राप्त कर सकेगा आलसी कभी नहीं, इनके दान कभी कम नहीं होते इसी प्रकार मनुष्य के दान भी कभी क्छीड नौ हो देवों से धन पाकर मनुष्य संचित न करें अपितुख दूसरों को दान देकर उनकी उन्नत करें सोम विशेष्टह इंद्र के पीने के निमित बनाए जाते हैं इनसे इंद्र को आनंद मिलता है ये सोमरस उत्साह दायक होते हैं इसलिए इसका पान करने वाले सदा उन्नत करते हैं प्रथम इस शरीर में अग्निने गायों अर्थात इंद्रियों को दूहा अर्थात उन्में शक्त स्थापित की फिर उन गायों के रस अर्थात इंद्रिय शक्ति को अर्यमा स्रेष्ठ आत्मा ने दूहा इस बात को अर्यमा और ज्यानी दोनों जानते हैं वीर सदा पराक्रम करें उसी तरह पराक्रम करने का सामर्थ हमें मिले उसके कारण हमारे यश बढ़ें, हमारे नगर संब्रिद्ध हों, वीरों का सामरत्य हमीशा प्रकट हो, हमें ऐसे धन प्राप्त हों जिन्हें शत्र भी कभी जीत ना सकें तीनों तरह के दुखों से रहित अत्यंत मनन शील ज्यानी मनुश्यों के सभी जन्मों को जानते हैं, वे देवों के अत्यंत निकट रहते हैं, तथा साधार्ण मनुश्य देवों से ही अपनी शक्त प्राप्त करते हैं, इसलिए देव ही उनके केंद्र होते हैं यग्य करने वाला मनुष्य अनेक तरह की कामनाओं को प्राप्त करता है वह स्तदा जल तथा अन्नाद इसे भरपूर रहता है और अनेक घरों को धारण करता है तथा स्तदा धन और अईश्वर्य से संपन्द रहता है प्रथवी अंतरिक्ष और द्यूलोक इन तीनों लोकों में 11-11 देव रहते हैं इस प्रकार इन तीनों लोकों में कुल 33 देव रहते हैं ये सब देव अपनी शक्त से ही इन इस्थानों में रहते हैं अर्थात उनके रहने के लिए उन्हें किसी दूसरी के शक्त की आवशक्ता इसी तरह मनुष्य को चाहिए कि वह अपनी ही सामर्थ से स्थिर रहे दूसरे की शक्त के आधार पर प्राप्त की गई इस्थिर्ता जादा समय तक टिकती नहीं हर मनुष्य को चाहिए कि वह अंधकार के बिनाशक तेजस्वी अग्न की स्तुतियों की उपासना करे अगनी के द्वारा खाया जाने वाला अन्न हर वर्ष फिर बढ़ जाता है उस अन्न को यह अगनी जटरागनी के रूप में खाता है और दावागनी रूप में जंगलों का नाश करता है अरणियों के मन्थन से अगनी टकट होती है फिर वह अंधकार को दूर करती है और अपने पालन करने वाले याजकों को बढ़ाती है अग्नी की जौलाएं मुक्ति प्रदान करने वाली तीवर गति वाली सबको अपने कामों में प्रिरणा देने वाली और सरवत्र व्याप्त होने वाली है इनके कारण ही यग्य का कार्य ह जब यग्डी अग्णि प्रज्वलित की जाती है तब सारा अंधकार छट जाता है और चारो ओर इसका प्रकाश प्हैल जाता है प्रतम यह अग्णि और शदियों में प्रविष्ट होता है फिर वहां प्रकट होकर अपने पालन करने वाली पत्नी और शदियों प्रतियों में व्याप्त रहता है प्रकट रूप में इसकी जौलाएं उची होकर दियू लोग की तरफ चलती हैं तब वह अगनी दूलोग और प्रत्वी लोग में सूर्य बिजली अगनी दावागनी आदि विविध रूप धारण करता है अगनी सब में प्रान फूंकने वा वनों को खाता हुआ, वेग से शब्द करता हुआ, जहां जहां से यह जाता है, वहां वहां का स्थान काला पढ़ जाता है। और वह हमें रत्न देवे। हे अगने हमें सब प्रकार से पार ले जाने वाली तथा सुख देने वाली अच्छे साधनों वाली नाव दे। हमारे इस्तोत्र प्रशंसनी हों तथा आकाश प्रत्वी आदि हमें अन्न प्रदान करें। तथा उशाएं भी हमें बल से युक्त करें। इस अगने के कारण ही यह शरील सुद्रण और कार्यक्षम रहता है। यह अगने स्वैंग बल से उत्पन होता है और लोगों को बलवान बनाता है। इसलिए सभी प्राणी इसकी उपासना करते हैं। अगने के तीन रूप हैं। के लिए इसको मत कर प्रकट करते हैं तब सब इसकी इस्तुतियां करते हैं यह अग्नि सबका पालन करने वाला होने के कारण सब इसे प्रज्वलित करते और इसकी उपासना करते हैं यह प्रकट होकर तेजस्वी और बल्वान होता है यह अग्नि प्रदिप्त होकर चारों और पहलता है और बढ़ता है यह वन में प्रदिप्त होकर पुराने और नए विच्छों को खा जाता है यग्य करने वाले सभी मनुष्य इस अग्नि का वरण करते और उसे प्रसंद करते हैं ऐसे मनुष्यों के यग्य में यह अग्नि हवी भक्षन के लिए देवों को बुला कर जब अग्नि वायू की सहायता से चारों और फैल जाता है तब सारे लोग इसका अनुसरन करते हैं इसकी उपासना करते हैं निपन कारी गरों द्वारा बनाए गए रत की तरह यह अग्नि ज्वालाओं के साथ जो लोग की और तेजी से दौड़ता तथा कास्ठों को जलाकर यह अपना मार्ग काला करता जाता है इसकी ज्वालाओं को देखकर सारे पक्षी डर कर भाग जाते हैं इस अग्नि के कारण ही सब देव अपना अपना कारे करते हैं यह सरवत्र व्याप्त है इसलिए सब का नियमन करता है यह सो मयाग करने वालों को स्रेष्ट धन देता है अतह सब इसकी उपासना करते हैं वह अग्रणी हमें ग्रहस्थ जीवन के लिए उपयोगी संपत्ति तथा संतान आदि देवे यह अग्रणी सभी लोकों पर अपना अधिकार चलाता है और उत्तम कर्म करके विद्वानों की प्रशंसा प्राप्त करता है अनेक गुनों से बिभोशित वह अग्रणी भला हमारी प्रार्थना सुनेगा और हमें सवभाग्य की ओर ले जाएगा सामराज को धारण करने वाला तेजस्वी सबसे प्रशंसित होता है हे अग्रे तुँ प्रजलित होकर देवों को बुला कर ला और यग्य एवन दान करने वाले मनुश्य के लिए अपनी ज्वालाओं को फैला और उसका हित कर यह अग्निया गर्मी जब तक शरीर में रहती है तब तक यह शरीर स्वस्थ रहता है इसलिए अग्नि को तनून पात कहा गया है जब तक इस शरीर में मानो जीवन रूप यग्य चलता रहता है तब तक अग्नि इस शरीर में बैठा रहता है यह नरों से प्रशंसित देव पूज पवित्र तथा दूसरों को पवित्र करने वाला अदभुत और तेजस्वी है यह देव दूलोक में रहकर वर्शा जल रूपी मधुर रस को उत्पन करता है और उससे प्रटवी को सीचता है मनुशों को दिन में तीन बार यग्य करने का विधान है अरथात दिन में तीन बार मनुश घृत और मधुर रसों से यग्य को सीचें हे अगने तुँ आश्चर्य कारक कर्म करने वाले और सबका हित करने वाले इंद्र को हमारे पांस ला ताकि मैं अपनी शद्धा एवं भक्त से युक्त होकर तुम्हारी इस्तुति कर सकूँ यग्य उत्तम और हिंसा रहित हो देव पूजा संगठन और दान इत्याद के जो भी काम किये जाएं वे किसी पर अत्याचार करके न किये जाएं समझा बुझा कर प्रजाओं को संगठित किया जाएं इसी तरह किसी से मार पीट कर जबरदस्ति दान न करवाया जाएं इसी प् जिसमें जीवन का एक यग्य क् चल रहा है इस यग्य शाला में आख, कान, नाक, मुह, गुदाद्वार और जन नेंद्री द्वार ये नो द्वार हैं जो अलग अलग कार्य करते हैं इन द्वारों मेंसे शरीर का मल बाहर निकलता है अतह ये शरीर को पवित्र करते हैं ये सभी द्वार शक्तिसाली हूं यह सभी मनुष्य चाहते हैं इन सभी द्वारों को जो अपने नियंत्र में रखता है वह देव बनता है अच्छी तरह नियंत्रत हुई ये इंद्रियां मनुष्य को देवत तो प्राप्त कराती है उशा और रात दोनों सुन्दर रूप वाले हैं जिस समय उशा और रात दोनों मिलती हैं वह काल नक्तोशस काल है ऐसे समय यग्य शुरू होते हैं इसलिए नक्तोशस को यग्य की माता कहा है ये हमेशा साथ में मिलकर रहती हैं इसी तरह इस्त्रियां भी आपस में मिलकर रहें यग्य करने वाले होता उत्तम वाडी वाले हों सदा मीठी वाणी बोलें तथा इस्तोत्र बोलने में प्रवीड हों और यग्य कर्मों का अच्छा ज्यान हो ऐसे होताओं द्वारा किया जाने वाला यग्य सिद्ध को देने वाला होता है मात्र भाशा, मात्र संस्कृति और मात्र भूम ये तीनों मनुष्य में सदा जागरत रहें देवों और मरत्यों में इनके प्रति अभिमान रहें यह तस्टा सबका निर्मार करने वाला देव है इसलिए यह अंतरिक्ष से जल बरसा कर सबको पुस्टि और अईश्वर्य प्रदान करता है व्रिच्छों की समिधा से जब यग्यागनी प्रज्वलित होती है तब उसमें हवियां डाली जाती है और तब अगनी में वे हविया भस्मी भूत होकर देवों के पास पहुशती है जो गायत्री का गान करता है और देवताओं की इस्तुति करता है उस उपासक की इंद्र रक्षा करता है उपासक को चाहिए कि वह इंद्र और अन्य देवों के लिए आत्म समर्पन करे अर्थात अपना सब कुछ देवों को स समर्पित कर दे शद्धा भक्त से अपने इस्ट देव के चरणों में सभी कुछ अर्पित कर देना उपासक का करतव्य है आत्म समर्पन भाव से जो भगवान को पुकारता है भगवान उसकी सुनते हैं और उसकी सहायता करते हैं वह अग्नि बल का पुत्र जलों को धारण करन वाला सबको प्रिय तथा रितूं के अनुसार यज्य करने वाला है ऐसे अग्नि की हम बुद्धि पूर्वक इस्तुति करते हैं वह अग्नि सर्व प्रथम प्रकट होकर वायू के साथ सन्युक्त हुआ उससे अग्नि और अधिक प्रदिप्त हुआ और उसका प्रकाश चार अधिक मात्र स्वामी इस अग्नि को भ्रिग वन्शियों ने इस प्रत्वी पर स्थापित किया यह अग्नि बहुत बल्वान है अतह इसके साथ कोई मुकामला नहीं कर सकता क्योंकि यह अपने शत्रूं को अपनी ज्वालाओं से उसी तरह नस्ट कर देता है जिस तरह वनों अग्नि हमारे स्तोत्रों की इक्षा तथा हमारी इक्षाओं को पूर्ण करे इस प्रकार हमारी इस्तुति से वह प्रसन्न होकर हमें लाभ के लिए सदैव उत्तम कामों में प्रेरित करे यग्यकी संपादक और घी से प्रदिप्त अग्नि को हर तरह से प्रज्वलित करने प हमारी एवं हमारी संतानों की रक्षा कर। प्रथम होता नर्मल बुद्ध से सत्य नियमों पर चलता है। फिर शुद्ध होकर अग्न में आहुत देने के लिए सुचा को उठाता है। जू लोग में पानी की धारा में अर्थात मेग इस अग्नी को घेर लेते हैं। तब यह अ पर रगण खाती हैं। उसके बाद अग्नी प्रकट होकर हव्ज ग्रहन करता है। जिस प्रकार यह अग्नी अनंतकाल से सदा पूजित होता रहा है। और बहुत प्रकाशित होने पर भी बूढ़ा नहीं होता। उसी तरह अग्रणी नेता को भी सदा उत्साह से युक्त रह चाहिए। जिस प्रकार अंगुलियां अलग-अलग होती हुई भी मिलकर अग्नी को प्रकट करती हैं। उसी प्रकार सब बिभिन प्रजाओं को मिलकर अग्रणी को प्रकट करना चाहिए। यह अग्रणी ज्यावा पत्थवी का स्वामी है। इसलिए इस अग्नी का प्रका यह अग्रणी बुद्धिमान ज्यानी सरवत्र और सर्व व्यापक है, वही सब का स्वामी है, वही सब जगत पर शासन कर रहा है, इसलिए वही शरण में जाने योग है, यह अग्रणी ज्यानी है, इसलिए सब इसी से अपनी समस्याएं पूछते हैं, बुद्धिमान मनुष् प्रिय करने वाला उनका संरक्षक और प्रिय करने वाला है। और यह अग्नी उपासकों को इस्टफल देता है। यह अग्रणी सबके द्वारा प्राप्त करने योग है क्योंकि यह ज्यानी है। सदा संरक्षन के साधनों से युक्त रहता है। इसकी प्रदित ज्वालाएं आकाश में सरवत्र फैलती हैं। एक ही अग्नी रूप पुत्र को उत्पन्य करने वाली, मारगों को प्रकाशित करने वाली, दो अरणी रूप गाएं चारों और से मथी जाती है। ग्यानी जन इस अग्नी की हर तरह से रख्षा करते हैं। ऐसे यग्ईय मनुष्य को हर तरह का सुख प्राप्त होता है। सभी दिशाओं में व्याप्त होने के कारण, एवन सदा विजय होने के कारण यह अग्नी इस्तुति के योग्य है। वह छोटे बड़े सब को जीवन शक्त देता है। और वही सब का उत्पादक है। जिस अन्न से हर तरह का पोशन होता है, वह अग्नी के द्वारा किस प्रकार प्राप्त किया जा सकता है। वह मार्ग जानना चाहिए। कुछ नास्तिक लोग इस परमात्मा की हसी उडाते हैं, जबकि दूसरे आस्तिक लोग इस पर बड़ी शद्धा रखते हैं। इन दोनो में परमात्मा का उपासक उत्तम है। इस अग्नी ने अपनी शक्त से अंधत्त दूर किया और पूर्यवानों की रक्षा की। यह अभिमानियों पर क्रिपा नहीं करता। जो स्वैंग न देकर दूसरों को भी दान देने से रोकता है, वह पापी स्वैंग नस्ट हो जाता ह दूसरों को गालियां देने वाला स्वैंग ही पहले मानसिक रूप से क्षीन हो जाता है। गालियों के उच्चारण के पहले ही गाली देने वाले का मन कुविचारों से ग्रस्त हो जाता है। यह अग्ने जो छल कपट में हमें मारना चाहता है, उससे हमारी रक्षा कर और हम में कभी भी दुखों में मत डाल मात रिश्वा वायू के मंथन से यह अग्न प्रकट हुआ है और तदनंतर यह अग्नी मन की प्रजाओं में इस्थत होकर प्राणियों के शरीरों को धार्ण करने लगा जो अग्नी की उपासना करता है वह किसी भी शत्र से नहीं दबता और उ अग्जिक जन इसे यज्यग्रिह में ले जाकर अच्छी तरह प्रदिप्त करते हैं यह अग्नी सर्वभक्षक है यह अपनी दातों से सब खा जाता है और अनुकूल वायू पाकर और विसेश तेजस्वी होता है गुप्त रहने वाले और प्रकट हुए अग्नी को कोई नस प्रकट करने वाले मनुष्य इसकी हर तरह से रच्छा करते हैं वह अग्नी सब तरह के धनों और अईश्वर्यों का स्वामी है इसलिए वह हमेशा धन के स्थानों पर ही रहता है वह जब धन देने के लिए जाता है तब लोग उसका सोम के द्वारा स्वागत करते हैं विशों में बलवान जिस प्रकार अपने बल के कारण सर्वस्रेष्ठ होता है उसी तरह यह अग्नी अपनी शक्त से इन द्यूलोक और पृथवी लोक में सर्वस्रेष्ठ हैं यही हमारे संसार को उत्पन्य करता हैं अग्नी के कारण ही इस शरीर में तेजस्विता रहती है इस उश्रता के निकल जाने पर शरीर निस्तेज हो जाता है इसी अगनी के कारण तीनों लोक और सारा विश्व प्रकाशित होता है प्रत्वी पर अगनि के रूप में, अंतरिक्ष में विद्दुत के रूप में, द्यूलोप में सूर्य के रूप में और जल में जलागनि के रूप में अगनि रहता है दियन्मा यह अग्नी देवों को बुलाने वाला है यही सब धनों को भारण करता है जो इसकी उपासना करता है वह प्त्र पोत्रों से युक्त होता है यह अग्नी बहुत बलशाली है इसलिए शत्र भी इसकी शरण में जाते हैं जो ईश्वर को अपना स्वामी नहीं मानता, धनवान होते हुए भी यग्य यागाद करके धन दान नहीं करता, तथा देवों की इस्तुति नहीं करता, ऐसे नास्तिकों का कल्यान नहीं होता, जो इस तेज़स्वी अग्नी की उपासना करता है, वह चंद्रमा के समान सब को वाला होता है, तथा वह सबसे महान होता है, ज्यानी जन मनुश्यों की रक्षा के लिए इस अग्नी को यग्य में उत्पन करते हैं, अर्थात हर काम के प्रारंभ में इस अग्नी का आधान करते हैं, यह अपने जनों का मित्र की समान कल्यान करता है, इस अग्नी की इस्तुत सब काम में मंगलकारी होती है जब यह अगनी खूब प्रजलित हो जाती है तब यह इतना भयंकर हो जाता है कि इसको देखकर सभी लोग कापने लग जाते हैं सोम अपने स्वैंग की शक्त से सतावान है यह अनेक तरह के सुखों को देने वाला है इसे पीकर सभी देव आनंदित होते हैं मित्र और वरुन को जब सोम की आहुतियां दी जाती हैं तब ये देव अपने उपासक को उत्तम कर्मों की तरफ प्रेजित करते हैं मित्र अर्थात अगनी और वरुन अर्थात सूर्य इन दोनों का जन्म प्रत्वी और द्यूलोक से होता है इनके उत्पन होते ही अंधकार नस्ट होकर सरवत्र प्रकाश चा जाता है इसलिए सरवत्र इनके जन्म की प्रशंसा होती है ये दोनों अपने सच्चे उपासक को बल से युक्त करते हैं ये दोनों मित्र और वरुन बहुत बलवान हैं इन्हें यग्य की भूमि अत्यंत प्रिय है यह हमेशा सत्य के मार्ग पर निर्भीक होकर चलते हैं और सत्य की निर्भीकता से घोशना करते हैं ये दोनों हितकारी काम ही करते हैं क्योंकि हितकारी कर्मों से देवों का उपकार होता है मनुष्य सदा नर्भीक होकर सत्य के मार्ग पर चले तथा सत्य बात नर्भीक होकर कहे जिसके घर गाएं रहती हैं उसके यहां सभी तरह के अईश्वर्य निवास करते हैं देवगन भी गौपालक को धन देते हैं जिस समय आकाश में मेग जाते हैं उस समय गाएं सूर्य की प्रार्थना करती हैं ताकि सूर्य बादलों से पानी बरसाए तथा उन गायों को खूब घास प्राप्त हो जहां पर भी ये मित्र और वरुण जाते हैं वहां यग्य में इन की इस्तुति करते हैं जो ग्यानी और यग्य करने वाला इस्तोता यग्य के द्वारा हवी प्रदान करता हुआ इन मित्र और वरुण की इस्तुति करता है उसके यग्य में ये दोनों जाते हैं और उसके द्वारा की जाने वाली इस्तुति को बड़े ध्यान से सुनते हैं इंद्रियों में मन सर्वस्रेष्ट होता है, क्योंकि मन से प्रेष्ट होकर ही इंद्रियां अपने अपने व्यापार में प्रयुक्त होती हैं, इसी प्रकार देवों में ये मित्र और वरुन स्रेष्ट हैं, इनकी सभी इस्तुति करते हैं, तब वे प्रसंद होकर इस्तोता को अनिक तरह के अईश्वर्य प्रदान करते हैं मित्र और वरुण दोनों अपनी शक्तियों से भक्तों की रक्षा करते हैं और उन्हें अईश्वर्य प्रदान करते हैं ये दोनों देव इतने अईश्वर्यवान और दिव्ध तेज से युक्त हैं कि इनके जैसे अईश्वर्य और दिव्ड तेज को डिवलोग, दिन, रात, नदियां और यहां तक की पणि नामक असुरगण भी नहीं पा सके देवगण अत्यंत तेजस्वी होते हैं अतह उनके तेज का पार पाना असंभव है ये दोनों मित्रा वरुण अत्यंत पुस्ट हैं और सदा उत्तमोत्तम वस्त्र पहनते हैं ये दोनों सदा सत्य को प्रोसाहन देते हैं और असत्य या अनवृत्त का नाश करते हैं इसी प्रकार मनुष्य भी थिस्ट पुस्ट होकर उत्तमोत्तम वस्त्र पहने और सदा सत्य के मार्ग पर चलते हुए असत्यवादियों का नाश करें मित्र और वरुण इन दोनों में से अकेला देव भी बहुत बुद्धिमान और वीर है वह सभी शस्त्रों को धारण करने वाले शत्र को भी आसानी से मार देता है जब अकेला देव ही इतना शक्तिसाली है तो दोनों जब मिल जाते हैं तब तो उनकी शक्ति का अंदाजा भी लगाना कठिन हो जाता है ऐसे शक्तिसाली इन दोनों देवों की जो निंदा करता है वह भले ही पहले कितना भी सामर्थ्यवान हो बाद में जाकर शक्तिहीन होकर नस्ट हो जाता है मित्र और वरुण ये क्रमशह दिन और रात है इन्ही के सामर्थ से उशा सर्व प्रथम आती है और पैरों से रहित होकर भी सब जगह घूंती है यह सब दिन और रात का सामर्थ है पर इस तथ्य को सब नहीं जान पाते इन्ही का गर्व रूप अर्थात दिन और रात के सन्यो पर वनस्पतियां उत्पन्न होती हैं और उससे जगद का पोशन होता है तकी शूर्य-सथ्य रूप-अंधकार का नाश करके सत्य रूप प्रकाश को फैलाता है सूर्य सुन्दर रूप वाली उषाओं का अजार है अर्थात सूर्य के उद्य होते ही उशाएं नस्ट हो जाती हैं ऐसा यह तेजस्वी सूर्य सदा चलता रहता है कभी बैठता नहीं यह सूर्य चुकि सदा पुरुशार्थ करता रहता है अतहवह सदा तेज से युक्त रहता है और उसका तेज चारो और फैला होता है इसी तरह जो मनुष्य सदा पुरुशार्थ करेगा कभी आलसी होकर बैठेगा नहीं वह तेजस्वी होगा और उसका यश्च चारों और पहलेगा इस सूर्य के पास न गोड़े हैं और न उनको नियंतर्ण में रखने के लिए उसके पास लगाम ही है पर फिर भी अपने प्रयत्न से वह सरवत्र संचार ती ब्रगति से करता है इसलिए वह सरवत्र प्रसंसित होता है इसी तरह जो मनुष्य साधनों की भी परवाह न करते हुए उनके अभाव में भी अपने प्रयतनों के द्वारा अपने लक्ष की तरफ बढ़ता चला जाता है वह सरवत्र प्रशंसित होता है जो मनुष्य अपनी गायों से अत्यधिक प्रेम करता है उसे गायें भी अपने दूद से पुष्ट करती हैं गायों में भी प्रेम की भावना होती है दूद दूहने के समय यदि गाय से प्रेम पूरवक ब्यवहार किया जाए तो वह जादा दूद देती है देवों की उपास उपासना एक उत्म साधन है, इनकी उपासना द्वारा मृत्यकों भी दूर किया जा सकता है। जब इनकी पूजा करते हैं, 공 ROS, जिस तरह ग्रियास्वामी अपने घर की धेख भाल बड़े ही ध्यान से करता है, उसी प्रकार विद्वान्मनुष्य, मित्र और वरुण की स्टुती बड़े ध्यान से करता है इस मित्र और वरुन का तेज बड़ा ही सुख कारक है जब हवी को देने वाला मननशील मनुस्य इन मित्र और वरुन को यग्य में हवी प्रदान करता है तब सत्य शील और हवी प्रदान करने वाले को गाएं हर तरह का सुख प्रदान करती हैं अर्थात यग्य करने वाले के पास अनेकों गाये रहती हैं जो उसे अपने दूध आद देकर हर तरह से त्रिप्त करती हैं ये मित्र वरुण गाये अन्न और जल ये सभी मनुश्यों का हित और कल्यान करें उन्हें आनंदित करें अगनि भी अईश्वर्य प्रदान करें फिर सभी यग्यशील मनुश्य अईश्वर्य शाली होकर देवों को हवी प्रदान करें विश्णू यह सूर्य देव है यही सूर्य इस प्रत्वी के अनेक लोकों को बनाता है तकट करता है इसी सूर्य के कारण द्यू लोक इतना विस्तिर्थ होने पर भी इस्तिर है सारे लोक इसी विश्णू पर आधारित हैं और इसी के कारण टिके हुए हैं। ऐसे पराक्रमों से युक्त यह विश्णू है। इसके पराक्रमों का वर्डन एवंग उनका अनुकरण करना चाहिए। यह व्यापक देव अपने तीन कदमों से सारे भुणों को व्याप लेता है। उदय के समय वामन रूप विश्णू बनकर अर्थात सूर्य अपनी किरणों से द्यू, अंतरिक्ष और प्रत्वी इन तीनों लोकों को नाप लेता है। अर्थात प्रकाशित कर देता है। इसी सूर्य के आधार पर सारा विश्व रहता है। सारा विश्व सूर्य से ही प्राण शक्ति प्राप्त करता है। इसलिए सूर्य को विश्व का आत्मा कहा है। यह अपने पराक्रम के कारण सरवत्र उसी प्रकार प्रशंसित होता है जिस प्रकार गुभाओं में रहने वाला भैंकर सिंग। उदै होते ही सूर्य इस लंबे चोड़े द्यूलोग को अपने कदमों से नाप लेता है। अर्थात अपनी किरणों से द्यूलोग को प्रकाशित कर देता है। यह सूर्य बादलों में रहकर बादलों में छिपे हुए पानी को बरसाता है। इसलिए सब इस सूर्य की प्रशं प्रत्वी दियू आदे लोकों और सारे विश्वों को धारण करता है। सूर्य की ये किरणे अपनी शक्त से सरवत्र प्रसंदता पहलाती हैं। दो लोक होते हैं सूर्य लोक और चंद्र लोक। सूर्य लोक में केवल वही जा सकते हैं जो देवत्त को पा लेते हैं। इसी लोक को मोक्ष कहते हैं। इस लोक को प्राप्त होने वाला व्यक्ति मोक्षानंद या ब्रम्हानंद को प्राप्त करता है। चंद्र लोक साधारन लोक जाते हैं और समय पर वे फिर संसार में सुख दुख भोगते हैं। अतह मनुश्यों को चाहिए कि वे प्रयत्न करके सूर्य लोग के मार्ग पर ही चलें। चंद्र लोग के नहीं। जो इस प्रकार उद्योग करता है उसकी सहायता विश्णु अर्थात व्यापक देव स्वैंग करते हैं। विश्णु लोग में अम्रित का कोश है। अतह देव की कृपा और अपने उद्योगों से जो विश्णु लोग को प्राप्त कर लेता है वह अमर हो जाता है। वह मुक्त हो जाता है। मनुश्यों के रहने के घर ऐसे विस्तृत और खुले हुए हों कि जहां सूर्य की किरणे स्वक्षंदता से आ सकें। जहां सूर्य की किरणे प्रविष्ट होती हैं उस घर में रहने वालों का स्वास्थ उत्तम रहता है क्योंकि सूर्य किरणों में रोग जन्तूओं को नस्ट कर स्वास्थ प्रदान करने की शक्त रहती है घरों में गायों के रहने का प्रबंध भी उत्तम हो जिस घर में गाए रहती हैं उस घर के निवासी गौव दुख्द घृत आदि के कारण हिस्ट पुस्ट एवंग स्वस्थ रहते हैं इस प्रकार जिन घरों में सूर्य की किरने आ जा सकती हैं और गाएं रहती हैं वहां के लोग स्वस्थ एवं रिस्ट पुस्ट होते हैं और प्रयतनशील और उद्योगी होते हैं ऐसे ही जगह व्यापक देव विराजते हैं विश्णु, सूर्य और इंद्र बिजली ये दोनों अत्यनत शक्ष साली हैं उत्तम घोडा जिस प्रकार परवत की चोटी पर आसानी से चढ़ जाता है उसी प्रकार ये दोनों परवत की चोटीों पर आसानी से चढ़ जाते हैं सूर्योदय होने के साथ ही सूर्य की किरणे बहुत उचे होने के कारण परवतों पर सबसे प्रथम पड़ती हैं और वर्शा काल में बिजली भी पहाडों पर अधिकतर गिरते हैं इन दोनों में सूर्य अधिक तेजस्वी और शक्तिसाली है इंद्र और विश्णू दोनों देव अगनी के तेज को और अधिक तीवर करते हैं सूर्य और विजली इन दोनों में अगनी तत्व प्रकृष्ट रूप में है इसलिए सूर्य और विजली के रूप में मानों अगनी ही अपने रूप का विस्तार करता है सोम यग्य करने वाले मनुष्य यग्य के द्वारा इंद्र और विश्णू के तेज को बढ़ाते हैं इस्तुतियां जब सूर्य के पास पहुशती है तब इसका सामर्थ और भी बढ़ जाता है तब यह अपने सामर्थ से जल वरसाता है जल से अनाद उत्पन होते हैं जिन्हें खाकर प्रजाएं शक्तिसाली और प्रजोत पादन में समर्थ होती हैं जिस तरह एक पुत्र अपने पिता के उत्तम, मध्यम और अधम अर्थात सभी तरह के गुणों को धार्ण करता है उसी तरह द्यूलोक भी इस विश्णू के सभी तरह के गुणों को धार्ण करता है यह विश्णू सबका रच्छक है, शत्त्र से रहित है और सब पदार्थों का स्वामी है तथा सब को सुख देने वाला है यह उदय होते ही अपनी किरणों से सब लोकों को नाप देता है अर्थात प्रकाशित कर देता है ऐसे तीन कदम हैं जो क्रमशह द्यू लोग अंतरिक्ष लोग और प्रत्वी लोग में रहते हैं मनुष्य उनमें प्रत्वी और अंतरिक्ष लोग में रहने वाले कदमों का तो वर्डन कर सकता है अर्थात प्रत्वी और अंतरिक्ष में रहने वाले प्रकाश का तो थोड़ा मनुष्य के लिए असंभव है यहां तक कि सुद्रिन पंक वाले पक्षी भी उसको जान नहीं सकते काल के 94 ओयों होते हैं जो इस प्रकार हैं एक समवस्र दो अयन उत्तरायन दक्षिनायन पांच रितु बारह मास चौबीस पक्ष शुक्ल इवन कृष्ण तीस दिन रात आठ कि आम बारह मेक व्रिष्चकाद रासियां कुल मिलाकर 94 इन सभी ओयों को सूर्य भूमाता है जिस प्रकार गोल चकड़ घूंता रहता है उसी तरह सूर्य की प्रिरणा से ये सभी काला वयव स्वयंग घूंते रहते हैं इस प्रकार वह सूर्य काल का नियामक है यह सूर्य स चीड थी और ना कभी होगी ऐसा यह सूर्य रिचाओं द्वारा इस्तुत होकर यग्य को पेरिद करता है यह सूर्य जल को उत्पन्य करने वाला है प्रत्वी के जलों को सूर्य अपनी किरणों से भाप बना कर उनको बादल के रूप में बदल देता है इस प्रकार बादल बरसकर फिर पानी बन जाते हैं इसलिए सूर्य को जल को उत्पन्य करने वाला कहा है वह सूर्य मित्र है क्योंकि वह लोगों का हित करता है अतह वह हमारे लिए सुख देने वाला हो यह सूर्य अनंत काल से इसी प्रकार जग को प्रकाश देता आ रहा है पर फिर भी सदा तरुन जैसा नवीन रहता है इतने समय के पश्चाथ भी वह ब्रिद्ध नहीं होता यह उत्तम बुद्ध को प्रापत कराता है जो इस सूर्य का निरंतर ध्यान करता है वह यशश्वी होकर उत्तम स्थान को प्राप्त होता है हे स्तोताओं तुम जो कुछ भी इस सूर्य के बारे में जानते हो उतना सब वर्डन इस सूर्य का तुम करो इसने जो भी पराक्रम आज तक किये हैं उनका भी वर्डन तुम करो हे व्यापक देव हम तुम्हारी उत्तम बुद्ध को प्राप्त करें तेजस्वी वरुन और अस्विनव आद सभी देव इस विश्णू के द्वारा बताए गए मार्ग से चलते और उसके बताए के अनुसार कर्म करते हैं अर्थात सभी देव इसी विश्णू के अधीन होकर अपना अपना कारे करते हैं यह विश्णू अपनी शक्त से दिन को प्रकट करता है और मेगों को छिन भिन करके पानी बरसाता है द्यू लोक में रहने वाला यह तेजस्वी सूर्य वर्षा के समय बिजली की सहायता करता है यह सूर्य ही बिजली को प्रेजित करके पानी बरसाता है यह सूर्य प्रत्वी अंतरिक्ष और द्यू तीनों लोकों में रहकर प्रकाशित करता है यह विश्णू स्रेष्ठ पु अश्विदेवों ने अपना रत तयार किया है सूर्य ने उदै होकर सब लोगों को अपने अपने कारियों में लगा दिया है रात्र के समय अगनी को जलाते रखना चाहिए उशह काल में उजाला होगा, अस्विदेव उधित होंगे, पस्चात सूर्य उधै होगा, तब सभी लोगों को अपने कारियों में लगना चाहिए हे अस्विदेवों, तुमने बाहर जाने के लिए अपना बलवान रथ जोड रखा है इसलिए हमारी प्रार्थना है कि शहद और घी से हमारे छत्रियों को बलवान बनाओ, युद्ध में हमारा ज्यान यसश्च्वी हो, और जहां शूरही लड़ते हैं, उस युद्ध में हमें विजय प्राप्त हो, छत्रियों को शहद और घी पर्याप्त मात्रा में मिले, उसके सेवन से वे पुस्ट और बलिस्ट बनें वे युद्धों में विजई हों और बहुत धन प्राप्त करें तीन पहियों से युक्त वेगवान घोडों को जोता हुआ अश्विदेवों का रथ शहद लेकर हमारे पास आवे तीन आसनों वाला अतिसुंदर और अईश्वर्यवान रथ हमारे द्वी पाद और चतुस पादों को सुख देवे हे अश्विदेवों हमें विपुल अन्न दो, शहद से भरे पात्र हमें दो, हमारी आयु दीर्ग हो, हमारे दोश दूर करो, देश भाव को दूर करो, और सदा हमारे सहायक बनो विपुल अन्न तथा शहद सेवन करके आयु को बढ़ाना चाहिए, दोशों को दूर करके वेश भाव को मिटाकर परस्पर की सहायता करनी चाहिए, गौवों में तथा सब प्राणियों की इस्त्रियों में गर्भ का पालन पोशन करना अश्विदेवों का कार्य है, अग्नि, जल और वनस्पतियों को मनुश्यों के लिए ही अश्विदेव प्रेजित करते हैं, हे अश्विदेवों तुम दोनों अपने पास उत्तम और शधियां रखने के कारण उत्तम वैद्य हो, उत्तम घोडे अपने रत को जोतने के कारण उत्तम रथी हो, तुम स्वैंग उग् रखकर वैद्य रोगियों की उत्तम चिकिस्सा करें, वीरता प्राप्त करके अन्यों की रक्षा करनी चाहिए, अपने अनुयाईयों की सहायता करनी चाहिए, अश्विदेव बल्वान, शत्रकानाश करने वाले, सबको यथा योग बसाने वाले, दुस्टों को रुलाने व हुए आये थे, हे सबको ठीक तरह बसाने वाले अश्विदेवों, इस भूमी पर जो तुम्हे नमन करता है, उसको तुम दान देते हो, ऐसी तुम्हारी उत्तम बुद्ध है, इस तुम्हारी सुबुद्ध को और अधिक प्रसंद करने के लिए, भला कौन और अधिक क्या क कर सकता है, तुम तो सबकी इच्छा पूर करने के लिए ही सरवत्र संचार करते हो, इसलिए हमें धन के साथ पोशक दुधारू गौव में दो, हे अश्विनों, तुम्हारा रत संकट से बचाने वाला है, तुग्र के पुत्र भुज को बचाने के लिए, तुमने उस रत को समुद्र में वेगवान गति साधनों से शूर जैसे युद्धों में जाता है, वैसे चलाया था, अब मैं भी तुम्हारे पास अपनी सुरक्षा के लिए आता हूँ, उचथ्य का पुत्र दीरगतमा कहता है, कि हे अश्विदेवों, तुम्हारी इस्तुति मेरी रक्षा कर आकाश में पक्षी के समान जाने वाले सूर्य से निर्माड हुए दिन रात मुझे निहसार न बनावें, दस गुनी लकडियां डाल कर प्रदिप्त हुई यह अगनी मुझे न जला दे, जिसने तुम्हारे इस भक्त को मुझ उचथ्य को बाध कर जल में फेंक दिया था, व वैतन नामक दास ने तो उसका सिर, छाती और कंधे काटने का यत्न किया, पर ऐसा हुआ कि रिशी तो बच गया और दास के ही ओयों कट गये, यह अस्विदेवों की ही क्रिपा है, दूसरे को नदी में डुबाना, उसका सिर और कंधों को काटना, आदि करने का प्रणाम वह ही हुआ कि अपकार करता का ही नाश हुआ, दूसरे का नाश करने के लिए यत्न करने पर अपना ही नाश होता है, ममता का पुत्र दिर्घतमा रिशी दशम युग में अर्थात 111 वर्ष के अनंतर व्रिद्ध होने लगा, उसने जो सन्यम पूर्वक उत्तम कर्म किये थे, उ सार्थी के समान सुयोग संचालक वह बन गया, 120 वर्षों की पूर आयू तक मनुष्य जीवित रहे, 110 वर्षों पस्चात ब्रिद्ध बने, इस तरह अपना जीवन बतीत करे, अकाल में अपमृत्यु से न मरे, सन्यम पूर्वक सब कर्म करे, उनके फल प्राप्त करे, ज्या ये दिवलोग और प्रतवी लोग दोनों देवों की रक्षा करने के कारण उनकी पुत्रियों के समान है, ये दोनों अपने करमों और बुद्धियों से सबको उत्तमोत्तम अईश्वरियों से भोशित करती हैं, पुत्र का करतव्य है कि वह अपने माता पिता के मन को अपने उत्तम आचरणों से हमेशा प्रसंद रखे और माता पिता को भी चाहिए कि वे अपने पुत्रों से द्रोह न करें अपनी रक्षर शक्तियों द्वारा प्रजा की उन्नत करनी चाहिए और उन्हें हर प्रकार से बढ़ाना चाहिए उत्तम कर्म करने वाले गुणवान पुत्र अपने माता पिता को हर तरह से पसंद रखने का प्रयत्न करते हैं ये दिवलोक एवन पृत्वी लोक स्थावर और जंगम रूप अपने सभी पुत्रों का हर तरह से पालन पोशन और रक्षन करते हैं द्यूलोक में बैठा हुआ सूर्य मानो एक जुलाहा है जो अपनी किरण रूपी ताने बाने से प्रकाश रूपी वस्त बुनता रहता है इस वस्त से वह द्यूलोक और प्रत्वी लोक दोनों को धक देता है ये दोनों द्यावा प्रत्वी प्रतक प्रतक होते हुए भी एक स थान पर सगी बहिनों के समान रहती हैं इसी प्रकार सभी इस्त्रियां परस पर मिल जुलकर रहें भगवान सविता से हम जो धन प्राप्त करें उसका उप्योग हम उत्तम कामों में ही करें देवों से प्राप्त किये गए धन का उप्योग हम कभी भी बुरे कामों में न करें स तभी देव हमें प्रसन्न होकर धन दें, ताकि उस उत्तम धन से हम अपना जीवन सुचार रूप से चला सकें, ये द्यावा प्रत्वी दोनों संसार को सुख देने वाली, जल बरसाने वाली, ज्यानियों को धारण करने वाली हैं, इन दोनों के बीच में से सूर्य चलता है, यह सूर्य सबको पवित्र करता है, और संसार को धारण करता है, सूर्य के अंदर जीवन शक्त है, उससे जीवन शक्त लेकर प्राणी जीवित रहते हैं, यदि सूर्य नौ हो, तो सारे संसार का विनाश हो जाए, इसी प्रकार प्रत्वी सबको आधार देकर, अन्ना दिदे कर उनको पुष्ट करती हैं इस प्रकार ये दोनों सब संसार को बसाने वाले हैं इन दोनों का विस्तार अतधिक है अरफाथ इनका अंत कहीं नहीं है द्यावा पत्वी के मध्ध में यह सूर्य संचार करता है अत्यह इन दोनों का पुत्र स्थानी है यह अपनी किरणों से सब लोकों को पवित्र करता हुआ चलता है तथा आकास से पानी बरसाकर गायों बैलों अर्थात प्राणी मात्र को पुष्ट करता है इस सूर्यने द्यावा प्रत्वी को उत्पन किया, उनको सुद्रीन किया इसलिए उत्तम कर्म करनेवाले देवों के बीच में यह अग्रगैण्य है और सर्वस्रेष्ट कर्म का करनेवाला है ये दोनु द्यावा प्रत्वी हमसे इस्तुत होकर हमें शक्ति प्रदान करें ताकि हम वहां जा दिस्तार के कारियों में समर्थ हों अर्थात हम मनुश्यों को उन्नत करने के कारिय में समर्थ हों इस उत्तम कर्म के लिए हमें प्रतिदिन उत्तम प्रेणा मिलती रहे घर में कोई अतित्यावे तो प्रथम यह देखना चाहिए कि वह बड़ा है या छोटा ताकि उससे यथा योग्य व्यवहार किया जा सके फिर उससे प्रेम पूर्वक पूछना चाहिए कि तुम कहां से आये हो किसका संदेश लेकर आये हो इत्याद इसके बाद उसे अन देव अतित्य भी ग्रिहस्त द्वारा दिये गए अन की कभी निंदा न करे अन एक देव है जिसकी कभी निंदा नहीं करनी चाहिए अपित्यु सदा प्रसंद मन से उसकी प्रशंसा करते हुए उसे खाना चाहिए ग्रिहस्तियों को चाहिए कि वे अपने अन के चार भाग करें घ जो इस प्रकार करता है उसकी सभी प्रशंसा करते हैं घोडे को और गायों को हिस्ट पुस्ट बनाना चाहिए रतों को भी उत्तम रीति से तयार करना चाहिए गायों को हिस्ट पुस्ट होने से जो ब्रिध होंगे वे भी उनका दूद घी खाकर तरों के समान शक्तिसाली और उत्साह पूर्ण हो सकेंगे दूत देश का सामान प्रतिनिध होता है अतह उसका अपमान देश का अपमान माना जाता है इसलिए दूत का हर तरह से सम्मान करना चाहिए जब वह आवे तब तरह तरह के अन्नों से उसको आनंदित करना चाहिए ताकि वह भूमी पर सरवत्र सु जुग्य अन्न की निंदा करते हैं जो देवों की, हवियों की, यग्यों की और अन्न की निंदा करते हैं या उनका अपमान करते हैं उनको मारना चाहिए जो अन्न को मारते हैं उनको अन्न मार देता है अतह अन्न की निंदा कभी नहीं करनी चाहिए सोम जब तयार हो जाता है तब उसके नाम भी अनेक हो जाते हैं और तब वह अनेक नामों से संबोधित होता है इंद्र अपने घोड़े जोड़कर अस्विनव अपने रथ तयार करके यग्य को जाने के लिए तयार हो गए हैं ब्रहस्पत ने भी इस्तोत्रों का गान शुरू कर दिया है पर ऐसे देवों के पास वही जा सकते हैं जो ज्यानी तेजस्वी और शक्तिसाली होते हैं और उत्तम कर्म करने वाले ही यग्य के भाग को प्राप्त करते हैं रास्ट में ऐसी विद्या का प्रचार हो जिसके द्वारा कमजोर को हिस्ट पुस्ट और व्रद्र को तरुन बनाया जा सके सुधन्वा के पुत्र ने जिसके शरीर पर केवल चमडी ही रह गई थी ऐसी कमजोर गाय को भी फिर से हिस्ट पुस्ट बनाया और व्रद्धों को फिर से तरुन बनाया यदि कोई वीर पुरुष अतिथि के रूप में आवे तो उससे प्रेम पूरवक कहना चाहिए कि आप पानी पीएं अत्मा सोमरस ही पीएं अत्मा यदि आपको इस समय पीना अच्छा न लगता हो तो शाम को अवस्य पीकर आप आनंदित हों ताथ पर यह है कि घर में आया हुआ अतिथि और प्रसन्न होकर न जाए ग्रिह स्वामी अतिथि को खुश करने का भरसक प्रयत्न करे अतितिका आव पसंद होकर घर से जाना ग्रिह स्वामी के लिए पाप का कारण बनता है कहीं जल को सरवस्रेष्ट बताया है कहीं अगनी को सरवस्रेष्ट कहा है तो कहीं भूमी को सरवस्रेष्ट बताया है ये बातें यद्यपी उपर से विरुद्ध प्रतीत होती हैं पर हैं ये सभी सत्य ही क्योंकि परमात्मा ने इन सभी तक्तों में अईश्वर्य का विभाग किया है यदि जल ना हो तो जीवन ना हो अगन ना हो तो शरीर ना रहे और यदि भूमी ना हो तो सब आधार हीन होकर नस्ट हो जाए अतह इन सभी तक्तों में अईश्वर्य विद्यमान है जल में जीवन तक्तों को पुस्ट करने वाला अईश्वर्य है अगन में शरीर में उष्णता पैदा करके उसे उत्साह पूर्ण बनाने का अईश्वर्य है और भूमी में सभी तरह के अईश्वर्य है इस तरह इन तीनों तक्तों में अईश्वर्य भरपूर है इसलिए ये तीनों ही स्रेष्ठ है सूर्यास्त के समय जब गाय बन से लोटती है तब ग्रिह स्वामी का एक पुत्र उसे पानी पिलाता है दूसरा उत्तम चारा आद खिलाकर उसे मानसल एवं रूपवान बनाता है तीसरा उसके गोबर को उठाकर दूर भेंकता है और गाय के रहने के स्थान को साफ रखता है ऐसे उत्तम गोव सेवी जिसके बुत्र हों उन्हें और किस बात की कमी है अर्थात जिस घर में सौभाग्य की प्रतीक गाय की ऐसी उत्तम सेवा होती है वह घर हमेशा अईश्वर्य से भरा पुरा रहता है हे मनुश्यों जो उचे प्रदेश हो अर्थात जहां पानी न रह सकता हो वहां गाय आदि पश्व के लिए घास आदि उत्तम करो और जो नीचे प्रदेश हो अर्थात जहां पानी रह सकता हो वहां गाय के पीने के लिए पानी इकठा करो गाय अईश्वर्य को देने वाली है इसमें सब अईश्वर्य बस्ते हैं अतह जिस घर में गाय नहीं रहती वह घर अईश्वर्य हीन होता है अतह जब तक मनुष्य ऐसे घर में रहेंगे कि जिसमें गाय नहीं रह सकती तब तक वे अईश्वर्य ही नहीं रहेंगे जब आकाश में बादल छा जाते हैं तब किरणों के पालक सूर्य चंद्र छिप जाते हैं उनको लोग देख नहीं पाते जो मनुष्य इन किरणों को रोकना चाहता है अर्थात सूर्य किरणों को अपने घर में आने नहीं देता और स्वैंग भी सूर्य किरणों में विचरता नहीं वह अनेक रोगों से ग्रस्त होकर विनस्ट हो जाता है सूर्य किरणों में रोग जन्तूं को नस्ट करने का गुण है अतह जो इन किरणों का उपयोग करता है उनसे भरपूर लाव उठाता है उसे यह किरणे स्वस्थ बनाती है वर्षा काल में आकाश में चारो और बादल छा जाते हैं इसलिए सूर्य की किरणे छिप जाती है तब वे मानों सो जाती है पर जब बहुत जोर की हवा चलती है तब सारे बादल छट जाते हैं अर्थात उड़ जाते हैं तब किरणे फिर फैल जाती है यही मानों उनका जाग वर्षाकाल में बहुत समय के बाद सूर्य का दर्शन होता है। वे ही बीर संग्राम में अईश्वर्य प्राप्त कर सकते हैं जिनके घोडे बहुत हिरिस्ट पुस्ट और शक्तिसाली होते हैं। से सन्युक्त करते हैं। इस प्रकार वह घोड़ा उस निस्क्री घोड़े को भी युद्ध कला सिखा देता है। तब वह निस्क्री घोड़ा भी राजा का स्मेह पात्र बन जाता है और वह राजा उस घोड़े को यश्प्राप्त करने की इच्छा से पुस्ट बनाता है। अस्वमेध के औसर पर रित्ति गण यग्य के पश्व भोड़े को अग्नी के चारो और तीन बार घुमाते हैं। तीन बार अग्नी की परिक्रमा करवाने से वह यग्जी हो जाता है। और तब वह देवत्त को प्राप्त कराने वाला होता है। वह पोशन करने वाले राजा का मुख्य भाग होता है अर्थात उस अश्व की सेवा राजा को भी करने पड़ती है तब वह यग्य का ज्यान कराता हुआ भूमि पर सरवत्र विचरता है वह सबसे आगे रहता है और पीछे उसकी संड़क्षक सेना रहती है जिधर जिधर घोड़ा जाता है उधर उधर सेन को भी जाना पड़ता है हे मनुश्यों उत्तम ग्यानी यह होता अधर्यू यग्य को प्रज्वलित करता है और तुम सब इस यग्य में उत्तम उत्तम आहुतियां दे कर नदियों को भर दो यग्य में आहुति देने से यग्य के धूएं से बादलों का निर्मार होता है उनक यह अस्व को बाधने के लिए जो स्तंभ तयार किया जाता है उसके लिए जो लकडी काटता है जो उस लकडी को ढोकर यग्यस्थान तक लाता है और जो उस स्तंभ को उत्तम रीति से तयार करता है तथा जो उस अस्व के लिए उत्तम घास आदि लाता है ऐसे स्रेष्ठ के उत्तम दिचार हमें प्राप्त हों सुन्दर पीठ वाला और अनेक तरह से सजाया गया अस्वमेध का घोड़ा देवों की आशाओं को पूर्ण करने वाला है अर्थात यग्य में आकर देवगण हवियों से त्रिप्त होते हैं इसलिए यह घोड़ा ही मानों उनकी आशाओ को त्रिप्त करता है इस यग्य पशुक अस्व को सब तरह से पुष्ट करना चाहिए अस्वमेध के लिए चुना हुआ घोड़ा यग्य यूप पर लाकर बांध दिये जाने तथा सभी संसकारों से संस्कृत हो जाने पर साधारन अस्व न रहकर एक उत्किष्ट देव बन यग्य का घोड़ा उत्तम और हिस्ट पुस्ट हो उसे हर प्रकार से साफ रखा जाए ताकि उसके शरीर पर मख्या न बैठें यग्य करने वालों के हाथ और नाखून भी हर तरह से साफ रहें इस प्रकार हर तरह से शुद्ध और पवित्र हाथों से रित्व गण यग्य मे देवों को हवी प्रदान करें यग्य स्थूप में बधा हुआ यग्य का पशु यग्य स्थान में सौचादि करके उस स्थान को गंदा करें तो यग्य करने वाले उस स्थान को जाड़ पोच कर साफ रखें और यग्य में दी जाने वाली हवी को अच्छी तरह पकाएं जहां पश्व बढ़ा रहेगा वहां गंदगी और दुरगंधी का होना स्वभाविक है पर यग्य करने वालों को चाहिए कि वे उस स्थान को साफ करते हुए शुद्ध रखें वेग से दोड़ने वाले उत्तम और हिस्ट पुष्ट अस्व की पीठ प पर अपना शस्त्र फेंकें तो उसका एक शस्त्र भूमी पर अथ्मा घास पर गिरकर व्यर्थ नव हो अपितुवह शत्रूं पर गिरकर उनका संघार करें और विजय की इक्षा करने वाले वीरों को धन दो अर्थाद वीरों के हाथ से छूटे हुए शस्त्रास्तर प्राप्त हो जो उत्तम गंध से युगत घास आदि चारा देखकर अस्त को हिस्ट पुस्ट और मानसल बनाते हैं उनकी उत्तम बुद्ध हमें प्राप्त हो अर्थाद पशुसेवा करने की उत्तम बुद्ध सभी को मिले सभी पशुसेवा करें और उने हिस्ट पुस्ट ब काटने के लिए छूरी आदिसाधन यग्यस्थान में होते हैं, ये सब साधन अस्वमेध के कारण ही एकत्रत किये जाते हैं इसलिए मानों ये घोडों को ही भोशिद करते हैं यग्य का अश्व एक देव है अतह वह जो कुछ चेस्टा करता है वह एक देव की चेस्टाएं होती हैं इसलिए उसे जो कुछ पीने के लिए या खाने के लिए दिया जाता है वह मानों एक देव के लिए ही समर्पित किया जाता है अस्व मेध के समय यग्य कुंड में अग्नी जलती रहती है और घोडा पास में ही बधा हुआ होता है वह घोडा ऐसी धूए से युक्त अग्नी को देखकर शब्द न करे यग्य के मध्य में घोडे के शब्द करने पर रित्विजों के लिए पायश्चित का विधान है तपे हुए बरतनों को देखकर घोडा न डरे जो ऐसा उत्तम निर्भीक परिश्चमी और उत्तम संसकारी घोडा होता है उसे ही देवगण अपनाते हैं अर्थात अस्व मेध के लिए ऐसा ही उत्तम घोडा चुनना चाहिए जो यग्य घोडे को वस्तों से सुसजद करता है या स तोने के अलंकारों से उसे सजाता है अत्मा उसके लिए रस्ति आद्य अन्य पदार्थ देता है वह मानों ये सभी पदार्थ देव को ही देता है यग्य अश्च को कभी कस्ट नहीं देना चाहिए उसे कभी चाभुक या कील से मारना नहीं चाहिए वह देवता है अतह लो में 34 हडियां होती हैं यहां प्राड विज्ञान वेदमंत्र बताता है इसके सभी अंग दोश रहित और देखने योग्य हों वह शब्द करते हुए शत्रूं पर आक्रमण करें और उस पर बैठे हुए वीर अपने शस्त्रास्त्रों से शत्रूं के मर्मों पर प्रहार करक हैं जब रित्व के अनुसार घोड़े को खिला पिला कर पुस्ट किया जाता है तब उसे संग्राम की अगनी में तपाकर परिपक्व करना चाहिए अर्थात उसे संग्राम में भेज कर युद्ध की कला और नीतियों में निपुड बनाना चाहिए मांस के लालत से कोई दु युक्त करके दुख न दे हे वीर तेरे रत में हिरन के समान वेगवान और अत्यंत बल्वान दो घोड़े जोते गए हैं और तू स्वैंग भी गरजना करने वाला है इसलिए तू डर मत न तू मरेगा और न शत्रूं से मारा ही जाएगा अतह तू निर्भीक होकर में मर भी गया तो भी तू स्वर्ग को प्राप्त होकर देवों के पास जा सकेगा यह यग्य बल्वान घोड़ा हमें हर तरह के धन पुत्र तथा गाय घोड़े आदि पशुप्रदान करें हमें प्राप्त धन से सभी का पोशन हो यह घोड़ा मारे जाने योग नहीं है हम क मध्य में से उदय होता हुआ प्रकाशित होता है इसके पंख और बाहु अर्थात किरणे बाज की तरह शक्तिशाली और हिरण की तरह वेगवान हैं सर्वनियंता की द्वारा उत्पन किये गए इन किरणों को तीनों लोकों में गमन करने वाले सूर्य ने अपने रत में जो बादलों ने पाई बादल ही बिजली के नियामक हैं पानी बरसने के बाद बादलों के छट जाने पर किरणे फिर सूर्य को प्रकट करती हैं यह गतिशील सूर्य सब जगत का नियंता है अर्थात सारे संसार को यह सूर्य चलाता है सब रसों को ग्रहन करने वाला होने से वह संचार करता है वह चंद्रमा के साथ अच्छी तरह सन्युक्त होता है चंद्रमा में सूर्य की किरने ही प्रकाशित होती हैं द्यू लोक में इस सूर्य के तीन बंधन हैं वसु आदित्य और द्यू ये तीन उसके बंधन हैं वसु आदित्य और द्यू ये तीन बंधन द्यू प्रत्वी पर अन्न स्थान और बीज ये तीन बंधन हैं अंतरिक्ष में मेग विद्दुत और वायु ये तीन बंधन हैं इन तीन स्थलों में इस सूर्य का उत्तम जन्म है अर्थात यह सरवत्र प्रकाशित होता है यग्जी पशुके शरीर शुद्ध के इस्थान तथा उस उसी तरह दिवलोक से नीचे आती हुई सूर्य की किरणों को दूर से ही देखकर मनुष्य बहुत प्रसंद होता है उस सूर्य की किरणे पाप रहित मारगों से इस प्रत्वी पर आती हैं अर्थात जहां जहां सूर्य की किरणे जाती हैं वहां का स्थान शुद्ध हो जाता प्रत्वी में अन्न खाने की इच्छा करने वाले इस यग्जी पशुके उस उत्तम रूप को देखकर सभी खुश होते हैं जब उपासक मनुष्य के द्वारा दिये गए उत्तम उत्तम वनस्पतियों को यह घोड़ा खुश होकर खाता है तब उसका उपासक उसकी कृपा से स तब उसकी रक्षा के लिए रथ और सैनिक पीछे चलते हैं उसकी और राजा की मंगल कामना करती हुई सुवासनी कन्याएं उसके पीछे चलती हैं शकुन को प्रकट करने वाली गाएं भी उसके पीछे चलती हैं और वेदग्य विद्वान गण स्वस्तयन आदि मंगल स्तो का पाठ करते हुए उसकी शक्त बढ़ाते हुए उसके पीछे पीछे चलते हैं इस यग्जी घोड़े के कान सोने के आभूशनों से सजाए जाते हैं और पैरों में लोहे की नाल भी लगाई जाती है ताकि सरवत्र संचार करने वाले इस घोड़े को चलने फिरने में कस्ट न जाता है अर्थात संसकार के कारण इस घोड़े का तेज बहुत बढ़ जाता है तब सभी देव इस घोड़े को दिये जाने वाले हवी की कामना करते हैं घोड़े वे अच्छे होते हैं कि जिनकी जांगें या पीछे का भाग पुस्ट और बीच का भाग पतला हो ऐसे घोड चलने में तेज और उत्तम गुणवाले होते हैं ऐसे घोड़े जब मार्ग पर एक कतार में दोड़ते हैं तब वे ऐसे सुंदर प्रतीत होते हैं जिस प्रकार आकाश में उड़ती हुई हंसों की स्रेणियां इस सूर्य का प्रकाश द्यू लोग से उड़कर इस प्रत्वी चलने मारने वाला है इसका मन हमेशा पसंद रहकर विगवान हो उसके अयाल सुंदर हूँ ऐसे सुंदर आयैलों वाला घोड़ा सरवत्र विचरता रहे उत्तम घोडों से युक्त बलवान घोड़ा हमेशा अपने स्वामी के हित का ध्यान करता हुआ शत्रू के विनाश के लिए संग्राम में जाता है ऐसा घोडा संग्राम में लड़ता भगता हुआ भी सदा अपने स्वामी के हित का ही ध्यान रखता है ऐसा लोगों को आगे ले जाने वाला घोडा आगे आगे जाता है और उसके पीछे-पीछे ग्यानी जन स्तोत्र गाते हुए चलते हैं यह घोड़ा इतना वेगवान है कि यह मानों अपनी गति से दू लोग पर चढ़ जाना चाहता है अर्थात ऐसा उत्तम और स्रेष्ठ घोड़ा हो जिसके मन में बहुत उत्साह हो वह प्रसन्न होकर तेजस्वी मनुश्यों की हर तरह से सहायता करे और उन्हें धनादि प्रदान करे सूर्य वायू और अग्नी ये तीन भाई है द्यू लोकस्थ उर्य जेष्ट अंतरिछास्थ वाईु मध्यम और प्रधविस्थ अग्नी ग्निस्थ है द्यू और प्रधवी इन Japon के पिता माता है इनमें जेष्ठ भाई सूर्य सात रंग के किर्णों से युक्त होने के कारण साथ पुत्रों वाला है वह सब प्राणी मात्र का पालक होने से विश्वपत है यदि सूर्य नौ हो तो जगत का नाश हो जाए उसका मजला भाई वायू सरवत्र व्यात है वायू से रहित कोई भी स्थान नहीं है तथा सूर्य का तीसरा भाई अग्नी तेजस्वी पीठ वाला है उसकी पीठ रूपी ज्वालाएं अत्यधिक तेजस्वी हैं अत्मा वह घी से युक्त पीठ वाला है यग्ज में अग्न की ज्वालाओं में घी की आहुतियां दी जाती हैं इसलिए उसे घृत प्रिष्ट खहा जाता है आदित मंडल रूपी गत जगह ले जाते हैं यद्यप किरण एक ही है पर रंगों में विसिस्ट होने से वे साथ किरणे अलग अलग हो जाती हैं अत्ह किरण रूपी एक ही घोड़े के रंगों के कारण साथ नाम हो जाते हैं सूर्य की यह काल रूपी रथ तीन नाभियों वाला है उस काल की शरद व इसी काल के अंतरगत सारे लोक रहते हैं इस काल के प्रभाव से मुक्त कोई भी नहीं है इस सूर्य में साथ रंग की क्रणे आश्यत रहती हैं। सूर्य काल का निर्माता होने से स्वैंग भी काल रूप है ऐसे इस काल रूपी सूर्य के अयन, रित, मास, पक्ष, दिन, रात और महुर्द ये साथ चक्र हैं जिन्हें साथ किरन रूपी, साथ भोड़े खीचते हैं इस सूर्य के प्रभाव से कोई भी मुक्त नहीं है इसका प्रभाव अमिट है इसलिए साथ नाम अर्थाद, साथ स्वरों और साथ बहिनों अर्थाद, साथ चंदों वाली वेदवारी इस सूर्य की इस्तुति करती है स्रिष्ट के पूर्वा वस्था का वड़न है जिस समय कुछ भी पदार्थ अस्तित्व में नहीं था उस समय भी एक तत्व ऐसा विद्यमान था जो सब स्रिष्ट का निरिक्षन कर रहा था और उत्पन होते हुए पदार्थों को देख रहा था वह तत्व का अर्थाद प् स्रिष्ट के पूर्व इस भूमी के लिए प्राण रूप वायू रक्त रूप जल तथा आत्मा रूप सूर्य अर्थात भूमी वायू जल और सूर्य ये कुछ भी पदार्थ नहीं थे वायू प्रत्वी का प्राण जल रक्त और सूर्य आत्मा है उस समय जब ये कुछ भी पदार्थ नहीं थे तो इनके बारे में कौन किस से पूछने जाता उस समय तो केवल प्रजापति था जो सब कुछ देख रहा था इस विश्व में अनेक देवता कारे करते हैं वे अनेक लोकों में रहते हैं पर उनका मूल स्थान अर्थात जहां से वे उत्पन्न हुए रहस् यह बात एक और परिपक्त बुद्धिवाला और शद्धाल जिग्यास जानना चाहता है यह ग्यान युक्त देवगण उत्पन्न होकर मन प्राण प्रथवी जल तेज वायु और आकाश पंच भूत इन साथ तत्त रूपी साथ सूतों से ताना बाना डाल कर यह संसार और रहने योग्य होता है देवगण जुलाहे हैं जो मन प्राण और पंच महा भूत रूपी साथ सूतों को लेकर संसार रूपी वस्त्र बुना करते हैं जिसने ये छहों लोग इस्थिर किये हुए हैं वह अजन्मा एक तत्व किस तरह का है उसका स्वरूप क्या है यह कु कुछ है इतना तो ग्यात है पर उसके निश्चित स्वरूप का ग्यान प्राप्त करना कठिन है उसी तत्व के प्रभाव से ये सभी लोग इस्थिर हैं उस तत्व के निश्चित स्वरूप का परिग्यान ग्यानियों से पूछ कर ही प्राप्त किया जा सकता है पर उसके लि उनके ग्यान की परिच्छा के लिए नहीं यह सूर्य कहां से उत्पन होता है कहां रहता है और क्या उसका सुरूप है यह सभी बातें हर कोई नहीं जान सकता ग्यानी ही जान सकते हैं वर्शा काल में इस सूर्य की जो गाएं अर्थात किरने पानी बरसाती हैं वे ही ग्रिश्मकाल में तेज होकर अपने अग्रभाग से प्रत्वी पर के पानी को पीती हैं सोखती हैं पानी का सोखना और बरसना ये सूर्य के कारिय सभी जानते हैं पर इस सूर्य का मूल स्थान केवल ग्यानी ही जानते हैं ग्रिस्म काल में संतप्त हुई प्रथवी माता को पानी की आवशक्ता होती है तब सूर्य जल बरसाता है इस जल के माध्यम से प्रथवी रूपी माता और सूर्य रूपी पिता का सन्योग होता है जब पिता रूपी सूर्य वर्षा रूपी वीर्य को माता रूपी प्रथवी में स्थापित करता है तब वह प्रथवी वर्षा जल से सिंचित होकर गर्भ धारण कर गर्भ रूपी अनादिक को प्रसूत करने में समर्थ होती है तब अन्न को प्राप्त करने की इच्छा करने वाले क्रिशक आद उस प्रिथवी के पास जाते हैं सूर्य सब विश्व को धारण करता है अतह उस पर प्रिथवी भी आश्चित रहती है सूर्य से प्रत्वी को जीवन मिलता है इस सूर्य की किरणों के द्वारा बादलों का निर्मार होता है अतह सूर्य की किरणे गाये हैं और उसके द्वारा उत्पन्न हुए बादल उसके बच्छडे हैं जब बादल इन किरणों से सन्युक्त होता है तब वह गरसता है और पान रूपी वीर्य के कारण यह प्रत्वी गर्भावती अर्थात अन्नादी को प्रसूत करने में समर्थ होती है। वारी आकाश का ही रूप है और आकाश ब्रह्म का रूप है अतहवाक भी ब्रह्म का रूप है यह ब्रह्म सारे विश्व को जानता है और इस विश्व से भी परे हैं सभी देव इस ब्रह्म की शक्त का विचार करते हैं इस सूर्य का बारह मास वाला चक्र इस विश्व के चार और निरंतर घूमता रहता है इतनी गति करने के बावजूद भी वह चक्र कभी तूटता या शिथिल नहीं होता बारह मासों का चक्र हमेशा चलता रहता है अगन रूपी सूर्य के दिन रात रूपी 720 जोड़े पुत्र अर्थाद 360 दिन और 360 रात ये हमेशा कार्य करते रहते हैं अयन मास रित्व पक्ष दिन और रात इन पाँच पैरों वाला तथा बारह महीने रूप बारह आक्रति वाला तथा जल को बरसाने वाला सूर्य दियू लोग के आधे भाग में रहता है अर्थाद प्रत्वी की अपेक्षा से यह अंतरिक्ष से परे रहता है यह सूर्य समवस्सर रूपी रथ पर चढ़ा हुआ है इस समवस्सर रथ के छै रित्व रूपी छै अरे हैं और अयन मास रित्व पक्ष दिन रात तथा महूर्त इन साथ चक्रों वाला है सूर्य ही अयन मास आदिकाल विभागों को बनाता हुआ अपना एक परिभ्धमड एक समवस्सर अर्थात एक वर्ष में पूरा करता है अयन मास आदि पांच अरों वाले रथ रूपी इस समवस्सर अर्थात काल में सारे लोक हैं इस काल से बाहर या इस से परे कोई लोक नह इतने लोकों का भार ढोते रहने पर भी इस रत का अक्ष न गरम होता है और नहीं तूटता है यह काल अनंत काल से चलता आ रहा है पर इस काल की समापत कभी होने नहीं पाती यह जगत रूपी चक्र हमेशा चलता रहता है इसकी नेम निरंतर चलते रहने पर भी नहीं तूटत प्रजापत इस जगत का नेनी है वही इस जगत का केंद्र है उसी पर आश्चत होकर यह जगत गति करता है वह प्रजापत अविनाशि है जब प्रकृत में गति उत्पन्न होती है तब प्रकृत को बुद्ध, मन, चित, अहंकार, पृठ्वी, जल, अग्न, वायु, आकाश औ और आत्मा ये दस घोड़े ले जाते हैं अर्थात जब प्रकृट्ट में क्रिया उत्पन होती है तब उससे ये नौ तत्व अस्तित्व में आते हैं आत्मा अविनाशी होने से पूर्व से विद्यमान है इन दस तत्वों से सारा जगत बनता है जब जगत उत्पन होता है जनह, तपह, सत्यम ये साथ लोक उस एक ही प्रजापत से उत्पन्न होते हैं इनमें भूह, भूवह, स्वह, महह और जनह, तपह ये जुडवे हैं और सत्यम यह अकेला हैं ये सभी रिशी हैं और देवों से उत्पन्न होने वाले हैं इनका अपनी अपनी जगह यग्य चल रहा है यद्यप इनके रूप अलग-अलग हैं पर ये सब एक प्रजापत के आधार से रहते हैं इसी तकार शरीर में आख, नाख, कान और रसना ये इंद्रियां हैं इनमें दो आखें, दो नाख और दो कान ये जुडवें हैं और रसना यह अकेली है, ये साथ रिश्य हैं सब तरिशयह प्रत हिताह शरीरे और देवों से पैदा हुए हैं सूर्य देव से आख, दिशाओं से कान, अश्विनव देव से नाख और जल से रसना बनी है ये सभी इंद्रियां अपनी अपनी जगह मानव जीवन रूपी यज्यरचा रही हैं यद्यप ये रूपों में प्र्थक प्र्थक हैं, पर सभी एक आत्मा के आश्चे से इस शरीर में रह रही हैं हर इस्त्री में आधा पुरुषत्व और हर पुरुष में आधा इस्त्रत्व होता है यह आधोनिक शरीर सास्त का भी मत है इसी के आधार पर अर्धनारीश्वर की कलपना की है इसलिए इस्त्रियों में इस्त्रित रहते हुए भी उनमें पुरुषत भी रहता है इस्त्री और पुरुष में कुछ इंद्रियों को छोड़कर बाकी इंद्रियां समान हैं इसलिए भी इस्त्री पुरुष ही है दूसरे पक्ष में सूर्य की रश्मिया यद्यप इस्त्री लिंगी होने से इस्त्री हैं तथा पिवे ब्रिष्ट जल रूपी वीर्य का सेचन करके प्रिथवी को गर्भावती करने के कारण पुरुष हैं इस रहस्य को केवल वही जान सकता है जो ग्यान रूपी आँखों से युक्त है जो इस थूल द्रिष्टि वाला है जो इस रहस्य की गहराई में नहीं उतर सकता वह इस रहस्य को नहीं जान सकता जो इस रहस्य को जान लेता है वह पालन करने वाले पिता के समान आदरणी हो ज पैरों से चलने के कारण पैर गति के प्रतीक हैं। यह प्रकृति पंदा पैर से अर्थात गति करती हुई सूर्य रूपी बच्षडे को पैदा करती है। वह प्रकृति निरंतर गति कर रही है। पर उसकी यह गत किस कारण है उसकी गत का निश्चत लक्ष क्या है अथमा वह किस लक्ष की तरफ इतनी तिब्र गत से भागी जा रही है यह ग्यात नहीं है उसका लक्ष अग्यात है वह सूर्य को किस जगह पैदा करती है यह भी कोई नहीं जानता पर इतना तो निश्चत है कि वह उसे प्रत्वी पर तो पैदा नहीं करती है इस प्रत्वी के पालक अग्नि के तथा दिवलोक के पालक सूर्य के रहस्य को जो जानता है तथा दिव्य मन को जो जानता हो वह आकर हमें बतावे ताकपर यह है कि अग्नि और सूर्य इतने रहस्य में हैं कि उन्हें पूर्टया कोई नहीं जान सकता इसी तरह चेतन अचेतन अर्ध चेतन स्तरों से युक्त मन तो इतना रहस्य में है कि उसके अंत का पाना असंभव है मन दिव्व है अर्थात उत्तम भावों से उत्पन हुआ है वह देव है समय और स्तिष्ट का चक्ट तेजी से घूम रहा है इस कारण जिसे हम पहले क्षण में पास की कहते हैं दूसरे क्षण में वही दूर हो जाती है और प्रथम क्षण में जिसे हम दूर की कहते हैं अगले छड़ में वही पास आ जाती है इस प्रकार दूर की चीज पास और पास की दूर होती रहती है जो जगत इस समय है आगे आने वाले काल में वह इसी तरह बदल जाता है इस जगत के अंतरगत सोम और इंदर रूपी जोड़े ने जो मंडल बनाए हैं वे लोकों को धारण करते ह सोम मादा का प्रतीक है और इंदर नर का ये नर मादा अपने चारों और जिस संतान रूपी मंडल का निरमाण करते हैं उसी के कारण ये लोक चलते हैं यदि नर मादा नो हो या संतानोत पत्ति नो हो तो सभी लोकों का उच्छेद हो जाए जीवात्मा और परमात्मा ये द परमात्मा जीवात्मा के पास सदा रहता है और हर दम मित्रवत उसकी सहायता करता है ये दोनों जीवात्मा एवन परमात्मा रूपी सुपर्ड प्रकृति रूपी व्रिक्ष पर वैठे हुए हैं इन दोनों में जीवात्मा सुपर्ड इस प्रकृति रूपी व्रिक्ष के फ खल भोगता है जबकि परमात्मा इस संसार से निरलिप्त रहकर केवल प्रकाशित होता है इस प्रकृति रूपी बिच्छ पर बैठे हुए अर्थात संसार में लिप्त मरण धर्मा जीवात्माएं उस अम्रत परमात्मा की अपने शब्दों में इस्तुति करती हैं आत्माएं इस शरीर के साथ सन्युक्त होकर जीवात्मा बनती हैं और शरीर से वियुक्त होकर फिर आत्मा बन जाती हैं इसलिए जीवात्मा को मरण शील कहा है आत्मा अमर है ऐसी जीवात्माएं इस प्रकृति रूपी बिच्छ के फलों को खाती हुई परमात्मा की इस्तुति करती ह तब इन भूनों का स्वामी और रक्षक परमात्मा अज्ञान से युक्त इस जीवात्मा के अंदर ज्ञान भरता है इस संसार रूपी व्रिक्ष पर मधु अर्थात प्राण रस को पीने वाले पक्षी जीवात्मा में रहती है जब आत्माएं शरीर के साथ सन्युक्त होती है तब वे जीवात्माएं बनकर प्राण रूपी मधुर रस का पान करती है प्राणो वई मधु हूँ प्राण ही मधु है इस संसार व्रिक्ष में सबसे उपर मीठे मीठे फल लगे हुए है जो इस संसार में सर्वस्रेष्ट बनता है वही उस मीठे मीठे फलों को खा सकता है पर जो उस सर्वपालक परमात्मा को नहीं जानता वह उन फलों को नहीं पा सकता परमात्मा को जाने बिना स्रेष्ट बनना और स्रेष्ट बने बिना उन मीठे फलों को पासकना असंभव है गायत्री भूमी है उस पर अग्नी की स्थापना की जाती है गायत्रो अग्नी ही त्रैस्टुभ अंतरिक्ष है उस पर वायू की स्थापना की जाती है जगत द्यू है उस पर आदित की स्थापना की जाती है अगनि भूमी का प्राण है वायु अंतरिक्ष का प्राण है और सूर्य द्यू लोक का प्राण है जो इस विद्या को जानते हैं वे ही अम्रत को प्राप्त कर सकते हैं गायत्र अर्थात उस परमेश्ठी प्राण से वयक्तिक प्राण की रचना हुई, रिचा से साम की रचना हुई, पादवध व्यवस्था वाले मंतरों से गान की रचना हुई, इस तोत्र से वाडी की रचना हुई, परमेश्ठी वाडी से साधारन वाडी की रचना हुई, और दो पाद या चार पाद वाले अक्षरों से साथ प्रकार के छंदों का निर्माड हुआ उस परमेश्ठी प्रजापत से ही प्राडी मात्र के प्राड और वाडी की रचना हुई है अत्यन्त गत्य करने वाले सूर्य के अंदर प्राड शक्त विद्यमान है जो सारे दियुलोक म प्याली हुई है जब व Republican के माद्यम से सूर्य प्रत्वी से संयुक्त होता है तब सूर्य और द्यू लोग के अंदर नहित प्राड़UST जल से प्रत्वी पर आती है ऐसे सूर्य के द्यूं अंतरिक्ष और प्रत्वी ये तीन पाध होते हैं उस परमेश्ठी प्रजापति के तेज से ही ये सूर्यादितत्प शक्तिसाली होते हैं। यह काम धेनु गाय महा प्रकृति है। इसका वत्स प्राण रूप सूर्य है। और यह संसार उस गाय रूपी प्रकृति का दूध है। इस दूध को वही दुह सकता है जो ग्यानी है। अर्थात ग्यानी ही इस प्रकृति और संसार की वास्तविक्ता को जान सकता है। सविता यह मन और प्राण है। मनो वई सविता प्राणो वई सविता यह प्राण शरीर में जीवन रस का संचार करता है। यह शरीर एक भठी है जो सदा तप्ती रहती है और इसमें प्राण के द्वारा उत्पन जीवन रस पकता रहता है। गाय, मन, प्राण, अपान और पंच भूत इन आठ वसूं का पालन करती है। अर्थात यह गाय सारे संसार का पालन करती है। वह प्यार की मूर्त है। वह हमारे जाने योग नहीं है। अतह इसकी हिंसा नहीं करनी चाहिए। इसके विपरीत इसे तरह तरह से बढ़ाना चाहिए। गायों को सम्रद्ध करना अईश्वर्य को बढ़ाना है क्योंकि गायों में हर तरह के अईश्वर्य बसते हैं गाय दूर से ही बच्छडे को देखकर रम्हाने लग जाती है और बच्छडा भी प्यार से आखें बंद करके बैठा रहता है तब गाय बच्छडे के पास जाकर उसके सिर को प्यार से चाटती और उसके मुह के पास अपने थनों को ले जाती है ताकि वह दूद पी ले जब बच्छडा दूद पीने लगता है तब वह गाय अपने बच्छडे को दूद भी पिलाती जाती है चाटती भी जाती है और प् इस्थत बिजली गरस्ती है जब पानी बरसता है तब मनुष्य उत्पन्न होते हैं जल से अन्न से वीर्य और वीर्य से पुरुष उत्पन्न होते हैं जब पानी बरसने लगता है तब उसका रूप और प्रकाशमान हो जाता है यह आत्मा सतत घूमती रहती है एक शरीर को दूसरे में जाना इसका स्वभाव है यह प्राण का आधार आत्मा जब शरीर से निकल जाती है तब यह शरीर ग्रिह में ही खंबे के समान निश्चल पड़ा रहता है शरीर के साथ यह आत्मा रहती है पर शरीर मरणशील है और आत्मा अविनाशी है शरीर इस आत्मा के आश् नहीं रहती अपित्व अपनी ही शक्तियों से युक्त होकर सरवत्र घूमती रहती है यह सूर्य दिरंतर चलता तो रहता है पर कभी गिरता नहीं यह पास के और दूर के मारगों से सदा चलता रहता है और सारे संसार की रक्षा करता है यह चारों और फैलने वाले तेज से कि जिसने यह विश्व बनाया है वह भी इसे पूरी तरह जानता है या नहीं कौन कह सकता है जब उसके करता के बारे में भी यह संशय है तो इस अलपग्य आत्मा के बारे में तो कुछ कहना ही विर्थ है क्योंकि जब यह आत्मा इस विश्व को देखने की कोशिश करती है तब यह विश्व उससे छिप जाता है अर्थात यह अलपग्य आत्मा इस विश्व के अनंत तक्त्व की कल्पना भी नहीं कर सकती यह आत्मा माता के गर्भ के अंदर आकर प्रसूत होती है फिर वह भी अने एक तजाओं को उत्पन करके अंतमे मृत्य के मुख में चली जाती है यद्यप आत्मा अविनाशी है पर शरीर के सन्योग के कारण शरीर के धर्म उस पर आरोपित होते हैं द्यूलोक सूर्य का उपलक्षन है सूर्य सब संसार को पैदा करता है उसका पालन करता है और उसकी सह सायता करता है सारे संसार का केंद्र यह सूर्य है प्रत्वी लोग और द्यूलोक ये दो पात्र हैं जो एक दूसरे की तरफ मुख किये हुए हैं ुं दोनों के बीच में इस्थत सूर्य अपने से दूर स्थत्त प्रत्वी में वरिष्थिशिच जल द्वारा गर्ब अर्थात वह प्रत्वी को अन्नादि प्रसूत करने के कार्य में समर्थ बनाता है इस प्रत्वी का अंतिम भाग कौन सा है संपूर जगत का केंडर कौन सा है बल्वान अस्व का वीर्य कौन सा है और वाड़ी का परम उत्पत्ति स्थान कौन सा है ये चार प्रश्ण इस मंत्र में पूछे गए हैं जिनका उत्तर अगले मंत्र में दिया गया है प्रत्वी माता का प्रतीक है यह वेद अर्थात प्रसो स्थान ही मात्रत्व की पराकास्था है मात्रत्व से बढ़कर और कोई तत्व नहीं माता सबसे बड़ी होती है इसलिए मात्रत्व अंतिम पराकास्थ इस्त्री पुरुष का सन्योग रूपी यग्य ही इस संसार का केंद्र है यदि इस्त्री पुरुष सन्योग रूपी यग्य नौ हो तो संसार का उच्छेद हो जाए सोम अर्थात संतान ही बल्वान और शक्तिसाली पुरुष का रेत है जब तक संतान नौ हो तब तक वीर्य क कि सार्थक्ता नहीं होती किसी पुरुष के वीर्य के बल्वान होने का प्रमार उसकी संतान है नर्बल वीर्य के संतान नहीं होती यह आत्मा ही वारी का उत्पति स्थान है आत्मा कुछ अभिप्राय व्यक्त करने की इच्छा से इंद्रियों के साथ सन्युक्त होकर वारी उत इस औरार्ध प्रकृति के मन पराण और पंच भूत रूपी साथ पुत्र हैं जिन से यह सारा विष्व बनता है यह सभी तक तो व्यापक प्रजापति की आग्ड़ा से अपना अपना काम करते हैं तथा सारे विष्व को घेरे रहते हैं विष्व में ऐसा कोई भी पडार्थ यहात्मा इस शरीर में बद्ध होकर रहती हुई भी मन से बड़ी हल्चल करती है। विविद योन्यों में जाती है यह अपनी धारणा शक्ति के साथ ही इस शरीर में आती और शरीर से प्रथक होती है यह दोनों शरीर और आत्मा शास्वत और गतिमान है पर दोनों की गतियों में अंतर है इन में प्रथम शरीर को तो प्रत्यक्ष देखते हैं इसलिए उसके बारे में जानते हैं परात्मा और प्रत्यक्ष होने के कारण उसके बारे में नहीं जानते वह पर ब्रम्ह आकाश के समान व्यापक और वेद मंत्रों के अक्षरों के समान अविनाशी है जिस प्रकार परमात्मा में सब देवगन निवास करते हैं उसी प्रकार उसकी वारी वेद मंत्रों के अक्षर समूहों में देवगन निवास करते हैं जो मनुश्य उस परमात्मा की सच्ता में विश्वास नहीं करता वह इन वेद मंत्रों का क्या सदुपयोग कर सकेगा पर जो परमात्मा पर शद्धा रखते हैं वे इन मंत्रों का मनन करके परमस्थान मोक्ष को प्रात करते ही गाय न मारी जाए वह सरवत्र त्रिन भक्षन करती हुई भाग्यशालिनी हो और उसके साथ हम सब भाग्यशाली हो यह गाय शुद्ध घास खाती हुई और शुद्ध जल पीती हुई सरवत्र संचार करे गाय सोभाग्य की प्रतीक है उसकी सरवत्र सुरक्षा हो यह वाक रूपी गौ अर्थात काव्यमई वाक एक दो चार आठ अत्मा नौ पदो वाले छंदों में विभक्त हुई है यह अनेक प्रकार की है हजार अक्षरों तक इसकी सीमा है यह सारे आकाश में व्याप्त है शब्द आकाश का गुण है इसलिए वानी भी आकाश का गुण ही है उस गौ अर्थात सूर्य रश्मियों से जल प्रवाह बहते हैं अर्थात उन सूर्य रश्मियों के कारण जल बरसता है और उस व्रिस्ट के कारण जल प्रवाह बहते हैं उस जल से सारी दिशाएं प्रसंद रहती है जल बरसने के बाद चारों और हरियाली चा जाती है उस जल से सारा विष्व जीता है इस विष्ट जल के साथ सूर्य में इस्थित प्राण या जीवन शक्ति इस प्रत्वी पर आ जाती है उस जीवन शक्ति से सारा विष्व जीवित रहता है पास और बहुत दूर भी मैंने ध देखा और उससे अग्नि का अनुमान किया उस अग्नि पर वीरगन शक्त दायक सोम को पकाते हैं ये सब यश कर्म के प्रारंभ में होते थे तीन किरण वाले पदार्थ अग्नि आदित्य और वायु हैं अग्नि वर्ष भर में एक बार यग्य में प्रज्वलित होती है अर्थ वर्षा रंभ में एक बार यग्याग्न प्रज्वलित की जाती है और वह सतत्प्रज्वलित रहती है उसी अग्नि से प्रतिदिन का यग्य निस्पन होता है दूसरा सूर्य अपनी किरणों से समस्त संसार को प्रकाशित करता है तीसरी वायु है उसकी गतितो ग्यात होती है पर उसका रूप देखने में नहीं आता परा, पश्चंत, मध्यमा और बैखरी ये चार वारी के रूप है इनमें परा वारी का स्थान मूलाधार है वहां से यह प्रकट होकर हरदय में पहुँचती है उस हरदय स्थानी वारी को पश्चंत कहते हैं वहां से गुजरती हुई वारी बुद्ध में पहुँचती है उस बुद्ध स्थानी वारी का नाम मध्यमा है उस बुद्ध से निकलकर वारी कंठ और मुख में प्रकट होती है यही वैखरी वारी है इनमें मूलाधार की परा, हर्दै स्थानियां पश्चन्ति, बुद्ध स्थानियां मध्यमा ये तीन वाडियां गुहा अर्थात गुप्त स्थान में छिपी हुई होने के कारण योगी जन ही इसे जान सकते हैं और जो कंठा स्थानियां चोथी वाड़ी है उसे सभी मनुष्य बोलते हैं और सभी जानते हैं यद्यपी परवात्मा एक ही सत्त्त्त है पर उसका वर्ण ज्यानी जन अनेक तरह से करते हैं अईश्वर्यवान होने से वही इंद्र हितकारी होने से वही मित्र स्रेष्ठ होने से वरुण प्रकाशक होने से अग्नी उत्तम होने से सुपर्ण गरुत्मान है सूर्य किर्णे अपने साथ जल को उठाती हैं वह जल उनके साथ उपर मेघमंडल में पहुचता है वहां से वह फिर व्रिस्ट द्वारा नीचे आता है और भूम को भिगाता है समवसर रूपी चक्र है जिसमें 12 मास रूपी अरे लगे हुए हैं ग्रिश्म, शरद, वर्षा रूपी तीन नाभिया हैं और 360 दिन रूपी कीलें उस चक्र में लगी हुई हैं ये दिन रूपी कीलें हमेशा चल हैं, अर्थात हमेशा गति करती रहती हैं सरस्वती का इस्तन अर्थात प्यार सुखकारक, धनों को पुस्टकारक, रतनों को धार्ण करने वाला, धनों को प्राप्त कराने वाला, तथा कल्यान कारक है वह प्यार सभी प्राप्त करें स्रेष्ठ याजक अपनी आत्मा के योग से परमात्मा की उपासना करते हैं यह मानसो उपासना की यग्यविध सबसे स्रेष्ठ और मुख्य है इस प्रकार की उपासना करने वाले स्रेष्ट उपासक ही इस सुखपूर्ण स्वर्गधाम को प्राप्त करते हैं जहां पूर्वकाल के अईश्वर्यवान देव रहते थे जल एक ही है वही जल गर्मी के दिनों में सूर्य किरणों से संतप्त होकर वाश्प रूप में उपर जाता है और वही जल वर्षा रित्म में नीचे आता है उस नीचे आने वाले जल अर्थात वर्षा से भूम तर्प्त होती है और अगनियों में दी जाने वाली आहुतियों से डूलोक त्रप्त होता है अगनियों में दी जाने वाली आहुतियां सुक्ष्म होकर डूलोक में जाती है यह सूर्य उत्तम और निरंतर गति करने वाला है सूर्य प्रकास के कारण ही और शदियों में रस आता है और वे पुस्ट होती हैं इसलिए सूर्य को जगत की आत्मा कहा है उसी के कारण वरिस्ट होती है सूर्य किरणें बादलों को प्रेजित करती हैं और तब बादल पानी बनकर बरसते हैं और उस वरशा के कारण बहने वाले जल प्रवाह भूमी को त्रप्त करते हैं ये मरुत एक समान आयुवाले एक घर में हिल मिलकर रहने वाले शुब जल से इस प्रत्वी को सीचते हैं और उत्तम बुद्ध से बल की उपासना करते हैं सदा तरुन रहने वाले ये मरुत उसी के यग्य में जाते हैं और उसी के इस्तोत्र सुनते हैं जिसका मन विशाल होता है जो संकुजित मनो वृत्तिवाला है उसकी प्रार्थना कोई भी नहीं सुनता इंद्र बहुत महान है वह इस योग्य है कि उसके पीछे अनुचर चलें पर फिर भी वह हर काम के लिए अकेला ही चल पड़ता है वह दूसरों पर आश्चत नहीं रहता इसी तरह सब अपने बल पर भरोसा रखें और आत्म विश्वास से सब कारे करें जो भी आपस में कुछ कहना या बोलना हो मिठी वाडी से ही बोलें कभी भी बात चीत में कड़ता पैदा न करें ज्यान और बुद्धियां मेरे लिए सुखकारक हों ज्यान और उत्तम बुद्धियों वाला हमेशा सुखी रहता है वीर मनुष्यों के शस्त्रास्त शत्रों के विनाश के लिए हमेशा तयार रहें ऐसे वीरों की सभी पशंसा करें सब के पास उत्तमोतम पशु हों सब के शरीर थेजस्वी हों इन तेजों और शक्तियों का उप्योग लोग अपने शत्रों का विनाश करने के लिए करें इंद्र की शक्त भी ऐसी वीरों के अनुकूल हो इंद्र की शक्त यदि प्रतिकूल हो जाए तो जीव का नाश हो जाए शरीर में आत्मा इंद्र है और उसकी शक्तियां इंद्रियां हैं यद ये इंद्रियां और आत्मा मनुष्य के पतिकूल हो जाएं तो मनुष्य का नाश निस्चत है जो अपने शरीर को तेजस्पी बनाता है अपनी शक्तियों का सदुपयोग करता है उसकी आत्मा व इंद्र उसके अनुकूल रहती हैं यह इंद्र इतना वीर है कि वह समय पढ़ने पर बिना मरुतों की सहायता लिये ही शत्रूं का नाश कर देता है वह अपने शस्त्रास्त्रों से भयंकर से भयंकर शत्रूं को भी जुका देता है मरुतों के उपयोगी और इंद्र के शक्त के समान ही शक्तियों से युक्त होकर इंद्र अनेक वीरता के काम कर लेता है इंद्र के अलावा भी मरुत बहुत काम करते हैं वे जो कुछ भी पाना चाहते हैं अपने उद्योगों से प्राप्त कर लेते हैं मनुष्य जो कुछ भी पाना चाहे उसके लिए उद्योग करे बिना उद्योग के कुछ भी पाना मुश्किल है यह इंद्र अपनी शक्त ही से शक्तिसाली है किसी दूसरी की शक्ति का आश्चे लेकर यह वीरता नहीं दिखाता यह इंद्र अपनी शक्ति का उपयोग मनुश्यों का हित करने के लिए करता है इसी ने मनुष्यों के हित के लिए जल प्रवाहों को प्रकट किये इसी प्रकार मनुष्य भी अपनी शक्ति का आश्चे लेकर ही वीरता दिखाए दूसरों की शक्ति पर घमंड न करे शक्ति प्राप्त करके वह अपनी शक्ति का सदुपयोग मनुष्यों की भलाई मे अर्थात शक्ति पाकर वह मनुश्यों पर अत्याचार न करे, अपित उनकी सदा भलाई ही करे, इस विश्षो में ऐसा कोई भी पदार्थ नहीं है, जिसे इंद्र प्रेरित न करता हो, उस इंद्र जैसा विद्वान कोई भी देवता नहीं है, वह इंद्र अद्धती इतना विशाल होता है कि उसका पार पाने वाला अभी तक न कोई हुआ है न कोई होगा। यह इंद्र जिन कामों को करना चाहता है उन्हें मन लगाकर करता है और उन कामों को पूरता तक ले जाता है। इसलिए वह सरवत्र यशश्वी होता है। सरवत्र यशश्वी होने का एक उत्तम साधन है कि जिस काम को भी मनुष्य हाथ में ले उसे मन लगाकर करें और पूरा होने तक उसे न छोड़े। यह इंद्र वीर और विद्वान है। इसलिए वह जिस पदार्थ की तरफ जाता है उसका स्वामी बन जाता है। इसी प्रकार मनुष्य भी विद्वान और वीर बनें। ऐसा मनुष्य जिस पदार्थ को भी चाहेगा उसका वह स्वामी बनकर उपभोग करेगा। मरुतों ने इस इंद्र के लिए जो इस्तोत्र बनाए उन इस्तोत्रों से वह बहुत आनंदित हुआ यह इंद्र अईश्वर्यवान बल्वान और उत्तम यग्य करने वाला है तथा शक्तिसाली इस इंद्र के शरीर को यह इस्तोत्र पुष्ट करने वाला हो हे मरुतों मुझे पर प्रेम रखो तथा मेरे लिए धना दिधारन करो मुझे यश से युक्त करो जो मनुष्य इन मरुतों की प्रसनता प्राप्त करता है वह धन अन और यश से युक्त होता है हे सैनिकों यहां तुम्हारी कौन पूजा करता है और कौन तुमसे द्वेश करता है यह अच्छी तरह जानकर मित्र के समान तुम्हारा जो हित करता है उसके पास जाओ और वे जिस प्रकार की पूजा करें उस पूजा को तुम पूण करो और वह जिसके लिए इस्तोत्र कर र यह इस्तुति करने वाला इस्तोत्रों से तुम्हारी इस्तुति करता है इसलिए उस ग्यानी की तरफ तुम घूमो अर्थात उस पर अपनी कृपा की द्रिश्ट डालो ही मरुतों इस स्तोत्र और स्रेष्ट वारी का उच्चारण तुम्हारे लिए किया जा रहा है यह वारी तुम्हें आनंद देने वाली हो तुम्हारी दया से हम सन्मान के योग्य हों तुम हमारी तरफ आओ ताकि हम अन बल आदि प्राप्त कर सकें हम सामर्थ्यवान बने और नेता के पद पर बैठ सकें इसलिए हम वीरों के काब्यका गायन तथा पठन करते हैं युद्ध छड़ जाने के मौके पर जिस तरह तुम्हारी हल चलें या तैयारियां हुआ करती हैं उन्हें वैसे ही अच्छुष्ण बनाए रखें उन तैयारियों में तनिक भी धिलाप न रहने पाए ऐसी साउधाने रखनी चाहिए जिस तरह पिता अपने पुत्रों को खाने की चीजें देता है उसी तरह वीरों को चाहिए कि वे भी सभी लोगों को पुत्रवत मानें उन्हें खान पान की वस्तुएं प्रदान करें ये वीर हमेशा खिलाडी पन से पारस्प परिक बरताव करें और धर्म युद्ध में कुशलता पूर्वक्त अपना कार्य करते रहें। रक्षा में दत्चित हुआ करते हैं। और जब अपना नियंतन स्वैंग ही करते हैं तथा शत्र दल पर तूट पड़ते हैं तब स्वैंग इस फूर्थ से यह सब कुछ होता है। इसलिए सभी लोग सहम जाते हैं। क्योंकि इनका आक्रमड कोई साधार्ण सी बात नहीं है। इन वीरों की चढ़ाई में भीशनता परयाप्त मात्रा में पाई जाती है। जब हमले करने वाले शूर लोग शत्र दल पर चढ़ाई करने के लिए पहाडों में तथा अंतरिक्ष में बड़े जोर से आक्रमड कर देते हैं तब ब्रिक्ष वनस्पत सभी विजलित हो जाते हैं वीर लोग ही अन्य सज्जनों को आश्ष्रा देते हैं अपने धन वैभों का भली प्रकार स Under sans करते हैं शत्रों का विनाश करने की छमता रखते हैं अपने तिक्ष्ण हत्यारों से वीर सैनिक शत्र का विनाश कर देते हैं इतना ही नहीं अपितुशत्र के पशुओं का भी वध कर डालते हैं ये वीरों अपने शुभ अंतह करण से हमारी सुबुध्य बढ़ाओ और हमारे ग्रामों का जो बलवान तथा वीर होते हैं वे जनता को नाश तथा पाप कृत्यों एवंग निंदा से बचाने की चेश्टा में सफलता पाते हैं। इन वीरों के भुजबल के सहारे जनता सुरक्षित और अकुतोभय होकर अच्छी नगरी में निवास करती हैं। और वहां पर अपने पुत्र पौत्तों का संड़क्ष्ण करती हैं। वीरों के रथों पर सभी आवश्यक युद्ध साधनों का संग्रह रहता है। वे अपने शरीरों पर हथियार धार्ण करते हैं। दूर की यात्रा के लिए सभी जरूरी खाने पीने की चीजें रथों पर इकठी की जाती हैं और उनके रथों के पहिये भी उचित वेला में जैसे घूमने चाहिए वैसे ही फिरते हैं जनता का हिद करने के लिए वीरों के वाहु प्रस्फटित होने तथा आगे बढ़ने लगते हैं और उनकी चाती पर एवं कंधों पर बिभिन वीर भूशन चमकते हैं उनके शस्त्र तीक्ष्णधाराओं से युक्त होते हैं पंच्छी जिस भात अपने डैने से सुहाने लगते हैं उसी प्रकार ये वीर इन सभी आभूशनों एवं आयुध से बड़े भले प्रतीत होते हैं वीरों में स्रेष्ट गुन विद्यमान है इसी कारण से वे महान तथा उंचे पद पर विराजमान होते हैं और वे अत्यधिक सामर्थ्यवान, अईश्वर्यवान, दूरदर्शी, तेजस्वी, उल्लसित, अच्छे भाशन करने वाले और परमात्मा के कारे का वीड़ा उठाने के कारण सभी के लिए प्रशंसनीय हैं वीर पुरुष बड़ी भारी उदारता से जो दान देते हैं उसी से उनका बड़पन प्रकट होता है प्रथवी के समान ही ये बड़े विशाल चेता एवन उदार हुआ करते हैं शुभ कर्म करने वालों को इनसे जो सहायता मिलती है वह अप्रतिम तथा वेजोड ही है एक बार ये वीर अगर कुछ कारे करताओं को दे डालें तो कोई भी इस दान को च्छीन नहीं सकता वीरों की देन को च्छीन लेने की मजाल भला किसमें होगी विशेष्टया जब सुयोग कारे करता उस दान को पाने के अधिकारी हूँ तुम वीरों का भात्र प्रेम सच्मुच और वर्णनी है अतीत काल में तुम भली भात हमारी रक्छा करही चुके हो लेकिन आगामी युग में उसी उदार मनो व्रत्य से सारे मानवों की रक्छा के लिए तुम सभी वीर मिलजुलकर एक दिल से अपने कर्मों द्वारा जिस रक्छन के गुरुतर कारे को उठाना चाहते हो वह भी पूर्टया तुटहीन एवंग अविकल है तुम्हारी महान सहायता पाकर ही हम बड़े बड़े कर्म कर सके हैं और उसी तुम्हारी सहायता से सभी लोग भाति भाति के युद्धों में विजई बन सके हैं हमारी यही लालसा है कि अब शुरू किये जाने वाले कर्मों में वही तुम्हारी पुरानी सहायता हमें मिले उच्च कोट के कविका बनाया हुआ यह काव्य तथा यह अन इन स्रेष्ट वीरों का उत्साह बढ़ाने के लिए उन्हें प्राप्त हो और हमें अन सामर्थ तथा विजय मिले इस इंद्र के हजारों तरह के रक्षा के साधन हमें प्राप्त हो अनेकों तरह के प्रशंतनीय अन अनेक तरह के आनंद दायक धन तथा हजारों तरह के बल हमें प्राप्त हो निपुण वीर अपनी सनरक्ष चम शक्तियों के साथ हमारी रक्षा करें और दिव्यरत्न उसी प्रकार इनके घोडे भी समुद्र पार जाकर वहां से संपत्य लाएं और हमें वितीर्ण करें। उद्ध के जारी रहने पर बाहर अपना स्वरूप दर्शाती है। जो शूर तथा वीर हैं वे उर्बरा भूमि को बड़े परिश्रम पूर्वक जोतते हैं और मेग भी ऐसी धर्ती पर यथेस्ट वर्शा करते हैं। जिस प्रकार सामान नारी से कोई भी संबंध रखता है। उसी प्रकार ये वीर भी भूलोक एवंग द्यूलोक में विद्यमान सब चीजों से मित्रता पूर्वक संपर्क प्रस्थापित करते हैं। इसी से इन वीरों को बड़पन प्राप्त हुआ है। वीरों की पतनी वीरों पर असीम प्रेम करती हैं। और वह खूब समार कर वीरों के रत पर चढ़ जाती हैं। जब उपासक वीरों की प्रशंसा करते हैं तब वीरों की धर्म पतनी सनमार्ग पर चलती हुई अपने पति का यश बढ़ाती है। वीरों की महिमा इतनी ओवर्ण नीय हैं कि धर्ती माता तक उनकी शूरता पर लुपद होकर अच्छी भाग्यशाली प्रजा का धार्ण पोशन करती हैं। इन वीरों की महिलाएं भी इनके पराक्रम से संतुस्ट होकर अच्छे गुड़ों से युक्त संतान को जन्म देती हैं। उपासक को मित्र, वरुन, तथा अर्यमा और निंदास बचाते हैं। उसी प्रकार ये वीर इस्थिर शत्रों को भी पदवरस्ट करके सारी प्रजा को प्रगतशील बनने में सहायता पहुंचाते हैं। सहायता करने का गुण इनमें प्रतिपल बढ़ता ही रहता है। पराक्रम कर दिखलाने की जो शक्त वीरों में अंतर निगून बनी रहती है। उसकी चरम सीमा का ज्यान अभी तक किसी को भी नहीं। चुकि उन वीरों में यह सामर्थ चिपा पड़ा है कि उनके शत्रों को तुरंत पराभूत तथा हत्बल कर डालें। अतह वे प्रतिपल बरधिश्रु ही बने रहते हैं। इसी दुरदम्य शक्त के सहारे वे शत्रों को घेर कर उसे वि पन मिले और इस तधा में उसकी मदद से विजई बने। उच्च कोट के कविका बनाया हुआ यह काव्य तथा यह अन इन स्रेष्ट वीरों का उत्साह बढ़ाने के लिए उन्हें प्राप्त हो और हमें अन सामर्थ तथा विजई मिले। वीरों के मन की संतुलित दशाही उ तो इस्थत एवं सुरक्षा के लिए ही उसका उपयोग करना चाहिए इसलिए ऐसे महान वीरों को अपने अनुकूल बनाना चाहिए। स्वयंग प्रिरणा से ही वीर सैनिक जनता का संरक्षन करने के लिए आगे जाते हैं अपनी शक्त से शत्रू का नाश करके वे जनता को भयमुक्त करते हैं वे मानों लोगों को अन्न एवं तेजस्विता देने के लिए ही जन्मे हों पानी के समान सभी लोग उन्हें चाहते हैं और सबकी यही इक्षा है कि गाय बैल जैसे वे अपने समीप सदैवर हैं सोमरस के सेवन के उपरांत जैसे हर्ष एवं उमंग की ब खाल तलवार दिखाई देते हैं अपनी ही इच्छा से कारे करने वाले ये वीर दिब्व स्वरूपी हैं और निसकाम भाव से विविधकारियों में जुट जाते हैं इन निर्मल एवं तेजस्वी वीरों में इतनी च्शमता है कि प्रबल शत्रूं में भी क्या मजाल है कि इनके सामने खड़े रह सकें वीर सैनिक अन्न की वृद्ध के लिए बहुत प्रयत्न करते हैं धनुस्य से छोड़ा हुआ तीर जैसे ठीक पहुच जाता है या भली भात सिखाया हुआ घोड़ा जैसे ठीक चलता रहता है वैसे ही तुम जो कार्यभार उठाते हो उसे अच् प्रेरणा कैसे मिली होगी महान तथा असीम अंतरिक्ष से तुम जाते हो और बादनों तथा दुश्मनों को विचलित करते हो इवंग निराधारों के समान उन्हें नीचे गिरा देते हो इस मंत्र में बादल और शत्रूं के बारे में समान भाव व्यक्त किये हैं वीरों का प्रदान तथा दयालुता शक्त सुख तेजस्तिता और कल्याड प्रदान करने वाली है ही पर उसी से शत्र का नाश करने का सामर्थ भी मिल जाता है आधिभोतिक अर्थ इन वीरों का रथ चलने लगे तो मेगों की दहार सी सुनाई पड़ती है और नदियों को पार करते सम जल प्रवाह में भारी खलवली मच जाती है आधिदैविक अर्थ जब वायु प्रवाह बहने लगते हैं तब मेग गरजना हुआ करती है दामिनी की दमक दीख पड़ती है और मुसलाधार वर्शा के फलस्वरूप नदियों में महान बाढ़ आ जाती है शत्र से जूझने क के लिए मात्र भूमी की प्रेरणा से वीरों की प्रचंड सेना अस्तित्त में आ गई एक अत्रत बनकर शत्र पर तूट पड़ने वाले इन वीरों ने युद्ध में बड़ी भारी शक्ति प्रकट की और उन्होंने देखा कि उस शक्ति में अन्न का सिजन करने की च्छमता उच्छ कोट के कविका बनाया हुआ यह काव्य तथा यह अन्न इन स्रेष्ट वीरों का उत्साह बढ़ाने के लिए उन्हें प्राप्त हो और हमें अन्न सामर्थ तथा विजय मिले इंद्र मरुतों तथा अन्यमहान देवों की भी रक्षा करता है मरुत भी बड़े हमारी भी रक्षा करके हमें अपने प्रिय तथा सुख के बढ़ाने वाले साधनों से हमें सुख दें यह मरुत युद्ध करने से घवराते नहीं अपितु युद्ध का आउसर आने पर प्रसन्न होते हैं यह मरुत दूसरों को अपना साथी नहीं बनाते वे तो इंद्र को को ही साथी मानते और उसी के साथ रहते हैं इसी तरह मनुष्य भी युद्ध के समय घवराये नहीं अपितु उसमें डटकर शत्रूं का लोहा ले मनुष्य सदा स्रेष्ट वीर को ही अपना साथी बनाए ताकि समय आने पर वह वीर अपने साथियों की रक्षा कर सके अगन से प्रकाश और गर्मी मिलती है चारों ओर का जल टापू को शीतल रखता है ऐसे ही मरुतों का दान भी इंद्र को प्रसंद रखता है इंद्र का धन है उससे इंद्र की शक्त बढ़ती है इस तोता उसे ही अधिक मात्रा में चाहते हैं इस इंद्र को हमेशा बढ़ाना इंद्र के पास ऐसा धन है जो यजमानों को संतुष्ट करके उन्हें यज्य कर्म में प्रेरित करता है वैसे ही इंद्र के साथ ही मरुत भी यज्य के प्रेरक हैं क्योंकि वे सदा यज्य में जाकर यज्यमानों को सुखी करते हैं मरुत पानी बरशाते हैं इंद्र उनकी सहायता करता है और उनके घोड़े की पंक्तिका निरिक्षन करता है जिस प्रकार रिणी मनुष्य साहुकार का धन नहीं देता तो उसे रस्ती से बाध कर गिरा देते हैं उसी प्रकार इंद्र के साथ ही मरुत भी असुरों को शस्त्रों से जकड देते हैं और जकड कर नीचे गिरा देते हैं यह मरुत बहुत उत्साही है वे भयंकर, शीघगामी, आक्रमण करने वाले और शत्रू को घेरने वाले हैं ये प्रसंदो होकर ऐसे गरस्ते हैं कि इनका शब्द दूर देने लगता है। आज मुझे अपना भाग नहीं मिला कल भी नहीं मिलेगा कब मिलेगा यह कौन जानता है क्योंकि वह अभी संकल्प में भी नहीं आया दूसरे का चित इस्थिर नहीं होता अतह वह संकल्प करेगा तो भी बदल सकता है जिस मनुष्य का चित इस्थिर नहीं होता वह कभी भी सं के लाभ पर इर्शा नहीं करता, क्योंकि उसे अपने से भिन नहीं मानता, हे इंद्र मैं अपराधी नहीं हूँ, मुझे मारने की इच्छा मत कर, नेता सभी से समानता पूर्वक विवहार करे, वह किसी से भी देश न करे, इंद्र ने कहा अगस्त्य तू हमारा मित्र है, फिर प्रजाभी राजा का भाग इमानदारी से देदेवे तथा नेता का अनादर कभी न करे जिस यग्य में अग्णि को प्रजवलित करके उसमें शद्धा भक्त पूर्वक आहुत दी जाती है ऐसा शद्धा और भक्त से किया जाने वाला यग्य अमरता को प्रदान करता है हे इंद्र हम यग्य करते हैं उनमें तू हवी को ग्रहन कर अग्निमें यद रिद्ध के अनुसार सामग्री डाल कर यग्य किया जाए तो वह अनेक तरह से अईश्वर्य प्रदान करने वाला होता है मैं इन वीरों की उपासना करना चाहता हूँ इनके निकट जाकर रहना चाहता हूँ और प्रयत्न करना चाहता हूँ कि उनकी अच्छी बुद्ध से मैं लाभ उठा सकूँ वे हम पर कभी कोध न करें और वे प्रसंद नचित्त हो सतत हमारे साथ रहें यही मेरी अभिलाशा है हे वीरों हमने वड़ी भक्त से वे तुम्हारे इस्तोत्र बनाए हैं अतह मन लगाकर इसे सुनो तथा हमारे सतकर्मों की उन्नत करो रास्टर में सदा सतकर्मों को ही बढ़ावा मिलना चाहिए उसी से रास्टर उन्नत हो सकता है मरुत और इंद्र दोनों हमसे इस्तुत होकर हमें भी सुखी करें और उनकी कृपा से हमारे आगे आने वाले दिन उत्तम और हमें सुख देने वाले हों हे मरुतों इस धन्वान इंद्र के डर के कारण हम भैसे कापते हुए इधर उधर भागने के कारण असाओधानी से तुम्हारे लिए ही जाने वाली हवियों की तरफ ध्यान नहीं दे सके इसलिए तुम हम पर नाराज नो हो अपितु हमें सुखी करो इसी इंद्र की शक्त से प्रेरित होकर किरणे पूशह काल में प्रकाशित होती है ऐसे वीर और धीरता के कारण ही सबसे स्रेष्ठ इस इंद्र की क्रिपा से हम हर तरह का अन प्राप्त करें हे इंद्र तु शत्रों को नस्ट करने वाले नेताओं की रक्षा कर और हम पर तु क्रोधित मत हो क्रोध को दूर करके तू हमारे पास आ, तू उत्तम तेज धारण कर, हम भी धन और बल धारण करें शत्र दल पर चढ़ाई करने की वीरों की योजना बड़ी विलक्षन है और रक्षन करने की शक्त भी बहुत बड़ी है शत्र पर फेका जाकर उनका विनाश करने वाला मरतू का शस्त्र हमसे दूर रहे अर्थात हम पर शस्त्र आकर न गिरे, जो जनता तिनके की समान नस्ट होती हो, उसे सुरच्छित करके उच्च पद तक ले जाओ और दिरगायु संपन्न करो इंद्र के निमित्त उत्साह वर्धक साम गाया जाता है, तब यग्य में बैठे हुए इंद्र की गायें अपना दूध आद देकर सीवा करती हैं, अर्थात यग्य में इंद्र के लिए दूध घृतादि पदार्थ दिये जाते हैं, जब इंद्र हवी चाहता है, तब रित जहां यग्य होते हैं, वहां जाता है, इस इंद्र से सभी प्रेम करते हैं, उसे देखकर पश भी अपना प्रेम जताते हैं, घोडा उसे यग्य की तरफ ले चलता हुआ, प्रेम से शब्द करता है, और गाय भी उसे आता देखकर प्रेम से रभाती है, इंद्र को जो हवी दी जाती है वह बहुत बलकारी है उससे इंद्र में शत्रूओं को गिराने की शक्त आती है इंद्र बहुत वीर है अपने असंख विरोधियों से भी निर्भीक होकर लड़ता है वह उत्तम रथी है अनेक बलों से युक्त है तथा अंधकार फैलाने वाले को नश्ट करता है इसी तरह राजा भी रास्ट में अज्ञान अंधकार को फैलाने वाले को नश्ट करे इंद्र द्यव और भूमी का धारक है इसलिए वही सबका स्वामी है वह इतना विशाल है कि दूलोक और प्रत्वी लोक भी इसके रहने के लिए छोटे पड़ते हैं इंद्र मरुतों के साथ सारी सेना का नेत्रत करता है तब उत्साही वीरगण आनंद से भरकर अन्नों से इस ग्यानी इंद्र को प्रसंद करते हैं यह इंद्र उत्तम मार्ग दर्शक है अतह यह हमेशा सेना के आगे रहता है आकाश में घिरे हुए जल नीचे गिरने के लिए इक्छा करते हैं और प्रजा भी व्रिस्ट के लिए यग्यर चाती है उस समय ग्यानी इंद्र की इस्तुति करते हैं और इंद्र उन्हें इस्ट फल देता है इंद्र स्तोताओं का उत्तम मित्र और अभिस्ट पूरक है वह अपनी प्रार्थना पर ध्यान देता है वह एक बार जिस काम में हा इंद्र की मित्रता के लिए यग्य करते हैं यह इंद्र रास्ट का रख्षक है इसलिए वह सब के लिए मित्र के समान है ऐसे गुर्वान इंद्र को अपना बनाने के लिए ज्यानी जन्स प्रधा करते हैं यग्य में कपट रुजकर नहीं है वह तो लंबे मार्ग की समान ब यासे पथिक को पास में ही घर दीखने पर होता है। इंद्र और मरुत साथ साथ रहते हैं। इंद्र राजा है। और मरुत उसके सहकारी सैनिक हैं। इसलिए मरुतों की उन्नत देखकर इंद्र प्रसंद होता है। और इसी कारण जो इस्तुतियां मरुतों की होती हैं। उन् और उसे धना दे देता है इंद्र सबका राजा है वह सबको शत्रों से बचाता है वही धन घर और बल का दाता है वह सजनों का पालक है शत्र के नगर कई प्रकार के हैं, उनमें कुछ शरद रित्व के लिए भी हैं, इंद्र उनको नस्ट कर बृत्र और उनके साथियों को मारता है, अग्न सुखाता और शीघ्र चलता है, अग्न से ही घर के सारे काम होते हैं, इंद्र इस अग्न की रच्छा करता है, और शत्रू के किलों की दीवारों को तोड़ता है शरीर में अगनि रोग जंतूओं को सुखा कर उन्हें नस्ट करता है और शरीर को स्वस्त बनाकर उसे चलने फिरने योग्य बनाता है जब शत्र मरकर प्रत्वी पर गिरतें हैं तो उससे इंद्र का गोरो बढ़ता है क्योंकि शत्र को मारना वीर का ही काम है वह अपने बल से अपने वीरों को भी दोश रहित रखता है इंद्र अपने घोडों को यग्य में ले जा कुछ के युद्ध में सूर्य सहायता करता है और इंद्र शत्र की ओर दोड़ता है इसी प्रकार यदिराजा स सहायता प्रदान करें इंद्र के बहुत से मित्र हैं जो लोग उनसे शत्रता करते हैं इंद्र उन्हें मारता है जो उसे इंद्र को अन्न देता है इंद्र उसे पुत्र और वीरता देता है इस्तुति के स्थान में इंद्र का स्तोत्र गाया जाता है वह इंद्र शत्र को मार कर प्रतिवी पर सुला देता है यागों के स्थान में भरपूर दान करता और दुर्योन के मित्र कुथवाच को मारता है जो बुरे स्थान पर रहता है वह दुर्योन और जो दुष्टवारी बोलता है वह कुयवाच है इन दोनों को इंद्र मारता है इंद्र शत्रों को मार कर युद्ध रोकता है तब उसके पराक्रम की प्रशंसा करने के लिए रिशी उसके स्तोत्र गाते हैं इंद्र रुके हुए जल प्रवाहित करता समुद्र को भरता और पुरवश आदिका पालन करता है जब वह जलों का प्रवाह खोल देता है तब नदियां अपने किनारों को तोड़ कर बहने लगती हैं वे नदियां समुद्र को भरती हैं इंद्र कपट रहित होकर प्रजा की रक्षा करता है और सारी सेनाओं को बल प्रदान करता है सोम उत्साह बरधक होता है इंद्र जिसे पीकर त्रिप्त होता और असंख धन जीतता है सोम इंद्र में उपरयुक्त सारे गुन बढ़ाता है सोम स्वैंग भी आनंद दायक उत्तम और शत्र नासक शक्त से युक्त है यह इंद्र मनुष्य के रत को प्रेजित करता है और शत्रों को उसी प्रकार सुखा देता है जिस प्रकार चुल्हे पर पड़े हुए बरतन को अगनी शरीर में यह इंद्र आत्मा इस मनुष्य शरीर रूपी रथ को प्रेरित करता है यदि यह इंद्र नौ हो तो रथ ना चले इंद्र कुछ सकी रक्षा के लिए उसे वज्जर की सहायता पहुँचाता है इंद्र कर्म से फल और अनधन प्राप्त करता है उसका आनंध भी सबको बल देने वाला होता है प्यासे को जल और दुखी को सुख मिलने के समान इंद्र स्तोताओं का आनंध दाता और प्रिय है उसकी क्रिपां से हम अन्न बल और दीर्ग जीवन प्राप्त करें इंद्राद देव सोम पीकर शत्रू को बहुत दूर भगा देते हैं शरीर में यह इंद्र आत्मा काम कोधाद शत्रू को मारते हुए देव आद इंद्रियों में प्रविष्ट होता है अरथात उन्हें शक्त प्रदान करता है स्तोता उसकी इस्तुति करتे हैं जो सबका एक शासक और शत्रू का नाश करने वाला है, वह शत्रू को उतनी ही आसानी से काड़ता है, जितनी आसानी से किसान जोग की फसल को काड़ते हैं। संसार का सारा धन इंदर के हाथ में है, वह धन जो छीनता है, वह इंदर नाश कर डागता है, इंदर के उपासकों से जो द्रोह करता है, वह नस्ट हो जाता है, जो इंदर को आनंद नहीं देता, अत्मा यग्य नहीं करता, वह धन का भागी नहीं है, इंदर उसे मारता और उस से इंद्र विजई हुआ प्यासे को जल और दुखी को सुख मिलने से जो आनंद होता है उसके समान इंद्र इस तोताओं को आनंद दाता और प्रिय है उसकी कृपा से हम भी अन्न बल और दीर्ग जीवन प्राप्त करें इंद्र प्रजा पालक बल्वान तेजस्वी बह जाओं का स्वामी है क्योंकि उसे यश पाने के लिए सभी लोग बुलाते हैं इंद्र अपने बल्वान घोड़े रथ में जोड़ कर आता है उसके घोड़े बल्वान शक्षाली और शब्द के इसारे से रथ में जुड़ जाने वाले हैं ऐसे सुशिक्षत घोड़े इंद सोम बनता और आसन बिछाया जाता है जिस पर बैठ कर वह सोम पीता है इंद्र इस्तुत के स्थान पर शोता और स्तोताओं को धना दिदेता है वह इंद्र पतिस्ठा के योग है सभी इसका मान करते हैं इंद्र स्तोता की इक्छाओं को बीच में ही नस्ट नहीं करता उसे बढ करूं हमारी अंगुलियों ने जिस यग्य रूप कर्म को शुरू किया राजा इंद्र उसे बीच में नस्ट ना कर दे उसे हर तरह के पदार्थ हम प्रदान करते हैं अतहवह प्रसन्न होकर हमें उत्तम धन प्रदान करें इंद्र वीरों का साथ ही विपदा में पड़े हुऊ का सच्चा सहायक और भक्त का उपकार का सच्चा फल देने वाला है यजमान की इच्छा पूर करता और उसे युद्ध में अन धन प्राप्त कराता है वह इंद्र सदा अपने मित्रों के अन को ही खाता है और जहां वीर परस पर अन दान करते हैं ऐसे युद्ध में यह चक और उन्नति करने वाला बन हम दूसरों के पास ना जाएं अनेकों वर्षों तक दिन रात लगातार काम करने के कारण इस्तरी बुढ़ापा आने पर ठक जाती है और उस समय वह बुढ़ापा उस इस्तरी की सारी सुन्दरता और शोभा हर लेता है और उस समय उसमें प्रज जान प्राप्ति के लिए प्रयत्न करें काम का प्रभाव इतना ठीक्ष्ण है कि इसके प्रभाव से कोई भी अच्छूता नहीं रहा बड़े-बड़े महर्श भी ब्रह्मचर्य को पालन करने में असमर्थ रहे तब साधार्ण मनुश्यों की तो बात ही क्या उन समर्थ रि जाने वाले दंपत उत्तम पुत्र पैदा करें तो उस उत्तम पुत्र के कारण वे दोनों इस संसार में हर तरह की कठनाईयों को जीट सकते हैं जिस प्रकार रोक दी गई नदी का पानी इधर उधर अर्थात चारों और फैल जाता है उसी तरह मनुष्य में काम सभी और फै करने लिए तब इस्त्री शक्तिसाली पुरुष्य के साथ सन्युक्त होती है मनुष्य की कामनाएं अनेक होती हैं और उन कामनाओं को पूर करने के लिए वह अनेक तरह के पाप भी कर सकता है अतह यदि कोई पाप वह कर भी दे तो ज्ञानी जन उसे च्छमा करें